नमस्कार दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल रोजगार विद अंकित में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, खुशहाल होंगे और जहां भी होंगे एकदम बेहतरीन होंगे। सुबह के बज चुके हैं दस और आप सभी को पता होगा कि दस बजे एक बहुत बेहतरीन हमारी क्लास स्टार्ट होती है ना होती है, <laughs> ठीक है ना। आज तो पहली बार ही है, वैसे मेरे दस बजे उसमें होती है। चलो ठीक है, तो जो है समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी को मद्देनजर रखते हुए मेरे प्यारों आपकी गागर में सागर मैराथन स्टार्ट हो ही चुकी है। इससे पहले दो मैराथन क्लासें आपकी हुई हैं और आज तीसरी मैंने बताई थी कि एक फरवरी को मेरी जो है मैराथन गागर में सागर होगी। तो जल्दी से एक बार सभी के सभी जुड़ जाएंगे और फिर हम अपने इस सेशन को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो लगभग में मेरे जो यदि मैं सिविल वाले चैनल की यदि बात करूं और आर ओ ए आर ओ की बात करूं तो लगभग में सत्तर प्लस आपके जो प्रैक्टिस सेट हुए होंगे तो उनमें मैंने बहुत कुछ कराया है, शायद कुछ ना बचा हो। कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चन है, करंट के हैं, सभी को समाहित करके मैं यहाँ पर आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। तो एक बार पहले सभी के सभी जो है जुड़ जाएंगे, बहुत लंबी क्लास होगी, ठीक है। तो सभी को बढ़िया तरीके से जो है बैठ जाना है, ना डिस्टर्ब वाली जगह पर, ठीक है ना, जहां कोई डिस्टर्ब ना करे आपको। जवाब आ, तलब करते चलेंगे, सभी जवाब भी देते चलेंगे एक एक क्वेश्चन का, क्योंकि वो ही क्वेश्चन होंगे जो मैंने करा दिए हैं और जो प्रीवियस ईयर को बेस मानकर मैंने देखा किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन हैं, तो उसी के आधार पर मैंने वो टॉपिक आपको जो है बढ़िया तरीके से सजो के रखे हैं, ठीक है। तो आप भी बताते चलेंगे, ठीक है ना। तो आपका जो है साथ यहाँ होगा तभी मैं जो है काफी समय तक जो टिक पाऊंगा। यदि ठीक है बीच में यह मामला डिसमिस करने लगे तो साहस नहीं तोड़ना है सभी को। तो एक बार जल्दी से सभी के सभी जो है थंब का निशान लगाकर मुझे बताएंगे कि हाँ सर जी हम रेडी हैं। कल्लू कालिया झांसी से प्रणाम गुरुजी, प्रणाम आपकी स्वीकार है। तारिफ खान जी हमारे साथ जुड़ गए हैं, रेनू मौर्य जी बरेली से, चलो मीनू गौतम भी हैं, राजदीप, तो सभी हमारे साथ जुड़ गए हैं, कुणाल जी हैं। तो इसी के साथ मेरे प्यारों मैं इस सेशन को करूंगा स्टार्ट। तो सभी की सभी यहाँ पर रेडी और चलते हैं एक बार, ठीक है। एक बार मेरे प्यारों मैं आपको टाइम टेबल बताना चाहूंगा। जो टाइम टेबल इसका है UPPSC RO ARO गागर में सागर, तो हिस्ट्री तो हो ही गई, ठीक है ना, और हिंदी भी होगी। तो आज मेरी क्लास ही है एक फरवरी को, कल मोनिका मैम की इकोनॉमिक्स की क्लास चलेगी, बोलेंगे तो मैराथन जो गागर में सागर है, ठीक है। उसी के साथ राहुल सर की जो है तीन तारीख को साइंस की मैराथन होगी, नवनीत सर की चार तारीख को ज्योग्राफी की, एनवायरमेंट और इकोलॉजी दिग्विजय सर होंगे, ठीक है, फिर पॉलिटी होगी, फिर आपकी मैथ और रीजनिंग और फिर करंट अफेयर्स लास्ट में आपकी चलेगी। तो ये पूरा का पूरा आपका जो है टाइम टेबल है जो आपको करते चलना है और बताते चलना है, ठीक है। चलो अब मित्रों इसी के साथ पहला क्वेश्चन आपके सामने है। मैंने देखा कि जो उत्तर प्रदेश के इतिहास से कई क्वेश्चन मुझे देखने को मिले, तो इसलिए मैंने उत्तर प्रदेश इतिहास के क्वेश्चन यहाँ पर कई हैं, काफी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे और आप जवाब भी मुझे देते चलेंगे बढ़िया तरीके से। सर जी पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर होगा और सभी को जवाब देते चलना ही है, ठीक है ना। तो पहला क्वेश्चन है, कुशीनगर बौद्धों के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि गौतम बुद्ध यहाँ पैदा हुए थे, ने गौतम बुद्ध ने यहाँ ज्ञान प्राप्त किया था, ठीक है ना। गौतम बुद्ध में ज्ञान प्राप्त करने के बाद यहाँ अपना पहला उपदेश दिया था, या गौतम बुद्ध ने यहाँ पर अपने प्राण त्यागे थे। क्वेश्चन बड़ा सुंदर सा है। यदि मैं बात करूंगा कुशीनगर मेरे प्यारों, वो कुशीनगर जिसे महाजनपद काल में कवि मल्ल गणराज्य की राजधानी हुआ करता था, वो कुशीनगर आपको पता होगा और आप बताते तो मुझे चलेंगे। और यहाँ भाई देखो, आज जो कोशिश करनी है, ज्यादा से ज्यादा कोशिश करनी है कि हमारे राइट ही आंसर जाए, ठीक है। तो यहाँ पर मित्रों क्या होता है कि गौतम बुद्ध ने अपने यहाँ पर प्राण त्यागे थे, सभी को पता भी होगा। चार सौ तिरासी ईसा पूर्व की बात होगी मेरे प्यारों, कौन से वर्ष की बात है तो ये आप सभी को पता भी है। चार सौ तिरासी ईसा पूर्व गौतम बुद्ध ने यहाँ पर अपने प्राण त्यागे थे और गौतम बुद्ध का अंतिम जो संस्कार है वो किसने किया था? मल्ल। और मल्लों की राजधानी थी मेरे प्यारों, जो मल्ल मतलब कि मल्ल की राजधानी क्या थी? कुशीनारा, जिसे हम बोलेंगे वो कुशीनगर होगा, ठीक है। चलो अब एक छोटा सा मैंने क्वेश्चन ही है ही मैं पूछता चलूं, कुशीनगर जनपद का यदि मैं पूछूं जिला मुख्यालय कहां अवस्थित है, मैं बीच बीच में से क्वेश्चन ऐसी ही निकालता चलूंगा और आपका जो भैया माइंड देखूंगा भी कि कितने आप जो है तेज तर्राट हो गई है, परीक्षा नजदीक है। तो कुशीनगर का जिला मुख्यालय आप सभी को बताना होगा। सभी ने बताया सर जी पडरोना कर देना, बहुत बढ़िया। तो क्या करूं मैं? तो सर आप पडरोना कर देना। चलो इसी के साथ मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर है, सभी को बताना है उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला खेलो इंडिया महिला जूडो लीग 2023 में पहला स्थान प्राप्त किया है? उत्तर प्रदेश का वो कौन सा जिला है जिसने मेरे प्यारों, किसकी बात होगी सर जी, खेलो इंडिया महिला जो जूडो लीग है 2023 में हुई थी उसमें अपना पहला स्थान प्राप्त किया है, ये हम सभी को बताना होगा मेरे प्यारों। जूडो लीग की बात है तो स्पीड के साथ आप जवाब तो मुझे देते चलेंगे। और इसकी यदि मैं बात करूं यहाँ पर तो ये जनपद होगा, बारह स्वर्ण होंगे, ठीक है। कितने जो है यदि मैं स्वर्ण पदक की बात करूंगा सर जी, उस जनपद ने बारह तो स्वर्ण पदक जीते हैं। मतलब कितने? तो बारह स्वर्ण पदक, पांच रजत पदक होंगे सर जी, रजत पदक होंगे कितने? पांच। और कांस्य पदक की बात होगी तो आप बताएंगे सर बाईस, कितने? बाईस। तो टोटल जो है यदि बात होगी तो अट्ठासी पदकों के साथ इस महिला खेलो इंडिया महिला जूडो लीग में पहला स्थान प्राप्त किया है। तो यहाँ सभी बताते हुए सर जी आप लखनऊ कर देना मेरे प्यारो, क्या कर देंगे? लखनऊ कर देंगे। क्वेश्चन आएगा निश्चित तौर पर आपको बताना होगा, तो लखनऊ राइट आंसर होगा और आपने बताया भी। इसी के साथ अगला क्वेश्चन होगा, स्थानीय मान्यता के अनुसार रामायण के रचयिता रचयिता का नाम क्या होगा सर जी? महर्षि वाल्मीकि का आश्रम जिसका नाम होगा ब्रह्मव्रत, उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर स्थित था? क्वेश्चन तो बड़ा बेहतरीन है, सभी को बताना है। महर्षि वाल्मीकि जी का नाम सुना होगा। यदि मैं पौराणिक मान्यताओं की बात करूं तो महर्षि वाल्मीकि जी का जन्म उत्तर प्रदेश राज्य की बलिया जनपद में हुआ था। ये पूछा जाता है कि महर्षि वाल्मीकि का जन्म उत्तर प्रदेश राज्य के किस जनपद में हुआ, तो बलिया में। और ये ब्रह्मव्रत जो है उत्तर प्रदेश के किस जनपद में अवस्थित है, तो यहाँ पर बता रहे हैं सर जी आप बिठूर कर देना, वो बिठूर होगा जो सर जी कानपुर में अवस्थित होगा। यदि मैं बात करूं बिठूर कहां अवस्थित है, तो सर आप कानपुर बता देना। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान यदि मैं बात करूं तो ये बिठूर मेरे प्यारों एक बहुत बड़ा केंद्र बनकर भी उभरा था, तो ये आप बताएंगे। और एक महर्षि वाल्मीकि जी का आश्रम चित्रकूट में भी अवस्थित है, वो चित्रकूट जहां पर कामदगिरी पर्वत अवस्थित है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मैं आपको लेकर चलूंगा। उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था का देश में कौन सा स्थान है? करंट का क्वेश्चन है, निश्चित पूछा जाएगा। हाँ, बिठूर गंगा महोत्सव भी जो है सर जी ठीक है, बहुत बढ़िया, कानपुर में मनाया जाता है। उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था का देश में कौन सा स्थान है? पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा? क्वेश्चन निश्चित तौर पर पूछा जाएगा क्योंकि करंट का क्वेश्चन है, अति महत्वपूर्ण है। What is the position of Uttar Pradesh economy in the country? तो जल्दी से स्पीड के साथ मुझे जवाब देते हुए सर जी आप सेकंड नंबर का कर देना। कौन सा सेकंड नंबर कर देना, बोलूं तो मैं दूसरा करेंगे। और जीडीपी में देश की जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट में कितना जो है प्रतिशत योगदान है, तो सर नाइन पॉइंट कितना होगा, तो नाइन पॉइंट टू प्रतिशत होगा। और यदि प्रथम की बात होगी तो सर जी प्रथम पर तो आपका महाराष्ट्र होगा। ये भी तो पूछेगा कि प्रथम कौन सा है, तो हम बताएंगे सर प्रथम पर होगा महाराष्ट्र। और महाराष्ट्र की बात होगी, महाराष्ट्र का कौन सा स्थान है, तो हम बताएंगे सर पंद्रह पॉइंट चार, मतलब कि देश की जीडीपी में पंद्रह पॉइंट चार प्रतिशत योगदान महाराष्ट्र का है। तीसरे नंबर की बात होगी सर, तृतीय भी आप ही बताना, तृतीय यदि पूछा जाएगा तो सर तमिलनाडु कर देना। पूछा जाता है क्रम भी लगवा लेगा तो हमसे तीसरा तमिलनाडु, और तमिलनाडु का होगा 9.1 प्रतिशत देश की जीडीपी में योगदान। तो पहले पर महाराष्ट्र, द्वितीय पर अपना उत्तर प्रदेश, तीसरे पर तमिलनाडु और चौथे पर होगा सर जी गुजरात। यदि चतुर्थ की बात होगी, चौथा स्थान किसका है तो सर गुजरात आपको कर देना है, ये भी यदि हमसे पूछा जाएगा। और गुजरात कितना होगा 8.2 प्रतिशत, क्योंकि राज्य क्रमवार हमसे पूछ ले तो हमें बताना होगा, ठीक है। चलो जी, तो सभी ने बताया। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर आया। पांचवा क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में देश की पहली महिला कमांडो बटालियन तैयार की जा रही है? मेरे प्यारो, देश की सुरक्षा और आतंकी घटनाओं से निपटने के लिए, ठीक है ना, किसकी बात होगी सर जी? जो आतंकी, जो देश की जो क्या होगा सुरक्षा और आतंकी घटनाओं से निपटने के लिए भारत में एक ऐसा राज्य है जिसने पहली बार सर जी महिला कमांडो बटालियन की स्थापना या महिला कमांडो बटालियन की तैयारी की जा रही है, ये हमसे पूछा है। और सभी यहाँ पर जवाब देते हुए सर जी आप अपना उत्तर प्रदेश कर देना। कौन सा प्रदेश कर देना? उत्तर प्रदेश कर देना। और इंग्लिश वाले इधर भी देखे जाएंगे सर, उत्तर प्रदेश हम करेंगे। देश की सुरक्षा और आतंकी घटनाओं से निपटने के लिए उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने पहली बार सर जी क्या महिला कमांडो बटालियन की स्थापना की है। चलो अब एक छोटा सा क्वेश्चन आपसे होगा, उत्तर प्रदेश की पहली महिला, ठीक है ना, उत्तर प्रदेश राज्य की पहली महिला पुलिस कमिश्नर कौन है? उत्तर प्रदेश राज्य की यदि मैं आपसे बात करूं सर जी, पहली महिला पुलिस कमिश्नर, अब देखेंगे कौन स्पीड के साथ मुझे इसका जवाब देगा। उत्तर प्रदेश राज्य की पहली महिला पुलिस कमिश्नर की यदि बात होगी तो आप सभी को बताना होगा, स्पीड के साथ जवाब तो देना होगा। और यहाँ जवाब आता भी हुआ सर जी लक्ष्मी सिंह कर देना। और ग्रेटर नोएडा मतलब नोएडा की ये पहली महिला पुलिस कमिश्नर बनी, नाम होगा सर जी लक्ष्मी सिंह, ठीक है ना। तो ये भी आप बताएंगे स्पीड के साथ, तो सर जी हमने बता दिया लक्ष्मी सिंह, ठीक है ना। चलो जहां तक है पॉइंट आपकी समझ में, इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ झांसी में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेता रानी लक्ष्मीबाई द्वारा किसके साथ मिलकर ग्वालियर पर आक्रमण 1 जून अठारह सौ अट्ठावन में किया गया था? ये भी क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन है। अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह की नेता यदि मैं बात करूं सर जी, रानी लक्ष्मीबाई कौन सी हैं? तो रानी लक्ष्मीबाई द्वारा किसके साथ मिलकर ग्वालियर पर आक्रमण 1 जून अठारह सौ अट्ठावन में किया गया था? नाना साहेब के साथ, बिरजिस कादिर, तात्या टोपे या बाजीराव सेकंड के साथ? ये आप सभी को बताना होगा। बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन है, जवाब आप सभी देते चलेंगे। यदि मैं रानी लक्ष्मीबाई की बात करूंगा सर, नाम सुना होगा आपने, रानी लक्ष्मीबाई का जन्म। रानी लक्ष्मीबाई इस तरीके से लिखना है, रानी लक्ष्मीबाई का जन्म कौन स्पीड के साथ बताएगा। मैंने रानी लक्ष्मीबाई लिख दी है, जन्म आप सभी को बताना होगा और देखेंगे कौन स्पीड के साथ मुझे रानी लक्ष्मीबाई जी के जन्म के बारे में बताएगा। तो आता है क्वेश्चन सर जी, हम बताएंगे 1828 और डेट पूछेगा तो 19 नवंबर 1828 कर देना मेरे प्यारों। 19 नवंबर की बात होगी, वर्ष कौन सा होगा सर? 1828 में उत्तर प्रदेश राज्य के वाराणसी जनपद में हुआ। जिनके बचपन के नाम की बात करूंगा सर जी, मणिकर्णिका। कई बार पूछा जाता है कि रानी लक्ष्मीबाई के बचपन का नाम क्या था, तो हम बताएंगे मणिकर्णिका, और प्यार से इन्हें छबीली या मनु के नाम से भी जाना जाता था। 1842 ईस्वी में मराठा शासित राज्य था झांसी, और झांसी के गंगाधर राव नेवालकर से इनकी शादी होती है। और मेरे प्यारों एक दत्तक पुत्र भी है जिसका नाम है दामोदर राव, जो मैंने आपको कई बार कराए होंगे। हाँ जी ठीक है ना, भागीरथी बाई और मोरोपंत माता पिताजी हैं। चलो तो आप करेंगे सर जी तात्या टोपे, और तात्या टोपे का वास्तविक नाम आप सभी को बताना है और मैं आशा करूंगा कि आप सभी के सभी जवाब तो मुझे देंगे। तात्या टोपे का वास्तविक नाम बता दो। चलो ठीक है ना, इनकी माता का नाम जीजाबाई था, इनकी माता का नाम नहीं था जीजाबाई, वो शिवाजी की तरफ हम चले जाएंगे, शिवाजी की माता का नाम था। चलो तो ये बताना है आप सभी को जो तात्या टोपे का वास्तविक नाम क्या है, तो बता रहे हैं सर जी रामचंद्र। ठीक है, रामचंद्र पांडुरंग था पूरा। ठीक है ना, यदि मैं बात करूं तो ऐसा ही तो क्वेश्चन आएगा, तो हम बताएंगे सर जी रामचंद्र पांडुरंग। ठीक है, इस तरीके से करना है क्वेश्चन, बड़ा बेहतरीन और शानदार आपको बनाना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस नगर में पहली बार किस अंग्रेज की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन संपन्न हुआ? बड़ा सीधा सा क्वेश्चन होगा और जवाब आपको देना होगा बड़े सुंदरता के साथ, और यहाँ जवाब भी दे रहे हैं सर जी। भैया यूपी पुलिस वाले ले सकते हैं, क्यों ना ले सकते सब लोग। ठीक है भैया, चलो तो उत्तर प्रदेश के किस नगर में पहली बार किस अंग्रेज की अध्यक्षता में भारतीय, मतलब कि एक अंग्रेज है उसकी अध्यक्षता में इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी का अधिवेशन संपन्न हुआ? और बताते चल रहे हैं सर जी, आप कर देना डी कर देना, प्रयागराज होगा। और प्रयागराज कब, कौन सा वर्ष होगा सर आप बता देना, 1888 होगा। और जिसका अध्यक्ष यदि मैं बात करूंगा, अध्यक्ष तो सर जी जॉर्ज यूले आपको बताना होगा। कौन से यूले होंगे सर? जॉर्ज यूले, इस तरीके से लिख देना है। और ये कौन है? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी के प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष। क्वेश्चन बड़ा इंपोर्टेंट होगा, प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष, नाम सुना होगा सर जी आपने, प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष है जॉर्ज यूले इसका नाम है, और ये आप बताएंगे कौन सी वर्ष, 1888। अब एक क्वेश्चन पूछा जाता है, इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी के कितने अधिवेशन उत्तर प्रदेश में संपन्न हुए? भाई इसका जवाब तो आपको देना होगा, कितने अधिवेशन हैं जो इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी के उत्तर प्रदेश में संपन्न हो रहे हैं। उत्तर प्रदेश में ये आप सभी को बताना है सर जी, उत्तर प्रदेश में यदि संपन्न की बात होगी तो मुझे बताना कितने अधिवेशन उत्तर प्रदेश में संपन्न होते हैं। और यहाँ बताते हुए सर महारा तो नौ कर देना, बहुत बढ़िया मेरे प्यारों, कितने कर दूं सर, नौ कर देना। और ये आगे डिस्कस करते चलेंगे क्योंकि क्वेश्चन आएगा, एक दो और पूछा जाएगा इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी से, तो वहां व्याख्यान में करूंगा। फतेहगढ़ छावनी में हुए विद्रोह 18 जून अठारह सौ सत्तावन के बाद नवाब तफजुल हुसैन खान ने स्वयं को कहां का स्वतंत्र शासक घोषित किया था? क्वेश्चन मैंने एक बार प्रैक्टिस सेट में भी जरूर कराए होंगे, वो क्वेश्चन है जो परीक्षा में निश्चित तौर पर पूछे जाएंगे, आपको बताना होगा स्पीड के साथ बताते हुए सर जी। फतेहगढ़ छावनी में हुए विद्रोह 18 जून अठारह सौ सत्तावन के बाद नवाब तफजुल हुसैन खान ने स्वयं को कहां का स्वतंत्र शासक घोषित किया था? फतेहपुर का, फर्रुखाबाद मेरे प्यारो, उन्नाव या बिठूर। जवाब सभी का आना चाहिए भाई, मंदे मंदे जवाब दे रहे हैं, ऐसे कैसे काम चलेगा? तो सर जी हम बताएं, बता दूं तो आप फर्रुखाबाद कर देना, और फर्रुखाबाद का जिला मुख्यालय ही तो फतेहगढ़ है सर जी। यदि पूछा जाएगा कि फर्रुखाबाद का जिला मुख्यालय कहाँ अवस्थित है तो आप समझ जाना सर जी ये तो फतेहगढ़ में होगा, मतलब कि फर्रुखाबाद का जो जिला मुख्यालय है तो वो कहाँ, फतेहगढ़ होगा। अब फर्रुखाबाद की बात आती है तो ये हस्त निर्मित जो छपाई के लिए, कैसी छपाई की बात है सर, हस्त निर्मित छपाई के लिए जाना जाता है वो फर्रुखाबाद, सभी को पता होगा। अब मैंने चलो एक छोटा सा क्वेश्चन लिख दिया, फर्रुखाबाद किस नदी के किनारे अवस्थित है, जल्दी से बताना है। जो फर्रुखाबाद है ये क्वेश्चन होगा छोटा सा कि फर्रुखाबाद किस नदी के किनारे, और यहाँ हैप्पी बॉय जी ने बहुत बढ़िया तरीके से जवाब दिया सर जी, आप गंगा नदी कर देना, ठीक है ना। और फर्रुखाबाद में गंगा नदी के तट पर एक मुगल घाट भी बनवाया है। क्वेश्चन पूछा जाता है मुगल घाट का निर्माण, यदि कंस्ट्रक्शन की बात करूंगा मैं तो आप ही को बताना होगा सर जी कंस्ट्रक्शन, हाँ ये किसने करवाया है, तो आप बता देना औरंगजेब ने, क्योंकि क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ऐसा क्वेश्चन आता भी है और आएगा तो हम बताएंगे भी, ठीक है। चलो तो ये छपाई के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने।
कृषि वानिकी नीति 2023 को अंतिम रूप देने वाला भारत का पहला राज्य। स्पीड के साथ सभी को जवाब देना है। किसकी बात होगी सर जी? कृषि वानिकी नीति को, कृषि वानिकी नीति 2023 को अंतिम रूप देने वाला, अंतिम रूप दे दिया। क्या दे दिया सर जी? अंतिम रूप दे दिया। तो कृषि वानिकी नीति 2023 को अंतिम रूप देने वाला भारत का पहला राज्य उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा या गुजरात। तो स्पीड के साथ जवाब आना चाहिए। और यहाँ तो सब बता ही देंगे सर जी, जब उत्तर प्रदेश के जो है चल रही है तो उत्तर प्रदेश ही होगा। क्या होगा? उत्तर प्रदेश होगा। और एक छोटा सा क्वेश्चन होगा, यदि मैं आपसे पूछूं कि उत्तर प्रदेश की वर्तमान गवर्नर, ये आप सभी को बताना है। अब देखेंगे कौन स्पीड के साथ मुझे जवाब देगा। उत्तर प्रदेश की वर्तमान गवर्नर, जल्दी से बताना है। उत्तर प्रदेश की वर्तमान राज्यपाल यहाँ पर आए हैं आनंदीबेन पटेल। सर जी आनंदीबेन पटेल पहले कहाँ की जो आ, मतलब कि सीएम रह चुकी हैं? तो गुजरात की। आनंदीबेन पटेल आप सभी ने बताया, तो भैया आनंदीबेन। और इन छोटे छोटे से क्वेश्चन ने याद कर लेना, ठीक है ना। आनंदीबेन पटेल ये आपको बताना है, स्पीड के साथ आनंदीबेन पटेल कर देंगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, कृषि वानिकी की बात थी। अगला क्वेश्चन, सारनाथ स्थित धर्मराजिका स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? एक छोटा सा क्वेश्चन होगा मेरे प्यारो। वो सारनाथ नाम सुना है आपने सर जी, सारनाथ की बात है, जल्दी से जवाब देना होगा। क्या क्वेश्चन होगा? सारनाथ स्थित धर्मराजिका स्तूप का निर्माण या कंस्ट्रक्शन किसने करवाया था? चंद्रगुप्त ने, समुद्रगुप्त, अशोक ने या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने? जल्दी से सभी को जवाब तो देना होगा। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन यहाँ पर पहुंचता हुआ और बता भी रहे हैं सर जी आप, ठीक है ना, आप जल्दी से बताना है। और बता रहे हैं कि सारनाथ स्थित धर्मराजिका स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? तो हम बताएंगे सर राजा अशोक ने। अशोक का नाम सुना होगा सर जी, हाँ। शिलालेखों का आ जाए कि शिलालेखों का भारत में प्रचलन करने वाला पहला शासक कौन है? तो सर जी आप बताएंगे राजा अशोक होगा। अब एक छोटा सा क्वेश्चन पूछा जाता है, यदि क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि कलिंग युद्ध का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में मिलता है, मुझे इतना बता दो। एक युद्ध होगा कलिंग युद्ध, कौन से युद्ध की बात है? कलिंग युद्ध का वर्णन, कौन सा युद्ध होगा? कलिंग युद्ध का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में मिलता है? जल्दी से बताना है, कलिंग युद्ध का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में मिलता है? तो बता रहे हैं सर जी तेहरवा कर देना। और मेरे प्यारो चेदी वंश के राजा खारवेल से युद्ध लड़ा जाता है, ये सभी को पता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन।
चीनी एवं तिब्बती इतिहासकारों के अनुसार कनिष्क का तत्कालीन उत्तर प्रदेश के किस स्थान के राजा से युद्ध हुआ था? बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है और सभी को बताना होगा और मैं आशा करूंगा कि इसका जवाब सभी के सभी देंगे, ठीक है ना। तो यहाँ जवाब ग्यारहवां क्वेश्चन है भाई, ग्यारहवां क्वेश्चन का जवाब आपको देना है। क्या क्वेश्चन होगा सर जी? चीनी एवं तिब्बती इतिहासकारों के अनुसार कनिष्क का तत्कालीन उत्तर प्रदेश के किस स्थान के राजा से युद्ध हुआ था, ये आपको बताना है। या गेट खोल दो थोड़ी देर को, चलो जल्दी से बताएंगे क्या होगा। चीनी एवं तिब्बती इतिहासकारों की बात है, कनिष्क का तत्कालीन उत्तर प्रदेश के किस स्थान के राजा से युद्ध हुआ? तो जल्दी से जवाब देते चलते हुए यहाँ पर कोई कह रहा है सर जी कौशल कर देना, ठीक है ना, कोई साकेत, कोई मथुरा, कोई श्रावस्ती बता रहा है। हाँ अरे ले सकते हैं भैया, शिवानी यादव जी ले सकते हैं, क्या मेरे बताऊं, ठीक है ना। चलो तो जल्दी से बताना है, चलो जरूर डाल दीजिएगा, जरूर डल जाएगी, लेकिन आप पहले इसे तो करो। तो ऐसा करते चलो, यदि पीडीएफ से ही आपको ना देखने की जरूरत पड़े तो मैं यहाँ जी करते चलो, ठीक है। बहुत बढ़िया ये क्लास है आपकी। और जी के बता रहे हैं सर जी कोई बी भी कह रहा है तो आप बी बताएंगे। और मेरे प्यारो यदि मैं बात करूं, ठीक है ना, किसने, कनिष्क ने, राजा कनिष्क ने अपनी जो द्वितीय राजधानी, कनिष्क की सेकंड जो राजधानी थी मेरे प्यारो वो मथुरा ही तो थी। यदि द्वितीय राजधानी की बात होगी तो आप बताएंगे सर जी वो मथुरा थी। और गांधार कला और मथुरा कला का जो विकास है ये आप बताएंगे सर जी किसने किया है, तो आप कनिष्क बता देना, वो राजा कनिष्क जिसने अठहत्तर ईस्वी की बात होगी मेरे प्यारो शक संवत चलाया। और क्वेश्चन पूछा जाता है हमारा जो राष्ट्रीय पंचांग है 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को जो स्वीकार किया वो शक संवत पर ही तो आधारित है, जिसका प्रथम माह चैत का होगा और अंतिम माह फाल्गुन का होगा, ये सभी को पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला होगा, गाजीपुर जिले में स्थित भीतरी अभिलेख का निर्माण गुप्त वंश के किस शासक ने करवाया था? अब जवाब आप सभी को देना है, क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट आपके सामने, और बताना होगा कि गाजीपुर जिले में स्थित जो भीतरी अभिलेख का निर्माण है सर जी, कौन से अभिलेख की बात है, भीतरी अभिलेख का निर्माण गुप्त वंश के किस शासक ने करवाया था? चंद्रगुप्त ने, समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त या कुमारगुप्त। इधर इंग्लिश वाले भी आ जाएंगे और मुझे जवाब देते चलेंगे बहुत बढ़िया तरीके से, ठीक है ना। तो कौन किसका होगा? गाजीपुर, ठीक है ना। गाजीपुर जनपद का एक सहदपुर तहसील पड़ती है, उस सहदपुर तहसील में मेरे प्यारों तो यहाँ बताते हुए सर जी आप स्कंद गुप्त कर देना। कौन सा गुप्त करूं मैं?
आप बताएंगे सर जी स्कंद गुप्त, ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है इस अभिलेख में किसका वर्णन किया गया है। भाई ये भी तो क्वेश्चन होगा, ये जो स्कंद गुप्त ने इस अभिलेख का निर्माण करवाया है तो इसमें किसका जो जिक्र किया गया है, तो हुण, जो हुण जाति थी ना, जिसका राजा तोरमाण था, शक्तिशाली राजा, ठीक है ना, और जो शुंग वंश के शासक है उनसे स्कंद गुप्त के साथ हुए युद्ध का वर्णन मिलता है, जिक्र ये पूछा जाता है तो बताएंगे पुष्यमित्र, ठीक है ना, शुंग वंश का राजा ही तो है पुष्यमित्र वे, ये आप लिखेंगे पुष्यमित्र वे हुणों के बीच, किसके बीच सर जी, हुणों के, पुष्यमित्र वे हुणों के साथ स्कंद गुप्त के, जो स्कंद गुप्त का युद्ध हुआ है, स्कंद गुप्त के युद्ध का वर्णन या स्कंद गुप्त के युद्ध का उल्लेख आप सभी को बताना है। उल्लेख मिलता है तो ये आप बताएंगे, ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। और गाजीपुर जो जनपद की बात होगी वो गाजीपुर होगा सर जी, जिसे काशी की बहन कहा जाता है। ये भी क्वेश्चन आता है सर जी, काशी की बहन किसे कहा जाता है, तो हम बताएंगे गाजीपुर को कहा जाता है। जो गुलाब जल के लिए प्रसिद्ध होगा वो गाजीपुर होगा। अब एक छोटा सा मुझे बताएंगे विलसद अभिलेख उत्तर प्रदेश राज्य के किस जनपद में अवस्थित है, कौन से अभिलेख की बात है, तो सर जी बिलसद, ये बताना है। बिलसद अभिलेख की बात होगी तो हम बताएंगे सर <coughs> बिलसद अभिलेख उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है। अब बताना होगा भाई साहब, और बता रहे हैं सर जी आप, हाँ अफीम फैक्ट्री के लिए भी बहुत बढ़िया। तो यहाँ बताया तो विलसद की बात होगी, ये तो सर जी एटा जनपद में अवस्थित होगा और इसमें मेरे प्यारों कुमार गुप्त तक के जो गुप्त वंश राजा हैं उनके वंशावली का जिक्र किया गया। चलो next question, Asian para games 2023 में उत्तर प्रदेश के किस जिले के अंकुर धामा ने 5000 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक जीता है? बड़ा बेहतरीन सा क्वेश्चन है। यदि मैं बात करूं एशियन पैरा गेम्स 2023 में उत्तर प्रदेश के किस जिले के अंकुर धामा ने 5000, मेरे प्यारों किसकी बात होगी सर जी, 5000 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक जीता है। भी को अंकुर धामा कौन से जनपद के हैं? मेरठ के हैं, सहारनपुर, बागपत या गाजियाबाद? क्वेश्चन बड़ा ईमानदार आपके सामने है और बताते तो चलना होगा। यहाँ बता भी रहे हैं सर जी आप हमारा तो बागपत कर देना। बहुत बढ़िया मेरे प्यारों, वही बागपत होगा जो सबसे कम, यदि मैं बात करूं सर जी किसका, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति इसमें पाई जाती हैं, ये बागपत होगा। अब एक छोटा सा क्वेश्चन होगा, अभी अर्जुन अवार्ड दिए गए हैं, सभी को पता है सर जी अर्जुन अवार्ड 2023, मैंने तो ये डाल दिया अर्जुन अवार्ड 2023, और जिसमें उत्तर प्रदेश के दो खिलाड़ी हैं, एक का नाम होगा सर जी मोहम्मद शमी, नाम सुना होगा, एक का नाम क्या है तो मेरे प्यारों हम बताएंगे सर मोहम्मद शमी, और एक का नाम होगा सर जी पारुल चौधरी। कौन सी चौधरी होंगी सर जी? पारुल चौधरी। अब मुझे एक बात बताओ, अर्जुन अवार्ड प्राप्त करता मोहम्मद शमी उत्तर प्रदेश राज्य के किस जनपद के निवासी हैं? और एथलीट पारुल चौधरी उत्तर प्रदेश राज्य के, जिन्होंने अभी एशियंस गेम्स हुए थे 2023 में चीन में, जहां पर मेरे प्यारों 5000 मीटर की दौड़ में स्वर्ण पदक जीतकर इस देश और उत्तर प्रदेश का नाम रोशन किया है। सभी इलाहाबाद के बता रहे हो, चलो बहुत बढ़िया। तो अमरोहा कर देना सर जी, वो अमरोहा होगा जो मतलब कि वाद्य यंत्र जिसे मैं बोलूं तो ढोलक के लिए जिसे मतलब जीआई टैग दिया गया। पारुल चौधरी सर आप मेरठ कर देना। और अर्जुन अवार्ड प्राप्तकर्ताओं को पंद्रह लाख रुपए की धनराशि दी जाती है। ऐसा माड़ा सा क्वेश्चन होगा तो आपको बताना होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, उत्तर प्रदेश राज्य सरकार द्वारा PPP public private partnership model पर कितने जिलों में मेडिकल कॉलेज खोलने का निर्णय लिया है? ये बताना है। In how many district has the Uttar Pradesh government decided to open medical college on triple P <laughs> बोल दूं तो बता देना है, मतलब कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मैं बोलूं तो मेडिकल कॉलेज क्या सोलह, माफी चाहूंगा बीस जनपद, सोलह या दस या पच्चीस, ये आपको बताना है। क्वेश्चन बड़ा सुंदर सा आपके सामने कह रहे हैं सर जी दस सी कर देना, कोई कह रहा है बीस कर देना, देख लेना भाई साहब गलत ना हो जाए बस, ठीक है ना। तो मामला गलत का है, गलत ही नहीं करना है, सोच समझ के चलना है। और भैया वन बाई टू की नेगेटिव मार्किंग है आज की प्रैक्टिस सेट में, ठीक है ना, कभी तुक्का ही लगा रहे हो तो आप करेंगे सर जी सोलह, कितना सोलह। ऐसे भी पूछ लिया जाता है पीपीपी का फुल फॉर्म क्या है, तो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप हम इसका फुल फॉर्म बोल देंगे यदि पूछा जाएगा, ठीक है। चलो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में खबरों में रहा कालिंजर का किला उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है, ये आपको बताना है। हाल ही में खबरों में रहा कालिंजर का किला उत्तर प्रदेश के किस जिले में, ये आपको बताना है जल्दी से। क्वेश्चन बड़ा सुंदर आपके सामने पहुंचता हुआ और मैं आशा करूंगा कि आप बताएंगे खबरों में रहा है कालिंजर का किला, ठीक है। चलो जल्दी से बताना है ना, अब ना पीऊं कॉफी बाद में। चलो जी जल्दी से बताएंगे, हाल ही में खबरों में रहा कालिंजर का किला। अब देखेंगे कौन पहले बताएगा सर पंद्रह का सी क्यों ना कर देते, और पंद्रह का सी होगा मेरे प्यारो बांदा जनपद।
कालिंजर की बात होगी। ये कालिंजर का किला मेरे प्यारों अपनी सभ्यता, अपनी सांस्कृतिक, ठीक है ना, एक विरासत का प्रतीक माने जाने वाला वो कालिंजर का किला बताया जाता है। बहुत से मुस्लिम राजाओं ने इस पर आक्रमण किया, इसकी दीवारों को ध्वस्त करना चाहा, लेकिन आ, इसकी जो दीवारें एक जो है अटूट पत्थर की तरह खड़ी हुई रही, ठीक है ना। शेरशाह सूरी का नाम सुना होगा आपने, शेरशाह सूरी मौत के घाट ही उतर गया 1545 ईस्वी में, कालिंजर के किले पर आक्रमण करने गया था। उस समय कालिंजर के शासक कौन थे? कीरत सिंह। लेकिन हुमायूं ने तो सर जी, हुमायूं ने तो इस पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया था, ठीक है। चलो तो ये आपको बताना होगा बांदा। अब मैं पूछूंगा कि बांदा कौन सी नदी के किनारे अवस्थित है, और एक मुझे बता देना ओडीओपी योजना के तहत इसे किसके लिए मान्यता प्रदान की गई है। ये दोनों के दोनों जवाब आप ही को देना होगा कि बांदा कौन सी नदी के किनारे है। तो यहाँ बताते हुए सर जी आप कैन नदी के किनारे बता देना कौन सी नदी होगी। तो सर मैं बताऊं, हाँ कैन नदी आप कर देना। और यदि पूछा जाएगा वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना को रट कर जाना है उन जनपदों को जिन्हें मान्यता प्रदान की गई है उस उत्पाद उस पदार्थ के लिए, तो आप बताएंगे सर जी आप सजर पत्थर कर देना। कौन से पत्थर की बात होगी मेरे प्यारों? सजर पत्थर। इस तरीके से तो क्वेश्चन होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश सरकार के अनुसार प्रधानमंत्री कल्याण अन्न योजना के तहत उत्तर प्रदेश में कितने करोड़ लोगों को मुफ्त राशन दिया जा रहा है? According to the Uttar Pradesh government how many crore pupils are being, इस तरीके से मतलब ये इंग्लिश वाला होगा। तो जल्दी से आपको बताना है क्या होगा। उत्तर प्रदेश सरकार के अनुसार प्रधानमंत्री कल्याण अन्न योजना मेरे प्यारो कौन सी योजना? बीस बता रहे हैं सर जी, आप बीस कर देना यहाँ पर, और देख लो कभी और ऑप्शन लिख रहा हो, ठीक है ना। तो प्रधानमंत्री अन्न योजना की बात होगी सर आप कर देना चौदह करोड़, यहाँ पर एकदम राइट होगा चौदह करोड़। बहुत ही सुंदर सा क्वेश्चन है और भाई साहब जवाब तो देना होगा, ऐसे क्वेश्चन का जवाब दिया करो। और ये आते हैं निश्चित तौर पर पूछे जाते हैं, और जब पूछा जाएगा तो आपको बताना होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से बताना है। हाल ही में चर्चा में रहा वन टांगिया समुदाय उत्तर प्रदेश के किस जिले से संबंधित है? निश्चित तौर पर क्वेश्चन पूछा जाएगा और जब पूछा जाएगा तो आप बताएंगे सर जी हाल ही में चर्चा में रहा वन टांगिया समुदाय उत्तर प्रदेश के किस जिले से संबंधित है? क्या गोरखपुर से होगा, बस्ती, गोंडा या आजमगढ़? ये स्पीड के साथ आपको जवाब तो देना होगा। और एक और मैं आपको बताऊं ना, अभी क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सबसे पहले दीपावली किस समुदाय के साथ मनाई? अब के अब मतलब हर वर्ष ही मनाते हैं, तो सबसे पहले 10-5 मिनट इस बनटांगिया समुदाय की तरफ जाते हैं और इन्हें एक जो है मतलब मैं बोलूं तो सामाजिक और आर्थिक रूप से इनके कल्याण की वृद्धि और इन्हें दर्जा देने का ही जो है महत्व जाता है, तो वो सीएम जी को ही जाता है, क्योंकि उन्होंने सबसे पहले इस समुदाय की तरफ नजर उठाकर देखा। ठीक है, तो आप बताएंगे जो बन टांगिया समुदाय है सर जी ये गोरखपुर जनपद में पड़ता है, वो गोरखपुर होगा जहां पर उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा वर्षा होती है। संभावित 56 डेज ये आपको पता भी होगा मेरे प्यारों, उत्तर प्रदेश में, ठीक है ना, मैं रिवीजन करवाता चलूंगा। उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा जो वर्षा होती है, सबसे ज्यादा वर्षा सर जी आप गोरखपुर क्यों ना बता देते, सबसे ज्यादा वर्षा हाँ गोरखपुर और सबसे कम मथुरा में होती है, वो गोरखपुर होगा सर जी, जहां पर खिचड़ी मेला लगता है ना प्रत्येक वर्ष, हाँ मकर संक्रांति के दिन होगा। और सर जी अभी की जो है यदि मैं बात करूं रेशम कृषि मेला भी कहां पर, गोरखपुर। अब इसका जवाब तुम्हें देना होगा, ठीक है, गोरखपुर कौन सी नदी के किनारे, ये आप ही को बताना है, गोरखपुर कौन सी नदी के किनारे, जल्दी से बताएंगे गोरखपुर किस नदी के किनारे है। जवाब आपका सवाल हमारा राप्ती नदी, बहुत बढ़िया। इसी तरीके से और वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना सर जी टेराकोटा भी कर देना, बहुत बढ़िया। तो इसी तरीके से तो जवाब देना है, तभी तो मुझे पता चलेगी कि हाँ भैया आपने प्रैक्टिस सेट पहले किए थे और आप सटीक तरीके से जवाब दे भी रहे हैं। उत्तर प्रदेश के किस जिले में पांच दिवसीय एक सांची महोत्सव का आयोजन किया गया है? ठीक है ना, in which district of Uttar Pradesh the five days Sanchi Mahotsav has been organised, ये आपको बताना है। सांची महोत्सव की बात है, हाँ ये है सर जी, हाँ तो कौन से महोत्सव की बात है, तो जल्दी से सभी स्पीड के साथ जवाब देंगे। मटुरा लिख रहे हैं, मथुरा लिख दो, ठीक है ना। अब देखो, अब यही एक मैं आपको छोटी सी बताऊंगा, यदि टीचर से कोई गलती हो जा तो ऐसे आक्रमण करेंगे मधुमक्खियों की तरह, और यदि आपसे हो जा सर जी हम तो बालक ही तो हैं, चलो ठीक है। तो उत्तर प्रदेश के किस जिले में पांच दिवसीय सांची महोत्सव का, तो आपको बताना होगा सर जी वो मथुरा होगा, जहां पर प्रदेश में सबसे ज्यादा मेले लगते हैं, ठीक है ना। सांची महोत्सव की बात होगी तो सर जी आप मथुरा कर देना, यमुना नदी के किनारे अवस्थित होगा। और यदि मैं बात करूं सर जी यमुना महोत्सव भी कौन से जनपद में मनाया जाता है, तो मेरे लाडलो आपको मथुरा ही तो बताना होगा, यदि क्वेश्चन आएगा तो मथुरा। अब एक क्वेश्चन और बता दो मुझे सर, आयुर्वेद महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? भाई ये तो आप ही को बताना होगा।
कौन से महोत्सव की बात होगी सर जी? आयुर्वेद महोत्सव। स्पीड के साथ सभी को जवाब देना है। आयुर्वेद महोत्सव यदि मुझसे पूछा जाएगा तो मैं एकदम बताऊंगा, <laughs> ठीक है ना, झांसी कर देना सर जी। तो आयुर्वेद महोत्सव की बात है तो सर आप झांसी कर देना, वो झांसी जो बंगरा पहाड़ी पर अवस्थित है। ऐसे क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है आज है कि झांसी कौन सी पहाड़ी पर अवस्थित हो गया, स्थित है, तब आपको बताना होगा सर जी बंगरा पहाड़ी। कौन सी पहाड़ी मेरे प्यारो? तो मैं आपको बताऊंगा सर जी तो बंगरा पहाड़ी पर अवस्थित है। इसे तो सभी बताएंगे, तो जन कितनी बार आ गया, लेकिन क्वेश्चन पूछा जाएगा इसे मैं ही बताऊंगा। ताज महोत्सव, ताज महोत्सव आगरा में मनाया जाता है, लेकिन महीना आप ही को बताना होगा, ठीक है ना। महा आपको बताना है कि ताज महोत्सव आगरा में मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष कौन से महीने में, ये हमसे पूछा जाएगा। महा तो आप बताएंगे सर जी, तो आप फरवरी कर देना। क्या कर देना? तो मेरे प्यारो यदि मैं बात करूंगा तो सर जी आप फरवरी करेंगे। बड़े बेहतरीन तरीके से जवाब तो आपको देना होगा। किसकी बात होगी सर? फरवरी की बात होगी, बताना है। क्वेश्चन बड़ा सुंदर है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, मोहम्मद गौरी द्वारा कन्नौज के हिंदू शासक की नकल करके बनवाए गए स्वर्ण के सिक्कों के उधर्व पर किस देवी का चित्र अंकित था? मेरे प्यारो मोहम्मद गौरी आक्रमण करता आ रहा है, पहले मुल्तान पर किया है, सभी को पता होगा, ठीक है ना। यदि मैं इतिहास में जाऊं तो पहले मुल्तान बताया जाता है, गुजरात की सोलंकी वंश की राजा थे भीम सेकंड बताया जाता है, जिसे मूल राज के नाम से भी जाना जाता है। फिर तराइन का प्रथम युद्ध सेकंड युद्ध हुआ है, चंदावर का युद्ध हुआ है। चंदावर के युद्ध को तो मैं लिखूंगा, ठीक है ना, लेकिन क्यों लिखूंगा सर जी? चंदावर का जो मैदान है ये उत्तर प्रदेश के कौन से जनपद में अवस्थित है? तो पहले तो ये पूछा जाएगा चंदावर का जो युद्ध हुआ है सर कब हुआ है? तो ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ है। और किस किस के बीच हुआ है सर जी? मोहम्मद गौरी हमें बताना होगा, ठीक है। और दूसरा पूछा जाएगा तो आप बताएंगे सर गहड़वाल वंश के राजा, राजा जयचंद नाम सुना होगा, ये अंतिम राजा ही होंगे गहड़वाल वंश के अंतिम राजा जयचंद के बीच ये युद्ध होता है। तो पहले मुझे बता दो ये चंदावर का मैदान उत्तर प्रदेश राज्य के कौन से जनपद में अवस्थित है? यही तो क्वेश्चन पूछा जाएगा, और जब पूछा जाएगा तो आपको भाई साहब जवाब देना होगा। मैदान बताना है, इटावा बता रहे हैं सर जी, आप इटावा कर देना, कोई कन्नौज कह रहा है, ठीक है। अभी अब मैं एक और छोटी सी चीज आपको बताऊंगा। जो ये जो चंदावर का जो मैदान है पहले इटावा के हिस्सा में आ रहा था, लेकिन आज इसकी वर्तमान पोजीशन की मैं बात करूं तो ये वर्तमान में फिरोजाबाद, जिसे सुहाग नगरी के नाम से जाना जाता है, आज इसकी जो स्थिति है ये फिरोजाबाद में अवस्थित है सर जी। कौन सा तो आप बताएंगे तो फिरोजाबाद में होगा। और मेरे प्यारों एक तरफ लक्ष्मी देवी की मतलब कि लक्ष्मी जो है उनकी आकृति और दूसरी तरफ कलमा गुदा हुआ था, ऐसा बताया जाता है। तो मोहम्मद गौरी ये आपको बताना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, आगरा का विश्व प्रसिद्ध ताजमहल नामक मकबरा किसकी याद में मुगल बादशाह शाहजहां द्वारा बनवाया गया था? ऐसा छोटा सा क्वेश्चन होगा सर जी। चलो हाँ ऐसा ही तो आएगा और ज्यादा से ज्यादा पूछेगा तो आगरा का जो विश्व प्रसिद्ध ताजमहल है ये यूनेस्को की सूची में, ठीक है ना, किस वर्ष, तो मैं आपको बताऊं यूनेस्को तो सर जी इसे तो इजी से तो मैं ही लिख दूंगा, और टफ सा आपको बताना है उन्नीस सौ तिरासी, ठीक है ना। यूनेस्को की जो सूची में या विरासत सूची में जो शामिल किया गया उन्नीस सौ तिरासी में, और भाई साहब प्यार की एक निशानी है, ठीक है, नाम उसका ताजमहल है। बताएंगे सर जी आप कर देना मुमताज महल, वास्तविक नाम ही तो आपको बताना होगा। यदि क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि मुमताज महल का वास्तविक नाम, तब भाई साहब टक्कर की बात बनेगी कि मुमताज महल का वास्तविक नाम क्या है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है हमसे कि मुमताज महल का वास्तविक नाम बड़ा मेहरुनिसा, भूल जाओगे जिंदगी में मेहरुनिसा याद ना आएगी, सपने में भी, ठीक है, अर्जुमंद बानो बेगम ही आएगी, ठीक है। वास्तविक नाम तो आप बताएंगे सर अर्जुमंद बानो बेगम कौन सी है? अर्जुमंद बानो बेगम ये पूछा जाता है, वास्तविक नाम हमसे कई बार पूछा गया। जैसे रबिया बीवी आ जाता है, औरंगजेब की पत्नी का नाम रबिया बीवी था, रबिया बीबी का वास्तविक नाम कई बार पूछा गया दिलरास बानो बेगम, और मुमताज महल का वास्तविक नाम हमसे पूछा जाता है तो सर जी हम अर्जुमंद बानो बेगम बताएंगे। कौन सी बेगम होंगी? अर्जुमंद बानो बेगम। पंद्रह सौ, माफी चाहूंगा, सोलह सौ इकतीस ईस्वी में मेरे प्यारो प्रसव पीड़ा के कारण बुरहानपुर जो मध्य प्रदेश में पड़ता है वहां पर इनकी मृत्यु हो जाती है और ये ताजमहल का निर्माण हो जाता है। ठीक है, चलो आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। वाराणसी के विश्वनाथ मंदिर तथा मथुरा के केशव राय मंदिर को किस मुगल बादशाह ने ध्वस्त किया था? वो वाराणसी का मेरे प्यारो विश्वनाथ जो है मंदिर, आपने जो यदि मैं बात करूं, यदि इंदौर की वो रानी है देवी अहिल्याबाई होलकर, नाम सुना होगा, उन्होंने इसका निर्माण करवाया था। वाराणसी के विश्वनाथ या काशी के विश्वनाथ मंदिर का निर्माण देवी अहिल्याबाई होलकर ने, ये पूछा जाता है सर जी, या मैं अहिल्याबाई होलकर ही बताऊं तो आपको बताना है इंदौर की थी ये देवी अहिल्याबाई होलकर, वहां की जो है रानी वगैरह थी, उन्होंने इस काशी के वाराणसी के विश्वनाथ मंदिर का निर्माण करवाया। और केशव मथुरा का केशव राय मंदिर भी है, किस मुगल बादशाह ने ध्वस्त कर दिया? क्या जहांगीर ने, औरंगजेब, अकबर या हुमायूं? जवाब आपका जल्दी से बताते चलेंगे और यहाँ बताते भी चल रहे हैं सर जी, आप भी कर देना। औरंगजेब कर दूं चलो सर जी औरंगजेब कर देना, वो औरंगजेब जिसे जिंदा पीर के नाम से जाना जाता है। कौन सा पीर होगा? जिंदा पीर होगा, आलमगीर के नाम से भी इसे जाना जाता है। और एकमात्र मुगल बादशाह जिस, जिसका दो बार राज्याभिषेक हुआ, जो सोलह सौ अट्ठावन से लेकर सत्रह सौ सात ईस्वी तक गद्दी पर बैठा है, नाम सर जी इसका औरंगजेब है। ठीक है, चलो तो ये आपने बताया। इसी के साथ अगला क्वेश्चन, औरंगजेब के शासन काल में किसके नेतृत्व में बुंदेलखंड में विद्रोह हुआ था? कितना बेहतरीन क्वेश्चन है और मैं आशा करूंगा कि आप इसका जो जवाब देंगे। यदि किसकी बात है, औरंगजेब के शासन काल की बात है मेरे प्यारों, बुंदेलखंड में विद्रोह हो गया। वो बुंदेलखंड जिसमें उत्तर प्रदेश के सात जनपद आते हैं, ये हम बताएंगे बढ़िया तरीके से। तो औरंगजेब के शासन काल में किसके नेतृत्व में मेरे लाडलो बुंदेलखंड में क्या हो रहा है, विद्रोह हुआ था? राजा बुंदेला, गोकुला, वीर छत्रसाल या राजा राम? क्वेश्चन बड़ा सुंदर आपके सामने और मैं आशा करूंगा जवाब तो आपको देना होगा और बता भी रहे हैं भाई राइट ही जवाब देना है सभी को, एकदम राइट जवाब देना होगा। और देखेंगे कौन स्पीड के साथ जवाब देगा। सर जी आप सी कर देना, वीर छत्रसाल। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है मेरे प्यारो। कौन सा? वीर छत्रसाल। किसके शासन काल में? औरंगजेब के शासन काल में। कहां? बुंदेलखंड में। तो ये इसमें इतना ही होगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन होगा, रेस्पायर जो है लिविंग साइंसेज, लिविंग माने रहना, रिपोर्ट के अनुसार दस सर्वाधिक प्रदूषित शहरों में उत्तर प्रदेश के किन शहरों को शामिल किया गया है? भाई साहब ठीक है ना, जो है दस सर्वाधिक प्रदूषित शहरों में भारत में, ठीक है ना, एक रेस्पायर लिविंग साइंसेज की रिपोर्ट आई है और उत्तर प्रदेश के मतलब भारत के वो दस शहर लिए हैं और उत्तर प्रदेश के किन शहरों को शामिल किया गया है? सर जी गाजियाबाद को, मेरठ को, नोएडा या उपरोक्त सभी। एक होगा, ये आपको बताना होगा। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन होगा और मैं आशा करूंगा कि जवाब आप सभी को देना होगा। और यहाँ जवाब देते भी चल रहे हैं सर जी, आप गाजियाबाद कर देना। और कोई कह रहा है ऑल, तो यहाँ पर उपरोक्त सभी वाले जो हैं एकदम राइट होंगे सर। गाजियाबाद को भी, मेरठ को भी और नोएडा को भी, तीनों को शामिल किया गया है। ये प्रदूषित शहर हैं, मतलब प्रदूषित शहरों में इन्हें शामिल किया गया है, गाजियाबाद, मेरठ और नोएडा। ऐसा आएगा क्वेश्चन तो बता देंगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की कितनी महिलाओं को स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान दो हज़ार तेईस से सम्मानित किया गया है? How many women of Uttar Pradesh have been जो है हॉरेनिड विद the, बता देना स्वच्छ सुजल शक्ति जो भी सम्मान है, तो ये हम बताएंगे सर जी कितनी महिला होंगी, ये आपको जवाब देना है। बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन आपके सामने होगा। उत्तर प्रदेश की कितनी महिलाओं को स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है। सर क्या दो होंगी, तीन, चार या पांच? क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन आपके सामने पहुंचता हुआ, और यहाँ कह रहे हैं सर जी आप दो तीन, भाई ये तो गड़बड़ा गया मामला, ठीक है ना। अब बात बात होगी भाई साहब गड़बड़ में, क्योंकि कुछ का आ रहा है तीन, कुछ का आ रहा है चार और कुछ का आ रहा है पांच। अब करूं तो मानूं तो मानूं किसकी सर जी? हाँ तो भाई साहब निर्णय मुझे ही लेना पड़ेगा, तो राइट होंगी भाई साहब दो। आपको क्या करना है, दो। तो उत्तर प्रदेश की जो दो महिलाओं को सुजल शक्ति या स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान से सम्मानित किया गया है, तो आप दो लगा देना। और इसी के साथ अगला क्वेश्चन होगा, भारत के किस राज्य सरकार द्वारा सेंट्रल विस्टा की तर्ज पर नया विधानमंडल भवन बनाने का निर्णय लिया गया है? कितना सुंदर क्वेश्चन है, कोई बताएगा सर जी सेंट्रल विस्टा क्या है? ठीक है ना। तो मैं बात करूं तो सर जी हमारी जो पार्लियामेंट है, जो संसद है, इस सेंट्रल विस्टा की तर्ज पर उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने मेरे प्यारों एक विधानमंडल बनाने का निर्णय लिया है। अब एक छोटा सा क्वेश्चन होगा, आप ही को बताना होगा, जो सेंट्रल विस्टा में मेरे प्यारों जो कालीन जो बिछाई गई है, कालीन बोले तो कारपेट, ये कहां से जो है मंगाई गई, यहाँ उत्तर प्रदेश के कौन से जनपद से कालीन बिछाई गई है, ये भी तो क्वेश्चन आएगा, तो ये आपको बताना होगा। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन होगा। सेंट्रल विस्टा में मेरे प्यारों जो कारपेट जो बिछाई गई है, तो ये बताएंगे सर भदोई बता देना, वो भदोई होगा मेरे प्यारों जो उत्तर प्रदेश का सबसे कम वन क्षेत्र वाला जनपद होगा। तो मैं तो सर जी भदोई कर दूं, कर दो, भदोई कर देना है। तो इस सेंट्रल विस्टा में जो कारपेट बिछाई गई है वो भदोई से, और इस सेंट्रल विस्टा की तर्ज पर नया विधानमंडल जो भवन बनेगा वो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने ऐसी घोषणा की है। उत्तर प्रदेश के किस जिले में अखिल भारतीय आयुर्वेद महासम्मेलन का आयोजन किया गया है? छब्बीसवां क्वेश्चन आपके सामने है और मैं आशा करूंगा कि जवाब आप सभी को देना होगा। चलो सर आंखों पर लाइट पड़ रही है, ठीक है ना, ना पड़ रही भाई <laughs> झूठ बोल रहे हो हैं क्या? अच्छा चलो बहुत बढ़िया। तो जवाब देंगे सर जी, क्या जवाब होगा? उत्तर प्रदेश के किस जिले में अखिल भारतीय आयुर्वेद महासम्मेलन का आयोजन किया गया? अब देखेंगे कौन स्पीड के साथ जवाब देगा। बड़ा सीधा सा क्वेश्चन है, ठीक है, अच्छा कम पड़ रही है तो ये बड़ा सीधा सा क्वेश्चन आपके सामने है, तो जल्दी से बताएंगे और देखेंगे भाई साहब माना कि ये आपकी परीक्षा में क्वेश्चन आ गया, अभी तक तो मुझे सबका जो है गलती लग रहा है, ठीक है। ये है अखिल भारतीय आयुर्वेद महासम्मेलन। अभी तक तो ये सभी का गलती आ रहा है क्योंकि सब, और देखो एक ही बच्चे ने जवाब दिया है सर जी आप मेरठ कर देना। ऐसे ऑप्शन पर नजर न जाएगी आपकी, ऐसे ऑप्शन पर नजर ही ना जाएगी ना ऐसे जनपद पर जाएगी। आएगा तो जैसे गोरखपुर होगा सर जी, आगरा, मेरठ, इस तरीके से सहारनपुर, तो आप बताएंगे सर जी वो मेरठ होगा सर, जिसे कैंची उद्योग के लिए जाना जाता है, भारत की क्रीड़ा राजधानी भी कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है सर जी? आप बताएंगे भारत की क्रीड़ा राजधानी। यदि मैं आपसे बात करूं, खेल का सामान बना जा, बनाया जाता है ना क्रीड़ा राजधानी, तो आप बताएंगे सर जी मेरठ होगा, जो हिंडन नदी के किनारे अवस्थित वो मेरठ होगा मेरे प्यारो। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल आलमगीरपुर यहीं पर मेरठ में अवस्थित होगा। हस्तिनापुर की बात करूं, जिसे जैनियों की काशी कहा जाता है, जैनी जैन धर्म वाले जो जैनी हैं उनकी काशी किसे कहा जाता है? हस्तिनापुर को कहा जाता है। वो हस्तिनापुर भी तो मेरे प्यारों कहाँ अवस्थित होगा? मेरठ में ही तो होगा। तो ये आपको बताना होगा, ऐसा क्वेश्चन गलत न करने का। उत्तर प्रदेश सरकार ने राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत वर्ष 2023 तक कितने लाख ग्रामीण परिवारों की महिलाओं को रोजगार उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा है? इधर आप बता देंगे सर जी, इंग्लिश वाले आ जाएंगे। उत्तर प्रदेश सरकार ने एक राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन है, कौन सा मिशन है सर जी? हम बताएंगे राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत वर्ष 2023 तक कितने लाख ग्रामीण परिवारों की महिलाओं को रोजगार उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा है? 45 लाख, 50 लाख, 35 लाख या 60 लाख। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन आपके सामने होगा और जवाब देखेंगे किसका सही आएगा। अब गलत मत बताना आपके भी, ठीक है। तो यहाँ बता रहे हैं सर जी बी कर देना, बी नहीं होगा भाई, राइट तो ए होगा। कितना होगा तो आप बताएंगे 45 लाख बताएंगे। उत्तर प्रदेश सरकार ने जो राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन है इसके तहत वर्ष 2023 तक मेरे प्यारों 45 लाख ग्रामीण परिवार की महिलाओं को रोजगार उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा था। तो आपको बताना होगा सर जी 45 लाख। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जिले में दुनिया का पहला जल विश्वविद्यालय का निर्माण किया जाएगा? कितना सुंदर क्वेश्चन आपके सामने होगा, बताएंगे मेरे प्यारों, बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन और जवाब देना है भाई। उत्तर प्रदेश के किस जिले में दुनिया का पहला जल विश्वविद्यालय का निर्माण किया जाएगा? इसका जवाब आपको देना होगा। उत्तर प्रदेश के किस जिले में दुनिया का पहला सर जल विश्वविद्यालय का निर्माण किया? झांसी में, हमीरपुर, महोबा, चित्रकूट, ठीक है ना।
और यहाँ पर जवाब सभी का एकदम राइटर, मैं तो इनाम बोलने वाला था, ठीक है ना, लेकिन आपने सभी ने जवाब एकदम राइट दिया है सर जी। हमीरपुर कर देना, एक कलचुरी वंश था मेरे प्यारों, और उस वंश के राजा थे हमीर देव। नाम सुना होगा आपने हमीर देव मेरे प्यारों, उसने इस हमीरपुर को बसाया, जिसका प्राचीन यदि मैं बात करूं इसे जेजाक भुक्ति के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है ना। यदि बात होगी सर जी प्राचीन नाम बता रहे हो आप, हाँ जेजाक भुक्ति इस तरीके से लिख देना, बुंदेलखंड में पड़ता था ना, तो जेजाक भुक्ति के नाम से। और मेरे प्यारों यदि मैं बात करूं वो हमीरपुर, जिसे ओडीओपी योजना के तहत यदि बात होगी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना के तहत इसे किस मतलब कि उत्पाद के लिए मान्यता प्रदान की गई, तो आप बता देंगे सर जी जूती, ठीक है ना, जूतियों के लिए, ठीक है, जूता नहीं होगा जूती होगा, ठीक है, तो जूती के लिए इसे वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना के तहत मान्यता भी प्रदान की गई, तो ये बताना होगा। <laughs> ठीक है, चलो नीतू सिंह यहाँ आ जाओ जल्दी से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केसरी नाथ त्रिपाठी का निधन हो गया, उन्होंने किस राज्य की विधानसभा के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया था? कितना बेहतरीन क्वेश्चन है सर। केसरी नाथ त्रिपाठी जी का निधन हो गया, हाँ, उन्होंने किस राज्य की विधानसभा के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया था? अरुणाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या बिहार। तो इधर जो इंग्लिश वाले भी मतलब करते चलेंगे साथ के साथ। तो केसरी नाथ त्रिपाठी जी का निधन तो हो गया, अब ये हमें बताना है इन्होंने किस राज्य की विधानसभा, तो सभी बता रहे हैं सर जी आप बता देना उत्तर प्रदेश करेंगे। अब विधानसभा की बात है, उत्तर प्रदेश विधानसभा का प्रथम अध्यक्ष, अब देखेंगे, अब होगी भाई साहब टक्कर की बात। प्रथम प्रथम विधानसभा अध्यक्ष, और आप वर्तमान भी आप ही बताएंगे सर जी, जब वर्तमान वर्तमान अध्यक्ष और प्रथम विधानसभा अध्यक्ष दोनों का जवाब आप सभी को देना होगा बहुत बेहतरीन तरीके से। प्रथम बताना है, दिसंबर नहीं होंगे वे लोकायुक्त है, ठीक है। तो ये बताएंगे प्रथम विधानसभा अध्यक्ष तो पुरुषोत्तम दास टंडन होंगे सर जी। कौन सी टंडन? तो मैं आपको बताऊंगा पुरुषोत्तम दास, ये आप ही को बताना है सर जी, पुरुषोत्तम दास टंडन। बड़ा बेहतरीन बड़ा ईमानदार क्वेश्चन होगा। और वर्तमान की बात होगी सर जी, आप सतीश महाना बता देना कौन से महाना होंगे वर्तमान, तो सर जी सतीश महाना होंगे, और प्रथम विधानसभा अध्यक्ष पुरुषोत्तम दास टंडन होंगे। और मेरे प्यारों एक केसरी नाथ त्रिपाठी भी थे जो आ, उनका जो है मतलब कि मृत्यु हो गई है, तो ये आपको बताना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन।
26 जनवरी 2023 को गणतंत्र दिवस की परेड में उत्तर प्रदेश झांकी का विषय क्या रखा गया था? तो भाई साहब ये 26 जनवरी का यदि पूछेगा, 2023 का पूछेगा, ठीक है ना, तो हमसे पूछेगा क्या, 26 जनवरी 2023 को गणतंत्र दिवस दिवस की परेड में उत्तर प्रदेश झांकी का विषय रखा गया था गंगा जमुना तहजीब, अयोध्या दीपोत्सव, ब्रज संस्कृति या उपरोक्त में से सभी। ये क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन सा आपके सामने पहुंचता हुआ और मेरे प्यारों आपको बताना है और मैं आशा करूंगा कि आप बताएंगे, सभी के सभी बताएंगे सर जी, कोई डी कह रहा है, कोई कह रहा है बी, लेकिन यहां पर जो राइट होगा वो होगा अयोध्या दीपोत्सव। मेरे प्यारों अयोध्या दीपोत्सव की यदि मैं बात करूं, दीपावली के दिन 22.23 लाख जो दिए जलाकर विश्व रिकॉर्ड भी यहां पर अयोध्या में दर्ज किया गया है, ठीक है ना। कितने दिए तो ये भी हमसे पूछा जाएगा, दियों की बात होगी सर, तो दिए आप बताएंगे कितना, बाईस पॉइंट टू थ्री टू थ्री लाख, ये बताना है। टू थ्री लाख दिए जलाकर विश्व रिकॉर्ड भी जो गिनीज वर्ल्ड जो रिकॉर्ड होती है ना बुक वाली, उसमें रिकॉर्ड दायर किया गया, ये भी आप सभी बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, जुलाई 2018 की स्थिति के अनुसार उत्तर प्रदेश में सबसे लंबी ऊंचाई वाली सड़क कहां से कहां तक फैली है? ये क्वेश्चन ऐसा तो पूछा जाएगा भाई, निश्चित तौर पर पूछा जाएगा और मैं आशा करूंगा कि जवाब आपको देना होगा बहुत बढ़िया तरीके से, ठीक है ना। चलो जी, जुलाई 2018 की स्थिति के अनुसार उत्तर प्रदेश में सबसे लंबी ऊंचाई वाली सड़क कहां तक फैली हुई है? जेवर से ग्रेटर नोएडा, यूपी गेट से गाजियाबाद में राजनगर विस्तार तक, सैफई से एटा, नोएडा एक्सटेंशन से नोएडा में बॉटनिकल गार्डन स्टेशन तक। इसका जवाब आपको देना होगा और मैं आशा करूंगा कि आप सभी के सभी जवाब देंगे, क्योंकि क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन और बड़ा जानदार आपके सामने पहुंचता हुआ। बताएंगे सर जी, डी बता रहे हैं यहाँ पर, ठीक है ना, सभी कह रहे हैं सर जी डी कर देना, लेकिन राइट तो मेरे प्यारो बी होगा। क्या होगा सर जी? यूपी गेट से गाजियाबाद में राजनगर जो विस्तार है वहां तक, मतलब कि 2018 की यदि मैं स्थिति तक देखूं तो उत्तर प्रदेश में सबसे जो लंबी ऊंचाई वाली सड़क, मतलब कि लंबाई और ऊंची जो सड़कें है वो होगी आपकी राजनगर एक्सटेंशन से। यदि लंबाई की बात की जाएगी सर, लंबाई तो बताओ कितनी लंबाई है, हम भी तो देखें और हम भी जाएं, तो मेरे प्यारो दस पॉइंट तीन जो है जीरो।
किलोमीटर, ये आपको बताना है किलोमीटर, इतनी तो इसकी लंबाई होगी। और मेरे प्यारों इसे बनाने में जो लागत आई है ग्यारह हजार, माफी चाहूंगा ग्यारह सौ करोड़ रुपए की लागत आई है। तो आप बताएंगे सर बी राइट कर देंगे, ये एकदम राइट आंसर आपका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जिले में अमरूद महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया है? जल्दी से बताना है, क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन आपके सामने पहुंच गया। उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर जी अमरूद महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया है? और आशा करूंगा कि जवाब आप सभी देंगे बेहतरीन तरीके से। जवाब तो देना होगा, उत्तर प्रदेश के किस जिले में अमरूद महोत्सव। चार ऑप्शन होंगे सर, क्या कानपुर, प्रयागराज, कौशाम्बी या प्रतापगढ़। तो स्पीड के साथ यहाँ पर जवाब आपके चलते हुए सर आप जो है महाराज तो बी कर देना, और बी का मतलब होगा प्रयागराज। ठीक है, चलो अब एक और बता दो, मैंगो फेस्टिवल यदि मुझसे पूछा जाए, यदि मैं बात करूं किसकी, मैंगो फेस्टिवल, इस तरीके से आप सभी को बताना है मैंगो फेस्टिवल कहां मनाया जाता है। और मेरे प्यारों एक केला महोत्सव भी है। अच्छा <laughs> मैंगो कर देना है, ठीक है ना, मैंगो कर देंगे। चलो एक रह गई तो आप इस तरीके से करेंगे मैंगो फेस्टिवल। ये आपको बताना है, क्वेश्चन बड़ा सुंदर सा आपके सामने होगा। क्या होगा सर जी? मैंगो फेस्टिवल बता रहे हैं सर, आप लखनऊ कर देना। क्या कर देंगे तो लखनऊ आपको बताना होगा। ये भी क्वेश्चन हमसे पूछा जाएगा। और मेरे प्यारो यदि अमरूद महोत्सव की बात होगी तो आप बता देंगे सर जी प्रयागराज होगा। ये क्वेश्चन आएगा तो निश्चित तौर पर आपको बताना होगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर, उत्तर प्रदेश राज्य में यमुना एक्सप्रेसवे निम्नलिखित किन दो शहरों को जोड़ने के लिए बनाया गया है? यमुना एक्सप्रेसवे की बात है सर यहाँ पर, ठीक है ना, तो जल्दी से बताना है किसकी बात होगी। तो यमुना एक्सप्रेसवे क्या आगरा और लखनऊ को, आगरा और इलाहाबाद बोलेंगे प्रयागराज, आगरा और ग्रेटर नोएडा, आगरा और बरेली, इधर इंग्लिश वाले भी आ जाएंगे जो मुझे बताते चलेंगे सर जी। एक सौ पैंसठ पॉइंट, यदि मैं इसकी लंबाई हमसे पूछ ली जाती है तो हम बताएंगे 165.5, ठीक है ना, किलोमीटर इसकी लंबाई होगी, जिसका उद्घाटन मेरे प्यारों 9 अगस्त 2012 को मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जी ने किया था। यदि उद्घाटन की बात होगी सर, आप उद्घाटन बता देना 12 अगस्त की बात होगी, 12 अगस्त ही तो था ना, 9 अगस्त 2012 था। क्या अगस्त? यदि बात होगी 9 अगस्त 2012, ये राइट होगा। 9 अगस्त 2012 को सीएम मुख्यमंत्री अखिलेश यादव बनवाया तो ये मायावती जी ने था, लेकिन जो है क्रेडिट कौन ले गए, सरकार होगी चेंज, अखिलेश यादव जी। तो ये होगा आपका आगरा और ग्रेटर नोएडा, जिसकी लेंथ होगी 165.5 किलोमीटर।
आ रही है बात सुन में सभी के? हाँ जी आ रही है, चलो बहुत बढ़िया। तो ये आपने बताया। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में उत्तर प्रदेश का कितना भौगोलिक प्रतिशत है? ऐसा छोटा सा क्वेश्चन होगा सर जी, ऐसा भी आएगा? हाँ मेरे प्यारो ऐसा ही आएगा। और जब परीक्षा हॉल में बैठा होगा तो हमें क्या डाल दिखाई देगा, ठीक है ना। और मैं कर आएंगे 9.02 है, परीक्षा हॉल से बाहर निकलेंगे, टम्पू में बैठेंगे, टम्पू वाले बाहर ही लगाते रहे आवाज, जैसे <laughs> जहां भी आपका जो वो पड़ा सेंटर, यदि अपने बाहर कस से ना गए तो बाहर टम्पू वाले खड़े रहते हैं, वो बोलेंगे भैया केसरबाग केसरबाग, टम्पू में बैठेंगे। यदि ऑफलाइन यदि हमारा पेपर है, पेपर हाथ में रहेगा तो टिक लगाते आएंगे, इसे तो कोई काटा ही ना है, काटा कैसे ना गलत करी है। और जब आंसर की दिखाई देगी ओ, जब एकदम मुंह से निकलेगी ओ, ठीक है, तब मतलब चलेगी। तो आपको भैया ये करना है बढ़िया तरीके से। तो आप बताएंगे 7.33% कितना होगा, 7.33% ये आपको बताना है। और यदि मैं एरिया की बात करूंगा, क्षेत्रफल की दृष्टि की बात करूं सर, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में दृष्टि से, ठीक है ना, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में कौन सा स्थान है? उत्तर प्रदेश का सर जी भारत में ये हमें बताना है, भारत में कौन सा स्थान है, जल्दी से बताना होगा। देखेंगे कौन स्पीड के साथ मुझे जवाब देगा, कौन सा स्थान। और जवाब तो आ रहा होगा, देखेंगे सर चौथा कर देना, बहुत बढ़िया। तो पहले पर कौन सा होगा? राजस्थान होगा सर जी, जो 10.4% उसका क्षेत्रफल होगा। दूजे पर मध्य प्रदेश होगा, तीसरे पर महाराष्ट्र होगा और चौथे पर अपना उत्तर प्रदेश होगा। तो ये आपको बताना होगा जिसका क्षेत्रफल 7.33% होगा। उत्तर प्रदेश के किस जिले में चौथा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया है? ये भी क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन आपके सामने और यहाँ बताते हुए सर जी, उत्तर प्रदेश के किस जिले में चौथा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2023 का आयोजन किया जाएगा, किया गया, भाई मैं किया गया कर देना, माफी चाहूंगा, किया गया, ठीक है ना, किया गया ये बताना है, किया गया। उस समय करंट का क्वेश्चन था तो उस समय किया जाना था, लेकिन अब वर्तमान में किया गया है। तो इधर इंग्लिश वाले भी आप बताएंगे, बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर पहुंचता हुआ और बता रहे हैं सर जी आप गोरखपुर कर देना महारा, तो आप बी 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 चौथा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया, देख लेना गलत ना हो जाए, सबका गोरखपुर आ रहा है, ठीक है, गलत भी है भाई साहब, योगी बाबा के शहर में तो अच्छा। चलो अब ये देख लेना है गलत ना हो जाए बस एक बार है। और अभी तक किसी का राइट एक एक बच्चे ने तो बताया था सर जी आप आजमगढ़ कर देना, ये क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन है, ठीक है, आएगा निश्चित तौर पर।
ये क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन है और ऐसा ही क्वेश्चन आएगा, वो आजमगढ़ होगा मेरे प्यारो। यदि मैं बात करूं उत्तर प्रदेश का दूसरा सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जनपद, दूसरा सर्वाधिक यदि क्वेश्चन पूछा जाएगा, दूसरा सर्वाधिक सर जी ये हमें बताओ आप, दूसरा सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जनपद, ये क्वेश्चन बड़ा सुंदर सा है। लिंगानुपात वाला, लिंगानुपात वाला जनपद यदि आएगा तो हम बताएंगे सर वो तो आजमगढ़ होगा। कौन सा गढ़ होगा? तो सर जी आजमगढ़ होगा। क्वेश्चन पूछा जाता है कितना, एक हजार, ठीक है ना, इक्कीस उन्नीस, उन्नीस होना चाहिए, उन्नीस होगा। और आजमगढ़ की मैं बताऊं, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक अनुसूचित जाति लिंगानुपात वाला जनपद सर जी आजमगढ़ होगा, तब एक हजार इक्कीस होगा, वो आजमगढ़ होगा जो ब्लैक पोट्री के लिए जाना जाता है। यदि मैं बात करूं सर जी ब्लैक पोट्री, हाँ तो ये आपको बताना है, ब्लैक पोट्री की बात होगी तो मेरे प्यारो आजमगढ़ आपको बताना होगा। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है ना, ठीक है। तो जहां तक है पॉइंट आपकी समझ में आ रहा होगा और आपने बताया वो आजमगढ़ मेरे प्यारो जहां पर महाराजा सुहेल देव, ये भी क्वेश्चन आता है, कौन से महाराजा की बात होगी सर जी? महाराजा सुहेल देव, ये आप बताएंगे। महाराजा सुहेल देव राजकीय विश्वविद्यालय या राज्य विश्वविद्यालय कहाँ अवस्थित है? सर मैं तो आजमगढ़ बताऊंगा। मैं क्या बताऊं? तो मैं बताऊंगा आजमगढ़। ये क्वेश्चन इस तरीके का पूछा जाएगा तो आपको बताना है और आपने बताया भी। डॉन भी यहीं का है सर जी, अच्छा चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। उत्तर डॉनन से बचा के रखो भाई, ठीक है। उत्तर प्रदेश राज्य, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस ऐतिहासिक स्मारक से जुड़वा मछली का राजचिन्ह अंगीकार किया है? जुड़वा मछली, सर जब मैं देखूं अपने उत्तर प्रदेश के राज चिन्ह की तरफ निहारूं तो मुझे एक व्रत दिखाई देता है, वो व्रत जिस पर मेरे प्यारो तीर धनुष जो है कमान थमी हुई, गंगा यमुना नदी बराबर निकली हुई और साइडों में दो मछली के चिन्ह दिखाई पड़ते हैं। तो मेरे प्यारो उत्तर प्रदेश सरकार ने किस ऐतिहासिक स्मारक से जुड़वा मछली का राज चिन्ह अंगीकार किया है? क्या बुलंद दरवाजा होगा, रूमी दरवाजा, लखी दरवाजा या दिल्ली गेट? क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन और जवाब यहां भी आपका आता हुआ सर जी रूमी दरवाजा कर देना। कौन सा दरवाजा, ऐसा क्वेश्चन निश्चित तौर पर पूछा जाएगा। वो रूमी दरवाजा, यदि मैं बात करूं इसके कंस्ट्रक्शन की, भाई रूमी दरवाजे के कंस्ट्रक्शन की भी तो बात आती है सर जी। रूमी दरवाजे का निर्माण किसने करवाया था? कंस्ट्रक्शन तो आप बताएंगे अवध के नवाब होंगे, नवाब आसफुद्दौला उनका नाम होगा सर जी। आप नवाब आसफू ऐसे कर देना है, आसफुद्दौला। बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन होगा। वर्ष कौन सा होगा सर? सत्रह सौ चौरासी कर देना भाई, सत्रह सौ चौरासी, तिरासी चौरासी आता है वैसे। रोमी दरवाजा इसकी ऊंचाई यदि मुझसे पूछी जाएगी सर, हाइट भी आप बता देना तो 60 फीट में तो बताऊंगा, क्योंकि कनिष्ठ सहायक की एक परीक्षा हुई थी उसमें पूछा गया था रूमी दरवाजा की ऊंचाई कितनी है, तो सर जी आप 60 फीट क्यों ना लगा देते, कंस्ट्रक्शन नवाब आसफुद्दौला, ये आप बता देना बहुत बढ़िया तरीके से। सत्रह सौ चौहत्तर कहाँ होगा, जब तो शुजाउद्दौला गद्दी पर बैठा है। चलो ये आप बताएंगे। अगला क्वेश्चन, ब्लैक पोट्री के लिए जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से किस स्थान से संबंधित है? अभी जस्ट क्वेश्चन करवाया तो है सर जी, अभी करवाया है तो आप बताएंगे क्वेश्चन। ब्लैक पोट्री के लिए जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग उत्तर प्रदेश के हम्म, किस स्थान से संबंधित है? खुर्जा, बताओ खुर्जा, हाँ, निजामाबाद पता ना, चुनार इसकी भी ना पता, लखीमपुर खीरी, ये आपको बताना है। स्पीड के साथ यहाँ पर जवाब आता हुआ सर जी आप कर देना, ठीक है ना, क्या कर देना, बी कर देना। बहुत बढ़िया, तो सभी का जवाब आता हुआ सर जी आपका होगा भाई साहब क्या, बी। निजामाबाद ये कहाँ पड़ता है? अभी तो करवाया था सर, ये तो आजमगढ़ में पड़ता है, आजमगढ़ की बात होगी। और यदि मैं खुर्जा की बात करूं तो सर जी ये तो आप सिरेमिक कर देना, सिरेमिक को उत्पाद के लिए जाना जाता है, कौन सा, वो खुर्जा होगा मेरे प्यारो। और चुनार की बात जो मिर्जापुर में पड़ता है सर जी, ये रेड मिट्टी के बर्तन मतलब कि लाल मिट्टी के बर्तन, ये भी आप सभी को बताना होगा, लाल मिट्टी के बर्तन के लिए जाना जाता है, लाल मिट्टी के बर्तन ये हम बताएंगे, आपको करना तो होगा भाई साहब। और लखीमपुर खीरी क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जनपद पिछहत्तर सौ न छिहत्तर सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर। चलो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थित है, ये भी आप ही को बताना है सर जी, लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। अब देखेंगे टक्कर होगी आमने सामने की भाई, अब बताना होगा जवाब आप सभी को। लाल बहादुर शास्त्री हवाई अड्डा है, हाँ हवाई अड्डा ही तो है, बाबतपुर वाराणसी में है क्या, कल्याणपुर कानपुर में, बमरौली प्रयागराज में, खैरिया आगरा में। तो जल्दी से जवाब देना होगा, और ऐसे जवाब यदि आप जो है ना देंगे तो बात हो जाएगी भाई सब गलत। जवाब सभी का बनता तो है क्योंकि परीक्षा नजदीक है, परीक्षा की घड़ी आ गई है, ठीक है ना। चलो तो यहाँ बता रहे हैं सर आप ए कर देना, बहुत बढ़िया। तो बाबतपुर, और बाबतपुर कहाँ पड़ते हैं तो आप बताएंगे सर जी तो वाराणसी में है। एक छोटा सा क्वेश्चन और आपके सामने होगा, क्या होगा सर जी? चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। जल्दी से बताना है चौधरी चरण सिंह, ठीक है ना, चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। स्पीड के साथ सभी जवाब यहाँ देंगे। चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। भाई यदि जवाब ना आया ना चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का, तो आप ये समझ लेना फिर मामला डिसमिस है, ठीक है। चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, तो यहाँ बताते हुए सर जी आप क्या कर देना, लखनऊ कर देना। बहुत बढ़िया मेरे प्यारो, राजधानी चले जाना सर जी, और ठीक है ना लखनऊ, ठीक है। तो चौधरी चरण सिंह एक और बता दो, चलो डॉक्टर बी आर अंबेडकर, ये भी तो क्वेश्चन आएगा। डॉक्टर बी आर अंबेडकर हवाई अड्डा, डॉक्टर बी आर अंबेडकर मेरे प्यारो, डॉक्टर बी आर अंबेडकर हवाई अड्डा कौन स्पीड के साथ बताएगा? डॉक्टर बी आर अंबेडकर हम बताएंगे सर जी, हम बताएंगे डॉक्टर बी आर अंबेडकर भारत के पहले वो कानून मंत्री सर जी, जो इंडियन जो कॉन्स्टिट्यूशन की प्रारूप समिति, जिसे मैं बोलूं संविधान सभा की प्रारूप समिति के वो अध्यक्ष, जिन्हें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का फादर कहा जाता है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, अभी आप कमेंट देख लिए, आपको नमस्कार किए हैं वो नहीं देखे, अच्छा चलो अब के देखूंगा, <laughs> ठीक है। चलो तो ये बता दो जवाब आपको, तो बताएंगे सर जी मेरठ, आप कर देना मेरठ में, तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर हवाई अड्डा मेरठ में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस जिले की जनसंख्या सबसे अधिक थी? अभी मैंने कल जब जो है एक मैं मतलब कि क्लास ली थी मैंने 4 बजे, उसमें मैंने एक क्वेश्चन था घनी आबादी। अब घनी आबादी जैसे ही शब्द लगा तो बच्चों ने समझा कि मतलब कि जनसंख्या घनत्व, मतलब जन घनत्व कह रहे हैं ये। घनी आबादी और जन घनत्व में यदि भाई साहब डिफरेंस ना पहचान पा रहे तो मामला डिसमिस है फिर तो। तो ये बताएंगे सर जी 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस जिले की जनसंख्या सबसे अधिक थी? तो सर जी आप प्रयागराज क्यों ना कर देते, और वो प्रयागराज यदि मैं आपसे बात करूं, ये भी पूछ लेता है सर कितनी होगी, तो हम बताएंगे सर जी उनसठ लाख चौवन हजार तीन सौ इक्यानवे होगी मेरे प्यारो, यही तो होगी। हाँ सर कितनी होगी तो आप बताएंगे, चलो तो आप बताएंगे, ये ना मुझे मत दिखाओ, छोड़ो पर है, ठीक है। तो आएगा उनसठ लाख चौवन हजार तीन सौ इक्यानवे। प्रयागराज की बात है सर कितनी, और सबसे कम पूछा जाएगा यदि, चलो मैं सबसे कम आप ही से तो पूछूंगा और आप ही को बताना होगा सर जी सबसे कम, तो देखेंगे कौन पहले बताएगा सबसे कम जनसंख्या वाला जनपद, स्पीड के साथ जवाब देना है, ठीक है ना। सबसे कम जनसंख्या तो महोबा, सर्वो आला उदल की नगरी, जो सजर पत्थर के लिए जानी जाती है ना, गोरा पत्थर, माफी चाहूंगा महोबा करना है पहले तो सर जी। और कितना होगा? आठ लाख।
पिछहत्तर हजार नौ सौ। अब एक और चीज है भाई, कई बुकों में दे रखा आठ लाख पिछहत्तर हजार नौ सौ पिचासी और कई में मैंने देखा तो आठ लाख पिछहत्तर हजार नौ सौ अट्ठावन। अब एक ही तो आएगा तो एक देख लेना, या तो नौ सौ पिचासी हो गए नौ सौ अट्ठावन, आप वहां देख लेना क्योंकि सस्पेंस में है नौ सौ पिचासी या नौ सौ जो है अट्ठावन, तो या तो संख्या अदल बदल हो रही है। तो आप आठ लाख पिछहत्तर हजार, यदि मैंने ऑफिशियल साइट पर गया तो ये दे रखा था आठ लाख पिछहत्तर हजार नौ सौ अट्ठावन, तो महोबा ये आप कर देंगे, बाकी आप सब जानते ही हैं। उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना केंद्र स्थित है। चालीसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन बोर्ड पर है, तो आपको बताना है, बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन है, ठीक है ना। चलो जल्दी से बताना है, उल्टा होगा, हाँ तो जल्दी से बताना है। उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना केंद्र स्थित है, क्या मेरे प्यारो आगरा में है, प्रयागराज करूं या कानपुर या लखनऊ, क्या करूं? इसका जवाब तो आप ही को देना होगा। और स्पीड के साथ में इसका मतलब आप जो है थक गए अभी से ही। ऐसे मंदे मंदे जवाब और इतने सुंदर क्वेश्चनों के जवाब आप गलत देते हुए, कुछ तो गलती दे रहे ना, तो आपको बताना होगा सर जी लखनऊ, मैं तो लखनऊ करूंगा, वो लखनऊ होगा मेरे प्यारो जो उत्तर प्रदेश की राजधानी। अब क्वेश्चन एक पूछा जाएगा राजधानी मेरे प्यारो, ये मैं आप ही से पूछूंगा और किसी से नहीं पूछता। राजधानी प्रयागराज से किसकी बात होगी सर? राजधानी प्रयागराज से लखनऊ किस वर्ष स्थानांतरित की गई? लखनऊ, लखनऊ किस वर्ष, ये आप ही को बताना है किस वर्ष स्थानांतरित की गई। अब देखेंगे बात तो टक्कर की आ गई सर जी। अब जब ऐसी चुनौतीपूर्ण क्वेश्चन आपने दिया है तो हम तो बताएंगे वर्ष 1921 करेंगे सर। कौन से वर्ष की बात होगी तो आप बता देना 1921 होगा सर जी, जहां पर कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना अवस्थित है, वो लखनऊ आपके सामने होगा। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन, इसी के साथ अगला क्वेश्चन होगा। उत्तर प्रदेश के किस संस्थान ने कृषि क्षेत्र में सार्थक योगदान देने हेतु भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान के साथ एक समझौता ज्ञापन पर जो हस्ताक्षर किया है? कितना सुंदर क्वेश्चन है सर जी। उत्तर प्रदेश के किस संस्थान ने, ठीक है ना, कृषि क्षेत्र में सार्थक योगदान देने हेतु भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान जो लखनऊ में अवस्थित है, एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? इसका जवाब आप सभी को देना होगा। बड़ा बेहतरीन सा क्वेश्चन है, बड़ा सुंदर क्वेश्चन आपके सामने। और देखेंगे।
अच्छा चलो जल्दी से बताना है तो बता रहे हैं सर जी, आप आईआईटी कानपुर क्यों ना कर देते, क्या कर देना है आईआईटी कानपुर। अब ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि उत्तर प्रदेश में कितने प्रौद्योगिकी संस्थान अवस्थित हैं, तो दो होंगे सर, एक आईआईटी कानपुर और एक मेरे प्यारो आईआईटी बीएचयू में बोल दूं तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय। ये दो ही तो हैं, दो ही तो आईआईटी जो संस्थान अवस्थित होंगे। तो ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है और जब पूछा जाएगा तो आपको निश्चित तौर पर बताना होगा। और सर आईआईटी कानपुर की स्थापना बताना हमें, आईआईटी कानपुर चलो तो आप 1959 कर देंगे और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय तो 1916 आपको पता ही है। गंगा नदी के निम्न में से किस भाग को राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया है? कितना सुंदर सा क्वेश्चन है, अब जवाब देना होगा भाई साहब। अब देखेंगे टक्कर होगी आमने सामने की, कैसी होगी? गंगा नदी के निम्न में से किस भाग को राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया है? प्रयागराज से हल्दिया तक, कानपुर से प्रयागराज तक, नरोरा से पटना तक या हरिद्वार से कानपुर तक। तो ये फोर्टी टूवा क्वेश्चन आपके सामने है। गंगा नदी के निम्न में से किस भाग को राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया है? कितना इजी सा क्वेश्चन, और यदि ये भी ना बताओगे तो भाई साहब मामला डगमगा जाएगा। हाँ नो कह रहे गुरुजी थम जाओ और ए कर दियो, ठीक है चलो। तो प्रयागराज से हल्दिया तक मेरे प्यारों यदि मैं बात करूंगा लंबाई कितनी होगी? 1620 किलोमीटर। और ये पूछा जाएगा इसे दर्जा कब दिया गया, तो आप बताएंगे सर 1986 में। ये भी तो क्वेश्चन पूछा जाता है आज की भारत का सबसे लंबा जलमार्ग कौन सा है, हम बताएंगे एन डब्ल्यू बने हैं जिसकी लंबाई 1620 किलोमीटर। और सर इसे दर्जा कब दिया गया, बताएंगे सर जी 1986 में। कौन से वर्ष में? तो 1986 आपको करना होगा। और क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन है, वो तो है ही। चलो, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जनपदों में से कौन उत्तरांचल, उत्तराखंड, हरियाणा तथा हिमाचल प्रदेश के साथ सीमा बनाता है? अब देखेंगे भाई साहब, अब जवाब आपको देना होगा और जवाब ठीक है जल्दी से बताएंगे। बहुत बढ़िया आरती जो है सक्सेना। चलो तो जल्दी से बताना है। कल्पना जी सभी हमारे साथ हैं और बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जनपदों में से कौन उत्तराखंड कर देना, हरियाणा तथा हिमाचल प्रदेश के साथ सीमा बनाता है? सहारनपुर होगा, मेरठ, मुजफ्फरनगर या सोनभद्र। जवाब भाई सटीक ही आना चाहिए, गलत ना आना चाहिए, गलत ना आना चाहिए किसी का भी जवाब। और यहाँ बताते हुए सर जी आप सहारनपुर कर देना, वो सहारनपुर करेंगे मेरे प्यारो, जो उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जनपद होगा। आज इस सबसे उत्तरी जनपद यदि मैं आपसे बात करूं, उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जनपद, कितना सुंदर सा क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जनपद नाम तो सर जी सहारनपुर है ना, हाँ सहारनपुरी तो है वो सहारनपुर जहां पर प्रति एक वर्ष मेरे प्यारो शाकंभरी मेला भी लगता है और शाकंभरी देवी का मंदिर भी अवस्थित होगा। और उत्तर प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी यदि मुझसे पूछी जाए अमसोत कहाँ अवस्थित है, ये भी तो सहारनपुर में ही है, ये मैंने बताई है वैसे कई बार, अभी एपीएस की परीक्षा में ही तो आया था क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी यदि क्वेश्चन होगा तो जवाब आपको देना होगा सबसे ऊंची चोटी सर जी अमसोत कर देना, और जो कहाँ अवस्थित होगी तो सर आप सहारनपुर कर देना, ठीक है ना। ये आ, मतलब कि आएगा क्वेश्चन तो बता देंगे। चलो, जनगणना 2011 के अनुमानों के अनुसार उत्तर प्रदेश में निम्न में से सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य है। अच्छा, सर्वाधिक जनसंख्या, ए ये क्वेश्चन थोड़ी है सर, इसे हम बताएंगे, बताओगे तो भैया अब वर्तमान में छत्तीस सौ छप्पन हो, इसमें भी गलत बताएंगे नहीं, देख लेना, ये कसम है, ठीक है ना। अब वो तो मैं देखूँ ना कि कमेंट्स में देख के जो है भैया एक ही राह पे जो चल दो तो मैं कहता ना, लेकिन इसे भी गलत बता देंगे, ठीक है। तो बता दिया सर जी, आप उत्तर प्रदेश क्यों ना कर देना। यदि 2011 की जनगणना की बात करूंगा तो उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस यहाँ की जो पॉपुलेशन होगी सर जी, कितना, उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस यहाँ की पॉपुलेशन थी, और ये सबसे ज्यादा आबादी वाला तो होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने भाई, इसमें इसे 2003 करना, ठीक है ना, 2003। उत्तर प्रदेश राज्य या उत्तर प्रदेश ग्रामीण सड़क विकास एजेंसी की स्थापना कब की गई? इसे भी 2003 कर देंगे, क्योंकि 2003 में की गई तो इसलिए ये आपका 2003 ही होगा, ठीक है ना। हाँ लड्डू सवाल है। चलो, तो ये उत्तर प्रदेश ग्रामीण सड़क विकास एजेंसी की स्थापना 2003 कर देना, ठीक है। चलो, क्योंकि इसमें मिस्टेक सी होगी तो कोई दिक्कत नहीं है। अगला क्वेश्चन होगा, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस टाइगर रिजर्व को इको सेंसिटिव जोन घोषित करने का निर्णय लिया है? कितना बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने है और मैं आशा करूंगा कि आप इसका जवाब मुझे सभी के सभी देंगे भी। बताना होगा उत्तर प्रदेश सरकार ने मेरे प्यारों किस टाइगर रिजर्व को इको सेंसिटिव जोन घोषित करने का निर्णय किया है। जवाब आना चाहिए, गलत ना होना चाहिए। और बताएंगे भी सर जी, कोई पीलीभीत कह रहा है, कोई अमनगढ़ कह रहा है। अब स्पीड के साथ जवाब आपका आना ही चाहिए।
चलो जी, बता रहे हैं सर ए, कोई कह रहा है सी, लेकिन राइट तो होगा मेरे प्यारो बी, ठीक है ना, बी फोर बॉय एकदम राइट होगा, पीलीभीत टाइगर रिजर्व। मैं बात करूं उत्तर प्रदेश में कुल टाइगर रिजर्वों की संख्या कितनी है सर? चार। और ये चारों के चारों आपके जो है नजरों के सामने स्वर्ण से अक्षरों में अंकित भी हैं। सर अमनगढ़ टाइगर रिजर्व भी पूछ लिया जाता है कहां अवस्थित है, तो आप बिजनौर बताएंगे सर जी, कहां? Bijnor. Pilibhit tiger reserve sir ji वो पीलीभीत जिसे छोटा पंजाब कहा जाता है, वो पीलीभीत होगा सर जी जो बांसुरी उद्योग के लिए विश्व प्रसिद्ध, मैं बोलूं तो बांसुरी उद्योग के लिए जाना जाता है वो पीलीभीत टाइगर रिजर्व की। अच्छा दुधवा सर लखीमपुर खीरी जो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा वो जनपद, और उसी में भाई साहब आपका होगा कौन सा? दुधवा नेशनल पार्क। रानीपुर की बात होगी सर जी, आप चित्रकूट कर देना, ये तो बाद का है, 2022 में जुड़ा। वे बांदा दो जनपदों में है इसका क्षेत्र। रानीपुर टाइगर रिजर्व, ठीक है ना, चित्रकूट में बांदा कर देना। और इको सेंसिटिव जो क्षेत्र की यदि बात होगी तो सर आप पीलीभीत कर देना, क्वेश्चन आएगा तो आप निश्चित तौर पर बताएंगे। उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद लुगदी कागज और गत्ते के उत्पादन हेतु प्रसिद्ध है? इसका जवाब तो आप ही को देना होगा। 47 वा क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर है और जल्दी से बताएंगे, ठीक है ना। मोहित साक्या जी इटावा वाले, ये चिरता कहा ले दिया है तुमने? उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद लुगदी कागज और गत्ते के उत्पादन हेतु प्रसिद्ध है? क्या बलिया होगा, आजमगढ़, बाराबंकी या बिजनौर? अब जवाब आप ही को देना होगा भाई, गलत नहीं दोगे जवाब, ठीक है ना, कसम है आपको यदि गलत दोगे तो, ठीक है। और यहाँ के अब भाई साहब मिसमैचिंग होती हुई कई बच्चों की, ठीक है ना, आपस में अब देख रहे हैं। अब कोई तो ऐसा होगा जो तुक्का वाला जब देख के ही बतावे ए ए चल रही तो ए ही लगा दूं, ठीक है। अब यहाँ के सारे किस्म के चल रहे हैं, बी वाले भी हैं, सी वाले भी हैं, डी वाले भी हैं, लगाऊं तो लगाऊं क्या, तो तुम लगा देना भैया बिजनौर कर देना। क्या कर देना? बिजनौर कर देना। और बिजनौर का जो नगीना है ना, आपने पढ़ा होगा सर जी, नगीना किसके लिए? लकड़ी की नक्काशी के लिए जाना जाता है। तो आप बताएंगे सर जी बिजनौर में एक नगीना पड़ता है, पड़ता तो है सर, और ये किस लिए? तो हम बताएंगे लकड़ी की नक्काशी, लकड़ी की, सही है, लकड़ी की नक्काशी के लिए जाना जाता है। सहारनपुर भी लकड़ी की नक्काशी, ये तो आपको पता होगा, लेकिन बिजनौर में नगीना पड़ता है सर। वो बिजनौर होगा जहां से गंगा नदी कौन सी नदी है सर जी? गंगा नदी उत्तर प्रदेश में प्रवेश कर जाती है, ये आप सभी को पता है। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन बोर्ड पर, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस जिले में प्रदेश का पहला सारस केंद्र बनाने का निर्णय लिया है? ये तो करंट का क्वेश्चन है सर जी, आपने पहले भी कराया है। हाँ, मैंने पहले भी कई बार कराया है, तो बताएंगे, जल्दी से स्पीड के साथ जवाब देना है। उत्तर प्रदेश सरकार ने किस जिले में प्रदेश का पहला सारस केंद्र बनाने का निर्णय लिया है? तो इसका जवाब आपको देंगे, ठीक है ना, आपस में बात मत करो कोई सा भी, यहाँ जवाब दिए जाओ, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने किस जिले में प्रदेश का पहला सारस केंद्र, तो सर क्या औरैया होगा, एटा होगा, इटावा या मैनपुरी? अब एक क्वेश्चन तो ये होगा सर जी, उत्तर प्रदेश का जो राजकीय पक्षी है ना वो सारस ही है। अब एक और आ जाए कि धनौरी वेटलैंड कहाँ अवस्थित है, ये भी मैं आपसे पूछूं कि सर जी धनौरी वेटलैंड उत्तर प्रदेश राज्य के कौन से जनपद में स्थित है, तो आपको सभी को बताना है धनौरी वेटलैंड। तो सर जी पहले तो हम इसे ही बताएंगे। चलो, तो उत्तर प्रदेश सरकार ने किस जिले में प्रदेश का पहला सारस केंद्र, तो आप बता देना सर जी औरैया होगा मेरे प्यारो। वो औरैया जो दूध प्रसंस्करण के लिए, ठीक है ना, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना के तहत, तो मैं देसी घी क्यों ना लिख दूं, तो आप देसी घी की बात करेंगे सर जी, वो देसी घी जो दिमाग की जो है नसों को खोलने के लिए बहुत ही ज्यादा लाभदायक होता है। अब तो पता ही ना देसी घी है भी ना भी, लेकिन औरैया में होता है सर जी। धनौरी वेटलैंड की बात होगी तो हम बताएंगे सर जी, तो गौतम बुद्ध नगर में है। सुप्रिया जी बता रहे हैं सर जी आप जीवी नगर कर देना, बोलूं तो गौतम बुद्ध नगर इस तरीके से लिख देंगे, ठीक है ना। कौन सी नगर की बात होगी सर जी? गौतम बुद्ध नगर। बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है, आएगा क्वेश्चन। अब एक छोटा सा और बता दो सर जी, जटायु, जटायु बोले तो गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र। जटायु संरक्षण, ये तो मैंने जन कितनी बार करा दिया होगा। संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र कहाँ अवस्थित है मेरे प्यारो? प्रजनन केंद्र। अब स्पीड के साथ आप ही को तो जवाब देना होगा और बता रहे हैं सर जी आप महाराजगंज क्यों ना चले जाते, क्या महाराजगंज करेंगे? बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन होगा जब आएगा तो सर महाराजगंज इस तरीके से लिख देना। जटायु संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र कहाँ अवस्थित है सर? महाराजगंज करेंगे। और मयूर भी यदि मुझसे पूछा जाएगा, मयूर संरक्षण केंद्र, भाई इसे भी आप बताते ही चलो। जब मयूर संरक्षण केंद्र की बात होगी तो सर जी हम इसका तो जवाब हम देंगे और बता रहे हैं सर आप मथुरा कर देना, मथुरा कर देना। बहुत बढ़िया, जो पीतल की मूर्तियों के लिए जाने जाने वाला वो मथुरा, जहां पर मयूर संरक्षण केंद्र अवस्थित है, तो औरैया कर देना। चलो।
भारत की प्रथम हवाई सेवा, हवाई डाक सेवा अच्छा शुरू की गई, मतलब कि पहली जो है हवाई उड़ गई तो बता देना जल्दी से, ठीक है। भारत की प्रथम हवाई डाक सेवा 1911 में 12, 13 या 14 है, भाई ये गलत ना होना चाहिए। इलाहाबाद मतलब बोलूं तो प्रयागराज से नैनी के बीच पहली हवाई सेवा शुरू की गई थी सर जी, और वर्ष होगा आपका 1911। कौन से वर्ष की बात होगी सर? 1911 कर देना। वो 1911 जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी का कलकत्ता अधिवेशन था, थोड़ा सा मैं बता दूंगा। और पहली बार राष्ट्रीय गान गा, राष्ट्रीय गान गाया गया, ये आपको पता होगा, पंडित बिशन नारायण दत्त उसके अध्यक्ष थे, तो तभी चले जाना पहली बार राष्ट्रीय गान, हाँ। और 1911 और 1911 में सर जी भारत की पहली हवाई डाक सेवा भी, और प्रयागराज से नैनी के बीच या नैनी से प्रयागराज के बीच आपको कर देना है सर जी, प्रयागराज से, ठीक है ना, कौन से प्रयागराज से नैनी। ये नैनी कहाँ पड़ता है सर जी? ये प्रयागराज में ही पड़ता है। वो नैनी होगा मेरे प्यारो जो काकोरी ट्रेन एक्शन के मुख्य आरोपी बना दिए ठाकुर रोशन सिंह को इस नैनी इलाहाबाद प्रयागराज की जेल में फांसी दी गई थी 19 दिसंबर 1927 को, तो आप 1911 कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन, नोएडा उत्तर प्रदेश के किस जिले में अवस्थित है? ऐसा छोटा सा क्वेश्चन आएगा, हमसे पूछा जाएगा, ठीक है ना, हम दिन रात पढ़ने वाले। और नोएडा उत्तर प्रदेश के किस जनपद में अवस्थित है? अब यदि मैं बलिया तरफ को जाऊं तो उन्हें ये ना पता कि गौतम बुद्ध नगर भी कोई जनपद है, ठीक है। चलो, नोएडा उत्तर प्रदेश के किस जिले में अवस्थित है? क्या गौतम बुद्ध नगर में, गाजियाबाद, मेरठ या शाहजहांपुर? लगाओ बी आंसर इसका, ठीक है ना। तो देखेंगे अब कौन सा राइट बताएगा। सर जी आप गौतम बुद्ध नगर कर देना। चलो बहुत बढ़िया, तो आपने बताया, मैंने मान लिया, तो क्या होगा? गौतम बुद्ध नगर होगा। एक जो है जनपद का नाम सुना था मैंने, सोनभद्र सुना है सर जी, सोनभद्र का जिला मुख्यालय यहां मैं लिख दूंगा सर जी, जो डिस्ट्रिक्ट जो है हेडक्वार्टर बोल दो या जिला मुख्यालय में ऐसे ही लिख दूं तो आप बताएंगे सर जी किसका, सोनभद्र का जिला मुख्यालय, इसके नीचे आपको छापना है। सर जालौन भी बता देना, जब जा, बता ही रहे हैं तो आप जालौन भी बता देना, जब बता ही रहे हो तो सर जी संभल भी बता देना, संभल भी बता दूंगा, जब बता ही रहे हो तो सर आप फर्रुखाबाद भी बता देना, ठीक है ना, कौन सा फर्रुखाबाद भी बता देना। और जब सर बता ही रहे हैं तो आप सिद्धार्थ नगर को क्यों छोड़ते हो, सिद्धार्थ नगर भी आप बता देना। जब बता ही रहे हैं तो सर जी आप कुशीनगर भी बता देना, कौन सी नगर की बात होगी मेरे प्यारो, कुशीनगर भी। जब बता ही रहे हो तो सर जी आप अमेठी भी लिख देना, और इनके जिला मुख्यालय मेरे प्यारो अपने स्वर्ण से अक्षरों में सजो देना। अब देखेंगे कौन पहले बताएगा। सर जी जालौन का तो ही कर देना, संभल वाले हैं वह जोई, बहुत बढ़िया।
चलो तो बता रहे हैं और बता रहे भी हैं सोनभद्र का तो सर जी रॉबर्ट्सगंज करेंगे। कौन से गंज की बात होगी सर? रॉबर्ट्सगंज, इस तरीके से लिख देना है, रॉबर्ट्सगंज होगा। जालौन की बात होगी सर जी उरई बता देना। संभल का देखो कहीं कहीं पंबासा लिखा हुआ है, कहीं कहीं बहजोई है, तो एक ही आएगा तो वहजोई कर देना, ठीक है ना। कई जगह मैंने देखा कहीं कहीं पंबासा है, कहीं कहीं बहजोई है, ठीक है। फर्रुखाबाद का तो सर जी फतेहगढ़ अभी तो बताया था आपने, फतेहगढ़ कर देना। चलो यदि सिद्धार्थ नगर की बात होगी सर आप नौगढ़ कर देना, और जब कुशीनगर की बात होगी सर जी आप पडरौना छाप देना। अमेठी की बात होगी तो मेरे लाडलो गौरीगंज बता देना। क्या गौरीगंज? ये भी क्वेश्चन बड़ा सुंदर सा है और आएगा तो आप बताएंगे निश्चित तौर पर। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित शहरों में से कौन सा मिलियन शहर नहीं है? ये क्वेश्चन आप ही को बताना होगा मेरे प्यारो। मिलियन शहर की बात यदि यहाँ पर होगी तो भाई साहब क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन होगा। अब देखेंगे सर इक्यावन का तो आप इक्यावन आगे, अरे चलो बहुत जल्दी इक्यावन का तो आप मुरादाबाद कर देना। बहुत बढ़िया। भारत की जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की यदि मैं बात करूं, निम्नलिखित शहरों में से कौन सा शहर मिलियन शहर नहीं है? नहीं है। अब बताना है सर मुरादाबाद कर देना। वो पीतल नगरी, रामगंगा नदी के किनारे बसा हुआ वो विश्व विख्यात पीतल नगरी वाला शहर, नाम होगा सर जी जिसका मुरादाबाद। सर जी यदि मैं देखूं उत्तर प्रदेश की जनगणना 2011 के अनुसार तो उत्तर प्रदेश का दूसरा सर्वाधिक आबादी वाला जनपद मुरादाबाद है, जिसकी पॉपुलेशन कितनी होगी? सैंतालीस लाख, ऐसी है ना, सैंतालीस लाख और एक सौ मतलब ऐसे नब्बे साठ इस तरीके से कुछ इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख सैंतालीस लाख इस तरीके से। मुझे भाई इतना पक्के मतलब सैंतालीस लाख के समथिंग तो है, आगे की डिजिट में भूल गया, ठीक है ना, मैं आपको बता रहा हूँ सीधा साधा, ठीक है। तो सैंतालीस लाख तो है, लेकिन अब बात क्या होती है सर, मिलियन शहर है और ये मिलियन शहर नहीं है। मिलियन उसे बोलते हैं जो जिसकी पॉपुलेशन मतलब कि कितनी हो जाए, दस लाख हो जाए। और ये भाई साहब आप कह रहे हो कि मिलियन शहर नहीं है। हाँ, अब थोड़ा सा आपको समझना है, माना कि इस तरीके से आपको ये पूरा जो है ये मैंने मान लिया ये मुरादाबाद जनपद का मानचित्र होगा, है ना, वैसे माना है कभी, ठीक है ना, शाम को टैग करके मारो जी गलत बना दिया, ठीक है। अब इसमें गांव वगैरह ये जितने भर भी ये पूरा मुरादाबाद क्या होगा, जनपद है। अब एक इसमें मुरादाबाद शहर भी है भाई, जैसे कि मेन जो मुरादाबाद मेन सिटी, एकदम मेन मुरादाबाद की बात करूंगा, एक शहर भी तो होगा मुरादाबाद, एक तो पूरा जनपद होगा, एक शहर है। तो ये मुरादाबाद जो शहर है ना, इसकी जो पॉपुलेशन है आठ लाख के समथिंग है, और यदि मैं पूरे जो है जनपद की बात करूंगा तब सैंतालीस लाख बैठेगा। तो इसलिए भाई साहब ये आपका क्या नहीं है, ये मिलियन शहर नहीं है। अब उत्तर प्रदेश में कितने मिलियन शहर हैं सर जी, ये भी हमसे पूछे जाएंगे, ठीक है ना। तो आप बताएंगे सर सात होंगे। कितने होंगे? सात होंगे। अब इनमें तीन तो आपके सामने कौन कौन से, आगरा, प्रयागराज, मेरठ। एक कौन सा नहीं है इनमें, मुरादाबाद नहीं है, कानपुर, लखनऊ। मेरे प्यारो ये आपको बताना है। एक तो सर जी क्या होगा, कानपुर होगा, ठीक है। एक कौन सा होगा, लखनऊ आपको करना है, ठीक है। एक कौन सा कर दूं, गाजियाबाद कर देना सर जी, और एक आप कर देना वाराणसी। एक कौन सा कर देना, वाराणसी। तो ये वो सेवन जनपद होंगे उत्तर प्रदेश के, जिन शहर, मैंने जनपद ना बोलूं, अब मैं मैं शहर बोलूंगा जिनकी पॉपुलेशन एक मिलियन से अधिक है। आगे होगी बात आपके सामने। गौतम बुद्ध नगर काट दो, नहीं तो मामला डिसमिस हो जाएगा। लवर जी वैसे तो नाम बहुत अच्छा डाला आपने। चलो अब इसी के साथ अगला क्वेश्चन होगा, Mahavir jute mills limited Uttar Pradesh की एकमात्र कार्यरत जूट मिल है, ये स्थित है। कितना सुंदर क्वेश्चन है, जल्दी से आपको बताना है। महावीर सर जी किसकी बात है, महावीर जूट मिल्स मतलब मिल, जिसे मैं बोलूंगा मिल, अच्छा चीनी की मिल, इस तरीके से बोलेंगे ना। तो आपको बताना है क्या हरदोई, वो हरदोई जहां संडीला अवस्थित है, हाथरस, कानपुर या सहज नवा गोरखपुर। तो सर जी आप सहज नवा गोरखपुर क्यों ना कर देते। 1935 ईस्वी में पहली महावीर जूट मिल्स यहाँ पर स्थापित की गई और उत्तर प्रदेश की एकमात्र कार्यरत जूट मिल अवस्थित है। तो आप बताएंगे सर जी गोरखपुर करना है, वो गोरखपुर जो राप्ती नदी के किनारे अवस्थित होगा। अब एक क्रांति होगी सर जी, एक तो है गोल्डन फाइबर क्रांति। कौन सी क्रांति है? गोल्डन फाइबर क्रांति मुझसे पूछी जाएगी सर जी, गोल्डन फाइबर क्रांति, ठीक है ना, इस तरीके से करना है गोल्डन फाइबर क्रांति। और कौन सी एक सिल्वर फाइबर क्रांति, यही तो है, ठीक है। एक कौन सी होगी सर? सिल्वर फाइबर क्रांति। दोनों क्रांति बताएंगे कौन सी क्रांति किससे संबंधित है। अब भाई साहब प्रधान जी से, प्रधान जी तो चल दिए, अब गांव की जिम्मेदारी आप पे है, दोनों ने देखो मैं तो आगे को बढ़ रहा हूँ, ठीक है। तो ये आपको बताना है जल्दी से, तो बताएंगे सर जी गोल्डन फाइबर क्रांति। सर जी आप झूठ कर देना और जी के झूठ ही करूं।
चलो जी बता रहे हैं सर जी जूट कर देना, बहुत बढ़िया। और कपास कौन सी करूं, ये भी अब ये भी तो बताओ भैया, कपास किसी करूं और गोल्डन फाइबर क्रांति किसे करूं। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन है और बता दिया सर जी यदि गोल्डन की बात होगी तो आप जूट बता देना, और जी के यदि ए, किसकी सिल्वर फाइबर क्रांति की बात होगी तो आप कपास बता देना, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन यदि हमसे पूछा जाएगा तो आप बताएंगे, निश्चित तौर पर बताएंगे, आता है क्वेश्चन आएगा तो और बताना होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, सेंट्रल विस्टा में बिछाने के लिए मैंने अभी पहले ही बता दिया उत्तर प्रदेश के किस जिले से कालीनों की आपूर्ति की गई। कितना सुंदर क्वेश्चन है अब, और ऐसा ही तो क्वेश्चन आएगा मेरे प्यारो, इससे आईएमपी कर देंगे। मैंने पहले भी अभी थोड़ी देर पहले लिखवाया, सेंट्रल विस्टा में बिछाने के लिए उत्तर प्रदेश के किस जिले से कालीनों की आपूर्ति की गई है, जवाब तो देना होगा। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है साहब, इसका जवाब हम बताएंगे। भदोई कर देना भाई साहब, क्या कर देना, भदोई कर देना। और यदि क्वेश्चन पूछा जाए उत्तर प्रदेश का सबसे कम वन क्षेत्र वाला जनपद, तो भदोई होगा सर जी उत्तर प्रदेश का। इस तरीके से लिख देना, उत्तर प्रदेश का सबसे सबसे कम सबसे कम वन क्षेत्रफल वाला, सबसे कम वन क्षेत्रफल वाला जनपद ये पूछा जाएगा, सबसे कम वन क्षेत्रफल वाला जनपद। अब स्पीड के साथ आप ही को बताना होगा और देखेंगे कौन पहले बताएगा। सर जी भदोई लिख तो रहा है, और सबसे ज्यादा सोनभद्र और सबसे कम होगा सर जी भदोई, मतलब कि ये आप बताएंगे कालीनों के लिए प्रसिद्ध है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम लिमिटेड की स्थापना हुई थी। इधर भी बताएंगे, क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन है। उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम की स्थापना स्पीड के साथ बताना होगा सर जी, उत्तर प्रदेश पर्यटन विकास निगम, ठीक है। क्वेश्चन बड़ा सुंदर सा आपके सामने पहुंच गया। और पर्यटन को उद्योग का दर्जा ये भी आप बताएंगे किसकी बात होगी सर जी, पर्यटन को, पर्यटन को क्या है सर जी, उद्योग का दर्जा कब दिया गया ये भी बताना है, उद्योग का दर्जा। तो स्पीड के साथ यहां बताते हुए, और क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन। तो पहले तो 1974 कर देना बिना रुके, क्या करूं 1974 करूं। और मित्रों उद्योग की बात होगी तो सर जी 1998 कर देना। आता है क्वेश्चन कि पर्यटन को उद्योग का दर्जा कब दिया गया, तब आपके सुंदर से मुख से एक ही जवाब आना चाहिए एकदम स्पीड के साथ। रे भैया सो मत ना, फिर मुझे भी नींद आ जाएगी, कैसे कर रहे हो? <laughs> चलो, किस राज्य में अनुसूचित जातियों की जनसंख्या सर्वाधिक है, ये भी आपको बताना है।
चलो जी जल्दी से बताओ भैया, उत्तर प्रदेश के किस राज्य में अनुसूचित जातियों की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो बता रहे हैं सर जी आप उत्तर प्रदेश कर देना। कौन सा प्रदेश? उत्तर प्रदेश कर देना। और अब एक और बात होगी सर जी, किसकी बात होगी? अब अनुसूचित जाति, हाँ सर जी जनपद और बता देना आप जाते जाते, ठीक है ना। जातियों की बात होगी तो जनपद भी हम बताएंगे। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक अनुसूचित जाति वाला जनपद, बड़ा बेहतरीन सा क्वेश्चन आपके सामने होगा। सोनभद्र ना होगा मेरे प्यारे, राइट जो होगा सीतापुर होगा। कौन सा सर जी? सीतापुर कर देना। यदि अनुसूचित जनजाति होती तब तो मैं आपको सोनभद्र पर ले चलता, लेकिन यहाँ तो अनुसूचित जाति की बात है, शेड्यूल कास्ट की बात है सर जी, ठीक है ना। चलो जी बहुत बढ़िया, तो बताया सर जी आप सीतापुर कर देना। वो सीतापुर मेरे प्यारो जो नैमिषारण्य में अवस्थित है। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन, तो ये आप बता देंगे। चलो, शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी की गई रे, रैंकिंग 2023 में उत्तर प्रदेश का कौन सा विश्वविद्यालय देश का पांचवा सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय बन गया है? कितना सुंदर क्वेश्चन। अब बताएंगे भाई साहब, जवाब स्पीड के साथ देना होगा और मैं आशा करूंगा कि जवाब आप निश्चित तौर पर देंगे। बताना है क्या है सर जी, एजुकेशन मिनिस्टर जो मंत्रालय द्वारा जारी की गई रैंकिंग 2023 में उत्तर प्रदेश का कौन सा विश्वविद्यालय देश का पांचवा सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय बन गया है? ये जवाब आपको देना है। क्या लखनऊ है, बनारस है, इलाहाबाद, अलीगढ़? इधर इंग्लिश वाले भी आ जाएंगे और बताते चलेंगे। सर मुझे तो बता दो आप क्या कर देना, लखनऊ विश्वविद्यालय, कोई कह रहा है बनारस विश्वविद्यालय, लेकिन यहाँ पर जो राइट होगा वो होगा आपका बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, जिसे मैं बोलूं BHU, ठीक है। ऐसे भी पूछ लिया जाता है BHU की फुल फॉर्म क्या है सर?
बनारस हिंदू विश्वविद्यालय होगा, जिसकी स्थापना की बात होगी। यदि स्थापना मुझसे पूछी जाएगी तो मैं तो 1916 बताऊंगा। और किन ए, किसने संस्थापक पंडित मदन मोहन मालवीय, ये तो सभी को रट रहा होगा, ठीक है ना। पंडित मदन मोहन मालवीय जी के द्वारा बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की गई, ठीक है ना। तो ये आपको बता देना है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय जो दुनिया का तो आवासीय क्षेत्र में, मतलब एशिया की, एशिया का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय आवासीय और वैसे भी एजुकेशन में, तो आप बताएंगे सर जी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय। चलो, निम्न में से कौन सा जनपद उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित है? भाई ऐसा क्वेश्चन मुझे देखने को मिला जब मैंने आपके जो पेपर का प्रीवियस का एनालिसिस किया तो मुझे ये क्वेश्चन आया, इनमें से कौन सा जिला उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित है? क्या फतेहपुर होगा, जौनपुर होगा, क्या महोबा होगा सर जी, या श्रावस्ती होगा? एक होगा, जवाब तो आपको देना होगा। बड़े बेहतरीन तरीके से यहाँ पर जवाब आता हुआ सर जी, आप वो कर देना, क्या महोबा कर देना जिसे, ठीक है ना। यदि मैं बात करूं ओडीओपी योजना के तहत, अभी बताऊंगा इसे भी, ओडीओपी योजना के तहत सर जी कौन सी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना के तहत मेरे लाडलो, योजना के तहत ये ऐसे लिख देना है, गोरा पत्थर के लिए मान्यता प्रदान की गई। कौन सा पत्थर होगा सर? गोरा पत्थर होगा। ये आपको बताना है, गोरा पत्थर के लिए मान्यता प्रदान की गई और उत्तर प्रदेश का सबसे कम जनसंख्या या सबसे कम आबादी वाला जनपद होगा। अब बुंदेलखंड की बात आपने बताई है सर जी, कौन से खंड की बात होगी? तो मैं आपको बताऊंगा बुंदेलखंड में उत्तर प्रदेश के सेवन जनपद आते हैं, वो कौन कौन से होंगे सर? आप एक तो झांसी कर देना, ठीक है, कर दिया जी। चलो आप सर जी ललितपुर भी कर देना, मध्य प्रदेश के तीनों ओर से घिरा हुआ जनपद ललितपुर, जो उत्तर प्रदेश के एकमात्र जनपद झांसी को ही स्पर्श करता है। सर आप जालौन भी कर देना, वो जालौन जो हस्त निर्मित कागज के लिए जाना जाता है। सर आप हमीरपुर भी कर देना, जिसे जीजाक भुक्ति के नाम से जाना जाता था। सर जी आप बांदा भी कर देना, जो सजर पत्थर के लिए जाना जाता है। सर आप महोबा भी कर देना, जो इसमें दिखाई पड़ रहा है। और इसी के साथ सर जी आप चित्रकूट कर देना, जिसमें उत्तर प्रदेश का चौथा टाइगर रिजर्व रानीपुर अवस्थित होगा। तो ये वो सात जनपद होंगे जो सर किसमें पढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड में पढ़ते हैं, ठीक है। चलो तो सभी ने बताया। इसी के साथ अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश राज्य सड़क निगम का मुख्यालय स्थित है। स्पीड के साथ आप सभी को बताना है, उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम का मुख्यालय। कितना सुंदर सा क्वेश्चन आपके सामने पहुंचा और जवाब तो आपको देना होगा। सभी बहुत बेहतरीन तरीके से एक क्वेश्चन का जवाब दे रहे हैं। तो बताते चलें भैया जल्दी से आपका जो है अब के सिलेक्शन हो।
ठीक है ना, फाइनल सिलेक्शन हो, एक मिठाई का डिब्बा लेकर आप स्टूडियो आए तो इससे बड़ी खुशी की क्या बात होगी। मैं तो भगवान से ही मनोकामना करूंगा। तो जल्दी से आप बताते, साइन करने हैं? हाँ अच्छा नहीं देखना, चलो बहुत बढ़िया, शाबाश। ठीक है, तो ये आप बताएंगे सर जी, तो आप कर देना लखनऊ करेंगे, क्या लखनऊ। प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम का मुख्यालय स्थित है सर जी, आप लखनऊ कर देना, वो लखनऊ। ठीक है, अब एक छोटा सा क्वेश्चन पूछा जाएगा अवध के नवाबों के बारे में, आपको पता होगा। यही मैं एक क्वेश्चन आपके सामने लिखूंगा, राजधानी सर जी किसकी बात होगी, हमें बताना है सर राजधानी फैजाबाद से, किससे मेरे प्यारो, राजधानी फैजाबाद से, ये आप बताएंगे राजधानी फैजाबाद से लखनऊ किसने स्थानांतरित की थी, किस नवाब ने राजधानी फैजाबाद से लखनऊ किस नवाब ने मेरे प्यारो स्थानांतरित की। अब बात होगी टक्कर की, किस नवाब ने स्थानांतरित की, सभी को बताना है सर जी, हम बताएं ऐसा छोटा सा क्वेश्चन हमसे पूछा, हाँ तो पूछा तो बताना तो होगा, तो बताएंगे सर जी सिराजुद्दौला बता रहे हैं, कोई कुछ कह रहा है, ठीक है ना, लेकिन भाई साहब सिराजुद्दौला तो मुश्किल है अब, ठीक है ना, अब मामला डिसमिस हो गया। और बता रहे हैं सर जी आप आसफुद्दौला कर देना, जिन्होंने आसफुद्दौला बताया उनका होगा एकदम राइट जवाब आसफुद्दौला। इस तरीके से आपको बताना होगा। राजधानी होगी मेरे प्यारो, राजधानी फैजाबाद से लखनऊ किस नवाब ने, आसफुद्दौला ने स्थानांतरित की थी। और आप बताएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस टाइगर रिजर्व में मर रहे बाघों की जांच के लिए चार सदस्यीय कमेटी का गठन किया है? कितना सुंदर क्वेश्चन आपके सामने, और अब जवाब देना होगा भाई साहब। बाघ प्रोजेक्ट टाइगर भी लेकर आए, कब लाए सर जी? उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में, ठीक है ना। और उस प्रोजेक्ट टाइगर के तहत मेरे प्यारों उत्तर प्रदेश का पहला जो मतलब tiger reserve Dudhwa national park को ही तो टाइगर रिजर्व का दर्जा दिया सतासी अठासी में। तो क्वेश्चन क्या होगा, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस टाइगर रिजर्व में मर रहे बाघों की जांच के लिए एक चार सदस्य ही कमेटी का गठन किया है? रानीपुर टाइगर रिजर्व, दुधवा, अमनगढ़ या पीलीभीत। क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर पहुंचता हुआ, सर आप भी कर देना, कोई कुछ कह रहा है, इधर इंग्लिश वाले भी आ जाएंगे और बताएंगे मेरे प्यारों। बड़ा बेहतरीन सा बड़ा सुंदर क्वेश्चन आपके सामने है, तो आप बता देना दुधवा टाइगर रिजर्व। दर्जा कब दिया जा रहा है सर जी? उन्नीस सौ सतासी अट्ठासी में, उन्नीस सौ सतासी अट्ठासी में दर्जा दिया गया किसे? दुधवा टाइगर रिजर्व को, मतलब कि दुधवा नेशनल पार्क है, कहाँ अवस्थित है? लखीमपुर खीरी में होगा मेरे प्यारो, ठीक है ना। कौन से? लखीमपुर खीरी में। और आज की राज्य का एकमात्र national park Dudhwa national park होगा, लखीमपुर खीरी में होगा। और उन्नीस सौ सतासी अट्ठासी में इसे दुधवा टाइगर रिजर्व का दर्जा दिया गया। ये मैंने आपको बताई दिए, चित्रकूट में होगा, रानीपुर, अमनगढ़ बिजनौर में, और पीलीभीत टाइगर रिजर्व आपका पीलीभीत में होगा, ये आपको पता होगा। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर होगा। ये तो हो गया क्वेश्चन। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में से वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार किसमें जनसंख्या सबसे कम थी? तो ये आप महोबा बता ही देंगे, आठ लाख पिछहत्तर हजार नौ सौ अट्ठावन ये महोबा हो ही गया आपका, ठीक है। तो आई बात समझ में सभी के, महोबा तो हो गया सर, ठीक है। चलो ये तो आपने कई बार वैसे बता दिया। अगला क्वेश्चन, कब संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश किया गया था? जवाब तो देना होगा भाई साहब। क्वेश्चन आपके सामने सिक्सटी वनवा, और मैं आशा करूंगा कि जवाब एकदम निष्पक्ष तरीके से यहाँ पर जो है देंगे जवाब, ठीक है ना। तो जल्दी से बताना है इसे, इधर जल्दी से जवाब देना है। सभी बता रहे हैं सर जी चौबीस जनवरी आप कर देना। क्या जनवरी की बात होगी सर? आप 24 जनवरी भी कर देना, 1950 कर देना। बहुत बढ़िया। अब एक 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 मतलब कि एक पॉइंट की तरफ मैं आपको लेकर चलूंगा। जून 1836 ईस्वी की बात होगी सर जी। जून का महीना था और वर्ष कौन सा था? 1836 था सर जी। सभी को पता होगा, नाम रख दिया उत्तर जो है उत्तर पश्चिम प्रांत, ठीक है भाई। जून 1836 में उत्तर पश्चिम प्रांत ही तो था सर, हाँ उत्तर पश्चिम प्रांत ही तो था, ये आपको बताना है। फिर वर्ष आता है फरवरी 1877 का सर जी। कौन से वर्ष की बात होगी तो हम बताएंगे फरवरी 1877, ये आपको बताना है। फरवरी 1877 आता है और क्या हो जाता है सर जी? उत्तर पश्चिमी प्रांत के साथ ऐसे लिखूंगा उत्तर पश्चिमी, उत्तर पश्चिमी प्रांत, ठीक है ना, आगरा व अवध भी जोड़ दिया जाता है। कौन सा? आगरा व अवध भी आपको बताना है, आगरा व अवध भी जोड़ दिया जाता है सर जी। फिर वर्ष 1902 आता है जिसमें उत्तर पश्चिम प्रांत का नाम बदला और बदल कर कर दिया संयुक्त प्रांत आगरा व अवध, संयुक्त प्रांत आगरा व अवध कर दिया मेरे प्यारो, संयुक्त प्रांत आगरा व अवध, ठीक है। इसी के साथ वर्ष आता है उन्नीस सौ सैंतीस का, कौन सा? अब ये टोटल नाम बदला और सबका नाम कर दिया एक संयुक्त प्रांत, ठीक है। और वर्ष मेरे प्यारो 24 जनवरी 1950 को संयुक्त प्रांत से बदलकर कर दिया उत्तर प्रदेश, कौन सा? ठीक है ना। चलो बहुत बढ़िया।
चलो तो ये आपको बताना है 24 जनवरी 1950 ही करेंगे। अब उस समय उत्तर प्रदेश के गवर्नर की बात होगी होर्मुस फिरोज शाह मोदी, ये आप सभी को पता होगा, होर्मुस फिरोज शाह मोदी थे, ठीक है ना। चलो बहुत बढ़िया, तो आपने इसका जवाब दिया। अब पहली बार यदि मैं बात करूं उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस कब मनाया गया, तो 2018 आपको बताना है, कौन से वर्ष में, 2018 में। चलो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, एक सेकंड, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। उत्तर प्रदेश में पूर्वांचल एक्सप्रेस मार्ग निम्नलिखित में से किस नगर से नहीं गुजरेगा? भाई मैंने कई बार बता दिया है और ये आपको बताना है। उत्तर प्रदेश में यदि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की यदि समथिंग में बात की जाएगी 340 पॉइंट कुछ है या 341 पूरा आ जाएगा, इस तरीके से लंबाई होगी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे मार्ग की, और ये कहां से नहीं होकर गुजरेगा ये आपको बताना है। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने पहुंचता हुआ, और मैं आशा करूंगा कि आप बताएंगे सर जी क्या फैजाबाद, क्या बस्ती, आजमगढ़, मऊ, ये हमें बताना है। और बता रहे हैं सर जी आप बी क्यों ना कर देते राइट, बस्ती से ना होकर गुजरेगा। चलो तो आप बताएंगे सर जी बस्ती राइट होगा, एकदम बस्ती होगा, और ये लखनऊ से स्टार्ट हो जाएगा सर जी और गाजीपुर में जाकर समाप्त हो जाएगा। यदि मैं स्टार्टिंग की बात करूं तो आप लखनऊ बताएंगे और समाप्ति बताएंगे सर जी गाजीपुर, जहां पर कार्नवालिस की समाधि अवस्थित है, जहां पर मेरे प्यारो भारत की प्रथम अफीम फैक्ट्री भी स्थापित की गई, वो गाजीपुर होगा, जिसे काशी की बहन भी कहा जाता है। तो ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आपको बताना होगा बढ़िया तरीके से। उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र आदि कल्प की प्राचीनतम शैलों से निर्मित है? जल्दी से बताना है, सिक्सटी थ्रीवा क्वेश्चन होगा। उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र आदि कल्प की प्राचीनतम शैलों से निर्मित है? शिवालिक, विंध्याचल, रोहिलखंड या बुंदेलखंड? तो उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र आदि कल्प की प्राचीनतम शैलों से निर्मित है, इसका जवाब आप सभी को देना होगा। और जवाब यहाँ पर सर जी आता भी हुआ, कोई डी, कोई बी, कोई कुछ कह रहा है, कोई दो कह रहा है, लेकिन आपको बताना होगा सर जी बुंदेलखंड करेंगे हम। तो क्या करेंगे? बुंदेलखंड करेंगे। वो बुंदेलखंड होगा जो उत्तर प्रदेश का सबसे कम विकसित क्षेत्र होगा। यदि मैं बात करूं उत्तर प्रदेश का सबसे कम विकसित क्षेत्र कौन सा है, सर जी बुंदेलखंड सबसे ज्यादा पूछा जाएगा तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश बता देंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आया है, बताना होगा। भारत के किस हाई कोर्ट ने आर्टिकल 19 ठीक है ना। वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है ना, आप तो पढ़ते होंगे कॉन्स्टिट्यूशन, बोलने की स्वतंत्रता सर जी छह प्रकार की स्वतंत्रता है। देश के किसी भी क्षेत्र में आवागमन की स्वतंत्रता है, बिना हथियार लिए सभा बनाने की स्वतंत्रता है, कहीं भी किसी भी क्षेत्र में बस जाने की स्वतंत्रता। ये स्वतंत्रता हमें किसमें दे रखी है सर जी? आर्टिकल 19 के फर्स्ट, मतलब कि 19 के ए में दे रखी है, मतलब 19 में वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। लेकिन ये क्वेश्चन है उन्नीस ए का, एक का फर्स्ट मतलब ए, और आर्टिकल 21 जिसमें प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार है के आधार पर नाम बदलने को मौलिक अधिकार माना है। अच्छा, ये क्वेश्चन है भाई साहब, भारत के कौन से हाई कोर्ट ने आर्टिकल 19 ए फर्स्ट का ए व अनुच्छेद 21 के आधार पर जो नाम बदलना है वो मौलिक अधिकार है, नाम बदलना मौलिक अधिकार माना है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन सर जी आप इलाहाबाद हाई कोर्ट क्यों ना कर देते, मैं बोलूं तो प्रयागराज हाई कोर्ट जो एशिया का, भारत का ही नहीं है, एशिया का सबसे बड़ा हाई कोर्ट होगा, वो हाई कोर्ट होगा सर जी जिसकी स्थापना की बात होगी तो मैं आपको बताऊं सर जी हाई कोर्ट इसकी स्थापना कब होती है, 1866 में, और देश का चौथा हाई कोर्ट होगा, नाम होगा प्रयागराज हाई कोर्ट मेरे प्यारों। आर्टिकल 21 में क्या है सर जी? प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार। ये प्राण बड़े मूल्यवान है, इसे यूं ही पंखे पर लटक कर मत गवा देना, ऐसा आर्टिकल 21 कहता है, ठीक है ना। प्राण एवं दैहिक, दैहिक माने होता है शरीर, ठीक है ना, प्रियावाची जो है गात कलेवर, ये शरीर के ही तो है, ठीक है। तो ये आर्टिकल 21 कहता है। और आर्टिकल 21 का ए आपने पढ़ा होगा जिसमें शिक्षा का अधिकार भी है, जो बोलूं तो 86 बा क्या होगा, जो है संविधान संशोधन संशोधन 2002 में शिक्षा का अधिकार जोड़ा गया और वो मौलिक अधिकार 21 के कै में रख दिया गया, और विदेश जाने का अधिकार भी हमें आर्टिकल 21 ही कहता है, ठीक है ना। एक मामला आया था मेनका गांधी बनाम भारत संघ, ठीक है, उसमें चलो ज्यादा ना बताऊंगा, आगे चलो अगले क्वेश्चन की तरफ। क्या कॉन्स्टिट्यूशन ही खोल बैठे। उत्तर प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अनुसार प्रदेश के किस जिले में गंगा नदी सबसे अधिक प्रदूषित है? भाई सब प्रदूषित कर दी गंगा नदी, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, बड़ा बेहतरीन है, ठीक है। चलो अपनी मर्जी से शादी, <laughs> अच्छी है, मतलब शादी याद आई, सिलेक्शन याद ना आया, चलो बहुत बढ़िया। उत्तर प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अनुसार प्रदेश के किस जिले में गंगा नदी सबसे अधिक प्रदूषित है?
गंगा नदी की बात है मेरे प्यारों, सबसे ज्यादा प्रदूषित की बात होगी क्या प्रयागराज में, वाराणसी, कानपुर या बिजनौर? स्पीड के साथ आपको जवाब देना है और यहाँ जवाब आ भी रहा है सर जी, आप हमारा तो सी कर देना। बहुत बढ़िया, तो सभी ने बहुत बेहतरीन तरीके से जवाब दिया है। सर आप कानपुर कर देना, और वो कानपुर होगा जो गंगा नदी के किनारे बसा हुआ सबसे बड़ा शहर होगा। गंगा नदी के किनारे, गंगा नदी के किनारे इस तरीके से लिखेंगे, गंगा नदी के किनारे बसा हुआ, मैं बोलूं तो सर जी बसा हुआ सबसे बड़ा शहर, सबसे बड़ा, ठीक है ना, ये करेंगे ना, गंगा नदी के किनारे बसा हुआ सबसे बड़ा शहर, सबसे बड़ा शहर सर जी नाम क्या होगा? नाम आप बता देना। कानपुरी तो होगा, वो कानपुर होगा जिसे उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है सर, वो कानपुर होगा सर जी जहां ग्रीन पार्क क्रिकेट स्टेडियम अवस्थित है, जिसे राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा कहा जाता है। और जब वो भारत की राष्ट्रीय नदी मेरे प्यारों जिसका नाम होगा गंगा, इस कानपुर में पहुंचती है तो सबसे ज्यादा प्रदूषित हो जाती है, प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अनुसार, न कि केशपाल सर की रिपोर्ट के अनुसार। तो ये आपको बताना है, कानपुर कर देना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, देश के 18 रेल जोनों में से कितने रेल जोनों की लंबाई उत्तर प्रदेश से गुजरती है? जल्दी से बताएंगे, बड़ा बेहतरीन सा क्वेश्चन है। 18 रेलवे जोन हैं, उन 18 रेलवे जोनों में से कितने रेलवे जोनों की लंबाइयां, मतलब लाइन, हाँ लंबाई ना, लाइन उत्तर प्रदेश से होकर गुजरती है सर जी? 3, 4, 5 या 6, ये आपको बताना होगा, स्पीड के साथ बताना है जवाब। और यहाँ पर भाई साहब अब जो है मामला बीच में जो है मिसमैच होता हुआ, ठीक है, तो बता रहे हैं। चलो सबसे ज्यादा जो वोट आई है सर जी वो 5 की आई है, तो आप 5 कर देना। देश के जो 18 रेल जोन हैं इनमें से कितने रेल जोनों की लाइना लाइन उत्तर प्रदेश से गुजरती हैं, तो आप 5 बताएंगे मेरे प्यारों, क्या 5 बताएंगे। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन होगा। और इन 18 रेलवे जोनों में से 2 रेलवे जोनों के मुख्यालय कितने सर जी? 2 जो रेलवे जोन हैं, 2 रेलवे जोन के मुख्यालय उत्तर प्रदेश में अवस्थित हैं। 2 रेलवे जोन के मुख्यालय अब कौन कौन से हैं सर जी? एक तो आपको बताना होगा, एक का नाम होगा उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय। कौन सा? तो हम बताएंगे सर जी उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय। स्पीड के साथ बताना है, उत्तर रेलवे का मुख्यालय मेरे प्यारों ये कहाँ अवस्थित होगा सर जी? आप प्रयागराज कर देना, क्या प्रयागराज कर देना। और एक पूर्वोत्तर रेलवे का मुख्यालय सर, क्या होगा? तो मेरे प्यारों आपको बताना है पूर्वोत्तर रेलवे का मुख्यालय इस तरीके से बताएंगे पूर्वोत्तर रेलवे, तो आप बताएंगे सर ये तो गोरखपुर में अवस्थित है, वो गोरखपुर जहां पर प्रतिवर्ष खिचड़ी मेला लगता है, ये बताएंगे स्पीड के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर, बुंदेलखंड नामक क्षेत्र निम्नलिखित में से किस सीमा के अंतर्गत आता है? चलो भैया बात यहां पर सीमा की होगी, ठीक है ना। तो बुंदेलखंड नामक क्षेत्र निम्नलिखित में से किस सीमा के अंतर्गत आता है? उत्तर प्रदेश बिहार सीमा, उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश सीमा, उत्तर प्रदेश या नेपाल, या उत्तर प्रदेश या उत्तराखंड। बुंदेलखंड का पठार, स्पीड के साथ जवाब देना होगा। ऐसा माड़ा सा क्वेश्चन आपके सामने। चलो तो जल्दी से बताएंगे सर जी, ये तो आप क्या बता रहे हैं सर, यूपी और एमपी कर देना। कई बार मैंने आपको बताया उत्तर प्रदेश के सेवन जनपद और मध्य प्रदेश के पांच जनपद मेरे प्यारों इस बुंदेलखंड की सीमा के अंतर्गत आते हैं। और मैंने अभी आपको सेवन जनपद बताए थे, कौन कौन से सर एक बार और रिपीट करो तो झांसी, ललितपुर, जालौन, हमीरपुर, बांदा, चित्रकूट और महोबा, वो सेवन जनपद होंगे जो इस बुंदेलखंड में आते हैं उत्तर प्रदेश के। तो ये आपने एकदम राइट बताया। इसी के साथ अगला क्वेश्चन खुशी खुशी से आपके स्क्रीन बोर्ड पर आया। 68वां क्वेश्चन होगा, उत्तर प्रदेश राज्य में डॉट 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 विशेष आर्थिक क्षेत्र विद्यमान है, ये आपको बताना है स्पीड के साथ। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन, जल्दी से बताना होगा। उत्तर प्रदेश राज्य में विशेष आर्थिक क्षेत्र विद्यमान है, ये बताना है। और बता रहे हैं सर जी ट्वेंटी कर देना, कोई सोलह कह रहा है, कोई ट्वेंटी कह रहा है, कोई टेन भी कह दो, ठीक है ना। चार ऑप्शन आपके सामने और बताते हुए सर जी अब अच्छा मैंने टेन कह दी तो टेन ही कर दिया, भाई वाह बहुत बढ़िया। चलो तो आपको बताना है सर जी हम करेंगे ट्वेंटी, ठीक है। उत्तर प्रदेश राज्य में जो बीस विशेष आर्थिक क्षेत्र है, कितने सर जी, बीस विशेष आर्थिक क्षेत्र विद्यमान है, ये आपको बताना है बढ़िया तरीके से। चलो तो ये आपने बताया। इसी के साथ next question, Uttar Pradesh police द्वारा जघन्य अपराधियों को चंद दिनों में सजा दिलाने के लिए कौन सा ऑपरेशन शुरू किया गया है? कितना सुंदर क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश पुलिस की बात होगी, यदि मैं बात करूं सर जी उत्तर प्रदेश पुलिस का हेडक्वार्टर कहां अवस्थित है, तो पहले था मेरे प्यारो प्रयागराज में, अब कहां ले गए हैं स्थानांतरित करके, तो लखनऊ में। और उत्तर प्रदेश के वर्तमान, उत्तर प्रदेश पुलिस के वर्तमान महानिदेशक कौन होंगे, तो बताएंगे सर जी प्रशांत कुमार होंगे, डीआईजी जी ने हम बोलेंगे, ठीक है ना। तो ये आपको बताना है वर्तमान उत्तर प्रदेश का वर्तमान पुलिस महानिदेशक मैं पूछ सकता है, पुलिस महानिदेशक क्योंकि नए बने हैं, एक जनवरी एक जनवरी 2024 से इन्होंने पुलिस महानिदेशक मतलब अपना कार्यभार, नाम होगा सर जी प्रशांत कुमार। नाम क्या होगा तो हम बताएंगे सर आप प्रशांत कुमार कर देना। और भाई साहब क्या होगा, उत्तर प्रदेश पुलिस द्वारा जघन्य अपराधियों को चंद दिनों में सजा दिलाने के लिए कौन सा ऑपरेशन, तो यहाँ पर सभी का जवाब आता हुआ सर जी आप सी कर देना। सी क्या होगा, ऑपरेशन कन्वेक्शन, ठीक है ना, कन्विक्शन, ठीक है, इस तरीके से हम बोलेंगे ऑपरेशन कन्विक्शन जो होगा, ये जो अपराधी हैं जिन्होंने जघन्य अपराध किया है उन्हें चंद दिनों में सजा दिलाई जाएगी इस ऑपरेशन के तहत। क्वेश्चन बड़ा सुंदर था, आपने बताया। इसी के साथ अगला क्वेश्चन, ये मैंने अभी जस्ट कराया है, और कितने रेलवे जोनों का मुख्यालय उत्तर प्रदेश में है? गलत मत देना भाई साहब, ठीक है ना, गलत मत देना, जवाब आपको सटीक देना होगा। अभी जस्ट मात्र तीन मिनट पहले ये क्वेश्चन मैंने करवाया, क्या कितने रेलवे जोनों का मुख्यालय, तो सर जी दो ही तो है। एक तो क्या होगा, उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय प्रयागराज की भूमि पर अवस्थित होगा, और एक पूर्वोत्तर रेलवे का मुख्यालय मेरे लाडलो गोरखपुर होगा, जो मुख्यमंत्री जी का संसदीय क्षेत्र रहा वो गोरखपुर, जो राप्ती नदी के किनारे अवस्थित है, जहां का बनटांगिया समुदाय प्रसिद्ध है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ेंगे। उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर स्थित है? ऐसा छोटा सा क्वेश्चन हमारे सामने, उत्तर प्रदेश का वह कौन सा जिला होगा सर जी जो कहां, मतलब कि उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर अवस्थित है, ये आपको बताना होगा। क्या बस्ती होगा, होगा तो बुलंदशहर होगा, क्या बांदा या बलिया, सब वह वैसे होंगे। जवाब आपको बताना है और बता रहे हैं। चलो एक बार हम देखेंगे सर, एक तो महाराजगंज ऊपर से मैप के अकॉर्डिंग लग जाना, एक महाराजगंज आपने बताया था हमें, ठीक है, बताया सही है। इसी के साथ सर जी आप कुशीनगर भी बताए थे, कुशीनगर भी करेंगे मेरे प्यारो। इसी के साथ बलरामपुर भी आपने बताया था, बलरामपुर। चलो बलरामपुर के बाद सर जी बलिया होगा, बलिया, ठीक है ना, ठीक है, बलिया हो गया। फिर गाजीपुर आ जाएंगे जिसे काशी की बहन कहा जाता है। फिर सर जी चंदौली आ जाएंगे जहां पर चंद्र प्रभा उत्तर प्रदेश का पहला वन्य जीव अभ्यारण्य, फिर वो होगा सोनभद्र। तो ये सेवन जनपद होंगे, काउंट कर लो, सेवन होंगे, एक दो तीन चार पांच छह और एक सात, जो बिहार की सीमा को स्पर्श करते हैं। और इनमें मुझ, मुझे नजर आ रहा है बलिया, महर्षि वाल्मीकि जी की जन्म और।
भाई देवरिया होगा, ठीक है, देवरिया राइट होना चाहिए, देवरिया बलरामपुर सही है, देवरिया होगा, ठीक है ना, कुशीनगर से नीचे देवरिया होगा, सही है, अब सही है। बलरामपुर तो नेपाल की सीमा को स्पर्श करेगा, ठीक है ना, तो यहाँ देवरिया कर देना है। महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, बलिया, गाजीपुर, चंदौली और सोनभद्र, ये एकदम राइट होंगे। वो बलिया पौराणिक कथाओं के अनुसार महर्षि वाल्मीकि जी की जन्म स्थली मानी जाती है, ठीक है। दुर्वासा ऋषि की जन्म स्थली वो बलिया, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का डंका बजाने वाला वो वीर क्रांतिकारी मंगल पांडे की जन्मभूमि मेरे प्यारो बलिया। और बलिया का शेर कहा जाने वाले वो चित्तू पांडे, जिन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान अस्थायी सरकार का गठन किया था इस बलिया में, आपको पता होगा। यदि वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना की बात करूंगा सर जी, इसे बिंदी के लिए मान्यता प्रदान की गई है मेरे प्यारों। मैं यदि ओडीओपी योजना की बात करूं तो आप बिंदी बता देना सर जी, क्या बता देना, बिंदी, ठीक है ना। और बिंदी को स्थानीय भाषा में वहां बोला जाता है टिकुली, ठीक है ना, क्या बोला जाता है, टिकुली बोला जाता है। जैसे जो छोटा बच्चा होता है, जब आंखन में साई वगैरह छोटे से के डाले हैं तो यहाँ को लगा देना टिकली, ठीक है, तो उसे बोलेंगे टिकली ओडीओपी योजना। चलो ये आपने बताया। और इसी बलिया से मेरे प्यारों जो गंगा नदी है, ठीक है, उत्तर प्रदेश से बाहर निकल जाती है और बिहार की सीमा में प्रवेश कर जाती है, तो ये भी आप बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, चलो, निम्नलिखित जनपदों में से किसमें साक्षरता दर सबसे कम है? पढ़ा, सबसे कम पढ़ा लिखा जनपद, ये आप ही को बताना होगा सर जी। सबसे कम पढ़ा लिखा जनपद क्या होगा? बुलंदशहर, सिराबस्ती, कुशीनगर या उन्नाव। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन आपके सामने और बता रहे हैं सर जी। इधर इंग्लिश वाले भी आ जाएंगे और मुझे बताते चलेंगे सर जी, हम बताएंगे, ठीक है। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने यहाँ चलते हुए और बता रहे हैं सर, आप सिराबस्ती कर देना। कौन सा? सिराबस्ती कर देना। क्या कर देना है? सिरावस्ती। यदि मैं सबसे ज्यादा की बात करूं तो सर गौतम बुद्ध नगर की तरफ चला जाऊंगा, 80.1% साक्षरता दर मुझे वहां देखने को मिलती है। और सबसे कम आऊंगा तो सर जी मैं सिरावस्ती की तरफ आऊंगा, जहां पर 46.10% यहाँ की साक्षरता दर होगी। वो सिरावस्ती मेरे प्यारों, जहां पर गौतम बुद्ध ने अपने सर्वाधिक उपदेश दिए थे। पूछा जाता है कि गौतम बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे, तो सिरावस्ती में दिए थे। आपको पता भी होगा सर जी, वो सिरावस्ती जो कौशल महाजनपद की राजधानी हुआ करती थी, ठीक है ना। तो इसी सिरावस्ती की साक्षरता दर भी सबसे कम है, सबसे ज्यादा गौतम बुद्ध नगर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने होगा।
उत्तर प्रदेश के भाबर क्षेत्र में निम्नलिखित में से किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? मृदा सर मिट्टी, जिसका अध्ययन पेडोलॉजी विज्ञान की शाखा के अंतर्गत किया जाता है। सभी को पता भी होगा कौन सी शाखा की बात होगी सर जी, हम बताएंगे। शाखा तो आप पेडोलॉजी कर देना। यदि उत्तर प्रदेश के भौतिक विभाजन की बात करूं तो तीन पार्टों में इसे बांट दिया, भाबर एवं तराई क्षेत्र, गंगा यमुना का मैदान और बुंदेलखंड या मैं बोलूं दक्षिण का जो पठारी भाग। तो तीन पार्टों में बांटा है। पहला उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जो छोर है वो भाबर क्षेत्र कहलाता है। सर जी कौन सा? भाबर क्षेत्र। और इसमें कैसी मिट्टी मुझे मिलेगी? तो कंकरीली एवं पथरीली मिट्टी जो है यहाँ पर पाई जाती है। और इसी के साथ तराई जो क्षेत्र है थोड़ा सा नीचे को होगा, ठीक है ना, और इस तराई क्षेत्र में महीन अवसादों से बनी हुई मिट्टी मुझे पाई जाती है। सर जी तराई क्षेत्र की बात होगी तो सर तराई क्षेत्र एरिया, तराई एरिया की बात है तो आप बताएंगे महीन अवसादों से निर्मित क्षेत्र को क्या बोला गया है? महीन अवसाद, इस तरीके से बताएंगे सर जी, महीन अवसादों से निर्मित क्षेत्र को तराई क्षेत्र कहा गया है, ठीक है। निर्मित जो क्षेत्र होगा तो आप बताएंगे, तो आपने बताया सर जी कंकरीली एवं पथरीली मिट्टी, और यहाँ पर जो नदी वगैरह है वो पत्थरों के नीचे वगैरह चलती है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम यूपीएसआरटीसी की स्थापना कब की गई? इधर भी बताती चलेंगे, क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन आपके सामने, और मैं आशा करूंगा कि सभी को बताना है और बताते चल भी रहे हैं। गुड आफ्टरनून सर जी, चलो गुड आफ्टरनून आपकी स्वीकार है, क्वेश्चन आपके सामने होगा, ठीक है। अब इसमें भी भाई साहब ए ये क्वेश्चन हो गया हमारा गलत। उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम की जो स्थापना हुई वो 15 मई 1947 को हुई। एक मिनट रुक जाना, ठीक है ना। तो यहाँ 1947 कर देना किसी ऑप्शन को, ठीक है। इसमें ऑप्शन जो गलत लिखा हुआ है 15 मई 1947 करेंगे और कहाँ? लखनऊ, ठीक है ना। ये आपको बताना है, ये आप राइट कर देना, इसमें जो है डेट गलत डल गई है तो आप 1947 करेंगे, ठीक है। वैसे ही मत तुक्का मारो, 1947 कर दो, ठीक है ना। ये जो 1974 का जो है ना उल्टा हो गया। मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश के किस जिले में तैयार किया जा रहा है? ध्यानचंद होगा ना, मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश के किस जिले में तैयार किया जा रहा है? कितना बेहतरीन क्वेश्चन है। हॉकी का जादूगर कहा जाने वाला वो भारतीय खिलाड़ी भाई साहब मेजर ध्यानचंद जी के बारे में यदि आप पढ़ोगे, ठीक है ना, 1922 ईस्वी में 29 अगस्त 1905 को इनका जन्म प्रयागराज में होता है। 1922 में सेना में भर्ती होते हैं और 1928 ईस्वी में मेरे प्यारों ओलंपिक खेलों में भाग लेने के लिए पहली बार एम्स्टर्डम पहुंचते हैं और भारत को गोल्ड मेडल भी मतलब कि दिलाते हैं, जिताते हैं। यदि मैं बात करूंगा तो मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश के किस जिले में तैयार किया जा रहा है? तो आप बताएंगे सर जी मेरठ में किया जा रहा है, ठीक है। आत्मकथा गोल, किसकी आत्मकथा है गोल? लक्ष्य जिसकी बात होगी तो आप बताएंगे सर जी मेजर ध्यानचंद जी की आत्मकथा का नाम होगा। और यदि बात होगी उनतीस अगस्त जन्मदिन पर, इनके जन्मदिन पर 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल भी मनाया जाता है, राष्ट्रीय खेल दिवस। कौन से दिवस की बात होगी सर? राष्ट्रीय खेल दिवस आप बताएंगे। और मेरे प्यारो राजीव गांधी खेल रत्न का नाम सुना होगा आपने, राजीव गांधी खेल रत्न का नाम बदलकर, ठीक है ना, कौन सी रत्न की बात है? तो मैं आपसे बात करूं सर जी, राजीव गांधी खेल रत्न का नाम बदल, पुरस्कार था ना, नाम कर दिया मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन अगला, हस्त निर्मित कागज का निर्माण होता है। हस्त निर्मित, हाँ सर जी, हाथ से जो निर्मित कागज है इसका निर्माण होता है, ये आपको बताना है कहाँ? बांदा में होता है, हमीरपुर में, झांसी में, जालौन में हस्त निर्मित कागज का निर्माण होता है। स्पीड के साथ आपको बताना है। आगे चलो जी, बहुत बढ़िया। तो जल्दी से बताएंगे, क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन आपके सामने होगा। हस्त निर्मित कागज का जो निर्माण है सर, कौन से निर्माण की बात है? तो मैं आपसे बात करूं, हस्त निर्मित कागज का निर्माण होता है बांदा, हमीरपुर, झांसी या जालौन में। ये आप सभी को बताना है बड़े बेहतरीन तरीके से, और मैं आशा करूंगा कि जवाब आप सभी के सभी देंगे। चलो भाई जल्दी से बताएंगे। बहुत बढ़िया और बड़ी जो है सहजता और सुंदरता के साथ जवाब दिया सर जी, जालौन कर देना। वो जालौन होगा जिसका जिला मुख्यालय उरई में अवस्थित होगा। सर जी पूछा जाता है जिला मुख्यालय की बात होगी तो आप बताएंगे सर उरई। मैं बताऊं तो आप उरई कर देना, ठीक है ना। ये क्वेश्चन आएगा तो निश्चित तौर पर बताना होगा। बांदा मेरे प्यारो सजर पत्थर वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना की बात होगी, मैंने कई बार बता दिया। वैसे हमीरपुर की बात होगी सर जी जूती के लिए, और झांसी की बात होगी तो सर आप कोमल खिलौने क्यों ना कर देते। कौन से सर जी? कोमल खिलौने। इस तरीके से आपको बताना है कोमल खिलौने के लिए झांसी को जाना जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन।
प्रमुख आभूषण बाजार उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है? ये भी आपको जवाब देना है सर जी, ठीक है ना। जल्दी से बताएंगे क्या क्वेश्चन होगा। क्वेश्चन होगा प्रमुख आभूषण बाजार उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है? मेरठ, कानपुर, वाराणसी या गाजियाबाद। मेरठ, कानपुर, वाराणसी या गाजियाबाद। जल्दी से बताएंगे, जवाब सभी को देना होगा। बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन आपके सामने होगा और मैं आशा करूंगा भाई साहब जवाब तो आप सभी देंगे भी। प्रमुख आभूषण बाजार उत्तर प्रदेश के किस जनपद में अवस्थित है? तो सभी बता रहे हैं सर जी आप मेरठ क्यों ना कर देते, क्या कर देते? मेरठ कर देते। और मेरठ के बारे में तो मैंने जन कितनी बार आपको बता दिया होगा, सभी को पता होगा। मेरठ जो खेल के सामान के लिए जाना जाता है, जन कितनी बार मेरठ बताया है, ठीक है, हिंडन नदी के किनारे अवस्थित है। चलो, भारत का पहला चौदह लेन महामार्ग एक्सप्रेसवे कौन सा है? कितना सुंदर क्वेश्चन आपके सामने पहुंचा और सभी को जवाब देना होगा। भारत का पहला चौदह लेन महामार्ग एक्सप्रेसवे कौन सा है? जल्दी से सभी को बताना है और मैं आशा करूंगा कि आप सभी के सभी इसका जवाब देंगे, ठीक है ना। तो बता रहे हैं सर जी आगरा लखनऊ कर देना, तो ये आपका होगा सर जी दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे। इसकी जो लंबाई जो होगी ना वो आपकी नब्बे किलोमीटर होगी सर। कितनी? नब्बे किलोमीटर। जब हम दिल्ली से डासना तक आएंगे सर, दिल्ली से डासना, कहां से? दिल्ली से, और हम पहुंच गए सर जी डासना, तो यहां तक तो होगी इसकी चौदह लेन, बहुत बड़ा है ये, चौदह लेन होंगी। और जब हम डासना से सर जी कहां मेरठ के लिए चढ़ जाएंगे, मतलब मेरठ के लिए, तो फिर ये हो जाएगा नौ लेन का। कितने? नौ लेन का। तो ये क्वेश्चन पूछा जाएगा जो नब्बे किलोमीटर लंबाई वाला होगा, ये बताएंगे बहुत बढ़िया तरीके से। और दिल्ली मेरठ एक्सप्रेस वे होगा, टोटल नब्बे किलोमीटर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लवण प्रभावित मृदाओं मुख्यतः उत्तर प्रदेश के किन मंडलों में पाई जाती है? लवण, ठीक है ना, नमक खरी यदि मैं बोलूं, ठीक है ना, तो बताना है लवण प्रभावित मृदाएं उत्तर प्रदेश के किन मंडलों में? आगरा एवं अलीगढ़, मेरठ एवं मुरादाबाद, बस्ती एवं गोरखपुर, झांसी एवं चित्रकूट। जवाब तो सभी को देना होगा और स्पीड के साथ बताना होगा। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन। और यहाँ बता रहे हैं सर जी आप ए क्यों ना कर देते, कोई डी कह रहा है, कोई झांसी चित्रकूट कह रहा है, अब किसकी मानूं? तो मैं तो भैया अपनी मानूंगा, आगरा और अलीगढ़ करेंगे लवण प्रभावित मृदाएं।
आगरा और कौन सा होगा सर जी? आप बताएंगे अलीगढ़ बताएंगे। बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन होगा, ऐसा ही तो क्वेश्चन आएगा और जब आएगा तो आपको निश्चित तौर पर बताना होगा, इसमें तो बस इतना ही होगा। बैंकिंग समिति रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में एटीएम, मेरे प्यारों किसकी बात होगी, एटीएम जो है ऑटोमेटेड टेलर मशीन जिसका नाम होता है पूरा, डेबिट कार्ड धारकों की संख्या सर्वाधिक है। शायद मैंने क्वेश्चन आपको कई बार करा भी दिया है। बैंकिंग समिति रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में एटीएम डेबिट कार्ड धारकों की सर्व, अ, मतलब सर्वाधिक संख्या है? क्या बरेली में, शाहजहांपुर, प्रयागराज या जालौन में? स्पीड के साथ जवाब आना चाहिए और भाई साहब गलत ना आना चाहिए अभी तक, क्योंकि आपने सभी ने सही के सभी जवाब दिए हैं। एक आध अपवाद में ऐसा आया होगा जो गलत आपसे निकल गया होगा, लेकिन आप सभी के सभी सही बताते हैं ना। चलो तो सभी ने बता दिया सर जी, आप प्रयागराज कर देना। वो प्रयागराज मेरे प्यारो जहां पर अमरूद महोत्सव का आयोजन किया गया। यदि मैं आपसे बात करूं सर जी, ठीक है ना, अमरूद महोत्सव का आयोजन कहाँ? प्रयागराज में किया गया है। वो प्रयागराज होगा सर जी जहां पर गंगा वाटर फेस्टिवल मनाया जाता है, वाटर गंगा फेस्टिवल मनाया जाता है। कहां पर? प्रयागराज में। वो प्रयागराज सर जी जिसे संग, संगम नगरी के नाम से जाना जाता है, ईश्वर का निवास स्थान यदि मैं बोलूंगा वो प्रयागराज होगा, जहां पर कुंभ मेले का आयोजन भी होता है। सर जी किसका? कुंभ मेले का आयोजन होता है, ये आप सभी को पता होगा प्रयागराज में, ठीक है ना। तो आप कर देना सर जी, जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जनपद भी सर जी प्रयागराज ही तो है। चलो, उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से सर्वाधिक जनजाति जनसंख्या वाला जनपद कौन सा है? अब की बात आई है सर जी सर्वाधिक जनजाति की, मतलब शेड्यूल ट्राइब्स की बात आ गई है, तो सबसे ज्यादा यदि बात होगी तो स्पीड के साथ आपको बताना है उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से सर्वाधिक जनजाति जनसंख्या वाला जनपद सोनभद्र, मिर्जापुर, लखीमपुर खीरी या बिजनौर, ये आप सभी बताएंगे, स्पीड के साथ बताएंगे। और इधर भी ऑप्शन आपके सामने होगा और मैं आशा करूंगा कि आप सभी के सभी जवाब तो देंगे और बता रहे हैं सर जी सोनभद्र करेंगे हम तो। वो सोनभद्र जो सबसे ज्यादा राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है, सर कितने राज्यों की बात होगी तो आप बताएंगे सर ये तो चार राज्यों से लगा हुआ है। आपका एमपी होगा सर जी, छत्तीसगढ़ भी होगा, कौन सा गढ़ होगा? छत्तीसगढ़ करेंगे। इसी के साथ सर आप झारखंड भी कर देना, झारखंड से ऊपर की तरफ जैसे ही मैं बढ़ूं तो सर मुझे एक बिहार नजर आता है। चार जनपदों की सीमा को, राज्य मतलब स्टेट की सीमा को यह डिस्ट्रिक्ट स्पर्श करता है।
नाम सर जी सोनभद्र होगा। और उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक बनावरण वाला या बनो वाला जनपद भी सर जी आपका सोनभद्र होगा, सभी को पता होगा। और तीन लाख की समथिंग यहाँ पर शेड्यूल ट्राइब्स पाई जाती है। आ रही है बात समझ में? हाँ ठीक है, सिंगरौली कोयला, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, मृदा जिसमें मुख्यतः रूप से पोटास की कमी है उत्तर प्रदेश के डॉट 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 जिले में पाई जाती है, ये आप सभी को बताना है। ये भी क्वेश्चन आपके सामने पहुंच गया, ठीक है ना, जल्दी से बताएंगे स्पीड के साथ। चलो भाई बताएंगे जल्दी से। मृदा जिसमें मुख्य रूप से पोटास की कमी होती है उत्तर प्रदेश के डॉट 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 जिले में पाई जाती है। तो यहाँ सर जी बी कर देना, बहराइच कर दूं, गलत बात है सर जी, आप जौनपुर कर देना। क्या जौनपुर कर देना? वो जौनपुर मेरे प्यारो जो उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जनपद होगा वो जौनपुर होगा। और कितना, एक हजार, मतलब सेक्स रेशियो की बात होगी, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जनपद मेरे प्यारो यदि मैं बात करूंगा सर आप एक हजार चौबीस पहले तो कर देना, और वो जिसकी मृदा में पोटास की कमी पाई जाती है वो जौनपुर होगा मेरे प्यारो, जिसे सिराज हिंद के नाम से जाना जाता है। जहां पर अटाला मस्जिद में देखूं, यदि मैं घूमने जाऊं तो अटाला मस्जिद को निहारेंगे, झंझरी मस्जिद भी होगी, लाल दरवाजा मस्जिद होगी मेरे प्यारो, वो शाही किला होगा जो फिरोज शाह तुगलक द्वारा निर्मित होगा। वो शाही पुल भी मुझे देखने को मिलेगा जिसका कंस्ट्रक्शन अकबर द्वारा करवाया गया इस जौनपुर में मेरे प्यारो। किसकी बात होगी तो जौनपुर, जहां जिसकी मृदा में मुख्य रूप से किसकी पोटास की कमी पाई जाती है, आप सर जी जौनपुर कर देना। क्या कर देना? जौनपुर कर देना। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन होगा और ऐसा क्वेश्चन तो आता है और आएगा तो आप बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का कंस्ट्रक्शन कहाँ किया जा रहा है, ये भी आप बताएंगे। यदि निर्माण पूरा होगा तो भारत का सबसे बड़ा हवाई अड्डा होगा। नाम क्या होगा सर जी? ताज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा के आ, हट, आ, मतलब अब तो सर इसका जो नाम है, चलो बताओ, ताज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बोलूं या जेवर? ठीक है, तो आपको बताना निर्माण कहाँ किया जा रहा है, क्या आगरा में, कुशीनगर, गौतम बुद्ध नगर या मेरठ में। जवाब जल्दी से देंगे सर जी, और यहाँ पर जवाब आ भी रहे हैं और बता दिया आप सर ए कर देना, गलत बात होगी सर जी। गौतम बुद्ध नगर करेंगे। कौन सा? गौतम बुद्ध नगर करेंगे। वो गौतम बुद्ध नगर जहां का लिंगानुपात सबसे कम है, मात्र आठ सौ इक्यावन लिंगानुपात इस गौतम बुद्ध नगर का, जिसे ओडीओपी योजना के तहत मेरे प्यारों यदि मैं बात करूं वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना में रेडीमेड गारमेंट्स के लिए इसे मान्यता प्रदान की गई है, तो ये गौतम बुद्ध नगर होगा। ठीक है, क्वेश्चन आता है तो निश्चित तौर पर बताना होगा। भारत सरकार की नई विदेश व्यापार नीति 2023 में उत्तर प्रदेश के किन शहरों को निर्यात उत्कृष्ट शहरों में शामिल किया गया है? कितना सुंदर सा क्वेश्चन आपके सामने, और मैं आशा करूंगा कि इसका जवाब तो भाई साहब आप देंगे जरूर। भाई जवाब तो देना होगा, और वह हाँ बताएंगे स्पीड के साथ, ठीक है ना। चलो बहुत बढ़िया। जीडी वाले इनकी कौन सी उत्तर प्रदेश जी के आ रही है जीडी वाले? चलो बताना है, भारत सरकार की नई विदेशी व्यापार नीति 2023 में उत्तर प्रदेश के किन शहरों को निर्यात उत्कृष्ट शहरों में शामिल किया गया है? क्या सर जी फरीदाबाद होगा, क्या मुरादाबाद होगा, या वाराणसी होगा, या उपरोक्त में से सभी होंगी? सर आप डी क्यों ना लगा देते? तो मेरे प्यारों इसका राइट जो होगा वो डी होगा। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन होगा, ठीक है, ऑल the है वो बहुत बढ़िया, उपरोक्त सभी करेंगे। चलो अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस में से कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य 1975 में स्थापित किया गया था? कितना सुंदर क्वेश्चन आपके सामने, और जवाब तो भाई साहब आपको देना होगा, और मैं आशा करूंगा कि आप इसका जवाब निश्चित तौर पर देंगे। निम्न उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभ्यारण्य 1975 में स्थापित किया गया? ये आपको जवाब देना होगा बहुत बढ़िया तरीके से। और यहाँ कर रहे हैं सर जी आप भी कर देना, किशनपुर वन्य जीव अभ्यारण्य। बी कहाँ है? किशनपुर है, मतलब कि कतरनिया घाट लिख रहा है, तो आप बताएंगे इसका जवाब भी, और बता भी रहे हैं सर जी, ठीक है ना। तो अब दोनों ही यहाँ पर ऑप्शन जो है किशनपुर भी उन्नीस सौ पिछहत्तर में और कतरनिया घाट भी, तो किशनपुर कर देना, ठीक है ना। चलो, और इन्हें मेरे प्यारों जब उन्नीस सौ सतासी अट्ठासी की बात होगी, जब दुधवा टाइगर रिजर्व का दर्जा दिया गया, तो इन दोनों वन्य जीव अभ्यारण्यों को शामिल कर लिया गया, ठीक है। चलो, तो ये वैसे तो दोनों ही हैं, ये आप कर देंगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जिले की चंद्रकांता ने Mrs UP queen of excellence grand finale का खिताब जीता है? भाई साहब बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, चंद्रकांता जी से आएगा, निश्चित तौर पर पूछा जाएगा और बताना होगा, ठीक है। चलो, फरीदाबाद सर हरियाणा में है।
मैंने कहा फरीदाबाद बोल दिया। चलो तो ये बताना है फरीदाबाद हरियाणा में है तो क्या होगा, फरीदाबाद कहाँ है, तो हरियाणा से भग रहा है निकल के कहीं। चलो तो ये बताना है जवाब सर जी, उत्तर प्रदेश के किस जिले की चंद्रकांता ने Mrs UP queen of excellence grand फिलान, फिनाले का अवार्ड जो है या खिताब जीता है? गाजियाबाद, बुलंदशहर, गौतम बुद्ध नगर या मेरठ। तो स्पीड के साथ यहाँ पर जवाब देंगे। बड़ा बेहतरीन सा क्वेश्चन आपके सामने और बता भी रहे हैं सर जी आप बुलंदशहर क्यों ना कर देते। ये मैंने कई बार क्वेश्चन रख दिया और है ही इंपोर्टेंट, तो इसलिए भाई साहब आप बताएंगे बुलंदशहर, वो बुलंदशहर जिसके जो है प्रांगण में एक खुर्जा अवस्थित है, ठीक है ना, वो खुर्जा जो श्रमिक उत्पाद के लिए जाना जाता है। कौन से उत्पाद की बात होगी सर जी? श्रमिक उत्पाद के लिए जाना जाता है। और उत्तर प्रदेश का पहला परमाणु केंद्र यदि मैं बात करूं नरौरा, ये भी कहाँ अवस्थित होगा सर जी? बुलंदशहर में अवस्थित होगा। और काला आम कहाँ है भैया? काला आम जहाँ फांसी दे करते थे अंग्रेज। बुलंदशहर बताएंगे सर जी, वो बुलंदशहर जो गंगा व काली नदी के किनारे अवस्थित है और जहां पर बाल सुंदरी देवी का मेला भी लगता है अनूप शहर में। जहां तक ये पॉइंट आपकी समझ में आया होगा। इसी के साथ अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में पिन कोड की शुरुआत किस अंक से होती है? पिन कोड अब देखेंगे भैया, चलो बहुत बढ़िया। तो ये बताना है, क्वेश्चन सुंदर सा आपके सामने पहुंचा, जवाब आपको देना होगा क्या उत्तर प्रदेश में पिन कोड की शुरुआत किस अंक से होती है? अब बताएंगे सर जी किस अंक से होती है, दो से, तीन, चार या सात? जल्दी से बताओ, अब गलत मत बता देना सर जी। चलो बहुत बढ़िया, तो सभी कह रहे हैं सर दो कर देना, जैसे बीस बत्तीस जीरो सात, बीस बत्तीस सौ, ये तो मतलब कि दो से होगी। उत्तर प्रदेश में यदि पिन कोड की बात है तो दो से शुरुआत होगी। अपने पिन कोड को याद करके देख लो, वो दो से ही स्टार्ट होगा, होगा ना होगा। ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है और जब पूछा जाएगा तो बताना होगा, ठीक है। चलो, चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश का एक प्रमुख वन्य जीव अभ्यारण्य है, निम्नलिखित में से कहां अवस्थित है? इधर भी आप बताएंगे सर जी, चंद्रप्रभा, ठीक है ना, और उत्तर प्रदेश का प्रथम वन्य जीव अभ्यारण्य नाम होगा सर जी उसका चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य, जो उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में स्टेब्लिश हुआ और मेरे प्यारो जनपद तो सर जी चंदौली हुआ। वो चंदौली जिसे धान का कटोरा कहा जाता है, आप सभी को पता होगा वो चंदौली मेरे प्यारो। यदि मैं बात करूं सर जी कौन से वर्ष की बात होगी तो उन्नीस सौ सत्तावन में स्टेब्लिश मतलब स्थापित की बात होती है, तो आप बताएंगे सर उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापित होता है। और क्वेश्चन आएगा इस चंदौली को धान का कटोरा भी कहा जाता है सर जी, आएगा क्वेश्चन तो आप निश्चित तौर पर पहले तो ये बताएंगे धान का कटोरा कहा जाता है। अब एक छोटा सा क्वेश्चन, और ये उत्तर प्रदेश का पहला भी वन्य जीव अभ्यारण्य होगा, पहला आप लिखेंगे। अब एक होगा सर जी लाख बहोसी वन्य जीव अभ्यारण्य, ये आपको बताना है। और मैं आशा करूंगा कि सभी के सभी एक्यूरेट जवाब देंगे। लाख बहोसी ऐसे होगा ना, वन्य जीव अभ्यारण्य। एक तो ये आप बता दो, दो ही पूछूंगा। वन्य जीव अभ्यारण्य सर जी एक कछुआ भी आपको बताना है। कछुआ वन्य जीव अभ्यारण्य मेरे प्यारो कौन सा अभ्यारण्य होगा? कछुआ वन्य जीव अभ्यारण्य, ये भी आप बताएंगे, कछुआ वन्य जीव अभ्यारण्य। बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन आपके सामने होगा, दोनों को जवाब दोनों का देना है। अब देखेंगे कौन स्पीड के साथ जवाब देगा। लाख बहोसी वन्य जीव अभ्यारण्य तो सर जी आप कन्नौज कर देना, वो कन्नौज जिसे पूर्व का गिरास कहा जाता है। और कछुआ वन्य जीव अभ्यारण्य सर जी आप वाराणसी कर देना, वो वाराणसी जिसे काशी विश्वनाथ की नगरी कहा जाता है। ऐसा क्वेश्चन आता है, आएगा तो आप बताएंगे। बहुत बढ़िया, तो सभी ने जवाब दिया। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन अगला, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में साक्षरता दर में, कहने का मतलब है 2001 से 2011 तक वृद्धि हुई थी। मेरे प्यारों लिटरेसी रेट की बात यहां पर की गई है, कौन सा लिटरेसी रेट होगा सर जी? यदि मैं साक्षरता दर की बात करूं तो मैं आपसे पूछूंगा साक्षरता दर, हाँ तो साक्षरता दर मेरे प्यारों उत्तर प्रदेश की 2011 की जनगणना के अनुसार, यही तो बात होगी सर, तो कितनी होगी? 67.7% होगी। अब सर इसमें एक मेल कर देना और जी के एक फीमेल कर देना, मेल की भी पूछी जाएगी और फीमेल भी पूछा जाएगा। यदि मेल आएगा तो आपको क्या करना है बताओगे? तो सतहत्तर पॉइंट सर जी थ्री प्रतिशत और सत्तावन पॉइंट दो प्रतिशत ये भी आप कर देंगे। और कितनी हुई? ग्यारह पॉइंट फोर फाइव प्रतिशत की वृद्धि हुई है। ग्यारह पॉइंट फोर फाइव प्रतिशत की वृद्धि आपने बताया। मेल और फीमेल ये आपकी नजरों के सामने लिखे हुए हैं, आशा करूंगा कि बताएंगे सभी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंगिंग रियलिटी, एक रियलिटी शो है इंडियन आइडल जो है थर्टीन का विनर ऋषि सिंह को चुना गया है, इनका संबंध उत्तर प्रदेश के किस जिले से है? बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन होगा और ये आपको बताना है। ऋषि सिंह की यहाँ पर बात होती हुई और मैं जो है कोशिश करूंगा कि जवाब भी आप देंगे तो सही। चलो बहुत बढ़िया सर, आप ए कर देना। ये मैंने दूसरा की क्वेश्चन दूसरा कहना तीसरा के लिया होगा, क्यों लिया है? क्योंकि कई बार क्वेश्चन ये पूछा जाएगा इसलिए लिया है। तो आप बताएंगे सर जी वो अयोध्या जिसे साकेत नगरी के नाम से जाना जाता है सर, अयोध्या ठीक है ना, भगवान रामचंद्र जी की वो जन्मभूमि, ठीक है, नाम होगा सर जी अयोध्या, और वहीं के होंगे ऋषि सिंह जिनका संबंध मतलब उत्तर प्रदेश के अयोध्या से रहा है, ये आप बता देंगे। इन्होंने इंडियन आइडल जो थर्टीन का मतलब कि खिताब अपने नाम कर लिया। ये मत करो अब, अब करना है अयोध्या सर जी। अब एक छोटा सा क्वेश्चन बताओ, अयोध्या किस नदी के किनारे अवस्थित है? भाई ये तो आपको बताना होगा, अयोध्या किस नदी के किनारे अवस्थित है? सर जी सर चौरासी में देखिए। अच्छा चौरासी में क्या दिक्कत बनी भाई, एक सेकंड लो, क्वेश्चन सतासी चौरासी सही तो है, उत्तर प्रदेश उपरोक्त सभी हैं, ठीक है ना। चलो नब्बे पे आएंगे, एक सेकंड। चलो सिंगिंग रियलिटी शो, ये आपने बताया अयोध्या कौन सी नदी के किनारे, तो बता दिया सर जी सरयू नदी के किनारे। कौन सी नदी, तो हम बताएंगे सर जी सरयू नदी कर देंगे। और सभी ने बता दिया घाघरा का नाम बदल कर ही सरयू कर दिया। पंचायती राज मंत्रालय द्वारा दिए गए राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कारों में उत्तर प्रदेश को कितने पुरस्कार मिले हैं? कितना सुंदर क्वेश्चन आपके सामने, और जवाब तो देना होगा बहुत बढ़िया तरीके से, ठीक है। क्या है सर जी, पंचायती राज मंत्रालय द्वारा दिए गए राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कारों में से उत्तर प्रदेश को कितने पुरस्कार मिले हैं? इसका जवाब आप देंगे बढ़िया तरीके से। कितने सर, टू, एट, टेन या थर्टीन, जल्दी से बताना है। पंचायती राज मंत्रालय, आपको पता होगा पंचायती राज मंत्रालय द्वारा दिए गए राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कारों में से उत्तर प्रदेश को कितने पुरस्कार मिले हैं? तो सर जी आप टू कर देना। क्या टू कर देना, क्वेश्चन जानदार बना देना। ऐसा ही तो क्वेश्चन पूछा जाएगा, जब पूछा जाएगा तो आपको मेरे प्यारों बताना होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई, लंबी कर दिया है, ये लंबाई कर देना है। लंबाई के हिसाब से उत्तर प्रदेश का स्थान देश में है। यदि मैं राष्ट्रीय राजमार्गों की बात करूंगा, उत्तर प्रदेश से होकर गुजरने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग होगा एन एच नाइनटीन हो गया। पहले तो एन एच टू नाम था उसका, नाम बदल कर कर दिया एन एच नाइनटीन। सर जी कौन सा होगा? नेशनल हाईवे नाइनटीन आपको बताना है। राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई के हिसाब से उत्तर प्रदेश का स्थान देश में है कौन सा? प्रथम, द्वितीय, तृतीय या चतुर्थ? ये जवाब आपको देना होगा। बड़ा बेहतरीन, बड़ा सुंदर क्वेश्चन आपके सामने। और यहाँ बता दिया सर जी आप दूसरा कर देना, तो पहला किसे करूं? तो पहला तो मेरे प्यारों आप महाराष्ट्र कर देना। पहला कौन सा करूं? तो पहले पर महाराष्ट्र होगा और दूसरे नंबर पर अपना उत्तर प्रदेश होगा। और उत्तर प्रदेश से होकर गुजरने वाला सबसे लंबा नेशनल हाईवे तो 19 कर देना, जिसका नाम था एन एच टू, अब कर दिया जो है एन एच उन्नीस। भाई बात सुन में सभी के आ गई होगी बात सुन में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन।
उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी स्थित है। ये भी आप सभी बताएंगे उत्तर प्रदेश में सर जी कौन से प्रदेश की बात होगी मेरे प्यारों, तो मैं आपको बताऊंगा उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी स्थित है अलीगढ़ में, गोरखपुर में, मुरादाबाद या सहारनपुर। क्वेश्चन बड़ा सुंदर सा आपके सामने, स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी जन कितनी बार हमसे परीक्षा में पूछा जा चुका है, तो आपको बताना होगा सर जी आप महाराज तो सहारनपुर कर देना, ठीक है। वो सहारनपुर होगा मेरे प्यारों जो लकड़ी की नक्काशी के लिए जाना जाता है, ठीक है, जहां पर पल्स, राष्ट्रीय पल्प ऐसे पल्स होगा ना एवं कागज अनुसंधान केंद्र अवस्थित है। सहारनपुर, वो सहारनपुर जो लकड़ी की नक्काशी के लिए सर जी आता है, लकड़ी की नक्काशी के लिए जाना जाता है, ये आप सभी को पता भी होगा और पहले मैंने लिखवाई दिए हैं इस सहारनपुर के बारे में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश राज्य की कुल जनसंख्या में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? भाई ये क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन है और मैं आशा करूंगा कि आप इसका जवाब मुझे देंगे, हंड्रेड परसेंट जवाब तो देना होगा। यदि क्वेश्चन क्या होगा सर जी, ना सिक्सटी एट पॉइंट कहाँ होगा, यहाँ पर क्या है सर जी, ग्रामीण जनसंख्या की बात है। आएगा क्वेश्चन जैसे कि उत्तर सौ प्रतिशत है, उन्नीस करोड़ अट्ठानवे बारह हजार तीन सौ इकतालीस दो हजार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन थी। अब उसके अकॉर्डिंग यदि मैं बात करूं तो सर जी ग्रामीण की बात कितनी होगी मेरे प्यारों, तो सतहत्तर पॉइंट सेवन प्रतिशत ग्रामीण है और ट्वेंटी टू पॉइंट जो भी है टू थ्री समथिंग में वो आपका शहरी बसे हुए हैं, मतलब शहरी क्षेत्र। यदि शहर में आपके बात करूं, शहरी मतलब क्षेत्र की बात होगी या शहरी क्षेत्र में आबादी 22.23 समथिंग में इस तरीके से होगा, आपको बता देना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन अगला, उत्तर प्रदेश से शुरू होने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। ये भी क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन है सर जी, और मैंने अभी आपको बताया था, पर भाई गलत नहीं करेंगे, कोई भी गलत नहीं करना है, ठीक है ना। आप सभी के सभी बहुत बढ़िया तरीके से तैयारी पर जुटे हुए हैं। उत्तर प्रदेश से शुरू होने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग N H nineteen eleven three seven, ये आपको बताना है। और मैंने अभी कुछ ही जो है मिनटों पहले बताया था आपको, और आप बताएंगे हंड्रेड परसेंट बताएंगे। और यहाँ बताते हुए सर जी एन एच नाइनटीन कर देना, आप क्या कर देना, तो इधर इंग्लिश वाले भी कर देंगे सर, एन एच नाइनटीन कर देंगे। बताऊं तो छह सौ पचपन पॉइंट टू किलोमीटर इसकी लंबाई उत्तर प्रदेश में होगी। उत्तर प्रदेश में सर, उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हो? हाँ मेरे प्यारो, उत्तर प्रदेश में लंबाई होगी कितनी? तो आप बताएंगे 655.2, ठीक है ना, किलोमीटर। ये आपको बता देना है सर। इस तरीके से गाजियाबाद आपका, अलीगढ़, मथुरा, आगरा, ठीक है ना, फिरोजाबाद, कानपुर, वाराणसी, मतलब पहले प्रयागराज और वाराणसी होते हुए फिर बिहार की तरफ हम प्रवेश कर जाएंगे। ये क्वेश्चन आते हैं, आएंगे तो आपको बताना होगा। अगला क्वेश्चन होगा 96, उत्तर प्रदेश सरकार ने कितने जिलों में 50% से अधिक ग्रामीण परिवारों को नल से जल उपलब्ध करा दिया है? कितना बेहतरीन क्वेश्चन होगा भाई साहब। नल से जल, नल से क्या होगा? जल निकलेगा। और कितने, ये क्वेश्चन कितना सुंदर है, उत्तर प्रदेश सरकार ने कितने जिलों में 50% से अधिक ग्रामीण परिवारों को नल से जल उपलब्ध करा दिया है? 25, 20, 22 या 15। स्पीड के साथ जवाब आपका आना चाहिए, ठीक है ना, जल्दी से बताएंगे भाई, स्पीड के साथ देखेंगे कौन पहले बताएगा, जवाब तो देना होगा। चलो भैया बहुत बढ़िया, क्या कह रहे हैं, चलो ठीक है, तो ये अब बताएंगे जल्दी से स्पीड के साथ क्वेश्चन आपके सामने। उत्तर प्रदेश सरकार ने कितने जिलों में 50%, कितने प्रतिशत की बात है तो आप बता देना सर जी 22। कितने जनपदों को यहाँ लिखा हुआ है 22 जनपदों को, ठीक है ना, जो ग्रामीण परिवार में रहते हैं उन्हें नल से जल उपलब्ध करा दिया। तो आपको बताना होगा सर जी हमारी भाषा में तो 22 कह देना, ठीक है। चलो, उत्तर प्रदेश भारत का सबसे अधिक जन जनसंख्या वाला राज्य है और जनगणना 2011 तक की दी गई संख्या के अनुसार इसकी जनसंख्या घनत्व प्रति किलोमीटर है। बताना है, जनसंख्या घनत्व की बात है सर जी। अब देखेंगे भाई सब टक्कर होगी आमने सामने की। उत्तर प्रदेश की यदि मैं औसत जनसंख्या घनत्व की बात करूं तो एक किलोमीटर के दायरे में इस उत्तर प्रदेश के प्रांगण में कितने व्यक्ति निवास करते हैं। कितना बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने पहुंचा और आपने बताया सर जी आप 829 क्यों ना कर देते। 829 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर होगा। कितना होगा? 829 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ये मैं लिख दूं। चलो अब एक और बात होगी, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जनपद। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक क्या होगा सर जी? सर्वाधिक जनसंख्या, ये आपको बताना है। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला, जनसंख्या घनत्व वाला जनपद, ये आप सभी को बताना है। बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर मेरे लाडलो आएगा तो आप बताएंगे, और बताना तो होगा सर जी क्या जवाब है, तो आप सर गाजियाबाद क्यों ना कर देते, गाजियाबाद करेंगे और गाजियाबाद का कितना होगा ये भी तो हमें बताना होगा, ठीक है ना। गाजियाबाद तो मैंने कर दिया, अब गाजियाबाद का कितना होगा तो सर जी उनतालीस सौ इकहत्तर होगा। कितना? उनतालीस सौ इकहत्तर होगा। मतलब कि उनतालीस सौ इकहत्तर व्यक्ति एक किलोमीटर के दायरे में अपने गाजियाबाद में रहते हैं। वो गाजियाबाद जो हिंडन नदी के किनारे अवस्थित है। दूसरा नंबर भी हमसे पूछ लेगा तो मैं तो भाई साहब वाराणसी की तरफ चला जाऊंगा, और वाराणसी में कितने, तो हम बताएंगे तेईस सौ पचानवे व्यक्ति एक किलोमीटर के दायरे में रहते हैं। और सर जब सबसे कम पूछे जाएंगे, सबसे कम जनसंख्या घनत्व आप समझ जाना, तो आप सर जी ललितपुर बता देना, और ललितपुर की बात होगी तो सर जी दो सौ बयालीस कर देना। दो सौ बयालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर ललितपुर में निवास करते हैं। ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आप निश्चित तौर पर करके आएंगे, गलत नहीं करना। उत्तर प्रदेश में प्रथम बार रेलगाड़ी कब चली थी? अब ऐसा क्वेश्चन भी पूछोगे हमसे, हाँ तो देख लेना, इसे भी गलत करेंगे, ठीक है। अब देखेंगे कौन स्पीड के साथ मुझे जवाब देगा। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने होगा मेरे प्यारो। बट डेट भी लिख दो, जब इतना ही बता रहे हो तो डेट भी लिखो ना। चलो बहुत बढ़िया, तो अठारह सौ तिरपन यहाँ बताते हुए सर सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन क्यों ना कर देते, कि अप्रैल की बात होगी तो मैं आपको बताऊं सर सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन आप कर देना, ठीक है ना। मुंबई से थाने के बीच चली है, मुंबई का वो बोरी बंदर बात करूं तो क्या होगा सर जी, रेलवे स्टेशन से स्टार्ट होती है पहली रेलगाड़ी, जिसने कितने किलोमीटर की दूरी, तो आप बताएंगे सर जी चौंतीस किलोमीटर की दूरी वो तय करती है। सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को मुंबई से थाने के बीच चलती है। आ जाओ हम रखे, चलो तो जल्दी से बताना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो बताएंगे वर्ष अठारह सौ तिरपन सोलह अप्रैल, ठीक है। अब आएगा क्वेश्चन, आप ही को बताना है कि भारत का, ठीक है, या भारतीय रेलवे का पितामह किसे कहा जाता है। चलो ये मैं आपको लिखे देता हूं, भारतीय रेलवे का देखेंगे कौन स्पीड के साथ बताएगा। भारतीय रेलवे का पितामह है, किसके पितामह की बात है सर जी, भारतीय रेलवे का पितामह किसे कहा जाता है, ठीक है, भारतीय रेलवे का पितामह किसे कहा जाता है। वाह गुरु जी।
चलो जी, बहुत बढ़िया। तो ये बताना है आपको 1800 भारतीय रेलवे का पितामह है किसे कहा जाता है? ये आप बताएंगे सर जी किसे कहा जाता है। तो जब क्वेश्चन आएगा तो आप बताएंगे सर डलहौजी को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? डलहौजी, ठीक है। चलो जी, तो डलहौजी इस तरीके से कर देना है। कौन से हौजी होंगे सर जी? डलहौजी आप बताएंगे बहुत बढ़िया तरीके से, और आपने बताया भी। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन अगला आपके स्क्रीन बोर्ड पर। 99वां उत्तर प्रदेश में मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय निम्न में से कहां स्थित है? ये आप बताएंगे बढ़िया तरीके से। उत्तर प्रदेश में मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय निम्न में से कहां स्थित है? वाराणसी में, गोरखपुर, बांदा या बरेली? जवाब आप सभी का आना चाहिए और मैं आशा करूंगा कि आप एकदम सटीक तरीके से इसका जवाब मुझे देंगे, बताएंगे भी बहुत बढ़िया तरीके से। उत्तर प्रदेश में मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय यदि मुझसे पूछा जाएगा तो बता रहे हैं सर जी गोरखपुर कर देना। चलो बहुत बढ़िया, तो बताया तो सही, लेकिन जिन्होंने बताया गोरखपुर वो एकदम राइट होंगे सर, ठीक है। चलो तो गोरखपुर आप बताएंगे, वो गोरखपुर जहां पर अभी मैं बात करूं उत्तर प्रदेश का पहला महिला विश्वविद्यालय, पहला महिला विश्वविद्यालय भी स्थापित किया जा रहा है, तो आप गोरखपुर बता देना। आएगा क्वेश्चन निश्चित तौर पर आएगा। पूर्वोत्तर रेलवे का मुख्यालय भी गोरखपुर में स्थित है, सभी को पता है। ऐसा छोटा सा क्वेश्चन तो आप निश्चित, चलो एक छोटा सा बता दो, मेरे याद भी आ गया। डॉक्टर राजेंद्र जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, अब मैं मान जाऊंगा आप जो है आपकी तैयारी बहुत बढ़िया है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय, ठीक है, ऐसी करेंगे विधि मतलब कि कानून, राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय। अब बताएंगे बहुत बढ़िया तरीके से और देखेंगे कौन पहले इसका जवाब मुझे देगा। क्या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय लखनऊ बता रहे हैं, देखो, लेकिन यहाँ पर भैया ठीक है, बताया तो नाम था लंबा सा, ठीक है, लेकिन ऊपर को चला गया तो बता दिया सर जी आप प्रयागराज कर देना। कौन से प्रयागराज की बात होगी? क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन होगा, बताना तो होगा, ऐसा क्वेश्चन आएगा और गलत ना करना किसी को भी। चलो अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या भारत की जनसंख्या का कितने प्रतिशत है? भाई यदि मैं बात करूं टोटल अपने भारत की पॉपुलेशन की, किसकी बात होगी सर जी? भारत की यदि पॉपुलेशन की बात होगी तो ये बताना है उत्तर प्रदेश की जो पॉपुलेशन है भारत की टोटल पॉपुलेशन का कितने प्रतिशत है? तो 16.5, 23.2, 11.1, 13.2। तो आप बताएंगे सर जी 16.5 होगा। उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस अपने उत्तर प्रदेश की जनसंख्या कितना होगा? उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन 2011 की जनगणना के अनुसार। और मेरे प्यारों इसमें अपना उत्तर प्रदेश तो आपको पता ही है सोलह पॉइंट फाइव जीरो प्रतिशत मतलब टोटल भारत की जनसंख्या का। अगला क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जनपदों में से किसमें महिला साक्षरता दर सबसे कम है? भाई ये क्वेश्चन टक्कर का है और मैं आशा करूंगा कि इस टक्कर को तो आप ही झेल सकते हो। चलो बहुत बढ़िया सर, इस क्लास में यूपी वाले भी ले सकते हैं, ले सकते हैं मेरी बहना, ले सकते हैं, तो करो चुप देसी करे जाओ, ये सब के लिए जो है कामयाब होगी क्लास। बताना है उत्तर प्रदेश कौन से, उत्तर प्रदेश की जनगणना सेंसस के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जनपदों में से किसमें महिला साक्षरता दर सबसे कम है? बताओ। अब देखेंगे कौन पहले स्पीड के साथ यहां पर जवाब देगा। और सिरावस्ती आ भी गया जवाब, सर जी आप सिरावस्ती कर देना। चलो बहुत बढ़िया। और समथिंग में 34 प्रतिशत के होगी ना महिला की बात होगी, तो 34 पॉइंट में कुछ आगे को दे रखा है, ठीक है। अब ये बता देना है तो भाई अब सबसे अधिक बताओ मुझे, ये तो सबसे कम हो गई, लेकिन सबसे अधिक महिला साक्षरता दर सबसे अधिक ये आपको बताना है। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन होगा, सबसे अधिक जो है महिला साक्षरता दर। अब देखेंगे कौन पहले बताए सबसे अधिक महिला साक्षरता दर वाला जनपद, साक्षरता दर वाला जनपद, सभी को जवाब देना है। सबसे अधिक महिला साक्षरता दर वाला जनपद, तो आप बताएंगे सर जी कानपुर नगर। कौन सा? तो मैं बताऊं, हाँ सर कानपुर नगर कर देना। वो कानपुर नगर जो चमड़ा उत्पाद के लिए जाना जाता है, तो ये तो भाई साहब आपका कानपुर नगर होगा सबसे ज्यादा। और सबसे कम श्रावस्ती, वो श्रावस्ती मैंने कई बार बता दिया मेरे प्यारों, वो श्रावस्ती होगा जहां पर गौतम बुद्ध ने अपने सबसे ज्यादा उपदेश दिए, मैं पहले ही बोल चुका हूं, ठीक है। अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन होगा, उत्तर प्रदेश में कुल कितने अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट कार्यान्वित एवं प्रस्तावित हैं? कितना बेहतरीन क्वेश्चन है और भाई इसका जवाब तो देना होगा। 2011 ये तो हो गए ना। उत्तर प्रदेश में कुल कितने अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट कार्यान्वित प्लस प्रस्तावित हैं? जल्दी से जवाब दो, देखेंगे किसका सबसे पहले जवाब आएगा। और बता दिया यहाँ सर जी छह नहीं भाई, बात गलत हो जाएगी तो पांच बताएंगे। सर एक बार पांच मुझे काउंट तो कराओ। तो मेरे प्यारो चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो लखनऊ की पावन भूमि पर अवस्थित होगा, चौधरी चरण सिंह हो गए, ठीक है। लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा सर जी जो वाराणसी में अवस्थित होगा, ठीक है। कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कुशीनगर में होगा। मर्यादा पुरुषोत्तम राम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो अयोध्या में होगा, और एक जेवर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो निर्माणाधीन आपको पता भी होगा सर जी गौतम बुद्ध नगर में होगा। तो ये पांच होंगे, ये आपको बताना है सर जी कितने, पांच बता देना। चलो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का वह कौन सा विश्वविद्यालय है जिसने अपने पाठ्यक्रम में भगवान, ये करेंगे भगवान राम और अयोध्या के इतिहास को नहीं नई शिक्षा योजना के तहत शामिल करने का प्रस्ताव किया है? अपने पाठ्यक्रम में भगवान रामचंद्र जी और अयोध्या का जो इतिहास है इसे नई शिक्षा योजना के तहत शामिल करने का प्रस्ताव किया। लखनऊ विश्वविद्यालय, इलाहाबाद विश्वविद्यालय, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय या काशी हिंदू विश्वविद्यालय? जल्दी से जवाब देना है, स्पीड के साथ देते चलेंगे जवाब और बताते भी चल रहे हैं सर जी। 103 का डी कर देना, काशी हिंदू विश्वविद्यालय। मेरे प्यारो बता रहे हो मैं ना बता रहा, ठीक है ना, कभी आप काशी कर दो, काशी ना होगा यहाँ पर लखनऊ होना चाहिए। क्या होगा सर जी? लखनऊ विश्वविद्यालय आप बताएंगे। उत्तर प्रदेश का वह विश्वविद्यालय कौन सा है जिसने अपने पाठ्यक्रम में भगवान राम और अयोध्या के इतिहास को नई शिक्षा नीति में जोड़ने का फैसला किया है? सर आप लखनऊ विश्वविद्यालय कर देना। आ रही बात सुन में? आ रही है सर जी। चलो सबसे जो है उत्तर प्रदेश का सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय इलाहाबाद विश्वविद्यालय। देखो मैंने देखा डॉक्टर संपूर्णानंद, कौन सा होगा सर जी? डॉक्टर संपूर्णानंद का नाम सुना होगा, एक संस्कृत विश्वविद्यालय था, वो सत्रह सौ इक्यानवे में स्टेब्लिश हुआ, लेकिन उसे 1958 में विश्वविद्यालय का दर्जा दिया। तो इसलिए यदि पुराना विश्वविद्यालय होगा तो लखनऊ, माफी चाहूंगा इलाहाबाद, जो 23 सितंबर अठारह सौ सतासी को स्टेब्लिश होता है, ये आप सभी को पता होगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन।
उत्तर प्रदेश के निम्न में से किस स्थान पर पंचदेव महा पंचदेव मंदिर का निर्माण किया जाना प्रस्तावित है? भाई ये क्वेश्चन बड़ा सुंदर सा आपके सामने, और मैं आशा करूंगा कि इसका जवाब एकदम बेहतरीन तरीके से देंगे और बताना तो होगा जल्दी से। क्या क्वेश्चन है सर जी? क्वेश्चन आपका उत्तम चतुर्वेदी जी हमारे साथ जुड़े और बता रहे हैं सर, ठीक है ना। चलो भाई जल्दी से बताएंगे, क्वेश्चन बड़ा सुंदर। हेलो भाई, तो बता देना सर जी अयोध्या करेंगे। क्या करेंगे? अयोध्या करेंगे। बहुत बढ़िया तरीके से आपका जवाब आता भी हुआ, डी कह रहे हो <laughs> ठीक है ना। पंचदेव की बात होगी तो आप अयोध्या की तरफ जाएंगे। भगवान रामचंद्र जी की जन्मभूमि कर्म भूमि रही है अयोध्या, जो सरयू नदी के किनारे अवस्थित है, जहां पर पंचदेव मंदिर का निर्माण प्रस्तावित है। और अभी भगवान रामचंद्र जी के भव्य जो मंदिर का उद्घाटन 22 जनवरी 2000 जो है 24 ही होगा ना, 24 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के कर कमलों के द्वारा किया गया। अब एक छोटा सा क्वेश्चन मुझे बताओ, जेके मंदिर कहाँ अवस्थित है, ये बताना है सर जी। जेके मंदिर, अब देखेंगे कौन पहले बताएगा। जेके मंदिर ये बताना है सर, जेके मंदिर कहाँ अवस्थित है। और एक अलोपी मंदिर, ये दोनों के दोनों मंदिर मुझे तो भैया बहुत ही ईमानदार लग रहे हैं ये, और मंदिर भी आएंगे ना आगे को तो मैं बताता चलूंगा। जेके मंदिर बताना है सर, कानपुर करेंगे। और जी के अलोपी मंदिर भी पूछा जाएगा, ठीक है ना। यदि अलोपी, चलो ये तो मैंने जेके मंदिर तो आपका कानपुर बना दिया, बहुत बढ़िया। अब ये बताओ मुझे अलोपी मंदिर कहाँ अवस्थित है? अब बता रहे हैं सर जी आप प्रयागराज कर देना, बहुत बढ़िया मेरे प्यारों। तो आपका एकदम राइट जो जवाब होगा वो होगा एकदम मतलब कि राइट प्रयागराज अलोपी मंदिर। और पंचदेव मंदिर की बात होगी तो अयोध्या आप छापेंगे। राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के उत्तर दक्षिण तथा पूर्व पश्चिम गलियारे मिलते हैं। राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना की बात होगी मेरे प्यारो, क्वेश्चन बड़ा सीधा सा आपके सामने है। राष्ट्रीय उत्तर प्रदेश में निम्न में से किस स्थान पर ठीक है सर, पीछे चल रहा है वहां। राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के उत्तर दक्षिण तथा पूरब पश्चिम गलियारे मिलते हैं कानपुर में, झांसी, लखनऊ या वाराणसी। स्पीड के साथ सभी को जवाब देना है, गलत न करना किसी को भी। कुछ कानपुर कह रहे हैं तो कुछ झांसी, कोई प्रयागराज कह रहा है तो कुछ कोई कुछ बता रहा है। ऐसे कैसे काम चलेगा भैया? राइट आंसर का जवाब आपको देना होगा सर जी, झांसी कर देना। वो झांसी जो खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी। पूछा गया कौन सी पहाड़ी पर अवस्थित है, तो बंगरा पहाड़ी आपको बताना होगा। कौन सी पहाड़ी की बात होगी मेरे प्यारों? बंगरा पहाड़ी मैं बताऊं बताऊं कौन सी पहाड़ी? बंगरा पहाड़ी आप कर देना बढ़िया तरीके से, यदि क्वेश्चन आएगा तो आप निश्चित तौर पर बताएंगे, ठीक है ना। तो एक सेकंड रुक जाओ, मैं इतने पानी पी लूं। चलो भाई ठीक है, जल्दी से बताएंगे सर बी। चलो बी बताना है। ये कह रहे हैं सर जी 98वां क्वेश्चन कौन सा है? 98वां बता रहे हैं, मैंने ये देख लूंगा। चलो 99 सही तो है, अठारह सौ तिरपन सही तो है, और कैसे करोगे अठारह चौवन कर दूं। चलो राष्ट्रीय राजमार्ग हो गया ना, झांसी ये एकदम राइट होगा तो पूछा जाएगा। और आयुर्वेद महोत्सव ये भी पूछा जाता है कि आयुर्वेद महोत्सव, ठीक है। अरे अठारह सौ उनसठ वो भाई साहब भारत की है ना कि उत्तर प्रदेश की। यदि उत्तर प्रदेश की होती तभी तो अठारह सौ उनसठ करता मैं। वो आप देख लो भारत की पहली रेलगाड़ी है, ठीक है ना। चलो देखे करो, थोड़ा सा समझो। अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान इरी का दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय केंद्र ISARC उत्तर प्रदेश में किस जनपद में स्थित है? एक सौ छहवीं क्वेश्चन का जवाब देना है, सभी को जवाब देना है। बड़ा बेहतरीन सा क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है ना। नहीं सर इंडिया ना लिखा भाई, एक बार और देखूंगा मैं, एक बार देख लेता हूं। चलो यदि मेरे चूक होगी हो।
अरे सही कह रहे हो, उत्तर प्रदेश में प्रथम। अब इसे उत्तर प्रदेश मत करना, भारत कर दो तो ठीक है ना। उत्तर प्रदेश आएगा तो अठारह सौ उनसठ होगा भाई, इसके लिए माफी चाहूंगा, सही कह रहे हैं। यदि उत्तर प्रदेश की बात होगी तो यहाँ जोड़ दूंगा मैं उत्तर प्रदेश, ठीक है, गलती होगी, सही कह रहे हैं, अब सही है, ठीक है। चलो तो उत्तर प्रदेश ही लिख रहा था और हमने पढ़ लिया भारत, चलो इसके लिए माफी। अगला क्वेश्चन आप ही को बताना है, ठीक है। चलो, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान का दक्षिण एशिया क्षेत्रीय केंद्र I S A R C Uttar Pradesh में किस जनपद में स्थित है? ये आपको <laughs> बताना है। आप, मैंने भी भारत ही पढ़ लिया, दिमाग इतना गया ना, चलो इसके लिए माफी चाहूंगा, अब ना होगी, अब ध्यान से पढ़ूंगा, ठीक है। लखनऊ, आजमगढ़, वाराणसी या गोरखपुर, तो स्पीड के साथ आपको बताना है। ये है अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान का दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय केंद्र, और ये जन मैंने कितनी बार आपको बताया होगा, और इसका जो राइट होगा सर जी वो होगा आपका वाराणसी। वो कौन सा होगा तो मेरे प्यारों आपको बताना होगा, वाराणसी बताएंगे सर जी। यदि अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान केंद्र पूछा जाएगा तो मैं मनीला बताऊंगा सर जी। मनीला ये कौन सा जनपद है? ये जनपद नहीं है मेरे प्यारों, फिलीपींस की राजधानी मनीला, जहां से एशिया का नोबेल कहा जाने वाला रेमन मैग्सेसे अवार्ड प्रदान किया जाता है। वो मनीला जहां पर एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय अवस्थित होगा, जो उन्नीस सौ छियासठ में स्थापित हुआ, वह मनीला होगा। अब राष्ट्रीय की बात होगी, राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र पूछा जाएगा तो सर जी आप कटक बता देना। ये कटक कहाँ पड़ता है? तो सर जी आप ओडिशा, और ओडिशा का तो हाई कोर्ट भी कटक में अवस्थित है, वही कटक होगा जहां पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म तेईस जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को हुआ। अब यदि उत्तर प्रदेश की बात होगी सर जी, उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थापित है अंतर्राष्ट्रीय का? तो वाराणसी, ये तो अंतर्राष्ट्रीय का ही है, तो वाराणसी आप बता देना। और चावल की बात है तो उत्तर प्रदेश की मुख्य खाद्यान्न फसल धान ही तो होगी। कौन सी होगी सर जी? धान होगी। और आज ही उत्तर प्रदेश के कौन से जनपद को चावल का कटोरा कहा जाता है? धान का कटोरा तो चंदौली को कहा जाता है। तो आप बताएंगे सर जी वो वाराणसी जहां पर तुलसी मानस मंदिर अवस्थित होगा, वो वाराणसी जिसे घाटों की नगरी कहा जाता है। तो ये नेक्स्ट अगला क्वेश्चन होगा आपके सामने। उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर अपने कास्ट वेल के लिए पूरे विश्व में विख्यात है? कितना बेहतरीन क्वेश्चन है, एक सौ सातवां क्वेश्चन। जब सभी को जल्दी से जवाब देना है और मैं आशा करूंगा कि आप जल्दी से जवाब देंगे। उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर अपने कास्ट वेल के लिए पूरे विश्व में विख्यात है? मुजफ्फरनगर होगा या शाहजहांपुर, इटावा या सरजी जलेसर? जवाब आपका ही होगा, जवाब तो देना होगा मेरे प्यारों। तो आपको सर जी जलेसर बता देना। चुपदेशी बताएंगे सर जलेसर, हाँ ये वो ही जलेसर है जो एटा जनपद में अवस्थित होगा। और इसी जलेसर का मेरे प्यारों जो घंटा, यदि मैं बात करूं, घंटा विश्व के जितने भर भी मंदिर वगैरह होंगे ना, मतलब उनमें घंटा जो मुख्य रूप से बनकर जो जाते हैं वो जलेसर से जाते हैं। और जलेसर का ही घंटा तो भगवान रामचंद्र जी के भव्य मंदिर में लगा हुआ है। वो जलेसर जो एटा में अवस्थित होगा और वो एटा जनपद होगा सर जी जहां पर अतरंजी खेड़ा होगा। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। आज एक क्वेश्चन सर जी, अतरंजी खेड़ा कौन से खेड़े की बात होगी? तो मैं आपको बताऊंगा मेरे प्यारो, अतरंजी खेड़ा ये कहाँ अवस्थित है सर? एटा में अवस्थित है, ये आपने बताया। इसी के साथ अगला क्वेश्चन स्क्रीन बोर्ड पर, उत्तर प्रदेश में सिंगापुर की तर्ज पर किस शहर में देश के पहले नाइट सफारी पार्क के निर्माण की कार्य योजना बनाई गई है? कितना सुंदर सा क्वेश्चन आपके सामने है। और बताएंगे सर जी, उत्तर प्रदेश में सिंगापुर की तर्ज पर किस शहर में देश के पहले नाइट सफारी पार्क के निर्माण की कार्य योजना बनाई गई है? बताओ जल्दी से सर जी, क्या लखनऊ होगा, आगरा, लखनऊ, कानपुर या अलीगढ़? स्पीड के साथ सभी को जवाब देना है भाई, है ठीक है ना। तो लखनऊ के जो कुकरेल जंगल हैं ये भी हम बताएंगे सर जी, किसके? तो लखनऊ के ऐसे लिखेंगे कुकरेल जंगल। कौन सी जंगलों की बात है? लखनऊ के जो कुकरेल जंगल हैं उनमें मेरे प्यारों पहला जो है देश का पहला नाइट सफारी पार्क मतलब कि निर्माण उसका किया जा रहा है। अब एक क्वेश्चन होगा, जब ये नाइट सफारी पार्क है तो सर जी लॉयन सफारी पार्क भी हमें बताओ, ये लॉयन सफारी पार्क कहाँ अवस्थित है? ये भी तो क्वेश्चन पूछा जाएगा। लॉयन सफारी पार्क यदि मुझसे पूछा जाए तो मैं तो एकदम बताऊंगा भाई साहब, क्या तुम्हारी कमेंट्स देख के ही तो बताऊंगा। इटावा बता देना सर जी, तो आप क्या लॉयन सफारी पार्क मेरे प्यारों इटावा कर देना। वो इटावा जहां पर सैफई महोत्सव मनाया जाता है, वो इटावा जो उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक अवनालिका अपरदन के लिए जाना जाता है। तो यहीं पर लॉयन सफारी पार्क और जी के देश का पहला नाइट सफारी पार्क लखनऊ में, ये आपने बताया। इसके साथ ही अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर आया। ग्रांड ट्रंक रोड अमृतसर से कोलकाता तक जाती है, जाती है। बताइए उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा नगर इसके अंतर्गत नहीं आता है? वो ग्रांड ट्रंक रोड मेरे प्यारों जिसका निर्माण जिसका निर्माण शेर शाह सूरी ने, ठीक है ना, आ, मतलब कि आजम ए सड़क ए सड़क ए आजम, माफी चाहूंगा सड़क ए आजम के नाम से करवाया था। और एक जो है भारत का गवर्नर जनरल जिसका नाम होगा ऑकलैंड, जिसने ऑकलैंड ने ही इस सड़क के आजम का नाम बदला और नाम दे दिया grand trunk road, GT road जिसे मैं बोलूंगा, शेर शाह सूरी जी के द्वारा निर्मित होगी। अब इसमें एक क्वेश्चन ये भी कई बार हमसे पूछा गया इसमें, ठीक है ना, मिसमैच सा हुआ। एक बार ए, मैंने देखा था तो पहले मैंने अलीगढ़ लिखवा दिया था, तो उसके लिए फिर मैंने दूसरे क्वेश्चन में वो सही करवा दिया। इसमें जो ना होगा तो वो लखनऊ ना होगा। कौन सा ना होगा? लखनऊ नहीं होगा। बाकी तो क्या होगा? अलीगढ़ भी होगा, कानपुर भी होगा, आगरा, मथुरा, ऐसे प्रयागराज, वाराणसी, ऐसे होता आ रहा है। तो आप बताएंगे सर इसमें लखनऊ नहीं है, क्या नहीं है? राजधानी नहीं है, बाकी तो सभी हैं सर जी, ठीक है, बाकी तो सारे के सारे जनपद होंगे। तो ये आप लखनऊ अब यहाँ पर राइट करेंगे। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस धार्मिक समुदाय का उत्तर प्रदेश में तीसरा प्रमुख स्थान है? ये भी हम सभी को बताना है बहुत बढ़िया तरीके से। निम्नलिखित में से किस धार्मिक समुदाय का उत्तर प्रदेश में तीसरा प्रमुख स्थान है? बुद्धिस्ट, ईसाई, जैन या सिख, ये जवाब आप देंगे और इधर इंग्लिश वाले बच्चे आ जाएंगे। सभी को बताना है निम्नलिखित में से किस धार्मिक समुदाय का उत्तर प्रदेश में तीसरा स्थान है, तो बताना जल्दी से। सर जी यदि प्रथम की बात होगी तो आप प्रथम पर तो हिंदू बताएंगे, क्या बताएंगे? प्रथम यदि मुझसे पूछा जाए तो हिंदू। द्वितीय की बात होगी सर जी, दूसरे नंबर की बात है तो मैं तो मुस्लिम बता दूंगा। चलो अब तीसरे की बात है, तृतीय ही तो बताना होगा। तृतीय यदि मुझसे पूछा जाएगा तो तृतीय आप बताएंगे। अब तृतीय वाला तो क्वेश्चन में है ही, अब तृतीय देखेंगे कौन पहले बताएगा। यदि हिंदुओं की बात होगी तो ये तो सभी को पता है seventy nine point seven three प्रतिशत समथिंग में इतने ही है। हिंदुओं की बात seventy nine point seven three होगी और मोमडनों की बात होगी तो उन्नीस पॉइंट टू सिक्स होगा सर जी। अब तीसरा नंबर आपको बताना होगा। अब बता रहे सर जी सिख कर देना, कोई बुद्धिस्ट कह रहा है, बुद्धिस्ट तो सबसे कम है उत्तर प्रदेश में, सबसे कम तो बुद्धिस्ट हो गए। यहाँ तीसरे नंबर की बात है तो तीसरा तो आप मेरे प्यारों सिख बता देंगे। क्या बता देंगे? सिख बता देंगे। क्वेश्चन आएगा तो बड़ा बेहतरीन होगा। और कितने हैं सर जी हम बताएंगे पॉइंट थ्री टू प्रतिशत मात्र सिख बसे हुए हैं। मेरे प्यारों जब अठारह सौ सत्तावन की, माफी चाहूंगा, जब भारत छोड़ो आंदोलन की, इसे इधर करना, अरे भारत छोड़ो ना, सुनो, हाँ देश बंटवारे की बात हुई थी ना, तो 14-15 अगस्त 1947 की बात है, जो पाकिस्तान में बस रहे उत्तर प्रदेश के जो सिख थे उन्हें जो पीलीभीत में बसाया गया, उत्तर प्रदेश के पीलीभीत में। और यदि बात आएगी तो पीलीभीत को इसलिए ही जो है उत्तर प्रदेश का मतलब कि छोटा पंजाब कहा जाता है। तो आपको बताना है तीसरे नंबर की बात है तो सर जी आप सिख कर देना, और सबसे कम पूछा जाएगा तो बुद्धिस्ट बताएंगे, सबसे ज्यादा पूछे जाएंगे तो हिंदू बता देंगे। क्वेश्चन को बड़ा सुंदर बनाएंगे।
उत्तर प्रदेश के अयोध्या में निर्माणाधीन मेरे प्यारों राम मंदिर में जलाभिषेक हेतु कितने देशों की नदियों का जल लाया गया? ये क्वेश्चन बड़ा सुंदर सा आपके सामने बताएंगे सभी। चलो भाई जल्दी से बताएंगे, ये भी क्वेश्चन होगा, ठीक है ना। और आशा करूंगा कि सभी बताएंगे। 111वां क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के अयोध्या में जो निर्माणाधीन जो राम मंदिर है इसमें कितनी नदियों और मतलब कितने देश की नदियों का जल लाया गया, ये आपको बताना है। अब बता रहे हैं सर जी 155 कर देना, राइट, एकदम करेक्ट। अब जब मैं गूगल करूं तो मुझे कुछ साइटों पर 156 भी दिखाई पड़ता है, लेकिन सटीक जो यहाँ पर आंसर होगा वो 155 होगा। कितना होगा सर जी? 155 आपको बताना है, तो कितना? 155। मेरे प्यारों, इस राम मंदिर के शिलान्यास की बात आती है, कौन पहले बताएगा शिलान्यास कब हुआ? तो सर जी 5 अगस्त की बात है और वर्ष 2020 की में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसका शिलान्यास किया गया। सभी को पता होगा 5 अगस्त 2020 को किसका? राम मंदिर का शिलान्यास किया गया। उद्घाटन यदि मुझसे पूछा जाएगा सर, अब उद्घाटन अभी आप सभी को पता होगा, उद्घाटन तो सर जी 22 जनवरी 2024 को हुआ था, 22 जनवरी 2024 को। अब क्वेश्चन ये पूछा जाएगा सर ये जो राम मंदिर है कौन सी शैली में निर्मित है? भाई शैली भी तो मुझसे पूछी जाएगी तो मैं आपको बता दूंगा सर जी तो नागर शैली में निर्मित है। कौन सी शैली की बात है तो आपको बताना होगा सर ये नागर शैली में निर्मित है। आएगा क्वेश्चन तो मैं बताऊंगा जरूर। यदि मैं ऊंचाई की बात करूंगा कि मंदिर की कितनी ऊंचाई है तो 161 फीट ऊंचा ये हमारा जो राम मंदिर होगा। वास्तुकार पूछे जाएंगे चंद्रकांता वी सामपुरा। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन होगा सर जी, राम मंदिर के वास्तुकार आएंगे और आएंगे तो हम बताएंगे सर जी चंद्रकांता बी सामपुरा। ये आ, मतलब क्वेश्चन निश्चित तौर पर आएगा। और ठीक है ना, यह सोमपुरा कहीं कहीं है, चंद्रकांता इस तरीके से करेंगे, कौन से चंद्रकांता वी, कहीं कहीं सोमपुरा है तो सोमपुरा ही कर देना, ठीक है ना, कहीं कहीं सामपुरा लिख रहा है तो सोमपुरा बता देंगे, चंद्रकांता वी साम जो है सोमपुरा इस तरीके से। और लॉर्सन एंड टुब्रो कंपनी के द्वारा निर्मित है। यदि कंपनी की बात होगी किस कंपनी के द्वारा राम मंदिर का निर्माण किया गया तो सर लॉर्सन इस तरीके से करेंगे, ठीक है ना, लॉर्सन वी, ठीक है, क्या होगा टुब्रो, ठीक है ना, इस तरीके से करना है, लॉर्सन वी टुब्रो ऐसे कर देना, कंपनी के द्वारा इसका कंस्ट्रक्शन किया गया। तो आपको बता देना है ऊंचाई जो भी पूछा जाए, क्षेत्रफल पूछा जाएगा 2.7 एकड़ में फैला हुआ है। क्षेत्रफल भी यदि मुझसे पूछा जाएगा तो 2.7, कितने सेवन की बात होगी, 2.7 एकड़ की आपको बता देना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आता है और आएगा तो आपको बताना होगा, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया है, अच्छा चलो बहुत बढ़िया, टारगेट विद सरजीत जी, मैराथन चल रही है, ये भी इतनी डिटेल बहुत है। वैसे क्वेश्चन आएगा, शैली वगैरह पूछ लेगा तो आप बता देना, ठीक है। अगला क्वेश्चन, प्रदेश में सर्वप्रथम महानगर बस सेवा की शुरुआत की गई। ये भी क्वेश्चन आप सभी को बताना है। प्रदेश में सर्वप्रथम महानगर बस सेवा की शुरुआत की गई, और देखेंगे कौन पहले इसका जवाब मुझे देगा, स्पीड के साथ जवाब देना है। सर जी 112 का ए कर देना। 15 मई 1947 मैंने बताया ही था। कै मई की बात है सर, 15 मई वर्ष 1947 ईस्वी को। और उत्तर प्रदेश का जो के लखनऊ में जो केसर बाग है, पहली जो बस मतलब कि बस जो सेवा स्टार्ट हो गई, ठीक है ना, केसर बाग से, ये आप बताएंगे लखनऊ से स्टार्ट होती है। चलो अगला क्वेश्चन होगा, उत्तर प्रदेश के किस जिले में गंगा पुष्करम कुंभ का आयोजन किया जा रहा है या किया गया है? ऐसे क्वेश्चन आएगा, आपसे पूछा जाएगा उत्तर प्रदेश का वह कौन सा जनपद है जहां पर गंगा पुष्पकरम इस तरीके से होगा, तो आपको बताना है जल्दी से, ठीक है ना। तो उत्तर प्रदेश के किस जिले में गंगा पुष्करम कुंभ का आयोजन किया जा रहा या किया गया, तो आप बताएंगे वाराणसी में, प्रयागराज में, कानपुर या बिजनौर में। जवाब आप ही का होगा सर जी, तब हमारा सवाल होगा। और देखेंगे कौन स्पीड के साथ यहाँ पर जवाब देगा। और बता रहे हैं सर जी आप ए क्यों ना कर देते, क्यों कर दूं ए जब गलत बता रहे हो भैया। कोई बी कह रहा है, अच्छा ए कह रहे हैं कुछ और कुछ बी कह रहे हैं। तो यहाँ पर यदि गंगा पुष्करम जो पुष्पकरम कुंभ मेले की बात होगी तो आप वाराणसी ही बताएंगे। कुंभ समझ के प्रयागराज न जाना, और कहाँ जाऊं तो वाराणसी जाना। वहां वाराणसी सर जी जिसे काशी विश्वनाथ की नगरी बोला जाएगा, ये आपको पता भी होगा। चलो एक मुझे बताना, कलिक महोत्सव इस तरीके से आता है और जवाब आप ही को देना है। कलिक महोत्सव यदि क्वेश्चन पूछा जाएगा कौन से महोत्सव की बात होगी मेरे प्यारों, तो मैं आपसे बात करूंगा कलिक महोत्सव की। सर जी यमुना महोत्सव भी आप बता देना। चलो यमुना महोत्सव पूछ रहे हो तो इसे तो हम बता देंगे एक बार में ही, ठीक है। यदि सैफई महोत्सव की बात होगी, अब इतने इजी क्वेश्चन ना चलेंगे। सैफई महोत्सव तो सर जी हम इन्हें भी गलत कर आएंगे, आप कैसी बात कर रहे हो, ठीक है ना। तो आप बताना सैफई महोत्सव, कजली महोत्सव भी पूछा जाएगा, कौन सा महोत्सव सर जी?
कजली महोत्सव, ठीक है ना, ये भी आपसे पूछा जाए कजली महोत्सव और ताज महोत्सव वगैरह तो वो तो आपका रटा ही हुआ है, या सुलह कुल महोत्सव। चलो सुलह कुल महोत्सव बता दो, यहाँ लिख दूंगा मैं सुलह कुल महोत्सव। कौन सा महोत्सव होगा मेरे प्यारों? मैं बताऊंगा सर जी सुलह कुल महोत्सव। बड़ा बेहतरीन, बड़ा ईमानदार क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर। कलिक महोत्सव की बात होगी सर जी, संभल क्यों ना चले जाते आप, जो हॉर्न क्राफ्ट के लिए जाना जाता है। सर ये हॉर्न क्राफ्ट क्या होता है? तो मृत पशुओं के जो सींग होते हैं उनसे आभूषण तैयार किए जाते हैं इस संभल में। यमुना की बात होगी सर जी तो आप मथुरा चले जाना, भगवान श्री कृष्ण की नगरी मथुरा। सैफई महोत्सव तो इटावा में सभी को पता होगा। कजली महोत्सव बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने है। कजली महोत्सव सर जी ये महोबा में भी मनाया जाता है, मिर्जापुर वगैरह में भी, और तो आप महोबा कर देंगे यहाँ तो अब राइट, ठीक है। और जी के सुलह कुल महोत्सव हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक माना जाने वाला वो सुलह कुल महोत्सव जो आगरा में मनाया जाता है, तो ये इसका आप राइट कर देंगे आगरा, ठीक है। चलो इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन अगला, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जनपद। अभी मैंने कुछ मिनट पहले ही आपको बताया होगा, अब देखेंगे भाई यदि गलत करोगे तो फिर तो भैया ठीक है राम भरोसे। चलो जल्दी से बताना है ये छोटा सा क्वेश्चन। अब मैं इसमें एक और चीज आपको बताना चाहूंगा, वो बताना चाहूंगा क्रम इनका, भाई क्रम भी तो पूछ सकता है। तो ये क्वेश्चन है जी, क्या जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक सेक्स रेशियो वाला जनपद, तो आप बता रहे हैं सर जी जौनपुर क्यों ना कर देते, तो 1024 होगा, ठीक है। अब दूसरे नंबर की बात होगी तो आजमगढ़ होगा सर, दूसरे नंबर पर आजमगढ़, और आजमगढ़ करेंगे 1019। तीसरे नंबर पर सर जी देवरिया, भाई ऐसे क्रम पूछेगा ना तो 1017 कर देना। और जब प्रतापगढ़ की बात होगी सर, चौथे नंबर पर प्रतापगढ़ होगा जो 998 होगा, ठीक है ना। तो पहले पर कौन सा होगा सर हम बताएं, जौनपुर कर देना, दूसरे पर आजमगढ़ कर देना, तीसरे पर देवरिया कर देना, और चौथे पर वो आंवला नगरी जहां पर डॉक्टर बी आर अंबेडकर अभ्यारण्य अवस्थित होगा, तो ये भी आप बताएंगे। चलो सही बताया। अगला क्वेश्चन होगा, उत्तर प्रदेश के किस जिले में बर्जर ग्रुप द्वारा देश की सबसे बड़ी पेंट फैक्ट्री का निर्माण किया जा रहा है? In which district of Uttar Pradesh is the country largest paint factory being constructed by जो है बर्जर ग्रुप, इस तरीके से आपको बताना है। तो बताना क्या सर जी कानपुर में किया जा रहा है, हरदोई, अयोध्या या गाजियाबाद? इसका जवाब तो आप ही को देना होगा और बताएंगे सर जी। चलो बहुत बढ़िया, और यहाँ जवाब सभी का आता भी हुआ। सर आप भी क्यों ना कर देते, एक सौ।
अच्छा बी कर दूं, हरदोई का जो संडीला है, हरदोई का एक क्षेत्र है ना संडीला, इस तरीके से लिखेंगे। संडीला में मेरे प्यारो, ठीक है ना, बर्जर ग्रुप द्वारा देश की सबसे बड़ी पेंट फैक्ट्री का कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है, ये भी आपको बताना होगा। और ये 37 एकड़ में होगी। कितने में सर जी? संडीला में 37 एकड़ करेंगे। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन होगा। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आगे आपके स्क्रीन बोर्ड पर होगा। यमुना नदी में प्रयागराज से नई दिल्ली तक घोषित किया गया है। राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या 110, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या 111, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या 109 या राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या 108। ये कितना खतरनाक क्वेश्चन आपके सामने है और साहब इसका जवाब देना होगा। बहुत बढ़िया तरीके से जवाब देंगे और बताएंगे सर जी यमुना नदी में प्रयागराज, वो प्रयागराज मेरे प्यारो इधर, <laughs> ठीक है ना, और इधर होगी आपकी नई दिल्ली तक जो है घोषित किया गया है। नेशनल वाटरवे संख्या 110, ये बताना है, जल्दी से बताओ भाई। और यहाँ पर सभी का जो जवाब तो गलत आता हुआ, लेकिन यहाँ पर राइट होगा राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या 110 करेंगे। नेशनल वाटरवे नंबर 110 कर देना। कौन सा सर जी? जो एक सौ नवासी किलोमीटर होगा। ये भी यदि मैं लंबाई की बात करूं सर, लंबाई एक सौ नवासी किलोमीटर में कर दूं, कर दो एक सौ नवासी, मतलब कि एक सौ नवासी कह रहा हूं, एक हजार नवासी, एक हजार नवासी किलोमीटर होगा इसकी, मतलब कि कौन सा सर जी? राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या 110 की लेंथ पूछी जाएगी तो वन थाउजेंड एट नाइन जो किलोमीटर हम करेंगे। ये भी क्वेश्चन बड़ा सुंदर है। इसी के साथ अगला क्वेश्चन, सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पर उत्तर प्रदेश के किस शहर में रन फॉर यूनिटी का आयोजन किया गया है? कितना बेहतरीन क्वेश्चन, और इसका जवाब ना आया तो फिर भाई साहब मामला डिसमिस हो जाएगा। तो जल्दी से सभी जवाब देंगे स्पीड के साथ। चलो भाई बताओ जल्दी से, सरदार वल्लभ भाई पटेल जयंती पर उत्तर प्रदेश के किस शहर में रन फॉर यूनिटी का आयोजन किया गया है? इसका जवाब भाई साहब आप ही को देना होगा और स्पीड के साथ जवाब यहाँ आते भी हुए। सर कोई बी सी कह रहे हैं, कोई बी कह रहा है, कोई सी कह रहा है, लेकिन इसका जो राइट जो आंसर होगा वो आपका होगा सर जी लखनऊ।
देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने इसमें शिरकत की है। इकतीस, यदि मैं बात करूं कै कै, कै तारीख की होगी सर जी? इकतीस अक्टूबर को ही तो राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। हाँ, इकतीस अक्टूबर की बात थी मेरे प्यारों। इकतीस अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के मौके पर, और राष्ट्रीय एकता दिवस जो किसके जन्म दिवस पर मनाया जाता है? राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है सर जी सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्म दिवस पर। भारत के पहले उप प्रधानमंत्री और भारत के प्रथम रक्षा मंत्री, माफी चाहूंगा गृह मंत्री, भारत के पहले गृह मंत्री और भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री नाम होगा सर जी सरदार वल्लभ भाई पटेल। उन्हीं के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में प्रत्येक वर्ष उत्तर प्रदेश में नहीं भारत में ही राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। मेरे प्यारो सरदार वल्लभ भाई पटेल, वो सरदार वल्लभ भाई पटेल जिन्हें भारत का बिस्मार्क कहा जाता है, वो सरदार वल्लभ भाई पटेल जिन्हें भारत का लौह पुरुष कहा जाता है, और वो सरदार वल्लभ भाई पटेल जो भारतीय संविधान सभा की प्रांतीय समिति के, कौन सी प्रांतीय समिति के अध्यक्ष रहे थे, वो सरदार वल्लभ भाई पटेल जिन्होंने 1928 ईस्वी में गुजरात के बारदौली में मेरे प्यारों आंदोलन चलाया और उन्हीं की महिलाओं, बारदौली की महिलाओं के कहने पर, ठीक है ना, सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी थी। किसने? गांधी जी ने। ये आप सभी को पता भी होगा। तो लखनऊ में रन फॉर यूनिटी का आयोजन किया गया है, ये आप बताएंगे स्पीड के साथ और सभी को पता भी है, ठीक है। चलो जी, उत्तर प्रदेश के किस जिले को जल जीवन मिशन के तहत चार सितारा श्रेणी में शामिल किया गया है, ये बताना है। बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन। इधर which district of Uttar Pradesh has been, मतलब इंग्लिश वाले इधर को देख लेंगे, ठीक है। चलो तो जल्दी से बताएंगे, स्पीड के साथ सभी को बताना है क्वेश्चन क्या होगा। 118वां क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जिले को जल जीवन मिशन के तहत चार सितारा श्रेणी में शामिल किया गया? क्या औरैया, कानपुर नगर, गाजियाबाद या अयोध्या? क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन और बड़ा स्मार्ट सा क्वेश्चन आपके सामने। और यहाँ बताते हुए सर आप सी क्यों ना कर देते, कोई डी कह रहा है भाई यहाँ पर आप मुझे जो है एकता का अभाव नजर आता हुआ, ठीक है, अब तुम में एकता ही ना है तो कैसे करूं, ठीक है। तो यहाँ जिसका जो गाजियाबाद है ना उनका एकदम राइट होगा, गाजियाबाद कर देना सर जी। वो गाजियाबाद जिसका जनसंख्या घनत्व सबसे ज्यादा है। गाजियाबाद के बारे में बताऊं तो इसे औद्योगिक नगरी के नाम से जाना जाता है। गाजियाबाद के बारे में यदि मैं चर्चा करूं तो इसे छोटी दिल्ली भी कहा जाता है सर जी, जो हिंडन नदी के किनारे अवस्थित होगा, ये सभी को पता होगा सर जी। जहां ट्रोनिका सिटी पूछा जाता है ट्रोनिका सिटी कहाँ अवस्थित है सर? गाजियाबाद में अवस्थित है, तो ये आप करेंगे। और हिंडन हवाई अड्डा भी गाजियाबाद में होगा। उत्तर मध्य रेलवे क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यदि गलत कर दिया ना अब के अब के गलत कर दिया तो अब देख लेना, ठीक है। बताना है उत्तर मध्य रेलवे क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ स्थित है। अब देखेंगे बात होगी टक्कर की, और क्वेश्चन भी बड़ा बेहतरीन है। चलो तो जल्दी से बताना है सर जी क्या उत्तर मध्य रेलवे क्षेत्र का मुख्यालय, और गलत मत बता देना बस, ठीक है ना। रिपीटेड क्वेश्चन है इसलिए लेकर आया हूं क्योंकि क्वेश्चन इंपोर्टेंट है। तो बताए सर जी आप प्रयागराज क्यों ना कर देते। और पूर्वोत्तर की बात होगी सर जी, पूर्वोत्तर, हाँ तो पूर्वोत्तर तो आप मेरे प्यारों क्या करेंगे, गोरखपुर करेंगे, और उत्तर मध्य आप सर जी प्रयागराज कर देना। 2001-11 को अवधि में उत्तर प्रदेश को 10 की जनसंख्या वृद्धि दर रही। कहने का मतलब है एक तो हुई 2001 में सेंस मतलब जनगणना 2001 में जनगणना हुई, और एक हुई सर जी 2011 में। इन दशकीय वृद्धि दर मतलब कि उत्तर प्रदेश की दशकीय वृद्धि दर कितनी रही है ये आपको बताना है। 20.46, ठीक है ना, 20.22 प्रतिशत, बाईस पॉइंट जो है वन नाइन प्रतिशत, अठारह पॉइंट सिक्स नाइन प्रतिशत। इधर इंग्लिश वाले भी आ जाएंगे और बताना होगा। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन है, बड़ा ईमानदार सा क्वेश्चन आपके सामने, और बताते हुए सर जी आप जो है हमारा तो 20.22 प्रतिशत कर देना। और क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन तो था <coughs> ही। चलो, राष्ट्रीय खेल 2023 में उत्तर प्रदेश के किस जिले के अरविंद सिंह ने मेंस डबल्स रोइंग प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता है? कितना बेहतरीन क्वेश्चन होगा और जवाब तो आपको देना होगा भैया, जवाब सभी को देना है। राष्ट्रीय खेल 2023 में उत्तर प्रदेश के किस जिले के अरविंद सिंह ने मेंस डबल्स रोइंग प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता है? क्या मेरठ के होंगे सर जी, सहारनपुर, बुलंदशहर या वाराणसी? अरविंद सिंह, जल्दी से आप सभी बताते हुए यहाँ पर जवाब आपका होगा सर जी, ठीक है ना। इधर इंग्लिश वाले भी आएंगे और बताएंगे सर जी। पहले तो मैं बात करूं, राष्ट्रीय खेल गोवा में आयोजित हुए हैं और अरविंद सिंह जो हैं ये बता भी रहे हैं सर जी आप बुलंदशहर कर देना, ठीक है ना। क्या कर देना? बुलंदशहर कर देना। राष्ट्रीय खेल 2023 में उत्तर प्रदेश के जो अरविंद सिंह है मेरे प्यारो, वो बुलंदशहर के खुर्जा के निवासी होंगे। कहाँ के होंगे? बुलंदशहर के खुर्जा के रहने वाले हैं, जिन्होंने रोइंग प्रतियोगिता में कौन सा स्वर्ण पदक जीता है। यदि क्वेश्चन आएगा तो ये आपको बताना होगा, निश्चित तौर पर बताएंगे, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, तो आपने बताया और इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर आया। क्या क्वेश्चन होगा?
क्वेश्चन क्या होगा सर जी? क्वेश्चन होगा उत्तर प्रदेश में नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र कहाँ अवस्थित है? उत्तर प्रदेश में सर जी नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र कहाँ स्थित है? ये इंग्लिश वाले यहाँ आ जाएंगे। और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी हमसे पूछी गई सर जी, इंदिरा गांधी कौन सी गांधी की बात होगी? तो आप बताएंगे सर इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी, ठीक है ना, राष्ट्रीय उड़ान अकादमी, ये आप सभी को बताना है। राष्ट्रीय इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी, स्पीड के साथ सभी बताएंगे सर, राष्ट्रीय उड़ान अकादमी, ठीक है। चलो उड़ान अकादमी एक तो ये हो गया, ये आप ही को बताना है। एक होगा sir ji national parachute training college, national parachute training college, एक ये आपको बताना होगा। नेशनल पैराशूट ट्रेनिंग ये हम बताएंगे सर जी, ट्रेनिंग कॉलेज ये भी आप बता देना बढ़िया तरीके से, ये कहाँ अवस्थित है, ये दोनों के दोनों जवाब। और तीसरा ये जवाब अब बता रहे हैं सर, ठीक है ना, अभी कितने को, कोई सा आफत मत तार दियो। दूसरी एक और बात, जिसे क्लास ना लेनी हो वो चुप देसी चला जाइयो, ठीक है ना, पर ऐसा मत करियो कि अभी कितने क्वेश्चन है और कितने ना हुए। जब मैं तुम्हारी ओर को देखूंगा तो मेरा मनोबल डाउन होएगा, ठीक है ना। अब कोई मेरी हाथ जोड़ी की सभी से विनती है तो कोई सा भी लिखियो मत ना, एग्जिट करके चले जाइयो और डिसलाइक का बटन पहले दबाइयो, पर यूं मत लिख दियो कोई सा भी कि कितने क्वेश्चन और रह रहे हैं। रोआ पीटा करने की जरूरत है ना। और यहाँ चलो ठीक है, आप तो बैठे हो, मुझे ये तो देखो मैं कंटिन्यू खड़ा भी हूँ, बोल भी रहा हूँ और अपने जो दिमाग में क्वेश्चन भी जो है कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये मेरा सभी से हाथ जोड़कर निवेदन है, यहाँ आ जाओ चुप देसी, ठीक है। तो आप बता देना सर जी, प्रयागराज में उत्तर प्रदेश में नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र स्थित है, तो हम बताएंगे सर ये तो प्रयागराज में अवस्थित है। और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी की बात होगी तो सर जी फुर्सतगंज आपको बताना होगा। इस तरीके से लिख दूं, फुर्सतगंज, ये अमेठी और रायबरेली दोनों में पड़ता है, मतलब दोनों का है, कहीं अमेठी लिखा हुआ है कहीं रायबरेली लिखा हुआ है, तो दोनों ये जनपदों का मिक्स में बात करूं। और नेशनल पैराशूट ट्रेनिंग कॉलेज की बात होगी तो सर आप आगरा कर देंगे, क्या आगरा कर देंगे। ये ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आप बताएंगे। चलो अगला क्वेश्चन, चर्चा में रहा सर जी, किसमें रहा? चर्चा में रहा, ये चर्चा में रहा ककरावल जलप्रपात उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? इसका भी जवाब आप सभी को देना होगा। चर्चा में रहा है, क्या रहा है सर जी? तो चर्चा में रहा ककरावल जो जलप्रपात है मेरे प्यारो, ये उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? सोनभद्र में, चित्रकूट में, ललितपुर में या झांसी में? इसका जवाब आप सभी को देना होगा। चर्चा में रहा है सर ककरावल जलप्रपात उत्तर प्रदेश के किस जनपद में अवस्थित? क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन आपके सामने, और यहाँ बताते भी हुए सर जी आप चित्रकूट कर देना। ककरावल जलप्रपात की बात है ये बताना है, और कोई सी भी कह रहा है, ललितपुर भी कह रहे हैं, तो मेरे प्यारों यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो आपका ललितपुर होगा। कौन सा होगा सर जी? ललितपुर होगा। वो ललितपुर होगा जो उत्तर प्रदेश का एकमात्र ऐसा जनपद है जो एक ही ए, मतलब जनपद से घिरा हुआ है, मात्र झांसी से लगा हुआ है और मध्य प्रदेश के तीनों ओर से घिरा हुआ जनपद मेरे प्यारों आप बताएंगे ललितपुर। और उत्तर प्रदेश का यूरेनियम उत्पादक जनपद भी यदि मुझसे पूछा जाएगा सर जी मैं तो ललितपुर बताऊंगा। क्या बताऊंगा? ललितपुर बताऊंगा। तो इसलिए भाई साहब राइट जो होगा ललितपुर होगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर होगा। जनगणना 2011 के अनुरूप नियमांकित उत्तर प्रदेश के जिलों में से किस जिले में ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोगों की संख्या अधिकतम है? ग्रामीण की बात है भैया, किसकी बात होगी? अब के बात होगी सर जी ग्रामीण की। ये बताएंगे सभी के सभी। बहुत बेहतरीन तरीके से जवाब आप सभी को देना है और मैं आशा करूंगा कि जवाब आप सभी देते चलेंगे। क्या क्वेश्चन होगा सर जी? जनगणना 2011 के अनुरूप नियमांकित उत्तर प्रदेश के जिलों में से किस जिले में ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों की संख्या अधिकतम है? तो हम बताएंगे सर जी प्रयागराज। क्यों ना कर देते आप? क्या प्रयागराज? हाँ, तो एकदम यहां पर जो राइट होगा वो होगा आपका प्रयागराज। और मेरे प्यारों सबसे कम की बात होगी भाई, सबसे कम भी तो पूछा जाएगा, जब सबसे ज्यादा है तो सबसे कम भी आपसे पूछा जाएगा, तो आप बताएंगे मेरे प्यारों सबसे कम तो सर गौतम बुद्ध नगर कर देना। सबसे कम जो है ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले व्यक्तियों की संख्या होगी गौतम बुद्ध नगर, ये आप बताएंगे तो राइट इसका प्रयागराज, और सबसे कम होगा सर जी गौतम बुद्ध नगर, ये भी आप बता देना बढ़िया तरीके से। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या हो गया है क्वेश्चन, कहां से कहां तक जाता है? तो इलाहाबाद से हल्दिया तक, रिपीटेड हो गया क्वेश्चन, इसके लिए सॉरी। अगला क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के तहत उत्तर प्रदेश के किस जिले में जल दिवाली मनाई गई है? केंद्र सरकार के एक राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के तहत उत्तर प्रदेश के किस जिले में जल दिवाली मनाई गई है? ये क्वेश्चन आप सभी को बताना है। बड़ा बेहतरीन, बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन आपके सामने, और आशा करूंगा कि आप सभी के सभी इसका जवाब मुझे देंगे, ठीक है ना। तो बताना है क्या सर जी, प्रयागराज में कानपुर, अयोध्या या इनमें से कोई नहीं। Prayagraj, Kanpur, Ayodhya, none of these. तो जल्दी से बताना है। उत्तर पर केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के तहत उत्तर प्रदेश के किस जिले में जल दिवाली मनाई है, तो ये बताएंगे। और बता रहे हैं सर जी हम बताएं तो आप ही को तो बताना होगा। तो यहाँ पर जवाब आता हुआ सर आप कानपुर कर देना, क्या कानपुर कर देना। और सभी ने बता दिया एकदम राइट, कानपुर होगा मेरे प्यारो। वो कानपुर जिसे राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा कहा जाता है। ऐसा ही तो क्वेश्चन आएगा, राष्ट्रीय, ठीक है ना, राजमार्गों का चौराहा आएगा क्वेश्चन, तो आप निश्चित तौर पर बताएंगे राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा, चौराहा कहा जाता है किसे। सर जी मैं तो कानपुर को बताऊंगा, ठीक है ना। उत्तर भारत का मैनचेस्टर भी कानपुर को कहा जाता है और गंगा नदी सबसे ज्यादा प्रदूषित भी कानपुर में होती है, ये सभी को पता होगा। यदि आएगा तो बताएंगे। जे के मंदिर भी कानपुर में अवस्थित होगा सर जी, और क्या होगा, ठीक है ना, तो कानपुर में। चलो अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस जनपद में दूसरा औद्योगिक गलियारा बनाने का निर्णय लिया है, ये भी आप सभी को बताना है। उत्तर प्रदेश सरकार ने किस जनपद में दूसरा औद्योगिक गलियारा, मेरे प्यारो बड़ा बेहतरीन बड़ा सुंदर क्वेश्चन आपके सामने। उत्तर प्रदेश सरकार ने किस जनपद में दूसरा औद्योगिक गलियारा बनाने का निर्णय लिया है, और मैं आशा करूंगा कि आप बताएंगे सर जी क्या कानपुर में, प्रयागराज, आगरा या प्रतापगढ़। स्पीड के साथ आप सभी जवाब देंगे यहाँ पर, और जवाब आ भी रहा है प्रयागराज। भाई आ मंदे मंदे जवाब रहे हैं, ऐसे कैसे काम चलेगा, ठीक है ना। इधर इंग्लिश वाले आ जाएंगे तो बताएंगे सर जी हम बताएं तो बी कर देना। और प्रयागराज के जो सौ, सौ राब क्षेत्र है ना एक, प्रयागराज के कौन सा, तो आप बताएंगे सर सौ राम, ऐसे बताएंगे सोनराम क्षेत्र में, ठीक है ना। और पहला भी, प्रथम भी प्रयागराज में ही था और दूसरा भी औद्योगिक गलियारा प्रयागराज के सोनराम क्षेत्र में बनाने का निर्णय लिया है, तो ये आप बताएंगे, निश्चित तौर पर बताना होगा। अगला क्वेश्चन, जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश में बालिका शिशुओं की संख्या प्रति 1000 बालक शिशुओं पर शिशु लिंगानुपात यदि चाइल्ड सेक्स रेशियो की बात होगी, ये बताना है आपको। अब देखेंगे कौन स्पीड के साथ मुझे इसका जवाब देगा। क्वेश्चन होगा सेंसस 2011 के आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश में बालिका शिशुओं की संख्या प्रति 1000 बालक शिशुओं पर कितनी है सर जी? क्या 902? हाँ सर जी 902 ही तो होगी। और 916 कब थी? 2001 की जनगणना के अनुसार थी।
2001 की सेंसस के अनुसार कितनी थी सर जी? 916। और अब 2011 में कितनी है सर? 902 आपको बताना होगा। और उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जनपद ये आपको बताना है। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक जो चाइल्ड सेक्स रेशियो है, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात ये हम बताएंगे सर जी। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जनपद ये बताएंगे सर जी, सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जनपद सर आप बलरामपुर कर देना, ठीक है ना। क्या करेंगे मेरे प्यारो, तो मैं आपको बताऊं तो बलरामपुर कर देना। और कितना सर? 950 कर देना। और सबसे कम, भाई सबसे कम भी तो पूछा जाएगा, तो सबसे कम सर जी आप बागपत कर देना। यदि सबसे कम की बात होगी मेरे प्यारों तो मैं तो आपको बागपत घुमाने ले चलूंगा। और जहां पर 841, ठीक है ना, बागपत करेंगे और कितना होगा? मात्र 841 यहाँ का चाइल्ड सेक्स रेशियो होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में जो ग्रांड ट्रंक रोड है ना, ये भारत में डॉट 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 तक फैली हुई है। भाई ये भी क्वेश्चन, ये तो भारत का आ गया, और जब भारत का आ गया तो भाई साहब हम भारतवासी हैं, हमारा कर्तव्य होगा ऐसे क्वेश्चनों को बताना। अब देखेंगे कौन स्पीड के साथ बताएगा, बताना तो होगा। क्या बताना है सर जी? वर्तमान में ग्रांड ट्रंक रोड भारत में, ठीक है ना, डॉट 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 फैली हुई है। कश्मीर से कन्याकुमारी, अमृतसर से कोलकाता, चेन्नई से कोलकाता, आगरा से कोलकाता। ये बताओ तो सर जी मैं बताऊं? हाँ बता रहे हो, बताओ तो जल्दी से। हाँ जी सर, अमृतसर से कोलकाता क्यों ना कर देते आप, बहुत बढ़िया। तो मेरे प्यारो अमृतसर से कोलकाता आप करेंगे, इसका तो एकदम राइट होगा। सड़क के ए, आजम ए सड़क के नाम से शेरशाह सूरी ने निर्माण करवाया है, ये सभी को पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जिले के सिंधियाबा ग्राम पंचायत को आईएसओ ने गुण गुणवत्तापूर्ण सेवा प्रदान करने के लिए प्रमाण पत्र देकर सम्मानित किया है? कितना बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने आया है, और ऐसा क्वेश्चन मेरे प्यारों बताना तो होगा, निश्चित तौर पर बताना होगा। और मैं आशा करूंगा कि सभी जवाब देंगे, सभी को जवाब देना है, स्पीड के साथ सभी जवाब देते चलेंगे और देखेंगे कौन पहले इसका जवाब मुझे देगा। चलो जल्दी से।
चलो भाई बहुत बढ़िया, तो जवाब आ गया सर जी, आप कर देना वाराणसी। अच्छा राइट इसे कर दूं तो वाराणसी कर देना, राइट एकदम होगा वाराणसी, ठीक है ना। तो यहाँ की सड़क, बिजली, यहाँ की कंस्ट्रक्शन की वगैरह, यातायात का आवागमन कैसा है, मतलब सारी चीजों को देखते हुए भैया तो इसे क्या दिया गया है। उत्तर प्रदेश का ये जो है सिंधियाबा जो वाराणसी में पड़ता है जिला पंचायत, आईएसओ गुणवत्तापूर्वक सेवा प्रदान करने के लिए एक प्रमाण पत्र, मतलब कि गुणवत्तापूर्वक जो जितनी भर भी सेवा है वो प्रदान करने के लिए दिया गया है, ठीक है। बहुत बढ़िया जिला पंचायत, बहुत बढ़िया सिंधियाबा गांव होगा, तभी तो ये जो है मतलब कि प्रदान किया गया है। हमारे यहाँ तो ना करें, हमारे यहाँ जाएंगे तो टेम्पू में तीन घंटा तो वैसे खड़े हो, ठीक है, और फिर पीछे लटका और देगा, नू लटक के चलो तुम तो यार अच्छे खाते <coughs> खाते कमाते दिख रहे हो, ठीक है, तो हमारे यहाँ ना मिलेगा ये तो भैया इधर के ही मार रहे पूर्वांचली। किस राज्य सरकार ने ड्रोन प्रचालन सुरक्षा नीति 2023 को मंजूरी दी है? ये भी क्वेश्चन बड़ा सुंदर सा है, तो जल्दी से जवाब देंगे। किस राज्य सरकार ने ड्रोन प्रचालन सुरक्षा नीति 2023 में जो मंजूरी दी है, तो बताएंगे सर जी, क्या उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र और असम? ये आपको बताना है बहुत बढ़िया तरीके से। चलो तो सभी बहुत बढ़िया जवाब देते चल रहे हैं, तो बता रहे हैं सर जी आप उत्तर प्रदेश क्यों ना कर देते, कौन सा प्रदेश होगा? उत्तर प्रदेश होगा। तो किस राज्य सरकार ने ड्रोन प्रचालन सुरक्षा नीति 2023 को मंजूरी दी है? तो मेरे प्यारो आप बताएंगे सर जी उत्तर प्रदेश। अरे बात समझ में ना, कौन सा, ठीक है ना। चलो तो उत्तर प्रदेश आपको बताना है, इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाना है। लखनऊ योजना किसके विकास से संबंधित है? भाई ये क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन है और इसका जवाब तो तुम्हें सौ प्रतिशत ही देना होगा। प्रतिशत का मतलब है जवाब देना ही देना है। लखनऊ योजना किसके विकास से संबंधित है? सड़कों के विकास से, आवासों के विकास से, स्वास्थ्य के विकास से या विद्युत शक्ति के विकास से? अब देखेंगे कौन पहले इसका जवाब मुझे देगा। और बता भी रहे हैं सर जी सड़कों का विकास कर देना। कौन सा विकास होगा? तो सड़कों का विकास। तो जिसने बताया, अब ऐसे लगेगी जैसे लखनऊ योजना ये तो स्वास्थ्य है, चलो लेकर देवी मैया का नाम और कर दो काम, ठीक है। ऐसे नहीं करना भैया, ठीक है, बढ़िया तरीके से देखना है, यदि ना पता हो तो आगे को भी बढ़ जाना। चलो तो इसमें होगा सड़कों के विकास की बात होगी। तो लखनऊ योजना किसके विकास से संबंधित है? तो आप बताएंगे सर जी सड़कों के विकास से है, ठीक है। चलो बहुत हमें हंसने की बात ना है, जो मैं कहता हूँ मेरी बात एकदम सटीक रहती है।
भारत की जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले की साक्षरता दर सर्वाधिक है? चलो बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है भैया। भारत की जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले की जनपद की साक्षरता दर सर्वाधिक है? ये इधर आपके जो डले हुई हैं और मैं आशा करूंगा कि आप सभी इसका जवाब भी मुझे देंगे और बता भी रहे हैं सर जी आप सर्वाधिक साक्षरता दर बताना है, गौतम बुद्ध नगर बताएंगे ना, क्या गौतम बुद्ध नगर बता देना। और सर कितनी गौतम बुद्ध नगर की साक्षरता होगी? तो 80.10% होगी। और मेरे प्यारों अब सबसे कम की भी तो बात होगी सर, सबसे कम किसकी है? तो मैंने बताया श्रावस्ती करेंगे। कौन सा बस्ती होगा सर जी? मैं तो श्रावस्ती कर दूंगा। और ये मैं कई बार मैंने लिखा भी दिया है, छियालीस पॉइंट सेवन फोर यहाँ की साक्षरता दर होगी, छियालीस पॉइंट सेवन फोर प्रतिशत श्रावस्ती की, ये आप बताएंगे, ठीक है। चलो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आज का, ठीक है ना, मैं बता रहा हूं क्योंकि परीक्षा की दृष्टि से बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश सरकार ने एनसीआर की तर्ज पर, मैं बोलूं तो नेशनल कैपिटल रीजन, हाँ सर एनसीआर की तर्ज पर एससीआर स्टेट कैपिटल रीजन में कितने जिले शामिल करने का निर्णय लिया है? ये सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट होगा। इधर भी स्टेट कैपिटल रीजन आपको बताना है। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने पहुंचता हुआ और सभी बताएंगे भाई, जोरदार तरीके से बताना है, क्वेश्चन गलत ना जाना चाहिए, कसम है आपको नहीं तो, ठीक है ना। बता रहे हैं कुछ सर जी सात है हमारा, ठीक है, कुछ छह भी कह रहे हैं और जी के चार वाले भी हैं। चलो बहुत बढ़िया। आ, आज आरडब्ल्यू पे क्या कह रहे हो और कहाँ चल रही है? <laughs> भैया आरडब्ल्यू पे तो चल रही है, तो आप कर देना सर जी छह कर देना, कितना? छह करेंगे बहुत बढ़िया तरीके से छह। अब छह में कौन कौन से होंगे सर जी? आप एक तो लखनऊ कर देना, ठीक है, चलो मैंने कर दिया लखनऊ। एक उन्ना, मतलब भाई राजधानी तो होगी ना, उन्नाव हो गए सर जी, रायबरेली भी करेंगे, ठीक है, ये क्वेश्चन आएगा। बाराबंकी भी करेंगे सर, जो अफीम की बात होगी, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक अफीम उत्पादक जनपद यदि पूछा जाएगा तो हम बताएंगे सर। सीतापुर भी कर देंगे और सर जी आप हरदोई भी कर देना, क्या हरदोई भी कर देना। तो ये आपके छह जनपद होंगे। और यदि ए, मतलब कि राजधानी ये ना लगाएंगे तो तब कितने होंगे? पांच होंगे। और वे कौन कौन से होंगे? उन्नाव, रायबरेली, बाराबंकी, सीतापुर, हरदोई और लगा लो तो लखनऊ। तो टोटल कितने हो जाएंगे? छह हो जाएंगे। पहले छह थे मेरा, अच्छा फिर तुमने दूसरे को देख के कर दिया पांच या चार, कितना करा, चलो कोई बात नहीं है, ठीक है ना। ठीक है, पहला जो है ना, पहली जो चीज है हमेशा दुखदाई हुए है। <laughs> ठीक है, पहला कुछ भी लगा लो वो हमेशा दुखदाई होगा। पहला बालक हो जब घर में, वो जन्म दुखी कर देगा, ठीक है, मतलब पहले पर किसी पे भी लगा लो वो दुखदाई रहता है। तो भैया चलो आ जाओ यहाँ को। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किस जिले में साबरमती की तर्ज पर ग्रीन फील्ड टाउनशिप का निर्माण किया जाएगा, ये आपको बताना है। बड़ा बेहतरीन सा क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है। चलो तो क्या बताएंगे सर जी, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किस जिले में साबरमती, ये कहाँ है? गुजरात सर जी, गुजरात का हाई कोर्ट अहमदाबाद जो साबरमती नदी के किनारे अवस्थित है, उस साबरमती की तर्ज पर ग्रीन फील्ड टाउनशिप का निर्माण किया जाएगा। क्या अयोध्या में, प्रयागराज, मथुरा या वाराणसी? सभी को जवाब देना है। बड़ा बेहतरीन सा क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है ना। चलो सर जी, आप भी घर में पहले हो क्या? मैं हूं तो हाँ पहला ही, लेकिन मैंने इतना जो है दुखदाई ना बना, मैं तो ठीक ठाक, मैं सज्जन सा बालक हूं मैं, ठीक है। चलो चलो बहुत बढ़िया। तो बताना है तो आप बताएंगे सर जी अयोध्या। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किस जिले में साबरमती की तर्ज पर ग्रीन फील्ड टाउनशिप का निर्माण किया जाएगा? तो हम बताएंगे सर जी अयोध्या होगा। वो कौन सा होगा? अयोध्या, जो सरयू नदी के किनारे अवस्थित। ये तो सारी नॉर्मल सी बात है जो मैं आपको बता चुका हूं, तो अयोध्या आप कर देंगे बढ़िया तरीके से। अगला क्वेश्चन भाई, जनगणना से ज्यादा क्वेश्चन रखे हैं, क्यों? क्योंकि जनगणना से आए हैं इसलिए क्वेश्चन है, ठीक है ना। चलो तो सर देख लो देव दिवाली वाला क्वेश्चन, ठीक है। तो भैया कानपुरी तो होगा। 2011 की जन देव दिवाली तो वाराणसी है, जल दिवाली है वो, देव दिवाली तो वाराणसी आ जाएगा। देव दिवाली तो वाराणसी में मनाई जाती है और वो था जल दिवाली जो कानपुर मैंने कराया है। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में पुरुष साक्षरता दर कितनी है? पुरुष साक्षरता दर की बात बताई है भैया, एक बार तो सर आपने लिखाई थी और अब फिर लिखाओगे, हाँ। चलो तो ये आपको बताना है कितना। तो यदि पुरुषों की बात होगी तो 77.3% ये हो गया राइट एकदम। महिला ने भी साथ लेकर चलेंगे सर जी, सत्तावन पॉइंट टू प्रतिशत, दोनों में अंतर कितना हुआ? बीस पॉइंट वन प्रतिशत का, ये भी आप बताएंगे। तो महिला सत्तावन पॉइंट दो प्रतिशत, जिससे फीमेल बोलूं और मेलों की बात होगी पुरुषों की तो सेवेंटी सेवन पॉइंट थ्री प्रतिशत ये आपको करना है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की प्रथम semi high speed train Vande Bharat चलती है। कितना सुंदर क्वेश्चन, और इतना सुंदर क्वेश्चन तो जवाब भी आप सुंदरता के साथ देंगे। बताना होगा क्वेश्चन का जवाब। भारत की प्रथम semi high speed train Vande Bharat चलती है, नई दिल्ली से जम्मू के मध्य है, नई दिल्ली से वाराणसी के मध्य है, नई दिल्ली से लखनऊ के मध्य है, या नई दिल्ली से मुंबई के मध्य है। जल्दी से जवाब देंगे। जो भारत की पहली जो वंदे भारत ट्रेन है ये आप बताएंगे कहां से? तो सर हम बताएं, हाँ तो बताएंगे कहां से, तो नई दिल्ली से वाराणसी के मध्य आपको बताना होगा मेरे प्यारो। कहां? नई दिल्ली से वाराणसी के मध्य है। 15 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के कर कमलों के द्वारा पहली जो वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई गई 15 फरवरी 2019, ये आपको बताना है। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन आपने बताई है। चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने, उत्तर प्रदेश शिक्षा बोर्ड ने शहरी क्षेत्रों में निजी विद्यालय खोलने के लिए कितने वर्ग मीटर जमीन होना जरूरी कर दिया है? यदि तुम्हारे पास इतने वर्ग मीटर जमीन है तो तभी आप निजी अपना स्कूल या विद्यालय खोल सकते हैं। तो क्वेश्चन तो बड़ा सुंदर है। उत्तर प्रदेश शिक्षा बोर्ड ने शहरी क्षेत्रों में, अब बात किसकी होगी, शहरी की, निजी विद्यालय खोलने के लिए कितने वर्ग मीटर जमीन होना जरूरी कर दिया है? टू थाउजेंड वर्ग मीटर, थ्री थाउजेंड होगा, या ट्वेंटी फाइव बता देना है, और या जो है पंद्रह वर्ग मीटर। तो ये वर्ग मीटर ही होगा ना, तो ये आप बताएंगे। स्पीड के साथ सभी को जवाब देना है। बड़ा बेहतरीन सा क्वेश्चन, और बताएंगे सर जी थ्री थाउजेंड वर्ग मीटर आप बता देना कौन सा होगा, थ्री थाउजेंड वर्ग मीटर सभी ने बताया। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर आया। किस राज्य पुलिस द्वारा एक बाण गंगा है और सोनाली नदियों में प्रदूषित जल छोड़े जाने के कारण उत्तराखंड के आरबीएनएस के खिलाफ प्राथमिकता दर्ज की गई है? किस राज्य पुलिस के द्वारा मेरे प्यारों बाणगंगा और सोनाली जो नदियों में प्रदूषित जल छोड़ दिया उत्तराखंड राज्य ने, और उसके खिलाफ प्राथमिकता दर्ज की है उत्तर प्रदेश पुलिस ने, बिहार पुलिस, हिमाचल प्रदेश पुलिस या पंजाब पुलिस? इसका जवाब आप सभी देंगे। बढ़िया तरीके से जवाब सभी को देना तो होगा, और सभी बता भी रहे हैं सर जी।
ए कर देना आप क्या, ए कर देना, और ए पर क्या होगा मेरे प्यारो, उत्तर प्रदेश पुलिस करेंगे, ठीक है। और ये उत्तराखंड भाई साहब आज पुलिस रिपोर्ट दायर की जा रही है। कभी ये उत्तर प्रदेश का ही अंग था उत्तराखंड। 9 नवंबर 2000 को मेरे प्यारों उत्तर प्रदेश से कट गया और एक नया राज्य बन गया, नाम पड़ा था उत्तरांचल। 2006 में उत्तरांचल का नाम बदलकर कर दिया उत्तराखंड। ये क्वेश्चन है तो आप बताएंगे 13 जिले चले गए, पहाड़ी जिले मेरे प्यारों, समथिंग में 1 करोड़ की पॉपुलेशन मतलब जनसंख्या भी गई थी। उत्तर प्रदेश में 2011 को भारत की जनगणना के अनुसार साक्षरता दर मैं कराता आ रहा हूं, कई बार मैंने बताया है 67.68 इस तरीके से आप करेंगे, कई बार बता दिया। लेकिन 141वां क्वेश्चन और जानदार आपके सामने होगा। उत्तर प्रदेश में कहाँ पुरापाषाण, मध्य पाषाण और नव पाषाण तीनों अवस्थाएं लगातार एक के बाद एक पाई जाती है। कितना बेहतरीन क्वेश्चन है और इसका जो पहले जवाब देगा भाई साहब इनाम ना पाएगा, क्योंकि कई बार करा दिया ना। <laughs> चलो ठीक है, बताना है उत्तर प्रदेश में कहाँ पुरा पाषाण, मध्य पाषाण और नव पाषाण तीनों अवस्थाएं लगातार एक के बाद एक पाई जाती। पहले पुरा पाषाण, फिर मध्य पाषाण और फिर होगी आपकी नव पाषाण। क्या मानपुरा बुलंदशहर बताऊं, बेलन घाटी मिर्जापुर, मांडी गांव मुजफ्फरनगर, आलमगीरपुर मेरठ, ये आपको बताना है। इधर भी आपके इंग्लिश में लिखा हुआ है और ऐसा क्वेश्चन आएगा बताना होगा जल्दी से। बता रहे हैं सर जी बी कर देना, कोई कह रहा है बेलन घाटी कर देना, कोई कुछ कह रहा है, लेकिन यहाँ पर जो राइट होगा वो मानपुरा बुलंदशहर होगा। हाँ बुला लो इसे, ठीक है। चलो भाई जल्दी से बताएंगे सर जी, मानपुरा कौन सा होगा, बुलंदशहर होगा। और मैंने बताए होंगे, यदि मैं नवपाषाण काल की बात करूंगा, कोलडी हवा जिससे धान की खेती के साक्ष्य मिले हैं, कोलडी बा, ठीक है ना, पता भी होगा आपको, ये मैंने करवा दिए। ठीक है, चलो तो अगला क्वेश्चन आपके सामने होगा, क्या होगा, उत्तर वैदिक काल में उत्तर प्रदेश को किस नाम से जाना जाता था? भाई उत्तर वैदिक काल की बात है, ठीक है, किसकी बात होगी तो मैं आपको बताऊंगा उत्तर प्रदेश को वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था। उत्तरांचल होगा, संयुक्त प्रांत होगा, ब्रह्मसी देश होगा या उत्तरापथ। और ये क्वेश्चन तो बड़ा जानदार होगा भाई साहब, आएगा निश्चित तौर पर क्वेश्चन और बताएंगे सभी के सभी, जल्दी से बताते चलना है।
चलो भाई जल्दी से बताओ। कह रहे हैं सर जी संयुक्त प्रांत ना, तो आप करेंगे ब्रह्मर्षि देश, ठीक है ना। मतलब यदि प्राचीन वैदिक काल की बात करूं मैं, फिर थोड़े से ऊपर को आए तो मध्य देश के नाम से जाना जाता था, और उत्तर प्रदेश की सभ्यता और संस्कृति इतनी ही पुरानी है जितनी पुरानी मानव सभ्यता। यदि मैं बात करूं अपना उत्तर प्रदेश उसी काल से जो है चला आ रहा है जब मानव का जन्म होता है, ठीक है ना। तो ये पूछा जाता है तो आप बताएंगे, तो आपको बताना है ब्रह्मर्षि देश बता देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में कोलडीबा, मगहरा तथा पंचोह के उत्खनन से निम्नलिखित में से किसके संबंध में जानकारी नहीं प्राप्त होती है? ये भी क्वेश्चन बड़ा सुंदर सा है, तो बताएंगे सर जी उत्तर प्रदेश का एक कोलडीबा, जब मैं बोलूं मगहरा तथा पंचोह के उत्खनन से निम्नलिखित में से किसके संबंध में जानकारी नहीं प्राप्त होती है? धान की कृषि, पशुपालन, चिकनी पाषाण कुल्हाड़ियां या नगरीय व्यवस्था, ये आपको बताना है, स्पीड के साथ बताना है। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन आपके सामने पहुंचता हुआ, और बताएंगे सभी के सभी जवाब तो देंगे, और यहाँ जवाब आपका आता हुआ सर जी चिकनी पाषाण कुल्हाड़ियां, नगरीय सभ्यता। और बताओ भी देखकर, ठीक है ना, क्योंकि देखो धान की खेती तो हमें मिली मिली है, पशु भी मिले हैं, ये तो हमें पता है। अब इन दोनों में से आपको जो है बताना है क्या नहीं है। तो भैया उस समय की यदि मैं बात करूं तो नगरीय सभ्यता का प्रचलन नहीं था उस समय। क्या नहीं था तो भैया नगरीय सभ्यता का टस मार देना है आपको, और बाकी तीनों के तीनों हमारे होंगे राइट, ठीक है। तो इस पर आपको थोड़ा सा विशेष ध्यान देना है। महाजनपद काल की बात आती है सर, कौन से जनपद की सुमेलित करना है, ठीक है। यदि मैं बात करूं प्राचीन भारत की, तो कौन से भारत की बात होगी सर? प्राचीन भारत की मैं बात करूंगा तो प्राचीन भारत में 16 महाजनपद थे, और 16 महाजनपदों में से 8 महाजनपद उत्तर प्रदेश में अवस्थित थे। यदि मैं बौद्ध धर्म के अंगुत्तर निकाय व जैन धर्म के भगवती सूत्र को पढ़ूं तो मुझे अपने उत्तर प्रदेश की इस पावन भूमि पर 8 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है, और उनमें से 4 महाजनपद स्वर्ण से अक्षरों में आपकी नजरों के सामने हैं। राजधानी इधर लिखी हुई है, मैचिंग वाला कूट इधर है, इसका जवाब आपको देना है। बता रहे हैं सर जी 4 2 1 3 कर देना, चलो देख लेंगे भाई। कुरु की राजधानी इंद्रप्रस्थ तो 4 होगा।
वत्स की राजधानी कौशाम्बी सभी को पता होगा, दो होगा। काशी की राजधानी वाराणसी सर जी एक, और चेदी की राजधानी सुक्तिमती, तो ये होगा तीन। चार दो एक तीन देखना, चार दो एक तीन, तो मेरे प्यारो बी यहाँ पर एकदम होगा राइट। चार दो एक तीन, तो यहाँ तो बी भाई साहब एकदम राइट होगा। बी जिसने भी बताया है वो मेरी तरफ से पास, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की अधिकतम घनी आबादी एवं न्यूनतम घनी आबादी वाले जिले। अब ये क्वेश्चन मैंने कल अपने जो है भैया को, ठीक है ना, खाकी वर्दी वालों को पढ़ाया था, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने कल खाकी वर्दी वालों को पढ़ाया था। अब उन्होंने रात जो है, अब उनके भैया जिसके समझ में ना आएगा तो बताएंगे तो सही, तो सर जी ये क्वेश्चन आपने गलत करा दिया, अब मैं पढ़ा रहा हूं भैया किसे, ठीक है ना, आ, किसे पढ़ा रहा हूं, तो अब मैं पढ़ा रहा हूं, ठीक है ना, अधिकारी को। <laughs> तो आप अधिकारी हैं, अब देखना इसे, ये क्वेश्चन आपके सामने होगा और जल्दी से जवाब इसका भी आपको देना होगा। और सभी कह रहे हैं ये शब्द लगा हुआ है घनी आबादी, एक तो है अधिकतम घनी आबादी और एक तम, एक है न्यूनतम घनी आबादी। अब घनी आबादी की बात करूं या मैं जनघनत्व की यहां बात करूं, दोनों क्वेश्चनों में, ठीक है ना। यदि घनी आबादी शब्द लगा हुआ है तो अब मैं पूछूं आपसे उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक घनी आबादी वाला जनपद कौन सा है, तो आपके मुख से एक ही जवाब आएगा, सर जी प्रयागराज है। और यदि मैं आपसे पूछूं कि उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला, तब आपको गाजियाबाद बताना होगा। तो भैया सर हम हैं खाकी वर्दी वाले, बहुत बढ़िया, तो आपको बताना होगा यहाँ पर राइट इलाहाबाद तथा महोबा होगा सबसे ज्यादा घनी आबादी, मतलब सबसे ज्यादा आबादी और सबसे कम महोबा। ये क्वेश्चन था और <clears throat> वैसे तो कंफ्यूजन का क्वेश्चन है, लेकिन आप कंफ्यूजन में कहाँ फंसते हैं, फंसो आप, बहुत बढ़िया तैयारी है आप सभी की। चलो तो ए लगा देना, लेकिन थोड़ी देर पहले आप भी बी कह रहे थे। चलो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर पहुंचा। निम्नलिखित में से किस महान धार्मिक विचारक का जन्म श्रावस्ती के समीप श्रावण में हुआ था? कितना बेहतरीन क्वेश्चन होगा। निम्नलिखित में से किस महान धार्मिक विचारक विचारक का जन्म श्रावस्ती के समीप श्रावण में हुआ था? सर जी क्या गौतम बुद्ध का, मखली पुत्तिस बोल देते ना, महावीर स्वामी या पार्श्वनाथ? सभी को जवाब देना होगा। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन सा आपके सामने, और यहाँ बता रहे हैं सर जी 146 का डी कर देना। पार्श्वनाथ क्यों करूं, ये तो जो है जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर हैं और इनका जन्म तो वाराणसी में हुआ है।
है भैया। चलो तो यहाँ बता रहे हैं सर जी, मखली पुत्तिस जो पूरा नाम होगा, आजीवक संप्रदाय का प्रतिपादक किसे माना जाता है? कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। कौन से संप्रदाय की बात होगी सर? आप बताएंगे आजीवक संप्रदाय, इस तरीके से लिखेंगे ना, आजीवक संप्रदाय का प्रतिपादक किसे माना जाता है? मखली पुत्तिस को माना जाता है। वो आजीवक संप्रदाय मैं पूछूं आपसे तो एक जो है मौर्य वंश के राजा हैं बिंदुसार, पूछा जाता है कि बिंदुसार किस संप्रदाय का अनुयायी था, तो आजीवक संप्रदाय का था। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन बनता है, आता है तो आपको बताना होगा। तो जन्म मखली पुत्र तिस का। गौतम बुद्ध की तो आपको पता होगा पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में मेरे प्यारो कपिल वस्तु लुम्बिनी कहाँ पड़ता है, नेपाल में जन्म हुआ था। महावीर स्वामी जी का 540 में आप सभी को पता ही होगा, ठीक है। पार्श्वनाथ का आपको पता ही है वाराणसी में। चलो अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा जो है सुमेलित नहीं है? अच्छा देखो तो ये कर देना है लखनऊ, इसे करेंगे लखनऊ। इनमें से अब देखो ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, हमें बताना है निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है। क्या कानपुर में महिला साक्षरता दर इतनी है, लखनऊ में महिला साक्षरता दर इतनी है, गाजियाबाद में इतनी है, इटावा में इतनी है? तो भैया पांच तो आपको याद भी करने होंगे। ये बताना है मिलन पांचाल जी, हम हैं खाकी वर्दी वाले, तो आप भी बताएंगे भैया, यदि क्वेश्चन आएगा तो निश्चित तौर पर बताना होगा। और क्या होगा सर जी? कानपुर नगर पिचहत्तर जीरो पांच, लखनऊ इकहत्तर फाइव पॉइंट फाइव फोर, गाजियाबाद। तो इसमें जो गलत होगा ना वो आपका क्या होगा, इटावा होगा। और दूसरे नंबर मतलब कि मैं बात करूं गौतम बुद्ध नगर सत्तर पॉइंट कुछ दे रखा है, तो आपका इसमें जो राइट होगा वो कौन सा होगा, इटावा कर देना। बाकी सेम सही है सभी के सभी। अगला क्वेश्चन, हर्षवर्धन ने किस नगर को अपनी राजधानी बनाया जो उत्तर भारत में सामंत युग के आगमन का सूचक बना? हर्षवर्धन, वर्धन वंश का वो शक्तिशाली राजा जो 606 ईस्वी से लेकर छह सौ सैंतालीस ईस्वी तक गद्दी पर बैठा है। नाम आपने सुना होगा सर जी, नाम क्या है? हर्षवर्धन बता दिया जाता है। तो उन्होंने अपनी राजधानी किसे बनाया है? तो आप बताएंगे सर कन्नौज को बनाया था, जिसे महोदय श्री के नाम से जाना जाता है। कौन सी श्री की बात होगी? तो मेरे प्यारो महोदय श्री आप बताएंगे। मेरे प्यारो वो कन्नौज जिसे पूर्व का गिरास कहा जाता है सर जी, पूर्व का गिरास भी कहा जाता है, हर्षवर्धन की नगरी भी कहा जाता है, और इत्र नगरी के नाम से भी इस कन्नौज को जाना जाता है। सभी को पता भी होगा सर जी, इत्र नगरी के नाम से किसे जाना जाता है सर? कन्नौज को जाना जाता है। और जब हर्षवर्धन की छह सौ सैंतालीस में मृत्यु हो जाती है तो कन्नौज के लिए त्रिपक्षीय संघर्ष भी होता है। तीन वंश आमने सामने आते हैं, पाल वंश, राष्ट्रकूट वंश और गुज्जर प्रतिहार वंश। 200 वर्षों तक एक कठिन संघर्ष, कड़ा संघर्ष चलता है और 200 वर्षों के बाद मेरे प्यारों गुज्जर प्रतिहार वंश के राजाओं को कन्नौज पर मतलब कि अधिकार स्थापित करने का मतलब कि अधिकार मिल गया। और जी के मीर भोज जो सबसे शक्तिशाली राजा गुज्जर प्रतिहार वंश के, उन्होंने मेरे प्यारों कन्नौज को अपनी राजधानी बनाया। तो आप बताएंगे सर जी कन्नौज करेंगे, ठीक है। चलो ये भी फिर वो ये सही क्वेश्चन है। जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक औसत साक्षरता वाले निम्नलिखित चार जिलों का सही अवरोही क्रम। भाई ये क्वेश्चन आपको बताने होंगे, मतलब पहले किसकी साक्षरता दर सबसे ज्यादा है, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद, ये क्वेश्चन होगा। तो ये आपको बताना है और ये क्वेश्चन आएगा अभी, ठीक है ना। मैराथन की पीडीएफ डाल दिया करो, चल गई भैया, ठीक है ना, डाल दी है, आप चेक कर लेना। एक सौ उनचासवां क्वेश्चन और आपके लिए जो अधिकारी हैं भैया उनके लिए सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट ऐसा क्वेश्चन होगा और यही क्वेश्चन तो आपको बताना है और आएगा भी तो हम बताएंगे, निश्चित तौर पर बताएंगे ऐसा क्वेश्चन मेरे प्यारों। तो ये बताना है, जल्दी से बताएंगे। अब देखेंगे कौन पहले बताता है, कौन पहले इसका जवाब मुझे देगा। तो बताना है सर जी, आप कोई कह रहा है डी कर देना, कोई कह रहा है बी कर देना, लेकिन राइट तो मेरे प्यारों इसका कौन सा होगा, बी होगा। गौतम बुद्ध नगर होगा, ठीक है ना, औसत साक्षरता दर वाले की बात होगी। फिर उसके बाद कानपुर नगर होगा, फिर औरैया होगा, फिर आपका कौन सा होगा सर जी, इटावा कर देना, ठीक है ना, इसका बी होगा, हाँ बी राइट है एकदम, ठीक है। तो पांचवें नंबर पे है गाजियाबाद, तो आपको कर देना है बी एकदम राइट, ठीक है। चलो तो इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन अगला, राजा राम के नेतृत्व में जाटों द्वारा सोलह सौ पिचासी ईस्वी में किए गए विद्रोह को दबाने के लिए औरंगजेब ने किस शासक से अनुरोध किया था? जाटों ने भाई साहब आक्रमण कर दिया है। राजा राम जिसने अपनी राजधानी ही मथुरा को बना लिया, ठीक है, अकबर जो सिकंदरा में अकबर का जो मकबरा है उसकी कब्र को खोद दिया और हड्डियों को लगा कर निकाल कर मतलब जला वगैरह दिया जो भी है। तो राजा राम ने इतना विद्रोह किया है। अब राजा राम के नेतृत्व में जो जाटों का विद्रोह हो रहा है सोलह सौ पिचासी में, उस विद्रोह को दबाने के लिए औरंगजेब ने किस शासक से अनुरोध किया था? राजा मान सिंह से, राजा जय सिंह, राजा चेत सिंह, राजा बिशन सिंह। ये क्वेश्चन आप ही को जवाब देना होगा, ठीक है। मिलती है भैया, कैसी बात कर रहे हो आप, पीडीएफ नहीं मिलती।
मिलती है, मैं बताऊंगा कहाँ मिलेगी, ठीक है ना। एप्लीकेशन पर फ्री जो है पीडीएफ फोल्डर में जाना, ठीक है ना, बीच में होगा वो, उस पर क्लिक करना, जिसकी पीडीएफ लेनी हो वहां मिल जाएगी, ठीक है। चलो, राजा राम के नेतृत्व में जाटों द्वारा सोलह सौ पिचासी में किए गए विद्रोह को दबाने के लिए औरंगजेब ने किस शासक से अनुरोध किया था? तो राजा बिशन सिंह। आप बताएंगे मेरे प्यारों कौन से होंगे, तो डी एकदम यहाँ पर राइट होगा, राजा बिशन सिंह। ऐसा ही तो क्वेश्चन होगा, राजा जय सिंह ना होगा ना राजा मान सिंह होगा, नाम तो सर जी राजा विशन सिंह का होगा। ऐसा ही तो क्वेश्चन हमसे पूछा जाएगा। और राजा चेत सिंह तो बनारस के राजा हैं, ठीक है। राजा जयसिंह की बात करूंगा न, पुरंदर की संधि, राजा मान सिंह की बात होगी तो सर जी ये तो अकबर के, ठीक है ना, सिपह सलार सेनापति थे, ये आप बताएंगे राजा बिशन सिंह। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आप ही को बताना है। मुगल शाह, जो मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय को ईस्ट इंडिया कंपनी का पेंशन, जो पेंशन हफ्ता मतलब कि पेंशन, पेंशना हफ्ता ही बोलूंगा मैं, बनकर कई वर्षों तक किस नगर में रहना पड़ा था? मेरे प्यारों बक्सर का युद्ध हो जाता है सत्रह सौ चौसठ ईस्वी में। आपको पता होगा कौन सी युद्ध की बात है सर, बक्सर का युद्ध हो जाता है। अवध के नवाब भी उसमें शिरकत कर रहे हैं और मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय भी जा रहा है, ठीक है ना, धौस जमा रहा है, मुगल बादशाह है तुम, ठीक। और बंगाल का नवाब होगा मीर कासिम। मेरे प्यारों लड़ाई तो मीर कासिम से थी, लेकिन कौन कौन, अवध का नवाब शुजाउद्दौला और मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय, ठीक है ना, इस युद्ध में शिरकत करते हैं। और जी के यदि मैं अंग्रेज सेनापति की बात करूंगा तो हेक्टर मुनरो था, उसने तीनों को पराजित कर दिया, ठीक है। इलाहाबाद की प्रथम संधि होती है सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को। द्वितीय होती है सोलह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को। और मेरे प्यारों जो पहली इलाहाबाद की जो संधि है उसमें मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय को ईस्ट इंडिया कंपनी का पेंशन, पेंशन हफ्ता बनकर भाई साहब कहाँ बता रहे हो, जवाब दिया है सर जी, हाँ हमने बताया प्रयागराज में रहना पड़ा था। अब क्वेश्चन यहीं से बनेगा, क्या बनेगा, आज किस मुगल बादशाह ने अपनी राजधानी प्रयागराज को बनाया था, ठीक है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। राजधानी बना लिया किसने सर जी, शाह आलम द्वितीय ने। सबसे ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन होगा, ठीक है ना। तो बताना है, क्या बताना है सर जी, चलो ए-, एक बार पर करना।
ये क्या गलत कराया है, कंफ्यूजन। अच्छा सागर सैनी जी कह रहे हैं गुरुजी मैं ही था जिसने कल अच्छा सेंड किया था क्वेश्चन आपकी बुक में गलत है क्या? वो घनी आबादी वाला उसका ए राइट होगा, ठीक है ना, घनी आबादी वाले का ए राइट होगा, ठीक है, ए कर देना चुप देसी। ये आप बताएंगे तो आप बताएंगे राजधानी किसने बनाई थी भाई साहब, प्रयागराज या इलाहाबाद को, तो शाह आलम द्वितीय ने। ये क्वेश्चन यदि हमसे पूछा जाएगा तो बताएंगे। चलो, निम्नलिखित में से किस संधि के तहत ईस्ट इंडिया कंपनी को ओडिशा की दीवानी सदा के लिए मिल गई? कितना सुंदर सा क्वेश्चन आपके सामने है और सभी जवाब देंगे, ठीक है ना, बताना तो होगा भैया। और क्वेश्चन क्या होगा, तो क्वेश्चन सर जी ठीक है ना, किस संधि के तहत ईस्ट इंडिया कंपनी को ओडिशा की दीवानी मिल गई, तो बताएंगे, जल्दी से बताना है। अब देखेंगे कौन पहले इसका जवाब मुझे देगा, ठीक है, तो जवाब तो देना होगा और जवाब यहाँ दे भी रहे हैं सर जी, एक सौ बावन का ए कर देंगे तो इलाहाबाद की द्वितीय संधि, इलाहाबाद की द्वितीय संधि हो गई। किससे हुई है? अवध के नवाब शुजाउद्दौला से हुई है अंग्रेजों की। और इस संधि के तहत अवध के जो नवाब शुजाउद्दौला को भाई साहब पांच पचास लाख रुपए तो हर्जाने के रूप में अंग्रेजों ने लिए हैं। और अवध की रक्षा के लिए मेरे प्यारों अंग्रेजी सेना को जो है मतलब कि लगाया गया है, जिसकी पेंशन वगैरह जो देगा अवध का नवाब शुजाउद्दौला देगा। इलाहाबाद और कड़ा के क्षेत्र को छीनकर शाह आलम द्वितीय को दे दिए, जो मुगल बादशाह है, तभी तो उसने अपनी राजधानी इलाहाबाद को बनाया है। तो इलाहाबाद की द्वितीय संधि जो 16 अगस्त को हुई है मेरे प्यारों, के अगस्त की बात होगी, 16 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को, ये हम बताएंगे तो क्वेश्चन आप अगले पर पहुंच जाएंगे। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम महिला साक्षरता दर है? अच्छा, इनमें बताना है 2011 की जनगणना की बात, ऐसा भी क्वेश्चन आएगा, यदि ऐसे भी जनपद आपको देगा ना तब बताना होगा। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम महिला साक्षरता दर है? तो बलिया में होगी। महिला की बात है, देवरिया। अब श्रावस्ती ना दिया इन्होंने, इन्होंने क्या नहीं दिया है, श्रावस्ती ना दिया है, क्या गोरखपुर में या रामपुर में, ये हम बताएंगे और स्पीड के साथ आपको बताना है। चलो अब देखेंगे भाई साहब, अब इन्होंने क्या नहीं दिया है सर जी, इन्होंने हमें मतलब कि श्रावस्ती नहीं दिया, दूसरा जनपद दे दिया। अब वो दूसरा जनपद कौन सा होगा जिसका जवाब आपको देना होगा, जल्दी से जवाब देंगे, ठीक है भाई। आवाज मेरी सभी को आ रही होगी लेकिन जवाब नहीं आ रहे हैं, ऐसे कैसे काम चलेगा, ठीक है ना। जवाब सभी देते चलेंगे। आजमगढ़ सनी राजभर, बहुत बढ़िया, देखो कितना अच्छा मैच मिला है, आजमगढ़ सनी राजभर।
बहुत बढ़िया। चलो तो बताते हुए सर जी आप कर देना रामपुर। वो रामपुर सर जी जिसे चाकुओं का नगर कहा जाता है। यदि मैं बात करूंगा किसका नगर सर, चाकुओं का नगर आपको बताना होगा मेरे प्यारों, और वो ही रामपुर होगा जहां पर डॉक्टर बी आर अंबेडकर संग्रहालय एवं पुस्तकालय भी अवस्थित होगा। इसे नवाबों का शहर भी कहा जाता है ना। तो क्वेश्चन आ जाए कि doctor B R Ambedkar sir ji पूछा जाएगा तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर ये बताएंगे संग्रहालय, पुस्तकालय एवं संग्रहालय। डॉक्टर बी आर अंबेडकर संग्रहालय एवं पुस्तकालय कहाँ अवस्थित है? संग्रहालय एवं एवं पुस्तकालय आप सभी को बताना है सर जी। तो ये कहाँ अवस्थित होगा? तो बताएंगे रामपुर में अवस्थित होगा। किसमें अवस्थित होगा सर जी आप बता देना, रामपुर बता देना। वो रामपुर जिसे चाकुओं का नगर कहा जाता है, ठीक है ना, और जी के नवाबों का शहर भी कहा जाता है। ये सारी चीजें आपको बताना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। अवध के किस नवाब ने 1773 में वारेन हेस्टिंग्स के साथ बनारस की संधि करके प्रयागराज तथा कड़ा को अंग्रेजों से पुनः खरीद लिया था? अवध का वो कौन सा नवाब है जिसने 1773 में वॉरेन हेस्टिंग्स के साथ बनारस की संधि की है और प्रयागराज तथा कड़ा को अंग्रेजों से पुनः खरीद लिया है? ये आप सभी को जवाब देना है, ठीक है ना। किसने? सफदरजंग ने, आसफुद्दौला ने, शुजाउद्दौला या वाजिद अली शाह? ये तो अंतिम नवाब ही होगा ना। तो बताएंगे स्पीड के साथ सभी को जवाब देना है और जवाब यहाँ आपका आ भी रहा है सर जी, आप शुजाउद्दौला कर देना। बहुत बढ़िया मेरे प्यारो। पुनः पहले तो 50 लाख रुपए हर्जाने के देने पड़े इसे, और फिर 1773 ईस्वी में जो अंग्रेजों ने, मतलब 1765 में अंग्रेजों ने इससे इलाहाबाद और कड़ा जो छीना है, फिर 50 लाख में इसे बेच दिया, ठीक है ना। तो ऐसा एक करोड़ रुपए की चोट इसे बेचारे खामुखा में पड़ी शुजाउद्दौला को। तो आप बताएंगे बनारस की संधि हुई है, ठीक है ना। बनारस में विद्रोह किसने किया था? राजा चेत सिंह ने पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा तो बताऊंगा, ठीक है। चलो, उत्तर प्रदेश निवासी किस सैनिक ने 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर छावनी में अकेले विद्रोह करते हुए हुए करना है, ठीक है ना, सर्जेंट लेफ्टिनेंट हेनरी बाग की हत्या कर दी थी? इसे तो सभी बताएंगे, ऐसा कोई ना होगा जो इसका जवाब मुझे ना देगा, और बताना है बढ़िया तरीके से, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश निवासी किस सैनिक ने 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर छावनी में अकेले विद्रोह करते हुए, मेरे प्यारो, विद्रोह कैसे किया है सर? अकेले विद्रोह करते हुए सर्जेंट को गोली से मार दिया, ठीक है ना। नाम क्या होगा? मंगल पांडे होगा सर जी।
कौन सा पांडे होगा तो आप बताएंगे मंगल पांडे कर देंगे। यहाँ पर यदि क्वेश्चन पूछा जाएगा मंग, मंगल पांडे का जन्म उत्तर प्रदेश के कौन से जनपद में हुआ है, तो मैं आपको बताऊंगा सर जी बलिया में हुआ है, ये सभी को पता भी होगा। चलो, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या वृद्धि की दर राष्ट्रीय औसत से अधिक रही है। भाई ये क्वेश्चन है, ये भी बड़ा सुंदर सा है। अब इस क्वेश्चन को पहले पढ़ना है, क्या कह रहा है। उत्तर प्रदेश की जो जनसंख्या वृद्धि दर है वो राष्ट्रीय औसत से अधिक रही है इकतालीस इक्यावन के दशक में, इक्यावन इकसठ के दशक में, या इकसठ इकहत्तर के दशक में, या इकहत्तर इक्यासी। तो इसका तो राइट क्या होगा, इकहत्तर इक्यासी होगा सर जी। डी कर देना आप, क्या कर देना, डी कर देना है। तो उत्तर प्रदेश की जनसंख्या वृद्धि की दर राष्ट्रीय औसत से अधिक रही है, तो सर उन्नीस सौ इकहत्तर और इक्यासी का दशक बताएंगे। चलो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर पहुंचता हुआ, और इसका जवाब तो भाई साहब आपको देना होगा, कसम है आपको ना जवाब दोगे तो ठीक है। क्या क्वेश्चन है सर जी, एक बार क्वेश्चन तो बताओ, इतना छोटा सा क्वेश्चन हमें कसम के लिए लो तो बता दूं। दस मई अठारह सौ सत्तावन को पहला स्वाधीनता संग्राम का खुला आंदोलन किस स्थान पर प्रारंभ हुआ है, ये क्वेश्चन है और इसका जवाब तो आप ही को देना होगा और बताएंगे सर जी, ठीक है ना। आप मेरठ कर देना, वो मेरठ मेरे प्यारो दस मई की बात होगी अठारह सौ सत्तावन को, मेरठ की सेना है और अंग्रेजी सेना का आमना सामना हो जाता है हिंडन नदी के किनारे। कौन सी नदी के किनारे? हिंडन नदी के किनारे आमना सामना होता है। ग्यारह बारह मई को भाई साहब कहाँ पहुंच जाते हैं, तो पहुंच जाते हैं दिल्ली में। और दिल्ली की जो गद्दी पर विराजमान होगा कौन, मुगल बादशाह मेरे प्यारो बहादुर शाह जफर। ठीक है, चलो बहादुर शाह जफर गद्दी पर बैठा है। ठीक है सर, हमें ro ARO का एग्जाम देना और यूपी पुलिस का भी देना, क्या यूपी जी के दोनों में सही है, चुप करे जाओ बस, ठीक है ना। बहादुर शाह जफर की बात होगी और बहादुर शाह जफर की जो पत्नी का नाम था जीनत महल। ठीक है, कौन सी महल है सर जी? जीनत महल है। उकसा दिया पति को, अपने दादा परदादाओं को देखो कैसे उन्होंने राज किया था, अकबर को देखो, औरंगजेब को देखो, अब नु थोड़ी पता है कि पहले कौन यार अब कौन है। ठीक है, पत्नी के उकसाई में आए हैं, आज मारे गए हैं। निकलसन एवं हडसन ने दबोच दिया, ठीक है ना, दिल्ली के लाल किले में। तो भैया थोड़ा सा संभल के चलना, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन होगा, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या भारत की जनसंख्या की कितने प्रतिशत है? ये एक बार और क्वेश्चन आ गया, मैंने बताया अभी हम ऐसे नहीं बात ना, मैं सही बता रहा हूँ, ठीक है ना। <laughs> ठीक है, अच्छा हाँ <laughs> ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। तो बताना है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या, तो ये तो हो गया सर जी 16.50 हो गया। कितना? 16.50 हो गया, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन होगा, उत्तर प्रदेश की निम्नलिखित में से कौन सी रियासत डलहौजी की हड़प नीति के अंतर्गत ब्रिटिश सरकार के अधीन नहीं की गई थी? इतना सुंदर सा क्वेश्चन है। अठारह सौ चौवन ईस्वी में राज्य हड़प नीति लिया या डलहौजी। ये राज्य हड़प नीति क्या थी? यदि कोई भी राजा या जागीरदार जो भी हो, ठीक है ना, जिसकी संतान वगैरह नहीं है, तो वो पहले तो गोद किसी भी पुत्र को मतलब नहीं लेगा, किसी को भी गोद वगैरह नहीं लेगा, और उसी क्षेत्राधिकार जो भी आता है उसे ब्रिटिश साम्राज्य में हड़प लिया जाता था। और इसी नीति के तहत कई बहुत रियासतें हड़पी इन्होंने, लेकिन इनमें से ऐसी कौन सी रियासतें हैं जो ब्रिटिश सरकार के अधीन नहीं गई, उसका नाम आपको बताना है। तो नाम तो सर जी उसका आप कानपुर कर देना। क्या? कानपुर कर देना। पता भी होगा कानपुर का नेतृत्वकर्ता कौन है सर जी? नाना साहब तात्या टोपे लड़ रहे हैं, ठीक है ना। क्या होगा सर, कानपुर से कौन होंगे? तो नाना साहब, नाना साहब लिख देना है, नाना साहब बे, वे कौन होंगे मेरे प्यारो? तात्या टोपे। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन होगा, जब आएगा तो आप बताएंगे, ठीक है ना। तात्या टोपे, टोपे कर देना, ठीक है। चलो तो ये आप बताएंगे, ठीक है। तो कानपुर कभी भी ब्रिटिश सरकार के अधीन नहीं गई, ठीक है। चलो सुमेलित करना है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र और नेता इधर होगा, ये आपको ही बताना होगा। सुंदर सा क्वेश्चन है और बताना है बढ़िया तरीके से। चलो जी बताओ स्पीड के साथ, लखनऊ से कौन है नेतृत्वकर्ता, बरेली से कौन होगा, मथुरा से और कालपी से, ये बताएंगे सर। यदि लखनऊ की बात होगी तो आप जाना बेगम हजरत महल की तरफ, जिसे महक परी के नाम से जाना जाता है। बरेली की बात होगी सर, खान बहादुर खान कर देना, चार बता देना, ठीक है। यदि मथुरा की बात, अब दोनों की दोनों बात यहाँ अटक गई, अब देखेंगे कौन पहले बताएगा। चलो मथुरा तो छोटा सा है सर जी, देवी सिंह कर देना। और कालपी की बात होगी सर जी, तात्या टोपे लड़ रहे यहाँ से, तात्या टोपे भी यहाँ का नेतृत्व करता है। तीन चार एक दो, तो इसका जो राइट होगा सर वो होगा आपका ए, एकदम एकदम ए राइट होगा। और जिन्होंने बताया ए वो एकदम होंगे राइट। चलो इसी के साथ अगला क्वेश्चन होगा, ये इंग्लिश वाला होगा, हिंदी वाला आ जाऊं। एक सौ इकसठवां क्वेश्चन है, श्रीमती एनी बेसेंट द्वारा अठारह सौ अट्ठानवे में वाराणसी में स्थापित सेंट्रल हिंदू स्कूल को किस महान व्यक्ति ने 1916 में काशी हिंदू विश्वविद्यालय में परिवर्तित किया? अच्छा ये तो हम बता देंगे सर जी, एक बार में ही बताएंगे, ठीक है, जल्दी से बताएंगे।
तो जल्दी से बताएंगे सभी के सभी क्या होगा। श्रीमती एनी बेसेंट ने, तो ये सभी को पता है, पंडित मदन मोहन मालवीय जी ने। और मेरे प्यारों इस उद्घाटन समारोह में होर्डिंग भी, लॉर्ड हार्डिंग जिसे मैं बोलूंगा, वो मुख्य अतिथि के तौर पर आ रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि उस समय भारत का गवर्नर जनरल है। और महात्मा गांधी जी को भी निमंत्रण दिया गया है और महात्मा गांधी ने इसके विश्वविद्यालय के उद्घाटन समारोह के दौरान पहली बार जन भाषण दिया था। क्वेश्चन पूछा जाता है कि महात्मा गांधी ने अपना पहला जन भाषण उत्तर प्रदेश राज्य के किस जनपद में दिया था, तब आपको बताना होगा सर जी वाराणसी में ही तो दिया है। तो मैं यहाँ लिख दूं तो आप लिखेंगे, हाँ जी चलो, महात्मा गांधी ने सर जी पूछा जाएगा तो आप बताएंगे, निश्चित तौर पर बताएंगे महात्मा गांधी ने अपना प्रथम जन भाषण, ठीक है, जन माने जनता के सामने अपना अपना प्रथम जन भाषण मेरे प्यारो, कौन सी भाषण की बात है, अपना प्रथम जन भाषण कहाँ दिया था, तो आप बताना सर वाराणसी में दिया था। कहाँ? वाराणसी आप सभी को बताना है। तो महात्मा गांधी ने अपना प्रथम जन भाषण कहाँ दिया, तो सर जी वाराणसी में दिया, ये आप बताएंगे, निश्चित तौर पर बताएंगे। 2001 की जनगणना भाई ये 2001 की है, इसे काट दो, ठीक है ना। चलो 2001 का ना पूछा जाएगा। अब एक सौ तिरसठवां क्वेश्चन देखना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन में सार्वजनिक सेवाओं से जुड़े प्रश्नों पर विचार के लिए गठित सत्रह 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 सदस्यीय समिति में उत्तर प्रदेश से चयनित पांच सदस्यों में कौन शामिल नहीं था? मेरे प्यारों कलकत्ता अधिवेशन हो जाता है, ठीक है। कौन से अधिवेशन की बात होगी गुरुजी? चलो ठीक है, तो ये बताना है कलकत्ता अधिवेशन होता है अठारह सौ छियासी में। दादा भाई नौरोजी प्रथम पारसी अध्यक्ष बनते हैं और एक इसमें सार्वजनिक सेवाओं से जुड़े प्रश्नों पर विचार के लिए गठित सत्रह सदस्यीय समिति में उत्तर प्रदेश से चयनित पांच सदस्य थे। अब इनमें पांच में कौन नहीं था? गंगा प्रसाद वर्मा नहीं थे, रामकली चौधरी नहीं थी क्या, मौलवी हामिद अली नहीं थे या काशी प्रसाद नहीं थे? ये क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन होगा और इसका जवाब तो आपको देना होगा और आशा करूंगा कि आप बताएंगे। इधर भी देखते चलेंगे जो भैया हमारे, ठीक है ना, इंग्लिश वाले हैं तो वो बताएंगे। यहाँ बता रहे हैं सर जी आप कर देना, ठीक है ना, रामकली चौधरी। कौन सी चौधरी होंगी तो आप बता देना रामकली चौधरी होंगी, मतलब बी एकदम यहाँ पर राइट होगा। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन होगा तो आप रामकली चौधरी कर देना, ठीक है। चलो जहां तक है पॉइंट, एक प्राणनाथ थे, एक और मोमडन थे। सुमेलित करना है।
सुमेलित कर देंगे तो करो तो क्या करना है, सुमेलित करना है सर जी। अठारह सौ नवासी में पहले तो यही गलत लिख गया, अच्छा तो अठारह सौ अट्ठासी ये करना है पहले तो यही आ, मेरे भैया ने, टाइपिस्ट भैया ने इसे अठारह सौ अट्ठासी आप करेंगे। प्रयागराज में अधिवेशन हुआ, अध्यक्ष कौन थे? अठारह सौ अट्ठासी में तो हो रहा है। फिर अठारह सौ निन्यानवे में लखनऊ में हुआ, उन्नीस सौ पाँच में वाराणसी, उन्नीस सौ दस में फिर प्रयागराज में, और इनके अध्यक्ष वगैरह आपको बताने हैं बढ़िया तरीके से, और मैं भी अपनी एबीसीडी वगैरह काटूंगा और फिर आपको बताऊंगा क्या है। जल्दी से बताना है सर जी, कोई बी कह रहा है, कोई डी, और कोई कह रहा है सर जी कुछ भी ना है, कुछ नोटा वाले भी हैं, ठीक है ना। तो बताते चल रहे हैं सर, बहुत बढ़िया। तो बी यहाँ पर एकदम राइट, मतलब राइट ना बोलूंगा मैं। अभी अठारह सौ अट्ठासी प्रयागराज सर जी जॉर्ज यूले अध्यक्ष बने, तीन होगा। अठारह सौ निन्यानवे में लखनऊ में रमेश चंद्र दत्त दो होगा सर। उन्नीस सौ पांच वाराणसी में गोपाल कृष्ण गोखले चार होगा। उन्नीस सौ दस फिर प्रयागराज विलियम वेडन वर्ग, तीन दो चार एक, तीन दो चार एक भाई साहब बी वाले ने तो एकदम ठीक है ना, बहुत बढ़िया बताया, तो बी एकदम राइट होगा सर जी। तीन चार है ना, तीन दो चार एक। अच्छा चलो अब एक और बता दो तो मुझे, चलो कानपुर अधिवेशन उन्नीस सौ पच्चीस, ये बताओ कानपुर अधिवेशन उन्नीस सौ पच्चीस के अध्यक्ष कौन थे? अब होगी बात टक्कर की, कानपुर अधिवेशन उन्नीस सौ पच्चीस ये आप सभी को बताना है और देखेंगे कौन पहले बताएगा, जल्दी से बताना है कानपुर अधिवेशन। सर जी सरोजिनी नायडू क्यों ना कर देते आप, चलो अच्छा तो बहुत बढ़िया, इसका मतलब तो अब भैया आप एकदम जो है युद्ध के लिए तैयार हैं, तो सरोजिनी नायडू कर देना। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष नाम होगा सर जी सरोजिनी नायडू। क्वेश्चन बड़ा जमावदार था, आपने बताया, इसी के साथ इंग्लिश वाले देख लेंगे। उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी का पहला सम्मेलन किस वर्ष संपन्न हुआ? उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी का, कौन सी कमेटी की बात है? तो मैं बात करूं सर जी उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी की, ठीक है, उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी का पहला जो सम्मेलन है ये किस वर्ष संपन्न हुआ, जल्दी से बताएंगे, बताओ भाई जल्दी से, देखेंगे कौन पहले बताएगा, क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन होगा। चलो जी ठीक है, तो जल्दी से बताना है, क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन। और जी बता रहे हैं उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी का पहला सम्मेलन किस वर्ष संपन्न हुआ, तो यहां बताते हुए सर बी कर देना।
मैंने कितनी देर पढ़ाया होगा तो मैं ये, ठीक है, ये यहाँ शब्द देखो, उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी का। मेरे प्यारो, उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी शब्द लिखा हुआ है तो आप 1908 बताएंगे। और कहाँ हुआ है? आगरा में। कहाँ? आगरा में बताना होगा। और भाई साहब यदि पूछा जाएगा आगरा में और अध्यक्षता किसने की है तो मोतीलाल नेहरू जी ने आप बताएंगे। अध्यक्षता की बात होगी मेरे प्यारों तो मोतीलाल नेहरू आप बताएंगे। कौन से? तो सर जी मोतीलाल नेहरू, इस तरीके से लिख देना है। क्वेश्चन यदि पूछा जाएगा तो मैं मोतीलाल नेहरू कर दूंगा, अब गलत नहीं करेंगे, ठीक है ना, कभी भी गलत नहीं करेंगे। चलो तो कसम है आपको यदि गलत किया तो। चलो अगला क्वेश्चन, बनारस में काशी विद्यापीठ की स्थापना किस वर्ष की गई? ये जल्दी से सभी को जवाब देना है और देखूंगा कौन पहले स्पीड के साथ मुझे इसका जवाब देगा। क्वेश्चन बड़ा सुंदर, बड़ा बेहतरीन आपके सामने पहुंचता हुआ। बनारस में काशी विद्यापीठ की स्थापना 1919, 21, 23 या 25, जल्दी से बताओ जवाब कौन पहले देगा। सर 1921 कर दो आप। चलो बहुत बढ़िया, 1921 मैंने कर दिया। और मेरे प्यारो शिव प्रसाद गुप्त कौन से होंगे? तो आपको बता देना है शिव प्रसाद गुप्त, बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन होगा। शिव प्रसाद गुप्त मेरे प्यारों इसके संस्थापक होते हैं ना, संस्थापक की बात होगी तो शिव प्रसाद गुप्त आपको बताना होगा। और दूसरी एक और बात होगी, अब ये काशी विद्यापीठ का नाम रख दिया महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ, जो 1995 में किया गया। तो क्वेश्चन आता है अब क्या है सर जी, नाम क्या है? महात्मा गांधी, ये हमें बताना है महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ, इस तरीके से लिखना है। कौन सी पीठ की बात है तो मैं बताऊं काशी विद्यापीठ, पीठ पीठ कर देना, ठीक है। ये है तो मतलब ये महात्मा गांधी जो नाम है ना, ये उन्नीस सौ पचानवे में जोड़ा गया। कौन से वर्ष जोड़ा गया? तो उन्नीस सौ पचानवे, ठीक है। चलो अच्छा सर, हाँ मुझे पंजाबी सिंगर आपकी क्लास देखता हूं तो सबसे पहले ये याद, तुम्हें पता ना जन क्या क्या लगूं मैं, <laughs> ठीक है, तुम्हें तो सिंगर सिंगर लग रहे हैं और उनके जी से पूछो जन क्या क्या लगा बैठा हूं मैं, तुम भैया कैसी बात कर रहे हो। चलो तो ये आपको बताना है। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के कानपुर और लखनऊ नगर किस भारतीय जनगणना वर्ष में 10 लाख के नगर बने? ये भी आपको बताना होगा बढ़िया तरीके से, और क्वेश्चन आएगा तो निश्चित तौर पर बताएंगे सर जी। उत्तर प्रदेश के कानपुर और लखनऊ नगर किस भारतीय जनगणना वर्ष में 10 लाख ही नगर बने? भाई ये क्वेश्चन कई बार आया है, ठीक है ना, ये क्वेश्चन कई बार आया है और इसे आप बताएंगे, निश्चित तौर पर बताएंगे। क्या उन्नीस सौ इक्यावन इकसठ में, इकसठ इकहत्तर, इकहत्तर इक्यासी, इक्यासी इक्यानवे, तो बताएंगे 10 लाख ही नगर।
कब बने हैं? तो यहाँ बता रहे हैं सर जी आप जो कर देना 1971 और 81 कर देना। कौन सा? 1971 और 81 करूंगा मैं तो एकदम राइट, ठीक है। तो ये आपका बहुत बढ़िया और सभी ने जवाब दिया। इसी के साथ अगला क्वेश्चन, 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा में किसानों एवं सत्याग्रहियों सत्याग्रहियों के जुलूस पर पुलिस द्वारा गोली चलाने की प्रतिक्रिया स्वरूप क्रुद्ध भीड़ ने यहाँ के थाने में आग लगा दी, जिसमें 22 जो पुलिसकर्मी मारे गए। यह चौरी चौरा उत्तर प्रदेश के किस जिले में अवस्थित है? ये क्वेश्चन आएगा तो आपको बताना है और मैं आशा करूंगा कि आप निश्चित तौर पर बताएंगे। 5 फरवरी की बात है सर जी, वर्ष कौन सा था? 1922 में चौरी चौरा हो गया। और बताएंगे ये तो सर जी गोरखपुर में पड़ता है। कहाँ? गोरखपुर में पड़ता है। तो इसके बारे में तो मुझे ज्यादा बताने की भी बात नहीं होगी, सभी को पता है, ठीक है ना, चौरी चौरा के बारे में। केसरबाग लखनऊ में किस व्यक्ति ने साइमन वापिस जाओ के नारे के साथ पतंगे एवं गुब्बारे उड़ाए थे? कितना बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है। 1927 में ब्रिटेन की पार्लियामेंट में मेरे प्यारो साइमन जो है कमीशन है वो पारित हो गया। भारत भी आ गया है 1928 में, 3 फरवरी 1928 है शायद, ठीक है। तो डेट तो शायद होगी, लेकिन 1928 तो ये पक्का है। साइमन कमीशन का जगह जगह विरोध हो गया है। पहले आगमन मुंबई हुआ है, मुंबई से जब लाहौर पहुंचे, वो 7 सदस्यों की टीम है जो भारतीय संविधान में, मतलब कि उस समय का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें हेर फदल करने वाले थे। लाला लाजपत राय थे, कहाँ से? लाहौर से नेतृत्व कर रहे थे। पंजाबी शेर उन्हें कहा जाता है, ठीक है। सैंडर्स का नाम सुना होगा, लाठी चलाने का आदेश दे दिया जिसमें लाला लाजपत राय को गंभीर चोट लगी। मेरे शरीर पर पड़ा एक एक लाठी का प्रहार ये अंग्रेजी कील में, मतलब अंग्रेजी ताबूत में एक कील साबित होगा, उन्होंने ही तो कहा था। लखनऊ में भी हो रहा है साइमन वापिस जाओ, पतंगे एवं गुब्बारे उड़ा दिए किसने? जवाहरलाल नेहरू ने। गोविंद बल्लभ पंत, रफी अहमद किदवई या खालिक जुमा। क्वेश्चन बड़ा सुंदर सा, और यहाँ पर बताएंगे। अब एक और बात होगी, ठीक है, चलो बता दिया एलेक्स ने, सर जी आप खालिक जुमा कर देना, और कुछ बच्चों ने बताया सर ए कर देना, कोई बी कहेगा, लेकिन खाली जुमा भी नीचे बैठे हैं, इनकी तरफ आपका ध्यान कम जाएगा क्योंकि नाम ही तो ऐसा है सर। तो आप बताएंगे खालिक जुमा। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने होगा और ये आपको बताना है। इसी के साथ अगला क्वेश्चन।
2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला आबादी कुल आबादी का लगभग है। भाई यहाँ शब्द लगा हुआ है लगभग, अब ये बताना है, देखेंगे कौन पहले बताएगा इसका जवाब भी। ठीक है चलो, हाँ और क्या है, चलो तो जल्दी से बताना है सर जी, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला आबादी का कुल लगभग कितना है, ये हम बताएंगे। और बढ़िया तरीके से लगभग की बात है तो सर जी 48% कर दूं मैं, कितने 8 की बात होगी तो भैया 48 कर देना और ज्यादा मत करना। लगभग में मतलब 47 पॉइंट समथिंग में है, तो लगभग यदि बात होगी तो आप 48 करेंगे। चलो अगला क्वेश्चन, लखनऊ तथा उसके आसपास दिसंबर 1920 में एक किसान मदारी पासी के नेतृत्व में शुरू आंदोलन का नाम क्या था? लखनऊ, सीतापुर, बहराइच, इस तरीके से आसपास के जनपद होंगे और मदारी पासी किसान हैं, उनके द्वारा शुरू किए गए आंदोलन का नाम क्या एक आंदोलन होगा, पावना आंदोलन, नील आंदोलन या तेभागा आंदोलन? जवाब आपका होगा, क्वेश्चन तुम्हारा हो ही गया। चलो बताएंगे सर जी, ए कर देना, बहुत बढ़िया। तो यहाँ जवाब सभी का आता हुआ ए, बहुत बढ़िया मेरे प्यारो। तो ए होगा ए का आंदोलन। ए का आंदोलन की शुरुआत किसने की है? मदारी पासी ने। कहां? अवध में सर जी, लखनऊ के किसानों की बात होगी तो ये ए का आंदोलन आप करेंगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन अगला, अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ये भी हम सभी को बताना है और देखेंगे कौन पहले बताएगा। चलो भैया जल्दी से बताना है, अब देखेंगे कौन पहले इसका जवाब देगा। अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ देखेंगे तो सर जी सी बता देंगे, स्वामी सहजानंद सरस्वती मेरे प्यारों। और एनजी रंगा कौन थे? महासचिव। भाई ये भी तो महासचिव थे। और जी के यदि मैं आपसे बात करूंगा, ये अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना इधर लिख दूं मैं, स्थापना तो आप ही को तो बताना है सर, 1936 में। कौन से वर्ष की बात होगी? तो 1936 में। और कहां सर? लखनऊ आपको बता देना। और जिसके अध्यक्ष पहले बने स्वामी सहजानंद जी और महासचिव बने एनजी रंगा। आ रही है बात समझ में ना? चलो बहुत बेहतरीन क्वेश्चन था और आपने जवाब दिया। तो इसी के साथ मेरे प्यारों अगला क्वेश्चन आपके लिए स्क्रीन बोर्ड पर आया। जनगणना 2011 के अनुसार निमांकित उत्तर प्रदेश के जिलों में से ग्रामीण, ये तो हो गया भाई इलाहाबाद, दो बेर कर दिया मेरे भैया ने, चलो कोई बात नहीं है। लखनऊ के समीप, ये सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट है, लखनऊ के समीप सहारनपुर लखनऊ रेल लाइन पर 9 अगस्त 1925 को काकोरी ट्रेन डकैती कांड में निम्नलिखित में से किसको फांसी की सजा नहीं दी गई थी? मेरे प्यारो, काकोरी ट्रेन एक्शन, पहले कांड था, कांड शब्द कोई बुरा थोड़ी है, कांड। यदि मैं रामायण को उठाकर देखूं तो बालकांड देखा होगा ना, जो रामायण में आ जाता है किष्किंधा कांड सबसे छोटा कांड है, सबसे बड़ा कांड बालकांड, तो ठीक है ना। अब क्या होगा, लखनऊ के समीप सहारनपुर लखनऊ रेल लाइन पर 9 अगस्त 1925 को काकोरी ट्रेन डकैती एक्शन, अब तो ये एक्शन कर दिया, तो अब इस कांड शब्द को हटाएंगे और हम एक्शन शब्द लगाएंगे, ठीक है। चलो, किसको फांसी की सजा ना दी गई? चारों को दी गई थी। किस किसे दी गई है सर जी? तीन तो इसमें है वो क्रांतिकारी वीर, एक नहीं है। अब पहले तो राम प्रसाद खत्री जी को नहीं दी गई, अब इनमें राम प्रसाद बिस्मिल जी को दी गई है गोरखपुर की जेल में। मैं लिखूंगा भी सर, गोरखपुर जेल आप ही को बताना होगा कौन सी जेल, गोरखपुर जेल। अशफाक उल्ला खां को सर जी अयोध्या, पहले अयोध्या का नाम फैजाबाद था, आज अयोध्या कर दिया। राजेंद्र लाहिड़ी जी को गोंडा की जेल में मेरे प्यारो, और एक थे ठाकुर रोशन सिंह, नाम सुना होगा, यदि जेल पूछी जाएंगी तो आप बताएंगे ठाकुर रोशन सिंह को मेरे प्यारो नैनी। और नैनी कहाँ पड़ता है सर? नैनी तो प्रयागराज में पड़ता है। नैनी कहाँ? तो नैनी होगा सर जी प्रयागराज में। ये आप सभी को बताना होगा। बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर होगा। चलो अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश का जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा है? ये तो मैंने करवाई दिया, कई बार हो गया। चलो अगला, ये क्वेश्चन आपको बताना है, काकोरी कांड की क्रांतिकारी की तरफ से निःशुल्क मुकदमा किस वकील ने लड़ा था? और वो वकील जो बाद में मेरे प्यारो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में कमान संभालता है, नाम आपको बताना होगा जल्दी से। चलो भाई जल्दी से बताओ। बहुत बढ़िया, डी डी यहां पर जवाब आता हुआ डॉक्टर चंद्रभानु गुप्त सर जी, बहुत बढ़िया। काकोरी कांड की क्रांतिकारी की तरफ से निःशुल्क मुकदमा लड़ा था चंद्रभानु गुप्त ने, बाद में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी बने। मैं लिख दूं बाद में क्या है भैया, बाद में यूपी के सीएम, बाद में उत्तर प्रदेश के क्या बने हैं, उत्तर प्रदेश के सीएम बने। ये क्वेश्चन यदि मुझसे पूछा जाएगा तो मैं तो जरूर बताऊंगा, ठीक है ना, तो आप कर देना। बहुत बढ़िया, चलो जी ठीक है।
आगे अगले क्वेश्चन पर, निम्नलिखित में से कौन संयुक्त प्रांतीय समाजवादी दल की स्थापना में शामिल नहीं था? भाई ये क्वेश्चन बड़ा सुंदर है और ये आपको बताना होगा। निम्नलिखित में से कौन एक संयुक्त प्रांत समाजवादी दल की स्थापना में शामिल नहीं था? डॉक्टर संपूर्णानंद, पंडित कमलापति त्रिपाठी, तारापद भट्टाचार्य या आचार्य नरेंद्र देव। ये क्वेश्चन आएगा और आपको निश्चित तौर पर बताना होगा और बताएंगे, हंड्रेड परसेंट आप बताएंगे। जल्दी से बताना है। अब सही किसका आएगा भैया? अब सही का जमाना है, ठीक है ना, सही तो बताना है। चलो, तो निम्नलिखित में से कौन उत्तर जो है संयुक्त प्रांत समाजवादी दल की स्थापना में शामिल नहीं था, ये आपको बताना है जल्दी से। और बता रहे हैं सर जी, सी सी कर देना, राइट होगा आचार्य नरेंद्र देव जी। कौन से आचार्य नरेंद्र देव आपको बताना है। यदि क्वेश्चन आएगा तो हम निश्चित तौर पर आचार्य नरेंद्र देव बताएंगे। कौन से देव की बात होगी सर? आचार्य नरेंद्र देव बता देना, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, संयुक्त प्रांत के राज्यपाल सर हैरी हैग ने उन्नीस सौ सैंतीस के प्रांतीय विधानसभा चुनाव के बाद किसके नेतृत्व में अल्पमत सरकार का गठन किया था? कितना बेहतरीन क्वेश्चन है। अल्पमत सरकार का गठन उन्नीस सौ सैंतीस के प्रांतीय चुनाव हो जाते हैं, जिसमें मेरे प्यारो यदि मैं बात करूं, ये तो विधानसभा चुनाव हो गए उस समय मैं बता ही दूंगा, चलो इसी में लिख दूंगा। तो किसके नेतृत्व में अल्पमत, अल्पमत सरकार का गठन किया? गोविंद बल्लभ पंत, नवाब छतारी, लक्ष्मी नारायण, कैलाशनाथ काटजू। स्पीड के साथ आप सभी बताएंगे और जो पहले जवाब देगा भाई साहब, ठीक है, सिलेक्शन वही पाएगा, क्योंकि सबसे पहले के लिए ही है, ठीक है। तो यहाँ पर सभी बता रहे हैं, लेकिन सबसे पहले गलत भी ना बताना, नहीं तो ऊपर चढ़े हुए नीचे को आग पटकोगे, ठीक है, फिर ना पानी देने वाला भी मिले कोई। नवाब छतारी बताएंगे क्या? नवाब छतारी। मेरे प्यारों, जब उत्तर प्रदेश में संयुक्त प्रांत था ना, जब उन्नीस सौ सैंतीस में प्रांतीय चुनाव होते हैं तो प्रांतीय चुनावों में जो गोविंद बल्लभ पंत को प्रधानमंत्री बनाया जाता है उत्तर प्रदेश का, उस समय सीएम का पद नहीं था। कैलाशनाथ काटजू को मेरे प्यारो न्याय कानून एवं न्याय मंत्री, यदि मैं बात करूं कानून व न्याय मंत्री, ये हम बताएंगे कौन से मंत्री, कानून व न्याय मंत्री, इस तरीके से बताना है। आते हैं क्वेश्चन करेंगे ना, चलो तो एक बार जल्दी से, ठीक है ना, सभी के सभी थंब का निशान लगाकर बताएंगे। यदि ऐसा क्वेश्चन आएगा तो बताते चलेंगे, तो मुझे भी तो लगे कि आप नींद सी ना आ रही हो, ठीक है, बहुत बढ़िया तरीके से आप करते रहे क्लास को, ठीक है। चलो फरहान अहमद जी ने सबसे पहले बताया, सर जी आप चिंता मत करो, कंधा से कंधा मिलाकर चलेंगे और 179 की तरफ हम जो है निहारेंगे। बहुत बढ़िया, तो सभी बहुत सुंदरता के साथ नीलम कुमारी जी।
जूली सिंह, शालिनी सभी जो है बहुत बढ़िया तरीके से लगे हुए हैं। चलो ठीक है, और क्वेश्चन बन भी रहे होंगे, बता भी रहे होंगे, ज्यादा टफ क्वेश्चन थोड़ी हैं। चलो, निम्नलिखित कथनों में से कौन 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के आधार पर उत्तर प्रदेश के लिए सही नहीं है? अच्छा, सही नहीं है, इसका मतलब सही नहीं है तो हम सही करेंगे भैया। यहाँ देश की जनसंख्या का 16.5% निवास करता है। चलो बहुत बढ़िया, सभी बहुत सुंदरता के साथ जुड़े हुए हैं। चलो खाना वगैरह भी खाते रहना, ठीक है ना, तो अपने क्लास के साथ साथ एंजॉय करते रहना, खाना वगैरह चाय पाए बनवा लेना मम्मी से। और जो है चलो यहाँ जी आ जाओ क्वेश्चन पे। यहाँ देश की जनसंख्या का 16.5% निवास करता है, भाई ये तो है राइट बात है, ये तो है ना। यहाँ देश के सर्वाधिक बच्चे पाए जाते हैं, बच्चे तो भैया बच्चे इनकी भरमार है, ठीक है, देश के सर्वाधिक बच्चे पाए जाते हैं, ये भी सही है। दस की वृद्धि दर सर ये गलत है, ये तो आपने बीस पॉइंट टू टू बताया था हमें, ठीक है ना, वृद्धि दर तो ये बताई थी, और इसका जो लिंगानुपात है ना वो कितना 912, ठीक है, तो ये भी राइट है, तो सर जी ये भी एकदम राइट होगा। तो ये हमने बताया था, ये इसमें जो गलत क्या होगा सर जी, इसमें गलत तो सी होगा आपका, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, चलो बहुत बढ़िया, तो बताया। इसी के साथ अगला क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन बोर्ड पर। 2000 जनसंख्या न्यूनतम है, ये भी कई बार आ गए, महोबा कर देना। चलो ये क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन है। गांधी द्वारा घोषित मद निषेध, मद माने यहाँ पर क्या है सर जी, मदिरा, जिसे मैं बोलूंगा तो सर जी दारू, ठीक है ना। चलो बहुत बढ़िया, तो गांधी जी द्वारा घोषित मद निषेध लागू करने के लिए सर्वप्रथम 1 अप्रैल 1938 को उत्तर प्रदेश के किन दो जिलों को चुना गया था? गांधी जी ने मद निषेध लागू करने के लिए सर्वप्रथम 1 अप्रैल 1938 की बात होगी, उत्तर प्रदेश के किन दो जिलों को चुना था? तो ये बताना एटा और मैनपुरी, जौनपुर और बिजनौर, एटा और प्रयागराज, मैनपुरी और बिजनौर, ये आपको बताना है। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन है। मद निषेध घोषित करेंगे, गांधी जी ने भी मद, ठीक है, कब से लगे हुए हैं मद निषेध घोषित, यहाँ ज्यादा बढ़ती जा रही है खुराक पब्लिक की, ठीक है, तो <laughs> बताना है। चलो भैया, तो ये बताएंगे नई नई वेराइटी और आ जाओ के जो है तीव्र देसी शराब, नई नई वेराइटी चल रही है, तो ये बताना है गांधी द्वारा घोषित मद निषेध के लिए एटा और मैनपुरी, मेरे प्यारों कौन सा सर जी, एटा और मैनपुरी को जो है चुना गया था, ये बताना है, ठीक है। चलो तो बढ़िया तरीके से आज यहाँ में हंसने की बात ना है, जो वर्तमान में चल रहा है वो उससे अवगत तो रहना पड़ा ही है, ठीक है। अब यदि कदम से कदम मिला के ना चलेंगे तो फिर भैया आज का जमाना ही क्या हुई है, ठीक है। तो एटा और मैनपुरी करेंगे। अगला क्वेश्चन होगा, उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कुल कितने अधिवेशन आयोजित हुए थे, ये बताना है। जल्दी से बताएंगे क्वेश्चन, और <laughs> ठीक है गलत मत ले जाना, पहले इधर आ जाओ, ठीक है। उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कुल कितने अधिवेशन आयोजित हुए? पांच, आठ, नौ, बारह, ठीक है। ये हमें बताएंगे जल्दी से, और बता रहे भी हैं सर जी, आप नौ कर देना, बहुत बढ़िया। मैंने एक बार पहले और क्लास में बता दिया था, तो आप करेंगे सर जी नौ। अब प्रथम कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ अट्ठासी हुआ, फिर उसके बाद चलो मैं यूं ही मुख से बोल दूंगा, अठारह सौ बानवे, निन्यानवे, उन्नीस सौ पांच, उन्नीस सौ दस, सोलह, पच्चीस, ठीक है ना, और जी के फिर छत्तीस और छियालीस, ये हो गया। चलो छियालीसवा ही आ गया। उन्नीस सौ छियालीस में मैं यदि बात करूं, मेरठ अधिवेशन था सर जी, कौन सा अधिवेशन? मेरठ अधिवेशन उन्नीस सौ छियालीस। अध्यक्ष कौन था, बस मुझे तो इतना बता दो तुम, ठीक है ना। मैं मान चाहूंगा कि हाँ भाई मेरा पढ़ाया हुआ अब जो है, ठीक है, कामयाब हो रहा है, ठीक है। चलो ठीक है, तो बताना है, क्या बताना है सर जी? मेरठ अधिवेशन उन्नीस सौ छियालीस बताएंगे, छियालीस है ना, सोलह नहीं है, छियालीस है। जेबी कृपलानी कर देना आप, बहुत बढ़िया। तो मेरे प्यारो आचार्य जेबी कृपलानी, कृपलानी, अब सुचेता कृपलानी भी होगी ना, तो आचार्य जेबी कृपलानी करना है, ठीक है। अब जेबी रह जाएंगे तो इसलिए आचार्य जी को यहाँ लिखेंगे आचार्य जेबी कृपलानी, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया आपने बताया। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन बोर्ड पर आया। भारत छोड़ो आंदोलन उन्नीस सौ बयालीस के समय उत्तर प्रदेश के बलिया गाजीपुर जिले में किस नेता ने राष्ट्रीय सरकार की स्थापना की थी? एक सौ चौरासी क्वेश्चन आपके सामने है और सभी को जवाब देना है। भारत छोड़ो आंदोलन हो जाता है मेरे प्यारो, कौन से आंदोलन की बात होगी? तो बात तो सर जी हाँ भारत छोड़ो आंदोलन की बात है, और इसी आंदोलन के दौरान बलिया गाजीपुर जिले में, ठीक है ना, किस नेता ने राष्ट्रीय सरकार की स्थापना की है? तो सर जी आप चित्तू पांडे बता देना। कौन से पांडे होंगे? चित्तू पांडे होंगे। वो चित्तू पांडे जिन्हें सर जी बलिया का शेर कहा जाता है या शेर ए बलिया कहा जाता है। क्वेश्चन आता है तो बताएंगे शेर ए बलिया किसे कहा जाता है? तो सर मैं बताऊंगा चित्तू पांडे को कहा जाता है या बलिया का शेर कहा जाता है। इन्होंने ही मेरे प्यारों बलिया और गाजीपुर में एक राष्ट्रीय सरकार की स्थापना की थी भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, आएगा तो बताना होगा। उत्तर प्रदेश का उन्नीस सौ सैंतीस में क्या नामकरण किया गया था? यदि इसका जवाब आपने ना दिया ना तो भाई साहब देख लेना, ठीक है। चलो तो बताना है, जवाब आपका होगा सर चाय पी लीजिए, ठीक है, चाय ना पीऊं आप ही पियो, ठीक है, मतलब कि कर देना मेरे नाम का लेके कर दियो, ठीक है। <laughs> उत्तर प्रदेश का उन्नीस सौ सैंतीस में क्या नामकरण किया गया था? आगरा और अवध संयुक्त प्रांत, उत्तर पश्चिमी प्रदेश संयुक्त प्रांत या मध्य प्रदेश? जल्दी से बताएंगे। और ये तो मैंने एक बार आपको बता भी दिया, तो आप बताएंगे सर संयुक्त प्रांत कर देना आप चुप देसी, ठीक है, किसी को नहीं बताना। भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल ये तो हो गया सेवन पॉइंट थ्री थ्री प्रतिशत मैंने करा ही दिया। ये जुड़वा मछली वाला भी ये दो बेरे हो गए थे, तीन चार क्वेश्चन। ये बुलंद दरवाजा हो रहा ना, रूमी दरवाजा, ये दो तीन क्वेश्चन दो तीन बेरे हो गए थे। चलो ये क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश के राज्य चिन्ह में नहीं है, ये आपको बताना है। उत्तर प्रदेश के राज्य चिन्ह में नहीं है, क्या मछलियां नहीं है, धनुष नहीं है, तीर नहीं है या मोर नहीं है? ये हम बताएंगे सर जी क्या नहीं है। अब देखेंगे कौन स्पीड के साथ मुझे बताएगा। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन है और बताना तो होगा सर क्या नहीं है। तो यहाँ बता रहे हैं सर जी मोर नहीं है। क्या नहीं है मेरे प्यारो? तो हम बता देंगे सर मोर नहीं है। और क्वेश्चन तो कई बार पूछा जा चुका है, मोर मत लगा देना। अब मछली तो है जिन्हें रूमी दरवाजे से लिया गया है, धनुष तीर भी हैं इस तरीके से सदे हुए हैं ना, ठीक है ना, बराबर में गंगा और यमुना इस तरीके से दो लाइन सी है, वो नदी हम उन्हें बोलेंगे। तो आप बता देंगे सर जी पीकॉक नहीं है। क्या नहीं है? पीकॉक नहीं है। तो ये आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर, ये भी हो गया, सहारनपुर हो गया, ठीक है। चलो कौन सा ना हुआ? ये नहीं हुआ। उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी शहर निम्नलिखित में से कौन सा है? ये हमें बताना है। उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी शहर निम्नलिखित में से कौन है? बलिया, आजमगढ़, वाराणसी, बस्ती, ठीक है। तो स्पीड के साथ बताएंगे। और भैया यहाँ पर आप जो है ये उत्तर होगा आपका, ये आपका दक्षिण होगा सर जी। चलो बहुत बढ़िया, ये आपका सर जी पश्चिम होगा। अच्छा पश्चिम होगा तो ये कौन सा होगा? ये तो मेरे लाडलो पूरब होगा, ठीक है। अब उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जनपद, उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जनपद, उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जनपद, उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी जनपद हम बताएं।
बताओ तो। चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। तो यहाँ बताएंगे, अब बता रहे हैं सर ए कर देना, ए कर देना। चलो एक बार देखेंगे, बलिया बलिया बलिया, स्पीकर मोटिवेशन जी ने बताया, बहुत बढ़िया। तो उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जनपद तो सर सहारनपुर था, ठीक है, सहारनपुर मैंने कर दिया। दक्षिणी की बात होगी सर, आप सोनभद्र क्यों ना कर देते, सोनभद्र कर दिया। पूरब की बात होगी मेरे प्यारों तो बलिया होगा, जो बलिया ऊपर ही लिखा हुआ है, तो राइट क्या होगा, बलिया, और इधर क्या होगा मेरे प्यारों, शामली। उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी जनपद तो आप बताएंगे सर शामली कर देना ये, ठीक है ना। अब उत्तर से दक्षिण तक की यदि लंबाई की बात होगी 240 किलोमीटर, ये आपको पता होगा सर, और शामली से बलिया तक की तो 650 किलोमीटर, ये आपको बताना है। इस तरीके से मैं तीर लगा दूंगा और आप भी बता देंगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन अगला, नोएडा उत्तर प्रदेश के किस जिले में, ये तो हो गया, दो बार मार दिए कैसे, चलो ये नहीं हुआ। एक सौ बानवे में वन नाइन्टी टू ये बताना है, वन नाइन्टी टू आप सभी को बताना है। क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की सीमा रेखा भारत के कितने राज्यों से मिलती है? अब देखेंगे कौन पहले बताए। चलो भाई बहुत बढ़िया, शाबाश। <laughs> ऐसी ठंड में है, चलो बारिश का मौसम है, बारिश पड़ रही है। उत्तर प्रदेश की सीमा रेखा भारत के कितने राज्यों से मिलती है? अब यहाँ राज्य शब्द है, क्या शब्द है सर जी? राज्य। यदि केंद्र शासित प्रदेश होता तब हम नाइन पर लगाते, और राज्य की बात होगी तो सर जी मैं तो आठ लगाऊंगा, ठीक है। अब आठ की बात होगी सर, एक उत्तराखंड करना आप। चलो पहले हिमाचल प्रदेश, कौन सा प्रदेश होगा? तो एक बार देखो, वैसे तो ये याद है आपके, मुझे इतना तो पूरा जो है भरोसा है, लेकिन भैया एक बार जो है कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, ठीक है। इसी के साथ सर इधर आ जाओ आप, इधर से चलेंगे। हरियाणा केंद्र शासित प्रदेश बाद में लिखेंगे, हरियाणा होगा सर जी, सही है। राजस्थान बताएंगे, राजस्थान, चलो जी। इसी के साथ मित्रों मध्य प्रदेश आपने पढ़ा होगा, कौन सा प्रदेश? मध्य प्रदेश सर। फिर छत्तीसगढ़ की तरफ आ जाना, छत्तीसगढ़ होगा, ठीक है। चलो छत्तीसगढ़ से फिर ऊपर को चलो सर, झारखंड कर देना, और झारखंड के बाद सर जी वे बिहार आप इस तरीके से लिख देना। अब काउंट कर लेना, एक दो तीन चार पांच छह सात और एक आठ। अब केंद्र शासित प्रदेश कौन सा सर? केंद्र शासित प्रदेश भी आप बता देना।
केंद्र शासित प्रदेश एक लग रहा है, नई दिल्ली बोलूं तो मैं, ठीक है ना। और देश की अंतर्राष्ट्रीय देश की बात होगी तो नेपाल आप बताएंगे, ठीक है। किसकी बात होगी सर जी? नेपाल आपको बताना होगा बढ़िया तरीके से। एक बार तार देंगे, इतने में पानी पी लूं। चलो जी बहुत बढ़िया, ये बता दिया। और एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा सचिन वाली सीमा ना है यू, ठीक है ना, नेपाल से लगेगी उत्तर प्रदेश की। चलो अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा जिला उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित है? ये तो हो गया भाई महोबा। चलो बनारस में ये भी करवा दिया, दो मेरे कैसे आ गए? हाँ अब सही है। चलो उत्तर प्रदेश में राजकीय मेडिकल कॉलेज की स्थापना की जा रही है, ये क्वेश्चन है। अब इसका जवाब आपको देना है, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश में जो राजकीय मेडिकल कॉलेज है इसकी स्थापना की जा रही है क्या बिजनौर और सुल्तानपुर में, बदायूं और जौनपुर में, बुलंदशहर एवं हरदोई में, एटा एवं प्रतापगढ़ में? ये आपको बताना है। बढ़िया तरीके से बताएंगे, इधर इंग्लिश वाले भी आ जाएंगे और मुझे बताते चलेंगे भैया, हम बताएंगे बहुत बढ़िया तरीके से। क्वेश्चन इतना बेहतरीन है, ठीक है ना, आया आएगा निश्चित तौर पर आएगा और आप बताएंगे भी और बताते भी चल रहे हैं सर जी। आप बता देना बदायूं एवं जौनपुर कर देना। वो बदायूं जिसका नाम बदलेंगे सर जी, बेदमऊ करेंगे इसे। अब हम क्या करेंगे? बेदमऊ। तो बहुत बढ़िया, तो कितने करेंगे सर जी? बदायूं एवं जौनपुर, और इसे करेंगे हम बेदमऊ, ठीक है। और जौनपुर में ये आप बताएंगे बढ़िया तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय स्थित है। चलो जल्दी से बताना है, क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन। चलो भाई जल्दी से बताओ स्पीड के साथ। मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय स्थित है आगरा में, प्रयागराज, लखनऊ या वाराणसी? स्पीड के साथ आप सभी को जवाब देना होगा और मैं आशा करूंगा जवाब तो आप देंगे भाई। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन।
जल्दी से बताना है सर जी, प्रयागराज कह रहे हैं। अब देखो, अब कुछ का सी है, कुछ का बी है, अब ये कंफ्यूजन का विषय बन गया। और जहां आपके एक बार यू होगी ना प्रयागराज ये लखनऊ, ना प्रयागराज ना ना यू लखनऊ है, तो वहां समझ लो मामला डिसमिस हो गया। तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट नहीं बनना चाहिए। तैयारी उस स्तर की करनी है हमें कि हमारे दिमाग में ही ना आवे फिफ्टी फिफ्टी परसेंट एकदम। यदि क्वेश्चन निकले कि मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय, तुरंत हमारा दिमाग जाए सर जी तो लखनऊ में है, कहाँ है? लखनऊ में। तो उस स्तर से आपको पढ़ना है। और जहां जगह बन गई ना, और यदि एक और वह है जैसे ऑफलाइन पेपर है, ऑनलाइन में तो लगे रहे, तो ओए भी आ जा आवाज ओए तो या क्या है, ठीक है। तो ऐसे भी ना करनी है और किसी से ना पूछना, अपने पर ध्यान रखना है, लखनऊ कर देना चुप देसी। चलो, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है? तो हम देखेंगे कौन पहले बताएगा, ठीक है। तो बताएंगे निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है? अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ या इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय। ये आप बताएंगे और देखेंगे कौन स्पीड के साथ जवाब मुझे देगा, क्योंकि क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन है और बेहतरीन है तो सर जी और बेहतरीन हम बनाएंगे, जल्दी से बताएंगे और भैया अपने मित्रों को भी जगाएंगे, ठीक है ना, कि भैया क्लास जो है चलती हुई और कहाँ चले गए आप, ठीक है, जल्दी से बताना है। और भैया बता दिया सर जी आप कर देना इलाहाबाद हिंदू विश्वविद्यालय, ठीक है। यदि मैं बात करूं इनमें सबसे पुराना विश्वविद्यालय पूछा जाएगा तो कौन सा होगा सर जी? इलाहाबाद हिंदू विश्वविद्यालय होगा। अब कैसे होगा? पहली तो मैं बात करूंगा 23 सितंबर सर जी, ये 23 सितंबर करेंगे अठारह सौ सतासी में इस्टेब्लिश होता है। लेकिन मित्रों ये विश्वविद्यालय ही बना है, ना कि पहले कोई विद्यालय वगैरह, ये बना क्या है? विश्वविद्यालय बना है। तो मैं महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ जो ये इसकी स्थापना तो 1921 में हुई है, लेकिन महात्मा गांधी जो नाम दिया है वो उन्नीस सौ पचानवे में, ये आप सभी को पता होगा, तो ये तो होगा नहीं। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय 1916 में और अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय तो 1920 बताएंगे। और मैं एक और बताऊंगा, अलीगढ़ जो मुस्लिम विश्वविद्यालय है ये था पहले, ठीक है ना, मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज। 1875 में सर सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ में स्थापना की, लेकिन इसे विश्वविद्यालय का जो दर्जा दिया जा रहा है वो 1920 में दिया जा रहा है। इसलिए यहाँ पर उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना केंद्रीय विश्वविद्यालय है या विश्वविद्यालय है, तो आप बताएंगे सर जी वो होगा आपका इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय। इसलिए आपका राइट जो होगा डी होगा। बहुत बढ़िया, मेरा सही है, सम्मानित किया जाएगा, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। इसी तरीके से तो तैयारी करनी है अपनी। अब एक क्वेश्चन और बताओ, चलो शायद होगा, चलो बता दूं ना दिखे है, है ना है। उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में वर्तमान में केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या, उत्तर प्रदेश में वर्तमान में, ठीक है ना, ये बताना है वर्तमान में उत्तर प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या, ये बताओ मुझे। उत्तर प्रदेश की बात होगी और वर्तमान में केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या की बात होगी तो आप बताना केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या सर जी, तो हम बताएंगे बहुत बढ़िया तरीके से और चुप देसी छह कर देंगे, पांच वाले नहीं छह करेंगे सर जी, छह, ठीक है ना। और ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि स्वतंत्रता से पहले उत्तर प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी थी, तब पांच बताएंगे, अब छह बताएंगे, ठीक है। चलो, भातखंडे संगीत संस्थान विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश में कहां स्थित है? भाई साहब भातखंडे जी की बात तो आ गई है, जिनकी स्थापना 1926 ईस्वी की बात होगी सर जी, पंडित विष्णु नारायण भातखंडे के द्वारा की जाती। सहयोग था सबसे ज्यादा। यदि मैं स्थापना की बात करूं तो आप बताएंगे सर 1926 क्यों ना कर देते आप, और ठीक है ना, पंडित विष्णु नारायण, ये हमें बताएंगे सर जी कौन से नारायण की बात है, पंडित विष्णु नारायण भातखंडे, ये बताएंगे नारायण भातखंडे। बड़ा बेहतरीन सा क्वेश्चन होगा, पंडित विष्णु नारायण भातखंडे के द्वारा मेरे प्यारों 1926 में इनके सहयोग से, ठीक है, उमानाथ वली हैं, वो उस समय कोई विभाग पे थी शिक्षा मंत्रालय में, तो उनके सहयोग से इन्होंने जो है कर दी है। 1966 ईस्वी में इसका नाम हिंदुस्तानी संगीत भातखंडे वगैरह हो जाता है। 24 अक्टूबर 2000 में इसे डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा देकर भातखंडे संगीत संस्थान बना दिया, जो लखनऊ में अवस्थित होगा। डी कर रहे हो सत्यवीर सिंह, ठीक है, डी नहीं होगा भाई, लखनऊ कर देना है। क्या ए एकदम राइट होगा। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन था। जगत गुरु रामभद्राचार्य विकलांग विश्वविद्यालय दुनिया में अपनी तरह का पहला विश्वविद्यालय है जो उत्तर प्रदेश में डॉट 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 स्थित है। ऐसा क्वेश्चन गलत न जाना चाहिए। अब देख लो, आप ही को बताना है, बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन आपके सामने, ठीक है ना, तो बताएंगे जल्दी से। जगत गुरु रामभद्राचार्य विकलांग विश्वविद्यालय दुनिया में अपनी तरह का पहला विश्वविद्यालय है जो उत्तर प्रदेश में डॉट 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 स्थित है। सर जी चित्रकूट कर देना, वो चित्रकूट जहां पर कामदगिरी पर्वत अवस्थित होगा। यदि मैं बात करूंगा पहले इसकी स्थापना लिखेंगे सर जी 2001 में। स्थापना लिख दूं या लिख लोगे? लिख दो, इतना हमारे बस की ना नहीं, हम भूल जाएंगे। 2001 क्या लिख दिया, चलो तो मैंने लिख दिया 2001 में मेरे प्यारो जगत गुरु रामभद्राचार्य विकलांग विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। अब तो दिव्यांग नाम कर दिया इसका। और यदि मैं बात करूं सर जी रानीपुर, ठीक है ना, कौन सा होगा? रानीपुर टाइगर रिजर्व मुझसे पूछा जाएगा, रानीपुर टाइगर रिजर्व तो सर जी आप चित्रकूट ही बता देना। और यदि मैं बात करूं कामदगिरी पर्वत, कामदगिरी इस तरीके से सर जी कामदगिरी पर्वत भी यदि मुझसे पूछा जाएगा तो मैं तो चित्रकूट ही बताऊंगा। और महर्षि वाल्मीकि जी का आश्रम भी यहीं पर स्थित होगा, एक बिठुर में है और एक चित्रकूट में अवस्थित होगा। और सती अनुसुईया का आश्रम, उनके पति थे महर्षि अत्रि का आश्रम, और मेरे प्यारो सीता कुंड भी यहीं पर अवस्थित होगा। बताया जाता है भगवान रामचंद्र जी के चौदह वर्ष वनवास के दौरान ग्यारह वर्ष इसी चित्रकूट के प्रांगण में उन्होंने व्यतीत किए थे। तो मेरे प्यारो चित्रकूट आप कर देना, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, तो आपने बताया। इसी के साथ अगला क्वेश्चन, भारत कला भवन कहाँ अवस्थित है? अब देखेंगे कौन स्पीड के साथ मुझे इसका जवाब देगा। सर भारत कला भवन ये बताना है, क्या सर जी लखनऊ में स्थित है? बरा बनारस, वाराणसी कर देना, ठीक है ना। चलो अब वाराणसी करेंगे ना, ठीक है। प्रयागराज या आगरा, जवाब आपका होगा। सवाल तो हमने दे दिया और देखेंगे कौन पहले इसका जवाब मुझे देगा। बड़ा बेहतरीन सा क्वेश्चन है, भारत कला भवन अवस्थित है, तो सभी को जवाब तो देना है और देखेंगे कौन पहले इसका जवाब मुझे देता है। सर जी आप करो, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो बता रहे हैं सर कोई ए कह रहा है, कोई बी कह रहा है। भारत कला भवन, कितना सुंदर क्वेश्चन आपके सामने, और बता रहे हैं सर जी आप, कोई कुछ कह रहा है, लेकिन यहाँ पर वाराणसी राइट होगा मेरे प्यारो। जो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय है ना, उसी के प्रांगण में अवस्थित होगा भारत कला भवन। क्वेश्चन कई बार पूछा गया तो आपके मुख से उत्तर आना चाहिए सर जी। वो काशी विश्वनाथ की नगरी जहां पर भारत कला भवन अवस्थित होगा, तो वाराणसी आपको बताना होगा, मोदी जी का संसदीय क्षेत्र होगा। चलो अगला क्वेश्चन, केंद्रीय तिब्बती अध्ययन विश्वविद्यालय सारनाथ में है, वाराणसी किस वर्ष में स्थापित किया गया? मतलब सारनाथ तो वाराणसी में पड़ेगा ना, तो केंद्रीय तिब्बती अध्ययन विश्वविद्यालय सारनाथ वाराणसी किस वर्ष स्थापित किया गया? उन्नीस सौ अड़सठ, सड़सठ, अट्ठासी या इक्कीस? जल्दी से जवाब देना है। केंद्रीय तिब्बती अध्ययन विश्वविद्यालय जो सारनाथ में अवस्थित है, और ये सारनाथ कहाँ पड़ता है सर? ये मेरे लाडलो वाराणसी में पड़ता है। किस वर्ष स्थापित किया गया? ठीक है, ए, सर जी रितु राव कह रही है thank you sir ji, data खत्म होगा। चलो भैया इनका डाटा भी रिचार्ज करो, ये बता तो दिया आपने। <laughs> चलो बहुत बढ़िया, ठीक है, अब डाटा रिचार्ज करवा करेंगे, अब से उन्नीस सौ सड़सठ कर देना, नाइनटीन सिक्सटी सेवन करेंगे बहुत बढ़िया तरीके से। तो क्या कर देंगे सर जी, नाइनटीन सिक्सटी सेवन करेंगे। ये क्वेश्चन आएगा तो हम बताएंगे बढ़िया तरीके से, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया है। उपासना गुरुजी कहाँ है उपासना? <laughs> यहाँ जाओ, उन्नीस सौ सड़सठ कर दो। चलो ये भी क्वेश्चन बड़ा सुंदर है। उत्तर प्रदेश में राज्य उच्च शिक्षा परिषद कब स्थापित की गई थी? जल्दी से बताएंगे, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है। चलो अच्छा ठीक है, करवा दूंगा, सबका करवा दूंगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश राज्य उच्च शिक्षा परिषद कब स्थापित की गई? उन्नीस सौ नब्बे, पिचानवे, अब पढ़ लो, दो हज़ार या दो हज़ार पाँच में, ये आपको बताना है। सुंदर सा क्वेश्चन आपके सामने है और बी यहाँ पर बता रहे हैं और अंगूठा का निशान भी है सर जी, आप बी कर देना, उन्नीस सौ पचानवे एकदम राइट होगा। उत्तर प्रदेश में राज्य उच्च शिक्षा परिषद कब स्थापित की गई थी? तो उन्नीस सौ पचानवे हम बताएंगे। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है ये। और बताना है गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज कहाँ अवस्थित है? अब देखेंगे टक्कर होगी, ठीक है ना। चलो जी, तो ये बताना है सर जी गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज कहाँ अवस्थित है? गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज, अब देखेंगे भैया किसका राइट एकदम जवाब आएगा। क्या सैफई में है, वाराणसी, लखनऊ या मेरठ? जल्दी से जवाब सभी को देना है। एक है सर जी वीर बहादुर सिंह, ठीक है ना। अब सभी का जो है यहाँ पर राइट आ रहा है, बी कर दो सर आप बी। चलो बहुत बढ़िया, शाबाश मेरे शेरों, आपने जो बताया तो सही भी नहीं, कोई तो हिम्मत भी ना कर रहा, ठीक है। तो एक होगा सर जी वीर बहादुर सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज, यहीं लिख दूंगा। चलो वीर बहादुर सिंह कौन सा होगा तो हम बताएंगे वीर बहादुर सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज। एक तो ये आपको बताना है वीर बहादुर सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज, ये सभी बताएंगे कौन से कॉलेज की बात है सर। ये वीर बहादुर सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज की बात कर रहे हो सर, ये तो गोरखपुर में होगा। कहाँ होगा तो आप बताएंगे गोरखपुर कर देना, ठीक है, हाँ जी। और एक होगा सर जी मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स कॉलेज, एक होगा कौन सा, तो यहाँ लिख देंगे मेजर ध्यानचंद, ये स्पोर्ट्स कॉलेज है ना कि विश्वविद्यालय, मेजर ध्यानचंद करेंगे, ठीक है ना। कौन सा? मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स कॉलेज, ये आपको बताना है, मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स कॉलेज। और ये कहाँ अवस्थित होगा सर? ये आप कर देना इटावा में। इटावा का जो सैफई पड़ता है ना वहां। और गुरु गोविंद सिंह की बात होगी तो आप लखनऊ करेंगे। ये तीनों स्पोर्ट्स कॉलेज होंगे। एक कौन सा होगा सर? एक वीर बहादुर सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज होगा जो सर जी गोरखपुर में होगा, और एक मेजर ध्यानचंद होगा जो इटावा में, और एक गुरु गोविंद सिंह होगा जो लखनऊ में। चलो अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय एवं गौ अनुसंधान संस्थान स्थित है। इसका जवाब आप सभी को देना होगा, ठीक है ना। चलो जी, तीन स्पोर्ट्स कॉलेज हैं अभी तक तो जो मैंने आपको लिखाए हैं, वो मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय जो मेरठ में, ये मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स कॉलेज है, अंतर है ना थोड़ा सा, तो ये आप थोड़ा सा ना बहुत है वो कॉलेज, ये विश्वविद्यालय, बहुत बड़ा अंतर है। तो बताएंगे अगला क्वेश्चन आपको ही बताना होगा, जल्दी से बताना है। उत्तर प्रदेश तो यहाँ बता रहे हैं सर जी आप मथुरा कर देना, वो मथुरा होगा मेरे प्यारो, जहां पर पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय एवं गौ अनुसंधान संस्थान है ना। अब एक और क्वेश्चन आता है, क्या आता है? देश का पहला एलिफेंट हॉस्पिटल, देश का पहला हाथी अस्पताल में लिखूं, देश का पहला हाथी अस्पताल कहां स्थापित किया गया? तो ये भी आप सभी को बताना है। देश का पहला हाथी अस्पताल बोल रहे हो, हाँ सर ये तो मथुरा में है भाई, ठीक है। आज है कि राष्ट्रीय या केंद्रीय भगवत गीता, जो भगवत गीता बोलूंगा ना मैं, तो वो भी कहाँ? मथुरा में अवस्थित होगा सर जी। और पूछा जाएगा कि उत्तर प्रदेश की एकमात्र तेल रिफाइनरी ये भी कहाँ अवस्थित है? मथुरा में अवस्थित है। वो मथुरा मेरे प्यारों जहाँ उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा, ठीक है ना, क्या तो आप बताएंगे मतलब कि सबसे ज्यादा मेले लगते हैं, और बकरी भी बता दिया, चलो ठीक है। केंद्रीय बकरी अनुसंधान केंद्र या संस्थान ऐसे लिख देंगे सर जी, कौन सा होगा? केंद्रीय बकरी, ठीक है, ये आप बताएंगे केंद्रीय बकरी अनुसंधान अनुसंधान संस्थान केंद्र हमें बताना है, अनुसंधान संस्थान केंद्र। ये मखदूम कहाँ? मखदूम पड़त है मेरे प्यारों, कहाँ? मथुरा में। मखदूम आपको बताना होगा सर, मैं बताऊं तो आप मथुरा कर देना, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन अगला, ये तो यही है, सेम ही मार दिया दोनों। चलो बीबी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान स्थित है, इसका जवाब तो आपको देना होगा भाई। बीबी गिरी कौन सा? चलो बहुत बढ़िया आशीष कुमार भारती जी, चलो जय भीम, आपकी स्वीकार है, लेकिन क्लास पर आप विशेष ध्यान दें, ये तो होते रहेंगे लेकिन क्लास को बनाए रखें, ठीक है। बीबी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान मेरे प्यारो एक मई को विश्व श्रमिक दिवस मनाया जाता है, ये तो सभी को पता भी होगा। अब ये बताना है बीबी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान कहाँ स्थित है? नोएडा, नई दिल्ली, गाजियाबाद, गुरुग्राम। तो हम बताएंगे सर जी ये तो नोएडा में, ठीक है, नोएडा बताएंगे ना। बीबी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान तो नोएडा बता देना है। और मेरे प्यारों यहीं पर नॉलेज पार्क अवस्थित होगा। और आज की उत्तर भारत का पहला महिला उद्यमी पार्क, यदि मैं बात करूं सर जी कौन से, तो उत्तर भारत का, ये भी क्वेश्चन आता है ना, उत्तर भारत का पहला पहला महिला उद्यमी पार्क, पहला क्या होगा सर, महिला उद्यमी पार्क, ये बताना है। ये भी कहाँ स्थापित किया गया सर? नोएडा आप कर देना पार्क। तो आप बताएंगे sir ji Noida, new Okhla industry development authority आपको बताना होगा। और क्वेश्चन एक और पूछा जाता है कि देश की सबसे बड़ी मेरे प्यारो फिल्म सिटी कहाँ बन रही है, तो ग्रेटर नोएडा बताएंगे। और नॉलेज पार्क भी आपको बता देना है नोएडा। और नाइट सफारी मेरे प्यारो नोएडा में बन रही है, निर्माणाधीन है। चलो, लखनऊ में रविंद्रालय की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष की गई थी? ये भी हम बताएंगे सर। किसकी बात होगी तो लखनऊ की बात होगी। लखनऊ में रविंद्रालय की स्थापना किस वर्ष में हुई थी ये बताना है सर। क्या 1975 में, 1970, 68 या 64? अब मैं देखूंगा कौन स्पीड के साथ मुझे जवाब देगा। उत्तम चतुर्वेदी जी बहुत बढ़िया। चलो तो आप सभी बताते चल रहे हैं, ठीक है ना। ये बताना है रविंद्रालय की स्थापना की बात होगी और कहाँ, लखनऊ में स्थित होगा सर जी, कहाँ होगा लखनऊ में आप बता रहे हैं। और बता देना 1975 लखनऊ में रविंद्रालय की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष, तो सर जी 1975 हम बताएंगे और क्वेश्चन को एकदम जानदार बना देंगे। इसी के साथ अगला क्वेश्चन, कन्हैया लाल माणिक लाल केंद्रीय हिंदी संस्थान कहाँ स्थित है? कौन पहले बताएगा? कौन सा वो योद्धा होगा जो कहेगा सर जी हम बताएंगे, बहुत बढ़िया तरीके से जवाब देंगे। कन्हैया लाल माणिक लाल केंद्रीय हिंदी संस्थान कहाँ, क्या आगरा में है? बरेली, गोरखपुर, मेरठ। भाई गलत ना करना कोई भी, ठीक है ना, गलत मत कर देना। और यहाँ बता तो रहे हैं लेकिन सबसे ज्यादा जो वोटें आ रही है वो पता ना पड़ रही, काउंट ना हो पा रही, ठीक है ना, क्योंकि ऑप्शन बराबर चल रहे हैं तो, लेकिन सबसे ज्यादा आगरा वाले हैं तो आगरा एकदम राइट होगा। क्या होगा सर जी? आगरा कर देना। डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो विश्वविद्यालय उसी के परिसर में अवस्थित होगा कन्हैयालाल माणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान मेरे प्यारो, तो आप बताएंगे सर जी आगरा में।
पेठा नगरी के नाम से जाना जाता है। पता भी होगा सर जी, आगरा को जाना जाता है, यमुना नदी के किनारे अवस्थित है। प्राचीन काल की बात करूं मैं, अग्रवन के नाम से इस आगरा को जाना जाता था, लेकिन 1504 ईस्वी में मेरे प्यारो दिल्ली सल्तनत में एक वंश आया था, उस वंश का नाम था, पता तो होगा आपको, लोदी वंश, और उसी का एक शासक है सिकंदर लोदी, जो चौदह सौ नवासी से लेकर 1516 ईस्वी तक गद्दी पर बैठा। 1504 ईस्वी में आगरा नामक शहर को बसा दिया और सबसे पहले 1506 में अपनी उपराजधानी भी आगरा को बना लिया। सभी को पता है, यहाँ तक तो कोई दिक्कत है ही ना, आगरा से आप परिचित हैं ही। ताज नगरी वो आगरा मेरे प्यारो, ताजमहल हुआ, ठीक है, आगरा का लाल किला अकबर द्वारा निर्मित है और उसी आगरा के लाल किले में मोती मस्जिद शाहजहां द्वारा निर्मित है। इसी के साथ अगला क्वेश्चन होगा, उत्तर प्रदेश का एकमात्र मुक्त विश्वविद्यालय नाम से जाना जाता है, ये आप बताएंगे सभी के सभी। चलो बहुत बढ़िया, बताना है क्या, उत्तर प्रदेश का एकमात्र मुक्त विश्वविद्यालय नाम से जाना जाता है वीर बहादुर सिंह मुक्त विश्वविद्यालय, राम मनोहर लोहिया मुक्त विश्वविद्यालय, राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन मुक्त विश्वविद्यालय, पंडित दीनदयाल उपाध्याय मुक्त विश्वविद्यालय। जवाब आपका होना चाहिए और मैं आशा करूंगा कि आप सभी के सभी इसका जवाब तो मुझे देंगे, जवाब तो देना होगा भी। और बता रहे हैं सर जी, आप कर देना राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन मुक्त विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष बने। अब मैं आपसे बात करूं कि राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन मुक्त विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश राज्य के किस जनपद में अवस्थित है। यदि जनपद की बात होगी तो जनपद भी तो आप ही को बताना होगा। अब देखेंगे कौन स्पीड के साथ बताएगा, मुझे जल्दी से बताना है। राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन मुक्त विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश राज्य के कौन से जनपद में अवस्थित है, तो ये सभी को बताना है। और बता रहे हैं सर जी प्रयागराज कर देना, बहुत बढ़िया। तो मेरे प्यारो यहाँ पर एकदम जो राइट होगा वो कुंभ नगरी, जिसे संगम नगरी के नाम से भी जाना जाता है, इसी मतलब प्रयागराज में राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन मुक्त विश्वविद्यालय अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या है। अब ये क्वेश्चन होगा भाई साहब, अब मैंने बताया ना आपको उत्तर प्रदेश में कौन से प्रदेश की बात है, उत्तर प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या है। अभी कुछ देर पहले मैंने आपको बताया, अब देखेंगे कौन स्पीड के साथ इसका जवाब मुझे देगा। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है।
चलो भाई, उत्तर प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या तो सर जी छह बताएंगे। अभी मेरे शेर ने बताया था सर स्वतंत्रता से पूर्व तो आप पांच भी कर देना, ठीक है ना। यदि मैं बात करूं किसकी बात होगी तो सर जी स्वतंत्रता से पूर्व किसकी बात है, स्वतंत्रता से पूर्व तो आप बताएंगे पांच, ठीक है ना। कितनी होगी? पांच होगी। चलो, Doctor Ambedkar institute of technology for handicapped अवस्थित है। दो सौ ग्यारहवां क्वेश्चन होगा, Doctor Ambedkar institute of technology for handicapped अवस्थित है, ये आपको बताना है। जल्दी से बताएंगे, कौन पहले बताएगा? चलो बहुत बढ़िया, और बताते भी चल रहे हैं सर जी, हम बताएं? हाँ बताओ तो देखेंगे कौन पहले बताएगा। Doctor Ambedkar institute of technology handicapped अवस्थित है क्या आगरा में, प्रयागराज, कानपुर या लखनऊ? ये जवाब आपका आना चाहिए। और बता दिया सर जी आप कानपुर कर देना, क्या कानपुर कर देना। क्वेश्चन बड़ा सुंदर होगा, जवाब तो आपने दे ही दिया, कानपुर होगा सर जी। चलो बहुत बढ़िया। अब एक छोटा सा क्वेश्चन आपसे पूछ लूं मैं, चलो ठीक है, ये आप मुझे बताएंगे sir ji school of paper technology, question आ भी गया इसलिए क्योंकि इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी, बस मुझे तो यही बता दो, school of paper technology, technology, school of paper technology ये कहाँ अवस्थित है? अब मैं आपकी तरफ देखूंगा तो एकदम सही जवाब होना चाहिए, भौनी खराब मत कर दियो कोई सा भी। चलो बहुत बढ़िया, तो सभी ने बताया सर जी आप हमारा सहारनपुर कर देना, हमें भी हल्के में मत लेना। बहुत बढ़िया, तो मेरे प्यारो मैं आपको बताऊंगा तो ये सहारनपुर करेंगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में कृषि विश्वविद्यालयों की संख्या। भाई क्वेश्चन बड़ा जवाबदार आ गया अब के तुम, क्या है सर हमारे वाला सहारनपुर। अच्छा, उत्तर प्रदेश में कृषि विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है? दो, तीन, चार, पांच। उत्तर प्रदेश में कृषि विश्वविद्यालयों की संख्या। अब देखेंगे भाई साहब, अब होगी आमने सामने की टक्कर, जवाब तुम्हारा होगा, सवाल तुम्हारा है ही, अब बताना तो है। चलो बहुत बढ़िया, तो आप बता रहे हैं सर जी चार कर देना, कोई दो कह रहा है। अब इस, इस इसका मतलब मुझे पता चल रही है कि आपकी तैयारी में थोड़ी सी कहीं ना कहीं मिस्टेक है, ठीक है। पांच बताएंगे, कितने? पांच बताएंगे। एक मैं वैसे ही बता दूं, चलो दो तो मैं लिखवाई दूंगा क्योंकि ये पूछा जाता है। सरदार वल्लभ भाई पटेल, इस तरीके से लिखेंगे सर, सरदार वल्लभ भाई, वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी, पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय सर जी, कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय आपको बताना है। सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय। स्पीड के साथ सभी को बताना होगा। आएगा क्वेश्चन, आचार्य नरेंद्र देव भी कई बार पूछा गया, एक तो इसे डाल दूं, दूसरा सर जी आचार्य नरेंद्र देव बताएंगे। कौन सा? आचार्य नरेंद्र देव, नरेंद्र देव। और सेम क्वेश्चन, सेम एकदम कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय आप बता देना। एक सर चंद्रशेखर आजाद कर देना, चंद्रशेखर आजाद इस तरीके से लिखेंगे। कौन सा? तो सर मैं बताऊं, हाँ चंद्रशेखर आजाद कृषि एवं, चंद्रशेखर आजाद कृषि एवं कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय। सेम डॉट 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 आगे आप जानते ही हो, तो बताना जल्दी से सर जी कौन कौन सा इसका राइट होगा। झांसी बता रहे हो मोहम्मद नसीम जी, मुझे तुम पे इतना भरोसा था, ठीक है, तुम्हारे मारे तो मैं दुनिया से लड़ जाता, तुमने गलत बता दिया, गलत बात है। सरदार वल्लभ भाई पटेल तो होंगी सर जी मेरठ कर देना, क्या मेरठ करेंगे सरदार वल्लभ भाई पटेल। आचार्य नरेंद्र देव जी की बात होगी तो सर आप अयोध्या चले जाना, ठीक है, अयोध्या कर दूंगा। और चंद्रशेखर जी की बात होगी तो हम बताएंगे कानपुर। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब एक होगा बांदा कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, तो हम बताएंगे सर जी बांदा तो बांदा में ही होगा। और सैम हिंगनवोटन, ठीक है, कृषि एवं प्रौद्योगिकी यदि मैं बोलूं तो वो प्रयागराज आप कर देंगे। तो टोटल आप पांच बता देना, कितने? पांच बता देना। चलो इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन बोर्ड पर, कब संयुक्त प्रांत का नाम 24 जनवरी 1950 हो गए सर, ठीक है। उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र आदि कल्प की प्राचीनतम शैलों, ये भी हो गया शायद, हो गया ना, दूसरा के आबादिया क्वेश्चन, ठीक है, ये ना हुआ सर जी। उत्तर प्रदेश की कौन सी निम्नलिखित जनजाति दीपावली को शोक के रूप में, एक तो होता है शौक और एक होता है शोक, ठीक है ना, शोक उठाने चल रहे हैं जैसे कोई मर जाता है, एक होता है शौक जिसकी शौक ही पूरे ना हो रहे, और एक होता है शोक, ठीक है, तो दोनों में अंतर होगा। तो उत्तर प्रदेश की कौन सी जनजाति दीपावली को शोक के रूप में मनाती है? और भाई साहब इस देश में, पूरे देश में जहां दिए जलाए जाते हैं, घरों को सजाया जाता है, वहां एक ऐसी जनजाति भी रहती है, उसी दिन अपने मरे हुए व्यक्तियों को जो पूर्वज हैं उन्हें याद कर करके रोते हैं, ठीक है। तो ये आपको बताना है सर, आप बताएंगे थारू जनजाति कर देना। बहुत बढ़िया मेरे प्यारो, कहाँ है थारू? ये रही थारू जनजाति कर देना। जो थारू जनजाति गोरखपुर के आसपास का जो तराई क्षेत्र है ना, उसमें पाई जाती है। ये कैसे रोवराट मच रहा है देखिए भैया, किसकी?
अच्छा चलो ठीक है, ठीक है। तो भैया आप बताएंगे गोरखपुर, ठीक है ना, किसकी बात होगी, मैं इधर लिख दूं, गोरखपुर के आसपास का क्षेत्र होगा कौन सा, तो यहाँ हमें बताना है सर जी गोरखपुर के आसपास का जो क्षेत्र है, आसपास के क्षेत्र में पाई जाती है कौन सी जनजाति होगी सर? थारू जनजाति होगी। उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ी जनजाति भी मैं बोलूं तो आप बता ही देंगे। संयुक्त परिवार प्रथा इसमें पाई जाती है। कौन सी प्रथा की बात होगी सर जी? संयुक्त परिवार प्रथा। चलो लिख देना, क्वेश्चन आए तो संयुक्त परिवार प्रथा, घर का जो बड़ा मुखिया है, संयुक्त परिवार प्रथा, परिवार प्रथा की बात होगी तो आप किसमें सर जी? थारू जनजाति में। और बजहर नामक पर्व ये भी पूछा जाता है, बजहर नामक जो पर्व है ये किसमें पाया जाता है तो आप बताएंगे, मतलब पाया ना जाता, मनाया जाता है तो थारू जनजाति के द्वारा। और संयुक्त परिवार प्रथा, यदि घर का कोई बड़ा बुजुर्ग है तो वो ही घर का जो कर्ता धर्ता होता है। लेकिन भैया चलो ठीक है, बहुत बढ़िया, पितृसत्तात्मक, बहुत बढ़िया, शाबाश मेरे शेरों, यही जवाब देना है। निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति बिजनौर जिले के, बिजनौर जिले में निवास करती है? अच्छा तो ये बताना है निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति बिजनौर जिले में निवास करती है? बेगा जनजाति, खरवार जनजाति, माहीगीर जनजाति या थारू जनजाति? जल्दी से बताना है। क्वेश्चन बड़ा सुंदर सा आपके सामने पहुंचा और मैं आशा करूंगा तो आप जवाब मुझे देंगे तो जरूर। और बता रहे हैं सर जी बी कर देना, खरवार जनजाति पाई जाती है। ठीक है, इधर भी इंग्लिश वाले यदि कोई सा रह रहा हो तो देखेंगे भैया, बताएंगे, सभी बताएंगे। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है सर जी, खरवार जनजाति कर देना। तो खरवार जनजाति यदि मैं बात करूं तो ये तो बांदा के पाठा क्षेत्र में पाई जाती है। और सर जी यहाँ से मैं लगूं कहाँ से, देवरिया, महाराजगंज, चंदौली, बलिया, सोनभद्र, मिर्जापुर, इनमें पाई जाती है। आप बताएंगे सर माहीगीर जनजाति कौन सी? माहीगीर जनजाति आपको। और एक और पाई जाती बुक्सा जनजाति, ये भी तो कई बार पूछा गया, कहीं कहीं बोक्सा आता है, कहीं कहीं बुक्सा जनजाति आती है। तो सर ये भी तो बिजनौर में ही पाई जाती है, वो बिजनौर जहां से गंगा नदी का उत्तर प्रदेश में प्रवेश होता है। एक छोटा सा क्वेश्चन होगा, बेगा जनजाति कौन सी जनजाति है सर? बेगा जनजाति हमें बताना होगा। यदि क्वेश्चन होगा कि बेगा जनजाति, बड़ा बेहतरीन सा क्वेश्चन आपके सामने, और मैं आशा करूंगा कि आप बताएंगे सर बेगा जनजाति कहाँ पाई जाती है। सभी को जवाब देना है। सहरिया जनजाति यदि मुझसे पूछा जाएगा सर, मैं सहरिया जनजाति की बात करूंगा सर, सहरिया जनजाति आप ही को बताना होगा।
कौन सी जनजाति है? सहरिया जनजाति, पठारी जनजाति भी आप ही बता देना मेरे प्यारो। पठारी जनजाति यदि मुझसे पूछा जाएगा तो सर जी मैं ही बताऊं सवन्ने, हाँ तो एक चेरो जनजाति भी होती है मेरे प्यारो, चेरो जनजाति। ये तीनों चारों जनजाति आप ही सभी को बताना होगा, रिल मिलके बांट बांट के खाएंगे, एक एक को बताएंगे। बेगा जनजाति सर जी सोनभद्र कर देना, बहुत बढ़िया मेरे प्यारो। यदि बेगा जनजाति की बात होगी तो मैं सोनभद्र जाऊं, सहरिया जनजाति होगी तो सर जी ललितपुर चले जाएं, ललितपुर चले जाओ मेरे प्यारो। पठारी जनजाति और चेरू जनजाति दोनों की दोनों सोनभद्र में ही पाई जाती हैं। कहाँ? सोनभद्र में, और ये भी आप सोनभद्री कर देना, ठीक है। दो बिंद की सी लग रही है, अल्पविराम के चिन्ह समझ जाना, ठीक है। ये आपने बताया। इसी के साथ अगला क्वेश्चन, बांदा जनपद के पाठा क्षेत्र में, ठीक है ना, कौन सी जनजाति पाई जाती है? तो मैंने अभी बताया था सर, खरवार जनजाति आप कर देना। कौन सी? खरवार जनजाति सोनभद्र, चंदौली, मिर्जापुर, जौनपुर वगैरह इन क्षेत्रों में ये खरवार जनजाति पाई जाती है। बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन और आपने जवाब तो दिया, चलो बहुत बढ़िया। तो इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर, भारत सरकार ने किस वर्ष में उत्तर प्रदेश की दस नई आदिवासी जातियों को अनुसूचित जनजातियों के रूप में सूचीबद्ध किया? कितना सुंदर क्वेश्चन है, और ऐसा क्वेश्चन ना बताओगे तो भैया मेरा तो दिल दुख जाएगा। जल्दी से बताना है, ठीक है, स्पीड के साथ बताना है क्या क्वेश्चन होगा। सर क्वेश्चन ये होगा, भारत ने, भारत सरकार ने किस वर्ष में उत्तर प्रदेश की दस नई जनजातियों को आ, आ, मतलब आदिवासी जातियों को एसटी के रूप में सूचीबद्ध किया था? क्या 2004 होगा, 2003, 2, 1? तो 2003 कर देना सर जी। कितना? 2003 कर देना। इधर भी आप करो तो 2003 बता देना, क्वेश्चन आएगा, निश्चित तौर पर पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति उत्तर प्रदेश के अधिसूचित अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल नहीं है? इनमें से एक जनजाति होगी, कौन सी होगी? जो अब वर्तमान में सूचीबद्धों की संख्या मैं बात करूं तो पंद्रह हैं। अब ठीक है ना, चलो तो पंद्रह में से कौन सी नहीं है? क्या राजी जनजाति है, तड़वी, थारू, बुक्सा? अब इसका जवाब आप ही को देना होगा, ठीक है ना। अब देखना है कौन भैया इस जो है भार को अपने कंधों पर संभालता है। अब देखेंगे, जल्दी से बताना है स्पीड के साथ। और बता रहे हैं सर कोई ए कह रहा है, कोई बी कह रहा है, लेकिन यहाँ पर जो राइट होगा वो सर जी तड़वी जनजाति होगी। राजी, थारू, बुक्सा जनजाति सब यहीं पाई जाती है, ना होगी तो तड़वी जनजाति ना होगी। क्वेश्चन आया तो आपने बताया, ठीक है। चलो।
ये हो गया बुंदेलखंड मानक चित्र निम्नलिखित किस जो है सीमा के अंतर्गत आता है? तो उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश सीमा की तो हो गया सर जी। चलो, उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर उत्कृष्ट शहर योजना के अंतर्गत शामिल है? Which city of Uttar Pradesh is जो है included under the excellent city scheme. यदि मैं बात करूं उत्कृष्ट की बात होगी तो सभी को बताना है, बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने, और मैं आशा करूंगा कि आप सभी के सभी इसका जवाब मुझे देंगे, और जवाब देना तो होगा भाई, ठीक है ना। चलो पीऊंगा चाय भी पीऊंगा, एकदम ही पढ़ा कर पीऊंगा चाय। चलो, उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर उत्कृष्ट शहर योजना के अंतर्गत शामिल है? क्या मुरादाबाद होगा सर जी, कानपुर है, अलीगढ़ है या आगरा? जवाब ऐसा और क्वेश्चन भी ऐसा। अब बताएंगे तो सर आप कानपुर कर देना, क्या कानपुर करेंगे? ठीक है ना। कानपुर उत्कृष्ट कौन सा सर जी उत्कृष्ट शहर योजना के अंतर्गत शामिल है? वो कानपुर होगा मेरे प्यारों, जिस कानपुर नगर की सबसे ज्यादा पढ़ी लिखी महिलाएं पाई जाती हैं। यदि मैं उत्तर प्रदेश को भ्रमण करूं तो <clears throat> मुझे सबसे ज्यादा पढ़ी लिखी कहाँ मिलेंगी महिला? कानपुर नगर में मिलेंगी। तो आप इसलिए भाई साहब उत्कृष्ट योजना में कानपुर शहर को शामिल कर देना। बाल श्रमिक विद्या योजना के अंतर्गत बालिकाओं को स्कूल भेजने के लिए सरकार द्वारा कितने रुपए प्रति माह प्रदान करने का जो है प्रावधान है? मतलब कि सरकार भी भाई साहब देख लो, राजी राजी ना जा रहे तो पैसा के बहाने तो जाओ, कैसी तो स्कूल में जाओ, कैसी तो शिक्षा ग्रहण करो। सरकार इतना कर रही है कि बाल श्रमिक विद्या योजना, कोई रहे मैं ना जाऊं, मर जाऊंगा पर स्कूल ना जाऊंगा, तो उसे भैया पैसा का बहाना दो, इसे पैसा भेजो, इसे कैसी स्कूल में हमारे सरकारी टीचर खाली बैठे हैं, कैसी भेजो तो सही। तो बालिकाओं को स्कूल भेजने के लिए सरकार द्वारा कितने रुपए प्रति माह, प्रति माह की बात है, अब देख लो, ठीक है ना, प्रदान करने का प्रावधान है। तो सर जी आप बारह सौ रुपया कर देना। कितने? बारह सौ रुपये प्रदान किए जाएंगे और बालिकाओं को दिए जाएंगे। बालक भी शामिल होंगे। कौन शामिल होंगे सर जी? बालक भी होंगे। टक्कर तो बालक भी देंगे, ठीक है। इन्हें एक हजार रुपया दो। अच्छा बालक, यदि बालक आएंगे तो सर जी आप इन्हें एक हजार रुपया प्रदान कर दो, ठीक है, बहुत बढ़िया तरीके से।
एक हजार रुपया तो बालकन को भी दो, ठीक है। चलो भैया, तो भेदभाव किसी के साथ ना होगा, ठीक है ना। चलो तो ये आ, होगा आपका बारह सौ और एक हजार। चलो इसी के साथ अगला क्वेश्चन, प्रदेश कौशल सत्संग सत्संग ना सतरंग योजना का संबंध किससे है, ठीक है ना, ये बताना है सर जी। प्रदेश कौशल सतरंग योजना का संबंध किससे है? कौशल विकास से, ग्रामीण विकास से, जल संरक्षण या स्वच्छता से, ये हमें बताना है। जल्दी से बताएंगे, कौन पहले बताएगा, जल्दी से जवाब देना है। प्रदेश कौशल सतरंग जो योजना है इसका संबंध आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने है, बता रहे हैं सर जी बी करेंगे। चलो इधर इंग्लिश वाले भी आ जाएंगे और बता रहे हैं बी। जब भाई कौशल की बात है तो कौशल विकास से ही तो होगा। उत्तर प्रदेश में जो कौशल सतरंग योजना है इसका संबंध किससे होगा सर जी? अरे ग्रामीण विकास से ना होगा, कौशल विकास से होगा। और युवाओं को कौशल प्रशिक्षण और रोजगार के अवसर इसके तहत प्रदान किए जाएंगे, तो इसलिए आप जो है ए राइट कर जाएंगे, ठीक है ना, ए राइट करना है। चलो, ज्ञानदीप शिक्षा योजना उत्तर प्रदेश में प्रारंभ की गई। अब ये भी आपको बताना है सर जी कौन सी योजना की बात है, तो मैं आपको बताऊंगा मेरे प्यारों, ज्ञानदीप शिक्षा योजना उत्तर प्रदेश में प्रारंभ की गई सितंबर 2000 में, अक्टूबर 2001, सितंबर 2002, सितंबर 2002, दिसंबर 2002। ये बताएंगे, स्पीड के साथ सभी को जवाब देना है। और बहुत बढ़िया सभी बताते चल रहे हैं, ठीक है। अर्पिता सिंह जी बहुत बढ़िया, नीलम है, कल्लू कालिया झांसी से टक्कर देते हुए के क्वेश्चन को बहुत बढ़िया तरीके से, सोनिका, ठीक है। चलो जी, तो मैं नमिता कुमारी 2001 कर देना, हाँ ठीक है। चलो तो सभी ने बताया, तो सर जी आप सितंबर 2002 कर देना, क्या सितंबर 2002। नॉलेज, ठीक है ना, नॉलेज की बात ही है ना। ज्ञानदीप जो है शिक्षा योजना उत्तर प्रदेश में प्रारंभ की गई सितंबर 2002 कर देना मेरे प्यारो। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में कल्प शिक्षा, माफी चाहूंगा, कल्प योजना संबंधित है। उत्तर प्रदेश में कल्प योजना कौन सी योजना की बात होगी, तो हम बताएंगे उत्तर प्रदेश में कल्प योजना, ठीक है। तो जल्दी से बताना है उत्तर प्रदेश में, हाँ उत्तर प्रदेश में कल्प योजना संबंधित है प्राथमिक शिक्षा से, उच्च शिक्षा से, माध्यमिक शिक्षा से या प्राविधिक शिक्षा से, ये हम बताएंगे, स्पीड के साथ बताएंगे। और बताते हुए सर जी आप प्राथमिक शिक्षा कर देना, कौन सी शिक्षा होगी तो हम बता देंगे सर जी प्राथमिक शिक्षा कौन सी, कल्प योजना। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है, इसलिए आएगा तो फिर आपको बताना होगा। और इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर होगा।
उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? भाई इसका जवाब तो सभी को देना है, गलत नहीं देंगे कोई भी, बताएंगे तो एकदम राइट बताएंगे। अब देखेंगे कौन पहले इसका जवाब मुझे देगा। चलो जल्दी से बताना है, क्वेश्चन का जवाब आपको देना है और मैं आशा करूंगा कि आप सभी के सभी बताएंगे और बताते भी चल रहे हैं सर, ठीक है ना। क्या कर देना है? लखनऊ कर देना है। क्या? उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद मेरे प्यारो लखनऊ में होगा। और क्वेश्चन गन्ना किसान केंद्रीय या राष्ट्रीय गन्ना किसान संस्थान या गन्ना की बात होगी तो हम बता देंगे सर जी, ये भी आपका लखनऊ में अवस्थित होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी उत्तर प्रदेश की उत्तर प्रदेश की जो है की गई ई स्वास्थ्य पहल है? अच्छा, निम्नलिखित में से कौन सी उत्तर प्रदेश द्वारा की गई ई स्वास्थ्य पहल है? ये बात है उत्तर प्रदेश बोलेंगे तो एच एम आई एस स्वास्थ्य प्रबंधन सूचना तंत्र, ई सुविधा, ई मित्र या इनमें से कोई नहीं। तो ये आपको बताना है which of the following is an e health जो है initiative taken by Uttar Pradesh. तो जल्दी से बताना है। अब देखेंगे कौन स्पीड के साथ मुझे इसका जवाब देगा। उत्तर प्रदेश की निम्नलिखित में ई स्वास्थ्य पहल है, तो सर जी आप ए राइट कर देना। उत्तर प्रदेश कौन सा प्रदेश होगा? उत्तर प्रदेश एच एम आई एस स्वास्थ्य प्रबंधन सूचना तंत्र करेंगे। दिखाई भी दे रहा होगा और ये क्वेश्चन आता है तो हम बताएंगे, निश्चित तौर पर बताएंगे। उत्तर प्रदेश के किस शहर को सिरेमिक सिटी कहा जाता है? चलो इसे बता दो भाई, अब बताएंगे, अब होगी कांटे की टक्कर, ठीक है। उत्तर प्रदेश के किस शहर को सिरेमिक सिटी कहा जाता है? लखनऊ को कहा जाता है, मुरादाबाद, प्रयागराज या खुर्जा? जल्दी से बताना है, जवाब सभी का आना चाहिए और ऐसे जवाब ना आएगा तो और कैसे आएगा? उत्तर प्रदेश के किस शहर को सिरेमिक सिटी कहा जाता है? मेरे लाडलो जल्दी से बताना है सर जी, खुर्जा कर देना। बहुत बढ़िया, कहाँ है खुर्जा? ये रहा, ये खुर्जा कहाँ पड़ता है? बुलंदशहर में पड़ता है सर जी, आप बुलंदशहर कर देना। अब रेड मिट्टी के बर्तन, चलो लाल मिट्टी के बर्तन आपको बताना है। लाल मिट्टी के बर्तन कौन सी मिट्टी की बात होगी? हाँ सही है, लाल मिट्टी के बर्तन यदि मुझसे पूछे जाएंगे तो बर्तन ऐसे भी लिख दूंगा या ऊपर को भी रह उड़ा दूंगा। लाल मिट्टी के बर्तनों के लिए उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद होगा? तो हम बताएंगे सर जी चुनार कर देना, और वो चुनार कहाँ? मिर्जापुर में अवस्थित होगा।
ठीक है ना। तो ये आप बताएंगे सर जी चुनार कर देना, और चुनार कहाँ अवस्थित होगा? तो आप बताएंगे मिर्जापुर में होगा सर जी। ये कहाँ होगा? तो मिर्जापुर आपको बताना होगा। ऐसा क्वेश्चन माड़ा सा आपके सामने एक बार में कर देंगे। उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वप्रथम सोलर ऊर्जा संयंत्र प्रारंभ किया गया? अब देखेंगे बात होगी टक्कर की, और मैं आशा करूंगा कि इस टक्कर को आप संभालें और बताएं, जल्दी से बताएंगे। चलो जी जल्दी से बताएंगे। कह रहे हैं सर डी कर दो, डी कर दूं। उत्तर प्रदेश में किस जिले में सर्वप्रथम सोलर ऊर्जा संयंत्र प्रारंभ किया गया? आप बताएंगे सर जी अलीगढ़ में। कहां किया गया? अलीगढ़ के हरदुआगंज में। किसी और को ना बताना, ठीक है ना। कहां? अलीगढ़ का जो होगा हरदुआगंज, इस तरीके से मैं लिखूं अलीगढ़ के हरदुआगंज में मेरे प्यारो, अलीगढ़ के हरदुआगंज में। और कितना? 660 मेगावाट का। कितने मेगावाट का ये सोलर ऊर्जा संयंत्र होगा? 660 मेगावाट का होगा। अलीगढ़ के हरदुआगंज में होगा। वो अलीगढ़ जिसका नाम सर जी हरिगढ़ होगा। अब क्या होगा? हरिगढ़ होगा। पूछा जाएगा वो अलीगढ़ होगा सर जी, जिसे ताला नगरी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। क्या? तो आप बताएंगे सर जी ताला नगरी कौन सी नगरी, ये तो सभी को पता होगा। ताला नगरी आप बता देना, इसे जाना जाता है। और भगवान रामचंद्र जी के जो भव्य मंदिर में जो ताला जो गया है वो कहाँ का? अलीगढ़ का होगा। चरण स्पष्ट। अच्छा ठीक है, तो ये आप बताएंगे हरदुआगंज करेंगे। उत्तर प्रदेश में वैकल्पिक ऊर्जा के विकास के लिए वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान की स्थापना की गई है, ये भी आप सभी को बताना है। क्वेश्चन बड़ा धीमी गति से आपके साथ पहुंचता हुआ और साझा होता हुआ ये क्वेश्चन क्या होगा सर जी? उत्तर प्रदेश में वैकल्पिक ऊर्जा के विकास के लिए वै-, वैकल्पिक ऊर्जा संस्थान की मतलब विकास संस्थान की स्थापना कब की गई बताना? 1982 में, 83, 86 या 87। इधर इंग्लिश वाले भी आ जाएंगे और मुझे बताएंगे चुप्पदेसी सर जी आप मेरा तो ठीक है ना सी सी सब कर रहे हैं, लेकिन भाई साहब इसका ठीक है ना, इसका जो राइट होगा उन्नीस सौ तिरासी होगा। लविश जी बहुत बढ़िया, ठीक है ठीक है, चलो तो आप उन्नीस सौ तिरासी कर देना, इसका तो उन्नीस सौ तिरासी कर देना। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में वह कौन सा एकमात्र क्षेत्र है जहां तांबा पाया जाता है? जल्दी से बताओ, उत्तर प्रदेश का एकमात्र वह कौन सा क्षेत्र है जो जहां तांबा पाया जाता है? चलो बहुत बढ़िया, यू का बांध लिख दिया, ठीक है, <laughs> बांधा कर देना, ठीक है भैया, जो है बांधा कर देना, ठीक है, चलो कोई बात ना, माफ करो इसे टाइपिस्ट भैया को। उत्तर प्रदेश में वो कौन सा क्षेत्र है, एकमात्र क्षेत्र है जहां तांबा पाया जाता है? तो ये आपको बताना है बहुत बढ़िया तरीके से। तो आप बताएंगे सर जी ललितपुर कर दूं? कर दो, ललितपुर एकदम राइट कर दो। तो उत्तर प्रदेश का एकमात्र वह कौन सा क्षेत्र है जहां तांबा पाया जाता है? तो बता देना सर जी ललितपुर करेंगे। बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन है ना। चलो इसी के साथ आगे बढ़ूं, बढ़ो सर। चलो मथुरा, डिगबोई और पानीपत में जो परिसंस्करण शालाएं हैं ये किसके द्वारा स्थापित की गई हैं? ये भी आप सभी को जवाब देना है। और हीरा बांधा कर देना सर जी, आज गुरुजी लगता है बोलन में ये क्या कह रहे हैं, अच्छा नमो न बहन नहीं, ठीक है चलो। तो मथुरा, डिगबोई और पानीपत में परिसंस्करण शालाएं किसके द्वारा स्थापित की गई है? भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड द्वारा, मद्रास रिफाइनरीज लिमिटेड के क्रूड जो है डिस्टिलेशन यूनिट द्वारा, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड द्वारा, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा। ठीक है भाई, आज के बाद फिर मैं तुम्हें मिलूंगा नौ दस तारीख को, ठीक है। तो इस मारे जो है कर लो भैया, ये समय है, ये चला जाएगा, फूल सूल तो रह जाएंगे हैं इसके, ठीक है। तो बताएंगे सर इसका जो राइट होगा वो होगा C, Indian Oil Corporation Limited आपको बताना है। चलो, अगरिया, बेगा तथा भुइया अनुसूचित जनजातियां उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में से किसमें मुख्यतः निवास करती हैं? ऐसा क्वेश्चन यदि गलत होगा तो भाई साहब हम ही गलत होगे। जल्दी से बताना है क्या होगा सर जी। अगरिया, बेगा तथा भुइया अनुसूचित जनजातियां उत्तर प्रदेश के, ठीक है ना। चलो बहुत बढ़िया, तो बताएंगे किस जनपद में पाई जाती है? अंबेडकर नगर, जालौन, सोनभद्र या ललितपुर? आप बताएंगे सर जी सोनभद्र होगा। इसलिए ही तो इसे उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जनपद कहा जाता है। सबसे ज्यादा यदि मैं बात करूं सर जी, सबसे ज्यादा अनुसूचित जनजाति, सबसे ज्यादा कौन सी जनजाति की बात है, तो सबसे ज्यादा अनुसूचित जनजाति कौन से जनपद में पाई जाती है? तो आपको बताना होगा सर जी सोनभद्र में पाई जाती है, ठीक है।
मैं बोलूं भैया <laughs> एक से, अच्छा चलो ठीक है। तो आपको बताना है सबसे ज्यादा अनुसूचित जाति की बात होगी तो आप बताएंगे सर जी सोनभद्र होगा, ठीक है। चलो कहाँ गए, यहीं हैं भैया, आपके सामने हैं, गुरुजी आए हैं मिलने आपसे, ठीक है ना। राहुल तेवतिया सर, अब कुछ बच्चे कहें गुरुजी तुम्हारे बड़े भैया हैं, अब देख लो हमारी शक्ल मिले ना मिलती है। <laughs> गुरुजी आ जाओ।
प्यारे दोस्त नमस्कार। तो बहुत सारे बच्चे जानते भी होंगे, बहुत सारे बच्चे नहीं भी जानते होंगे, ठीक है, क्योंकि ये पीसीएस सिविल सर्विसेज वाला हम लोगों का चैनल है, तो इस पे बहुत सारे बच्चे अभी नहीं जानते होंगे। तो बस मेरा मन किया एक बार आने का। सुबह से आप लोगों के साथ सर मेहनत कर रहे हैं, एकदम ज़बरदस्त मेहनत कर रहे हैं और वास्तव में इस क्लास के लिए पिछले काफ़ी टाइम से जुटे हुए थे और क्लासेस का बर्डन भी था, उनके साथ साथ इस क्लास को तैयार किया और क्लास को तैयार ही नहीं किया, क्लास को एक ज़बरदस्त तरीके से तैयार किया। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, अभी एग्ज़ाम होने में टाइम है, लेकिन मुझे इतना यकीन है कि ये क्लास आपके लिए रामबाण साबित हो रही होगी। चाहे वो यूपी पुलिस का बच्चा यहाँ पे देख रहा हो, चाहे वो किसी अन्य एग्ज़ाम का बच्चा देख रहा हो, ये क्लास जो है हर किसी एग्ज़ाम के लिए रामबाण साबित होगी और मेहनत आप लोगों को सर की दिख ही रही होगी। तो बच्चे आपका भी बहुत बहुत समर्थन के लिए बहुत सारा धन्यवाद, क्योंकि आप भी लगातार बने हुए हो। जितनी सुबह स्ट्रेंथ थी लगभग लगभग उतनी ही स्ट्रेंथ है, तो आप उस हिम्मत उस जोश के साथ अभी भी बने हुए हो, तो उसके लिए थैंक यू। और सर का तो विशेष थैंक यू है ही। ठीक है दोस्त, चलो।
चलो भाई ठीक है, हाँ जुड़ जाएंगे सभी। सर जी आप पुलिस की क्लास नहीं है क्या? अरे पुलिस ठीक है, पहले चलो यहाँ आ जाओ, सबके लिए होगी, ठीक है। अगर यह वेगा ये वगैरह हो गई तो अब इसी के साथ अगला होगा क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किस संस्थान का मिशन भूमि संसाधनों के स्वास्थ्य और उत्पादकता को एक स्थायी तरीके से संबंधित करना और सभी संभावित खेती योग्य भूमि की रक्षा, पुनर्वास और पुनः उत्पन्न करना था? ठीक है, किस संस्थान का ये मिशन था मेरे प्यारो? बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन आपके सामने और बताना है। हाँ पहले अधिकारी बनो, ठीक है। चलो तो बताना है निम्नलिखित में से किस संस्थान का मिशन भूमि संसाधनों के स्वास्थ्य और उत्पादकता को एक स्थायी तरीके से संबंधित करना और सभी संभावित खेती योग्य भूमि की रक्षा, पुनर्वास और पुनः उत्पन्न करना था। तो सर जी इसका ऑप्शन आपको बताना होगा, ठीक है। और बता रहे हैं सर जी आप जो है कर देना ए राइट। कौन सा होगा? ए, उत्तर प्रदेश भूमि सुधार अधिनियम। मेरे प्यारो उत्तर प्रदेश भूमि सुधार अधिनियम बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है और बताया आपने तो इसी के साथ और बेहतरीन बना दिया। उत्तर प्रदेश में किस स्थल को रामसर स्थल के रूप में नामित किया गया है? नामित किया गया है, नामित नहीं किया गया होना चाहिए। उत्तर प्रदेश में किस स्थल को रामसर स्थल के रूप में नामित नहीं किया गया, ये होना चाहिए भाई। ये यहां लिख देंगे नहीं किया गया, अभी ऐसे करेंगे ना, नहीं किया गया। अब बताना है, ठीक है, नहीं किया गया है। रोवा पीटा मचाओ मत ना कोई सा भी यहाँ जी आ जाओ, ठीक है ना। दो सौ पैंतीसवां क्वेश्चन होगा और बताना है, ठीक है ना। यदि कोई दिक्कत हो तो भैया प्रत्यक्ष बताओ, इस तरीके से मेरा दिल बहुत कमजोर है, मैं भी रोल लगूंगा फिर आपको बताओ, ठीक है। तो ये बताना है जल्दी से, तो क्वेश्चन आएगा नहीं लगा देना है, ठीक है। ये बताना है कौन सा होगा, पार्वती अरंगा होगा, सुर सरोवर, सुरहाताल या ऊपरी गंगा नदी। रामसर स्थल की बात होगी, ठीक है ना। यदि रामसर स्थल की बात है तो मेरे प्यारो उत्तर प्रदेश में कितने हैं, तो ये तो सभी को पता है सर जी दस हैं। उत्तर प्रदेश में रामसर स्थलों की संख्या, उत्तर प्रदेश में मेरे प्यारो रामसर स्थल यदि मुझसे पूछा जाएगा उत्तर प्रदेश में रामसर स्थलों की संख्या तो कितनी है, दस, और इनमें से नहीं है तो सुरहा ताल आपको बताना होगा। कौन सा सर जी? सुरहा ताल आप बताएंगे बढ़िया तरीके से, और क्वेश्चन आएगा तो निश्चित तौर पर आपको बताना होगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन बाकी है।
ग्रामीण क्षेत्रों की अर्थव्यवस्था और बुनियादी ढांचे को मजबूत करने के लिए 2021 में निम्नलिखित में से कौन सी योजना शुरू की गई थी, ये बताना है। 236 क्वेश्चन आपके सामने आया और बताना है, ठीक है ना। चलो तो क्या है, ग्रामीण क्षेत्रों की अर्थव्यवस्था और बुनियादी ढांचे को मजबूत करने के लिए 2021 में मेरे प्यारों निम्नलिखित में से कौन सी योजना शुरू की गई थी? क्या उत्तर प्रदेश मातृभूमि योजना, उत्तर प्रदेश सहभागिता योजना, उत्तर प्रदेश संत रविदास शिक्षा सहायता योजना या इनमें से कोई नहीं? ये आपको बताना है। क्वेश्चन बड़ा सुंदर सा होगा, ठीक है, बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन होगा, तो जवाब तो आपको देना होगा और मैं आशा करूंगा जवाब सभी के सभी देंगे। चलो ठीक है, ए कह रहे हैं सर जी, कोई बी कह रहा है, कोई सी कह रहा है। ग्रामीण क्षेत्रों की अर्थव्यवस्था की बात है तो सर जी उत्तर प्रदेश मातृभूमि योजना, सीधा सीधा सा ही तो लिख रहा है, तो इसका होगा ए राइट एकदम, ठीक है। कौन सा होगा? ए राइट होगा। चलो निम्नलिखित में से कौन सी योजना पंचायती राज मंत्रालय द्वारा गांवों की आबादी के सर्वेक्षण और ग्राम क्षेत्रों में उन्नत प्रौद्योगिकी के साथ मानचित्रण के लिए है? भाई साहब बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है। क्या स्वामित्र योजना, इसे मैं स्वामित्र बोल दूं, स्वामित्र इस तरीके से ही तो होगा, ठीक है ना। स्वामित्र योजना होगा, ई मित्रा होगा या स्वामित्व होगा, ठीक है ना। कौन सा होगा सर जी? या स्वामित्व योजना होगा, ये स्वामित्र है, ये स्वामित्व है, या ई सर्वे होगा, कौन सा होगा? क्वेश्चन का जवाब तो आपको देना होगा, ठीक है। पीडीएफ मिल जाएगी आपको कहां पर, फ्री जो पीडीएफ फोल्डर जो है उसमें मिल जाएगी। बार बार कॉपी पेस्ट मत करो, क्वेश्चन पर जवाब दो, ठीक है। चलो एडिटर भैया मैं बताऊं, कोई नहीं सुनने वाला, बस अपनी बात पर अड़े रहे, अड़े हैं। अच्छा क्या ना सुन रहे, कैसे कोई मामला जमीनी विवाद चल गया क्या? अच्छा चलो ठीक है, ये बताना है तो आप बताएंगे स्वामित्व योजना। तो आप स्वामित्र, ई मित्र या कौन सा है स्वामित्व, तो आपको बताना है सर जी जो पंचायती राज मंत्रालय द्वारा गांवों की आबादी के सर्वेक्षण और ग्राम क्षेत्रों में उन्नत प्रौद्योगिकी के साथ मानचित्रण के लिए है स्वामित्व, आपको बताना है। चलो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, कन्या विद्याधन योजना के तहत आर्थिक रूप से कमजोर परिवारों की लड़कियां जो हाई स्कूल इंटरमीडिएट पास हैं को उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए एक मुश्त राशि प्रदान की जाएगी। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है भाई साहब, और इसका जवाब अब के तो स्पीड के साथ दे देते हैं, ठीक है। तो सर जी तीस हजार कर दो, तीस हजार मिलेंगे तो सही, ठीक है ना।
मम्मी कहेगी कम से कम बीए का तो फॉर्म डाल ही दे, तीस हजार तो मिल ही जाएंगे, फोन सोन आ जाएगा और क्या है। तो कन्या विद्याधन योजना के तहत आर्थिक रूप से कमजोर परिवारों की जो लड़कियां हैं उन्हें कितने भाई साहब तीस हजार रुपया एक मुश्त दिए जाएंगे, ठीक है। तो कितने तीस हजार रुपया मिलेंगे ये आपको बताना है, ठीक है। और आपने बताया तो इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर आया। क्या अच्छा नदियों की बात है सर, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, ये भी हम बताएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, जल्दी से बताना है। कुरुलुंग राजवंशी तीस हजार रुपया लॉक करके चाबी दिखो और यहाँ आ जाओ, ठीक है ना। तो ये बताना है जल्दी से, मतलब कि कौन सा सुमेलित नहीं है। बिठूर क्या गंगा नदी के किनारे है सर? ये तो राइट है। गोरखपुर राप्ती नदी के किनारे है सर, ये भी राइट है। जौनपुर सर जी, जौनपुर सई नदी के किनारे नहीं है, ये तो आपने गोमती नदी बताया था मेरे प्यारों। कौन सी नदी की बात होगी सर जी? ये आपने तो गोमती नदी बताया था और कौशाम्बी यमुना नदी के किनारे, ये तो सही है। लेकिन यदि मैं बात करूं सर जी, प्रतापगढ़ सई नदी के किनारे अवस्थित होगा वो आंवला नगरी जिसका नाम होगा सर प्रतापगढ़। पूछा जाता है सर जी प्रतापगढ़ कौन सी नदी के किनारे, तब मैं तो सही बताऊंगा, ठीक है ना। तब क्या बताना है, सही नदी आपको बताना होगा, क्वेश्चन आएगा तो बनाना तो होगा, ठीक है। चलो एक बता दो मुझे, मुरादाबाद वो पीतल नगरी जो अपने कलाकृति के लिए, पीतल बर्तनों की कलाकृति के लिए विश्वविख्यात है विश्व के नक्शे पर। जब पीतल बर्तनों की बात आती है तो मुरादाबाद का नाम एकदम जहन में घूम जाता है। ये कौन सी नदी के किनारे होगा सर, ये हमें तो बताना है और हम बताएंगे। सोनभद्र आपको बताना है सर जी, जब सिंगरौली वो कोयला क्षेत्र जब आता है तो आपको एकदम पता पड़ता है सोनभद्र जाएंगे, मुरादाबाद की बात होगी तो राम गंगा लगाएंगे। कौन सी गंगा सर जी मैं बताऊं? हाँ, राम गंगा नदी के बाद मतलब कि नदी के किनारे सोनभद्र आपका सोन नदी, इस तरीके से आपको बताना होगा। बांदा केन नदी के किनारे होगा। यदि क्वेश्चन आएगा इस तरीके का आपको बताना होगा। आता है क्वेश्चन, आएगा तो बताएंगे भी जरूर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तो तीस हजार होगा। चलो बहुत बढ़िया, उत्तर प्रदेश ये अभी जस्ट अभी करवाया है एक सेकंड पहले ही। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा समाजवादी पेंशन योजना कब स्टार्ट की गई? तो समाजवादी पेंशन योजना की बात है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा समाजवादी पेंशन योजना कब प्रारंभ की गई? जनवरी 2014, मार्च 13, जनवरी 2015, जनवरी 2014। वैसे तो समाजवादी पेंशन शब्द लगा हुआ है तो मेरे अकॉर्डिंग तो एक क्वेश्चन बनेगा ही नहीं, किसी भी हालत में नहीं आएगा, ठीक है ना। तो यदि पूछा जाएगा तो आप जनवरी 2014 बता देना। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा समाजवादी पेंशन योजना जनवरी 2014 करेंगे, ठीक है। तो क्या बताएंगे सर जी? जनवरी 2014 आपको बताएंगे। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना, बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना आरंभ कब हुआ था, हुई थी, ठीक है ना, हुई थी कर देना। उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना कब आरंभ हुई? 18 जून 2000 को, 18 जून 2001 को, 18 जून 2002 या 18 जून 2003। इसका जवाब भी आप सभी को देना होगा, ठीक है ना। चलो बहुत बढ़िया तरीके से जो है जवाब दे रहे हैं सर जी। क्या होगा? उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना की बात होगी तो 18 जून 2001 लगाएंगे। क्या बताएंगे सर? 18 जून 2001 बता देना। और ठीक है, तो जल्दी से आपने बताया। इसी के साथ अगला क्वेश्चन, ब्रांड उत्तर प्रदेश सृजन के लिए उत्तर प्रदेश पर्यटन द्वारा किस उपागम को अपनाया गया है? कौन पहले बताएगा भाई? सटीक जानकारी आपको यहाँ देनी होगी, ठीक है ना। क्या क्वेश्चन है? ब्रांड उत्तर प्रदेश सृजन के लिए उत्तर प्रदेश पर्यटन द्वारा उपागम, किस उपागम को अपनाया गया है? अब बताना होगा। ऊपर से नीचे की ओर उपागम यदि पर्यटन की बात है, नीचे से ऊपर सांस्कृतिक उपागम या समग्रता उपागम। अब देखेंगे कौन स्पीड के साथ यहाँ पर जवाब देगा। जवाब तो देना होगा क्योंकि क्वेश्चन बड़ा इंपोर्टेंट होगा, ठीक है। तो बता रहे हैं सर जी, हम बताएंगे, सी लॉक कर देना, गलत ना हो जाए, ठीक है ना। और सी लॉक करके ताली और जो है दुबका दी है आपने, ठीक है ना। अग्रता, तो इसका जो राइट जो बनता है वो नीचे से ऊपर की ओर उपागमता की तरफ जाएगा। और आज ही की उत्तर प्रदेश में पर्यटन को, यदि पर्यटन को उद्योग के दर्जे की बात आएगी तो मेरे लाडलो 1998 करना होगा। ये क्वेश्चन पूछा जाता है। चलो अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश आई गया क्वेश्चन। उत्तर प्रदेश में पर्यटन विकास निगम की स्थापना हुई थी, Uttar Pradesh tourism development corporation was established, तो ये आपको बताना है। बड़ा बेहतरीन सा क्वेश्चन। उत्तर प्रदेश में पर्यटन विकास निगम की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर, चौहत्तर, नवासी या 2001, क्वेश्चन आपको बताना होगा। और मैं आशा करूंगा कि सभी के सभी जवाब देंगे भाई, सभी को जवाब देना है। और देखेंगे वो कौन सा योद्धा होगा जो सबसे पहले जवाब मुझे देगा। सर जी मैं दूंगा।
ठीक है, बताओ तो 1974 कर दो सर जी, कौन सा होगा? 1974 होगा। और 1972 में क्या होता है? उत्तर प्रदेश पर्यटन निदेशालय की स्थापना होती है, ये भी होगा तो आप बताना उत्तर प्रदेश सर जी, उत्तर प्रदेश पर्यटन निदेशालय की स्थापना, <coughs> उत्तर प्रदेश पर्यटन निदेशालय की स्थापना की यदि बात होगी तो सर जी आप 1972 लगा देना। और आ जाए कि उत्तर प्रदेश में पर्यटन को उद्योग का दर्जा कब दिया गया, ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, पर्यटन को उद्योग का दर्जा। मेरे प्यारो उत्तर प्रदेश में पर्यटन को उद्योग का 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 करेंगे वही, उत्तर प्रदेश में पर्यटन को उद्योग का दर्जा तब बताएंगे सर 1998 कर देना, क्या 1998 कर देना। यहां तक राइट है, आज्ञा है तो आगे चलूं? चलो जी बहुत बढ़िया। तो इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में स्थित काशी एक प्रसिद्ध भारतीय तीर्थ केंद्र है, यह निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर स्थित है? ये सभी को पता है, ठीक है ना। गुरुजी को कुछ <laughs> नहीं, अच्छा अब देख लो भैया कितनी चिंता है बच्चे इनको मेरी, ठीक है बहुत बढ़िया। चलो तो ये बताना है क्या होगा, उत्तर प्रदेश में स्थित काशी एक प्रसिद्ध भारतीय तीर्थ केंद्र है, निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर स्थित है? गोमती, सरयू, यमुना या गंगा? जवाब आपको देना है बड़े बेहतरीन तरीके से। चलो भाई जल्दी से बताएंगे सर, गंगा कर देंगे। बहुत बढ़िया मेरे प्यारों। अब एक छोटा सा क्वेश्चन मुझे बताओ, बौद्ध एवं जैनियों का तीर्थ स्थल कहा जाने वाला वो कौशाम्बी, जो कभी वत्स की राजधानी हुआ करता था, तो कौशाम्बी कौन सी नदी के किनारे? अभी थोड़ी देर पहले ही तो क्वेश्चन था, कौशाम्बी किस नदी के किनारे अवस्थित है, ये आप ही को बताना होगा सर। ऐसे कौशाम्बी की बात कर रहे हो तो मैं तो एक बार में ही बता दूंगा। चलो कौशाम्बी बताएंगे, ठीक है ना, कौशाम्बी आपको बताना है। एक सर जी मुझसे यदि पूछा जाएगा सुल्तानपुर, चलो मैं सुल्तानपुर को भी यहीं पर रख दूं, तो सुल्तानपुर कौन सी नदी के किनारे? हमीरपुर की बात होगी सर जी, हमीरपुर भी आप ही बता देना, हमीरपुर कौन सी नदी के किनारे अवस्थित होगा? चलो तो आज जवाब तो इनका ही देना होगा। कौशाम्बी मेरे प्यारों किसकी बात है सर? कौशाम्बी की बात है और देखेंगे कौन स्पीड के साथ जवाब देगा। तो कौशाम्बी यमुना नदी करेंगे सर, पहले तो यमुना नदी कर देंगे और सुल्तानपुर की बात होगी सर जी, आप गोमती नदी कर देना। कौन सी? गोमती। हमीरपुर की बात होगी तो हमीरपुर की यदि मैं बात करूं, मंदाकिनी नदी। कौन सी नदी सर जी? हमीरपुर, जो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना के तहत जिसे जूती के लिए मान्यता प्रदान की गई, वो हमीरपुर मेरे प्यारों आप बता देना मंदाकिनी नदी के किनारे अवस्थित है। आता है क्वेश्चन, आएगा तो आप बताएंगे निश्चित तौर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में यूपी पर्यटन द्वारा बुंदेलखंड सर्किट में निम्न में से कौन से गंतव्य शामिल हैं? मैंने बताया रामायण सर्किट होगा, ठीक है ना, मथुरा सर्किट हो गया, और जी के बुद्धिस्ट या बौद्ध सर्किट, वो सर्किट है जो कभी गौतम बुद्ध के जनपद से संबंधित रहे। जैसे मैं रामायण की बात करूंगा तो अयोध्या, चित्रकूट, ये जो है मतलब इसमें वो मतलब दार्शनिक स्थल जो मतलब भगवान रामचंद्र के जीवन से संबंधित रहे हैं, ऐसी अलग अलग सर्किट बनाए हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन बुंदेलखंड की बात होगी, अयोध्या तो भाई जब बुंदेलखंड है भाई ये तो कट्टस हो गया, प्रयागराज तो आएगा ही ना, चित्रकूट, पंचवटी, किंजर, विठूर करेंगे इसे, ये भी गलत होगा। विठूर, चित्रकूट, झांसी, कालिंजर और महोबा। एक अब जब जैसे ही मैं जाऊं बुंदेलखंड की तरफ तो मुझे चित्रकूट, झांसी, कालिंजर जो बांदा में पड़ता है किला है ना, महोबा, ये सभी दिखाई देंगे, और बिठूर कानपुर में। तो इसलिए भाई साहब आप बुंदेलखंड सर्किट तो डी लगा देंगे। कौन सा? डी लगा देंगे। और इन्हें एक बार जैसे पूछी जाएगी कृष्ण सर्किट, तो जैसे जो है मथुरा हो गया आपका, बरसाना हो गया, नंदगाम हो गया, गोकुल हो गया, वृंदावन हो गया, ये जो मतलब कि भगवान श्री कृष्ण के जन्म से संबंधित जो वो दार्शनिक स्थल या पर्यटन जो भी हैं उन्हें जोड़ने के लिए तो आप बता देना इस तरीके से। राष्ट्रीय चैम्बर ऑफ उद्योग एवं वाणिज्य उत्तर प्रदेश स्थित है, ये भी जवाब आप ही को देना होगा। जवाब देंगे, सभी देंगे जवाब सर जी। चलो बहुत बढ़िया, तो बताना होगा क्या राष्ट्रीय चैम्बर ऑफ उद्योग वाणिज्य उत्तर प्रदेश में स्थित है? कानपुर, लखनऊ, आगरा या प्रयागराज? स्पीड के साथ मेरे प्यारों आपके सामने क्वेश्चन, और मैं आशा करूंगा कि आप इसका जवाब भी मुझे देंगे। जवाब तो देना होगा और देखेंगे कौन पहले इसका जवाब मुझे देगा। चलो बहुत बढ़िया, तो यहाँ बताते हुए सर जी राष्ट्रीय चैम्बर ऑफ उद्योग एवं वाणिज्य उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो सर जी जब वाणिज्य की बात होगी तो मैं तो कानपुर की तरफ जाऊंगा। वो कानपुर सभी को पता होगा जहां गंगा सबसे ज्यादा प्रदूषित हो जाती है। कई बार मैंने आपको बता दिया, राष्ट्रीय राजमार्गों की राजधानी है, ठीक है ना, तो चौराहा, ठीक है, चर्मोद्योग की राजधानी है, विठुर ब्रह्मव्रत यही कानपुर में अवस्थित होगा। ये सारी चीजें आपको मैंने बता दी हैं, आपने भी की थी बहुत बढ़िया तरीके से। देवदरी एवं राजदरी जलप्रपात निम्नलिखित में से किस स्थान पर अवस्थित है? ये तो नया क्वेश्चन है, ठीक है ना। कौन सा होगा सर जी? देवदरी एवं राजदरी जलप्रपात निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? मिर्जापुर, सोनभद्र, चंदौली या कासगंज? जल्दी से सभी को जवाब देना होगा। अब देखेंगे, टक्कर की बात है ना, अब इस टक्कर को कौन संभालता है। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने, देवदरी एवं राजदरी जलप्रपात सर जी हम बताएंगे। बी सोनभद्र कर दूं, और कुछ कह रहे हैं चंदौली कर देना। अब भाई साहब यहाँ ये जो है संशय में मामला जो है फंसता हुआ, और कई मतलब कि अब पता ही ना बढ़ रही, ठीक है ना, कोई डी कह रहा है और कोई कुछ कह रहा है, तो इसका जो राइट होगा वो होगा चंदौली में। एक चंदौली में मेरे प्यारो चंद्र प्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य, सभी को पता होगा सर जी, उन्नीस सौ सत्तावन में स्टेब्लिश होता है चंद्र प्रभा। ये आप बताएंगे सर जी कौन सा चंद्र प्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य, इस तरीके से लिख देना चंद्र प्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य। बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन होगा। और इसी वन्य जीव अभ्यारण्य में सर जी राजदरी और देवदरी जलप्रपात अवस्थित होंगे, ठीक है। ठीक है, जल्दी से बताएंगे भाई। और बता रहे हैं सर, ठीक है ना, हाँ, चंदौली चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य में अभी मैंने एक और बताया था सर जी, ककरावल जलप्रपात अभी हाल ही में चर्चा में रहा, जो उत्तर प्रदेश के ललितपुर जनपद में अवस्थित है। तो ये आप बताएंगे चंदौली में कर देंगे, ठीक है। इसी जलप्रपात वगैरह में जो है पक्षी जो भी है वे पशु वगैरह पानी पीते हैं, ये आपको बताना है, ठीक है। चलो, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा योजना आयोग का गठन कब किया गया? ठीक है, बहुत सुंदर क्वेश्चन। उत्तर प्रदेश राज्य सरकार द्वारा राज्य योजना आयोग का गठन उन्नीस सौ अड़सठ, उनहत्तर, सत्तर या इकहत्तर। इधर इंग्लिश वाले भी आ जाएंगे और मुझे एक बार जल्दी से बताएंगे कि भैया क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर पहुंच गया। बड़ा बेहतरीन सा क्वेश्चन है और आशा करूंगा कि आप सभी के सभी इसका जवाब देंगे। जल्दी से जवाब सभी को देना है। आ, बहुत बढ़िया, तो बी बी सभी का बताते हुए।
चलो भाई जल्दी से बताओ, कि बता रहे हैं सर उन्नीस सौ उनहत्तर कर देना। कौन सा? उन्नीस सौ उनहत्तर कर देना ना भाई, उन्नीस सौ इकहत्तर करूंगा मैं। कौन सा करूंगा? उन्नीस सौ इकहत्तर करूंगा। राइट तो उन्नीस सौ इकहत्तर होगा, ठीक है। चलो तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार द्वारा राज्य योजना आयोग का गठन कब किया गया? तो उन्नीस सौ इकहत्तर आपको करना है बहुत बढ़िया तरीके से। चलो तो डी सभी ने बताया। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन बोर्ड पर आया। कन्या विद्याधन योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किस कक्षा में उत्तीर्ण होने पर प्रोत्साहन हेतु धनराशि दी जाती है और कितने दी जाएगी? तीस हजार रुपये दिए जाएंगे पूरे, ठीक है ना, पूरे के पूरे तीस हजार रुपया एक मुश्त होकर किस्त दी जाएगी। और वो कौन सी परीक्षा आपको पास करनी पड़ेगी? तो आपको करनी पड़ेगी भैया इंटर, ठीक है ना। तो बारहवीं कक्षा पास करोगे और आगे की पढ़ाई जब करनी स्टार्ट करोगे तो राज्य सरकार के द्वारा कन्या विद्याधन योजना के तहत मेरे प्यारों तीस हजार रुपया प्रदान किए जाएंगे। तो ट्वेल्थ आपको पास करनी है और तीस हजार रुपए का इनाम आपको पाना है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना कब लागू की गई? भाई बड़ा सुंदर क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश में यदि किसान बही योजना की बात होगी, उत्तर प्रदेश में, हाँ उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना की बात है तो ये क्वेश्चन आएगा और आप सभी को बताना होगा। इसमें कर दियो, उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना की बात होगी तो आप बताएंगे सर उन्नीस सौ बानवे कर दूं, कर दो उन्नीस सौ बानवे, ऐसा ही तो क्वेश्चन आएगा। और आज ही उत्तर प्रदेश में प्रथम चकबंदी तो उन्नीस सौ चौवन आप बताएंगे, आपने पढ़ा भी होगा, उन्नीस सौ बानवे इसका एकदम राइट होगा। दक्षिणी उत्तर प्रदेश का औरैया जिला प्रमुख रूप से डॉट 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 उत्पादक है। दक्षिणी उत्तर प्रदेश का औरैया, हाँ सर जी वो औरैया होगा मेरे प्यारों, जहां पर प्रदेश का पहला, ठीक है ना, सारस केंद्र या कंजर्वेशन बोल दूं ना, उत्तर प्रदेश का पहला सारस, सारस जो उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी है, सारस कंजर्वेशन केंद्र जो है अवस्थित किया गया है, तो आप सारस केंद्र समझ जाना, ठीक है ना। तो दक्षिणी उत्तर प्रदेश का औरैया जिला प्रमुख रूप से, तो भाई साहब यहाँ आपका एकदम स्पीड के साथ जवाब आया। सर जी देसी घी क्यों ना कर देते, चलो देसी घी कर देंगे।
बहुत बढ़िया। हींग की बात होगी सर जी, आप हाथरस कर देना। हाथरस हींग व गुलाल के लिए जाना जाता है, सभी को पता होगा। गुड़ तो सर जी आप अयोध्या चले जाना, मुजफ्फरनगर भी जाएंगे। हाँ, अब एक बात बताओ मुझे, लखीमपुर खीरी बता दो। चलो, इसे ओडीओपी योजना के तहत, ओडीओपी योजना के तहत मेरे प्यारों लखीमपुर इस तरीके से लिखना है। लखीमपुर खीरी को किसके लिए मान्यता प्रदान की गई है? जवाब आपका होगा, सवाल तुम्हारा हो गया, लखीमपुर खीरी की बात है। और मैं आशा करूंगा कि बांसुरी ना होगा, ठीक है ना, बांसुरी तो पीलीभीत होगा, ठीक है, वो तो ठीक है। लखीमपुर खीरी बताना है, ये बताएंगे कौन स्पीड के साथ बताएगा लखीमपुर खीरी, ठीक है। लखीमपुर खीरी है तो जनजातीय शिल्प के लिए मेरे प्यारो, ठीक है ना, किसके लिए तो हम बताएंगे सर जी, जनजातीय शिल्प के लिए। ये आप ही बताना बढ़िया तरीके से। लखीमपुर खीरी की बात होगी तो सर मैं बताऊं, जनजातीय जो है शिल्प के लिए। बहुत सुंदर सा क्वेश्चन। इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर दो सौ तिरपन, चलो भाई ठीक है, दो सौ तिरपनवा क्वेश्चन होगा। प्राकृतिक रूप से उगने वाली बहुवर्षीय घास जिसे स्थानीय बोली में डॉट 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 है, अच्छा, के रूप में जाना जाता है। अमेठी जिले के तराई क्षेत्र में पाई जाती है। स्थानीय लोग इस घास से कई प्रकार के सजावटी सामान और घरेलू उत्पाद बनाते हैं जिन्हें मूंज उत्पाद कहा जाता है। तो ये बताना है डॉट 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 में क्या आएगा। प्राकृतिक रूप से उगने वाली बहुवर्षीय घास जिसे स्थानीय बोली में मेरे प्यारो डॉट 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 आप ही को बताना क्या कहा जाता है। जवाब तो आना चाहिए सर जी, सरपत कहा जाता है। क्या कहा जाता है हम बताएंगे, सरपत है ना, सरबत नहीं होगा, सरपत कर देंगे। अमेठी, वो अमेठी जिसका जिला मुख्यालय गौरीगंज में अवस्थित है, मूंज उत्पाद के लिए जाना जाता है, ठीक है ना। कौन से उत्पाद की बात होगी? मूंज उत्पाद के लिए, तो ये आप बताएंगे बढ़िया तरीके से। प्रयागराज नाम सुना है आपने? हाँ, प्रयागराज का नाम तो सुना है सर जी। और जी के आपका कौन सा होगा सर? मैं बताऊं, सुल्तानपुर। और अमेठी, ये जो जनपद है ना तीन, इन जनपदों को मूंज उत्पाद के लिए मान्यता प्रदान की गई। कौन से उत्पाद की बात होगी? मूंज उत्पाद के लिए मान्यता प्रदान भी की गई है। चलो अगला क्वेश्चन।
उत्तर प्रदेश में नींबू प्रधानतः कहाँ उगाया जाता है? ये बता दो भाई साहब। नींबू अब ठंड का तो सीजन निकल जाएगा, गर्मी में भाई साहब नींबू पानी, ठीक है ना। तो अब देखेंगे नींबू की बात है तो बताएंगे सर जी उत्तर प्रदेश में नींबू प्रधानतः कहाँ उगाया जाता है? सुल्तानपुर और मेरठ में, फतेहपुर और प्रतापगढ़, लखनऊ और हरदोई, या इलाहाबाद और वाराणसी। ये बताना है वेयर इज द लेमन, ठीक है ना। तो बताएंगे इस भीड़ के साथ आपको बताना है। चलो बहुत बढ़िया, तो ये बता रहे हैं सर जी ए कर देना, कोई डी कह रहा है कोई बी कह रहा है, अब किसे सही मानूं सर? सही तो हम मानेंगे ना, सहारनपुर और मेरठ कर देना। उत्तर प्रदेश में नींबू की बात होगी सर, नींबू <clears throat> आपको बताना है ये कहाँ सहारनपुर और मेरठ में उगाया जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने है। और यदि जनपदों को छोड़ूं तो मैं बुंदेलखंड की तरफ जाऊं तो मुझे वहां भी नींबू मिलेंगे। और क्या मिलेगा सर जी आप बताएंगे? अदरक, ठीक है ना, अदरक होगी या अदरक होगी? अदरक, ठीक है ना, अदरक भी आप बता देना सर, ये तो बुंदेलखंड क्षेत्र में। हल्दी भी चलो साथ में जोड़ दो, हल्दी, ठीक है ना, ये भी बता देना, हल्दी का वो रंग है जो जिंदगी भर ना उतरेगा। तो हल्दी जाएंगे तो बुंदेलखंड की तरफ हम पहुंच जाएंगे। कौन सा होगा सर जी? बुंदेलखंड आपको बताना है। तो ये भी अदरक और हल्दी बुंदेलखंड में, और नींबू भी बुंदेलखंड में, लेकिन जनपद पूछे हैं यहाँ पर तो सहारनपुर और मेरठ आपको बताना है, ठीक है ना। चलो जी आ, अगला क्वेश्चन होगा, भारत के कुल गन्ना उत्पादन का कितना प्रतिशत उत्तर प्रदेश पैदा करता है? गन्ना की बात है मेरे प्यारो, जल्दी से बताना है और स्पीड के साथ बताएंगे। नमिता कुमारी, अनुपम दुबे, ज्योति, ठीक है ना। चलो जी लवकुश जी, सभी बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पर जुड़ते हुए और एक एक क्वेश्चन का बहुत बढ़िया तरीके से जवाब दे भी रहे हैं, और जवाब देना भी है भाई क्योंकि क्लास बहुत बेहतरीन है। उत्तर प्रदेश के कुल गन्ना उत्पादन का कितने प्रतिशत उत्तर प्रदेश, तो बताएंगे सर जी 25 से 40%। डी कर देना है, क्या करना है? डी करना है सर जी, डी कर देंगे। ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। और यदि मैं बात करूं किसकी, उत्तर प्रदेश में जो गन्ना होता है ना, वो गन्ना गंगा और यमुना तो आपका जो क्षेत्र है इसमें सबसे ज्यादा गन्ना की उत्पादकता होती है, सभी को पता भी होगा। तो आप बताएंगे सर जी 25 से 40%। अब गन्ना की बात, चीनी आ जाओ। चलो भारत की प्रथम चीनी मिल ये बताओ, भारत की यदि मैं बात करूं प्रथम चीनी मिल, बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है। भारत की प्रथम सर जी कौन सी मिल की बात होगी? चीनी मिल। कौन पहले बताएगा, कौन सा वो योद्धा होगा? भारत की प्रथम चीनी मिल आप ही को बतानी है, कहां पर स्थापित की गई? खतौली ना होगी सर जी, खतौली ना है, ठीक है। तो बता रहे हैं तो क्या बता रहे हैं सर जी? प्रतापपुर बता देना, प्रतापपुर, ठीक है ना, इस तरीके से लिखना है। देवरिया में पड़ता है। प्रतापपुर कहाँ पड़ता है सर? देवरिया में। और वर्ष 1903 में ये स्टेब्लिश की गई। भारत की प्रथम चीनी मिल यदि पूछी जाएगी तो 1903 में प्रतापपुर देवरिया मेरे प्यारों, और वर्ष 1903, <laughs> ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश राज्य में टिहरी बांध परियोजना, भाई वैसे तो मैं बात करूंगा ये भागीरथी नदी पर है, ठीक है ना। तो उत्तर प्रदेश राज्य में टिहरी बांध परियोजना किस देश के सहयोग से पूरी की गई? की गई बता देना, अब तो की गई है, तो ये सोवियत रूस के से थी, अब तो उत्तराखंड में चली गई है। तो आपको बताना है बहुत बढ़िया तरीके से सोवियत रूस कर देना इसे। तो चलो, आर्यभट्ट नक्षत्रशाला कहाँ अवस्थित है? जवाब सभी को देना है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन। आर्यभट्ट नक्षत्रशाला कहाँ अवस्थित है? गोरखपुर में, रामपुर, लखनऊ या गाजियाबाद? इस तरीके से आपको जवाब देना है। आर्यभट्ट नक्षत्रशाला स्थित होगी, क्या स्थित है आर्यभट्ट नक्षत्रशाला? सभी को बताना है और मैं आशा करूंगा कि आप इसका जवाब मुझे देंगे। एक इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला भी है ना सर जी? हाँ, इंदिरा गांधी जी की तरफ भी आपको मैं लेकर चलूंगा। इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला आप सभी को बताना है सर। इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी ये बताएंगे नक्षत्रशाला, ठीक है ना, नक्षत्र ना, <laughs> नक्षत्र ऐसे होगा ना, नक्षत्रशाला ये आप बताएंगे, ठीक है। एक तो ये, एक आर्यभट्ट भी पूछी जाती है और एक वीर बहादुर सिंह भी पूछी जाती है। वीर बहादुर सिंह ये भी आप ही को बताना है सर। वीर बहादुर सिंह, वीर बहादुर सिंह नक्षत्रशाला, ये दोनों की दोनों नक्षत्रशाला भी हमें साथ के साथ ही तो कवर करती चलनी है। तो बताएंगे सर इंदिरा गांधी कहाँ पर होगी और वीर बहादुर सिंह कहाँ? तो इंदिरा गांधी तो मैं आपको बताऊं लखनऊ में होगी, लखनऊ में। और जी के वीर बहादुर सिंह सर आप गोरखपुर कर देना, क्या गोरखपुर कर देना। और भाई साहब अब बात होगी आर्यभट्ट नक्षत्रशाला की। बहुत बढ़िया, सभी बता रहे हैं सर जी यूपी पुलिस की मैराथन कब होगी? तो अभी ना पता मुझे, ठीक है ना, तो होगी होगी, जब ना होगी तो कभी ना कभी तो होगी। तो आप बताएंगे सर जी आर्यभट्ट नक्षत्रशाला तो रामपुर में अवस्थित है। वो रामपुर जिसे चाकुओं का नगर कहा जाता है, वो रामपुर होगा मेरे प्यारों जिसे नवाबों का शहर भी कहा जाता है। वो रामपुर जहां पर डॉक्टर बी आर अंबेडकर, यदि मैं बात करूं जहां पर डॉक्टर बी आर अंबेडकर संग्रहालय एवं पुस्तकालय अवस्थित है। पहले नाम तो था डॉक्टर बी आर अंबेडकर न, फिर जो बदल कर नाम कर दिया आर्यभट्ट नक्षत्रशाला, तो आप रामपुर कर देना। बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन अगला।
नवीन रोजगार छत्री योजना का उद्देश्य है, भाई ये भी बड़ा सुंदर सा क्वेश्चन है। नवीन रोजगार, ठीक है, कौन से रोजगार की बात है तो मैं आपको बताऊंगा सर जी, नवीन रोजगार छत्री योजना का उद्देश्य है जल संरक्षण से निर्यात संवर्धन, अनुसूचित जाति का सर्वांगीण विकास, किसानों की आय दोगुना करना। नवीन रोजगार छत्री योजना का उद्देश्य आप बताएंगे जल्दी से। और भाई साहब बता भी रहे हैं, चलो बहुत बढ़िया, तो बताना। हाँ चलो जल्दी से बताएंगे और जवाब तो देना होगा भाई, ऐसे नहीं काम चलेगा, जवाब सभी दिया करें। नवीन छत्री, नवीन रोजगार, पहले छत्री है, नवीन रोजगार छत्री योजना, तो अनुसूचित जाति का सर्वांगीण विकास करना। कौन सी जाति की बात कह रहे हो सर? मैं तो सी कह रहा हूं, शेड्यूल कास्ट की जो जाति है, शेड्यूल कास्ट है, उसका सर्वांगीण विकास से संबंधित होगा, ये आपको बताना है। बड़ा बेहतरीन, बड़ा जानदार क्वेश्चन होगा, एक योद्धा की भांति आपको बताना होगा। अब उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक अनुसूचित जाति वाला जनपद, भाई इसे मैं एक बार फिर पूछ रहा हूं, सर्वाधिक ऐसी अनुसूचित जाति, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक ऐसी जाति वाला जाति वाला जनपद मुझे आप ही बता देना कौन सा होगा। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन होगा और मैं आशा करूंगा कि इसका भी जवाब आपको देना होगा। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन सर, आप सीतापुर कर देना। भाई सोनभद्र किसने लगाया, ठीक है ना, सोनभद्र नहीं होगा, सीतापुर होगा। वो सीतापुर मेरे प्यारो, जहां पर एक नैमिषारण्य भी अवस्थित है। महर्षि दधीची का नाम सुना होगा, दधीची तो थे जिसने अपने जो है मतलब कि हड्डियों को दान वगैरह दे दिया था राक्षसों का विनाश करने के लिए। तो बताना है सर जी, आप सीतापुर करेंगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा रामसर स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं है? अच्छा ये बात है, इसे तो हम एक बार में ही बताएंगे। चलो बताओ तो क्या होगा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा रामसर स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं है? सूर सरोवर होगा, समसपुर पक्षी अभ्यारण्य, सरसई नाबर झील या सुरिनसर मानसर झील? ये बताएंगे कौन पहले इसका जवाब मुझे देगा। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने पहुंचता हुआ और बताते हुए सर जी, ठीक है ना, क्या बताएंगे क्वेश्चन का जवाब? सूर सरोवर आप बताएंगे सर जी, आगरा कर देना। क्या बताएंगे? आगरा करेंगे। समसपुर की बात होगी सर जी, मैं मैनपुरी ले चलूंगा आपको। किसकी बात होगी तो मैनपुरी आपको घुमाने ले चलूंगा। और जब सरसई नाबर झील की बात होगी सर जी, आप इटावा चले जाना। सुरिनसर मानसर झील तो सर जी ये तो गलत होगा ना, ये नहीं है, बाकी तीन है, ये नहीं होगा सर जी, ठीक है ना। तो ये आप बताएंगे, ठीक है ना।
तो क्या होगा? सुरिनसर मानसर झीलें आपको गलत बता देना है, बाकी बाकी तो तीनों के तीनों राइट होंगे। एक नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य बताना है सर जी, चलो नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य बताएंगे, बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन होगा। नवाबगंज इस तरीके से लिखना है, नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य या वन्य जीव अभ्यारण्य, पक्षी अभ्यारण्य होगा ना। हाँ, तो ये भी आप बताना है। नवाबगंज तो जन कितनी बार पूछा गया है, अब तो जो है उन्नाव बताएंगे सर हम तो उन्नाव, ठीक है। एक होता है कछुआ, कछुआ वन्य जीव अभ्यारण्य, ये भी आपको बताना है सर जी, कछुआ वन्य जीव अभ्यारण्य, ये भी सभी को बताना होगा, कछुआ वन्य जीव अभ्यारण्य। सर जी आप वाराणसी क्यों ना बता देते, तो वाराणसी लिख देंगे और बढ़िया तरीके से बता भी देंगे, ठीक है। चलो तो आ, बाकी सब दस रामसर स्थल हैं, ये मैंने आपको बताए होंगे, ठीक है। चलो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, दो सौ साठवां क्वेश्चन है, कौन सा केंद्रीय मंत्रालय एक जिला एक उत्पाद ओडीओपी योजना में बा, बात करूं वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना लागू करता है? एमएसएमई मंत्रालय। ये क्या है सर जी? सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय। सर जी इसका मतलब होगा सूक्ष्म, सूक्ष्म लघु, लघु एवं मध्यम, ठीक है ना, कौन सा है? मध्यम उद्यम मंत्रालय। एक तो ये होगा सर जी वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, एक ये होगा, और गृह मंत्रालय, वित्त मंत्रालय। जवाब आप सभी को देना होगा। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना की बात होगी तो आपको तो मेरे लाडलो बताना है सर जी, ए राइट करेंगे, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय होगा, ठीक है। चलो तो जल्दी से बताया आपने। अब बात आती है उत्तर प्रदेश में वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना की। यदि मैं ओडीओपी योजना की बात करूं कि उत्तर प्रदेश में ओडीओपी योजना कब लागू की गई, तो सर जी 24 जनवरी की बात होगी और वर्ष कौन सा? 2018। ये तो मैंने जन कितनी बार आपको बताया होगा, 24 जनवरी 2018। निम्न में से कौन सा सम्राट, अच्छा कौन सा शहर सम्राट हर्षवर्धन के समय नगर महोदय श्री के नाम से जाना जाता था? चलो भाई अब इसमें जो है गलती गलती हो गई है तो आप कर देना कन्नौज होगा, एक एक ऑप्शन कन्नौज बना देना, तो आप कभी ढूंढते रह जाते, तो इसलिए मेरे प्यारो हम कन्नौज जाएंगे। बी लगा रहे हो, वैसे ऑप्शन गलत है, हम बी लगा रहे हो, ठीक है। तो कन्नौज महोदय श्री के नाम से कन्नौज को जाना जाता था, और वो कन्नौज जिसे पूर्व का गिरास कहा जाता है सर, वो कन्नौज होगा जिसे इत्र नगरी के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। कन्नौज, बात इत्र नगरी क्यों सर जी? ये भारत में इत्र की जो इत्र बोलेंगे तो सेंट का आविष्कार किसने किया था, ये भी तो क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आप बताएंगे सर जी असमत बेगम का नाम सुना है आपने? नूरजहां की माता का नाम था असमत बेगम, पिता का नाम गयासुद्दीन ना सर जी, और क्या है? तो आप बताएंगे ग्यास वेग था सर जी। कौन सा? ग्यास वेग आप बताएंगे। और मेरे प्यारो भाई का नाम था आसफ खां, उन्होंने ही मिलके जो है इत्र की आविष्कार वगैरह कर दिया। चलो तो आप बता देना कन्नौज। चलो नैमिषारण्य सीतापुर में पड़ता है, हस्तिनापुर मेरठ में, अहिछत्र काम्पिल्य ये जो है मतलब अहिछत्र उत्तरी पांचाल की राजधानी थी ना, ये बदायूं बरेली का जो हिस्सा था वो था, ठीक है। चलो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, गंगा नदी उत्तर प्रदेश में किस जनपद से प्रवेश करती है? अब बताना होगा भाई साहब, ठीक है ना। जेपी नगर कौन सा अभी ये? चलो ठीक है, तो बताना है क्वेश्चन होगा गंगा नदी उत्तर प्रदेश में कौन से प्रदेश की बात है मेरे प्यारो? गंगा नदी उत्तर प्रदेश में किस जनपद से प्रवेश करती है? बिजनौर होगा, मेरठ, सहारनपुर या जेपी नगर, मतलब गौतम बुद्ध नगर, जेबी नगर कर देना इसे, जीवी नगर होगा वैसे तो, जीवी नगर ये कर देंगे। तो आप बताएंगे सर जी बिजनौर से प्रवेश करती है और 1450 किलोमीटर उत्तर प्रदेश में बहती है। क्या किलोमीटर? 1450 किलोमीटर बहती हुई मेरे प्यारों उत्तर प्रदेश के 28 जनपदों से होकर और भाई सब बलिया से निकलेगी और बिहार की पावन भूमि पर जो प्रवेश कर जाएगी, ठीक है। आता है क्वेश्चन पूछा जाएगा गंगा नदी उत्तर प्रदेश के किस जनपद से होकर बाहर निकल जाती है? बलिया से प्रवेश, बिजनौर से। लंबाई कितनी होगी सर जी? 1450 किलोमीटर होगी। 28 जनपद होंगे मेरे प्यारों, 28 जनपदों से होकर गुजरती है अपना बिजनौर। अच्छा चलो बहुत बढ़िया, बड़ी खुशी की बात है, पूजा सैनी जी ने बताया अपना बिजनौर। वैसे तो जनपदों का नाम सुन के खुशी सी होती होगी, जैसे क्वेश्चन आता होगा ना, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, होनी भी चाहिए, ठीक है। चलो बहुत सुंदरता के साथ सभी ने जवाब दिया। इसी के साथ अगला क्वेश्चन, महापरिनिर्वाण मंदिर स्थित है। महापरिनिर्वाण मंदिर ये कौन सा मंदिर आया सर जी? बताएंगे मेरे प्यारो, महापरिनिर्वाण मंदिर स्थित है। इस तरीके से जवाब सभी को देना है। मैं इतना पानी पी लूं।
चलो भाई जल्दी से बताएंगे। <laughs> थम रहा हूं मैं, ठीक है। सर जी को चाय पिला दीजिए। अच्छा चलो बहुत बढ़िया। महापरिनिर्वाण मंदिर स्थित है मथुरा, कुशीनगर, श्रावस्ती या बुद्ध गया, ये बताना है। क्वेश्चन कितना इजी सा है, बता रहे हैं, ठीक है ना। तो सर जी मैं बताऊं, हाँ कुशीनगर कर देंगे। चार सौ तिरासी ईसा पूर्व की बात है, गौतम बुद्ध जी का महापरिनिर्वाण हो जाता है। कुशीनगर हिरण्यवती नदी के किनारे मेरे प्यारों। कौन सी, तो मैं बात करूं ना, हिरण्यवती नदी के किनारे ही तो होगा। मल्लों की राजधानी थी क्या सर? कुशीनारा, जिसे आज वर्तमान में कुशीनगर में बोलूंगा। अब क्वेश्चन पूछा जाता है महात्मा बुद्ध, नया क्वेश्चन होगा, कौन सा होगा सर जी? तो हम बताएंगे कि महात्मा बुद्ध कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, महात्मा बुद्ध कृषि एवं एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, ये आप सभी को बताना है कि महात्मा बुद्ध कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कहाँ अवस्थित है। तो हम बताएंगे सर जी ये महात्मा बुद्ध कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय तो कुशीनगर में चले जाना। वो कुशीनगर जो केले से, केले के रेशे के उत्पाद के लिए जिसे ओडीओपी योजना में मान्यता प्रदान की गई। ऐसा ही क्वेश्चन आएगा और आपको बताना होगा, ठीक है। चलो इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन अगला होगा, इनमें से क्या उत्तर प्रदेश में नहीं है? ओहो ऐसा क्वेश्चन, छोटा सा क्वेश्चन अब बताना है भाई साहब, ठीक है। चलो तो बताएंगे सर जी क्या होगा, इनमें से क्या उत्तर प्रदेश में नहीं है? विश्वनाथ मंदिर, अस्सी घाट, आगरा का किला या विक्टोरिया मेमोरियल। गलत यदि होगा ना तो भाई साहब देख लेना, ठीक है। तो सभी बताएंगे इनमें से क्या उत्तर प्रदेश में नहीं है। विश्वनाथ मंदिर होगा, अस्सी घाट होगा, आगरा के किला, विक्टोरिया मेमोरियल। ये हम बताएंगे जल्दी से। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने, और आपने बताया भी है सर जी डी कर देना। तो ये कहाँ है विक्टोरिया मेमोरियल? सर जी ये तो कोलकाता में अवस्थित होगा, बाकी तो अपने उत्तर प्रदेश में ही है। ये दोनों तो आपके वाराणसी में ही मिल जाएंगे सर जी। चलो बहुत बढ़िया। और यदि आगरा का किला तो आगरा, जो अकबर के द्वारा निर्मित पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में, ये आप बता देंगे, बाकी तो सब राइट है एकदम। चलो, भारत के मेंथा तेल उत्पादन में उत्तर प्रदेश का योगदान कितने प्रतिशत है? मेंथा तेल सर जी, सिवाला एक वृक्ष होता है, सिवाला जो वृक्ष है उसके जो है पत्तों से इस मेंथा तेल का उत्पादन किया जाता है। शिवाला के, शिवाला वृक्ष के पत्तों से। कौन सा शिवाला वृक्ष, ये मैं लिखूंगा, शिवाला वृक्ष के जो पत्ते होते हैं मेरे प्यारों, पत्तों से क्या होगा, शिवाला वृक्ष के पत्तों से मेंथा तेल का उत्पादन। और उत्तर प्रदेश जो औषधि के निर्माण, औषधि निर्माण में जो प्रयोग किया जाता है मेंथा ऑयल बताएंगे तो सर जी आप नब्बे प्रतिशत कर देना, कितना, नब्बे प्रतिशत आप करेंगे। बहुत बेहतरीन तरीके से जवाब आपको देना होगा। पूर्वी उत्तर प्रदेश की काला नमक प्रजाति है। भाई मैं आशा करूंगा कि ये क्वेश्चन गलत ना होना चाहिए। चलो जल्दी से बताते चलेंगे, वृक्ष नहीं होता है अच्छी अच्छी वाला जो भी होगा, ठीक है ना। चलो तो बताना है शिवाला के पत्ते होंगे, ये मान लेना, ठीक है। तो बताना है क्या, पूर्वी उत्तर प्रदेश की काला नमक प्रसिद्ध प्रजाति है, ये हम बताएंगे सर जी। क्या धान की, तिल, उड़द या जामुन? क्वेश्चन आपके सामने है और बताना होगा, ठीक है। जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे सर जी। तो हम बताएं, हाँ बताओ तो धान कर देना मेरे प्यारों। जब मैं सिंधु घाटी सभ्यता में जाऊं ना सर, अभी सिंधु घाटी मत जाना। पहले तो नवपाषाण कालीन स्थल एक कोलडी हवा जो प्रयागराज में अवस्थित है, वहां पर धान की खेती के मुझे साक्ष्य मिले। फिर जब मैं सिंधु घाटी की तरफ आया तो सर जी सिंधु घाटी सभ्यता में लोथल एक गुजरात में भोगवा नदी के किनारे अवस्थित है, आप सभी को पता होगा, वहां से भी भाई साहब धान की खेती के साक्ष्य प्राप्त हुए। फिर गुजरात से तो कोई हमें लेना देना नहीं है। अब हम आएंगे उत्तर प्रदेश की तरफ। काला नमक चावल है उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थ नगर जनपद में, ठीक है। कौन से नगर की बात होगी मेरे प्यारों, वो सिद्धार्थ, सिद्धार्थ नगर लिख जा भैया, सिद्धार्थ, चलो सिद्धार्थ नगर बताना है, सिद्धार्थ इस तरीके से, ठीक है ना। कौन से नगर की बात होगी सर, वो सिद्धार्थ नगर होगा जहां पर मतलब कि यदि प्राचीन समय की बात करूं तो कपिल वस्तु की राजा कौन थे, शुद्धोधन, गौतम बुद्ध के पिताजी। वो कपिल वस्तु आज वर्तमान उत्तर प्रदेश के कौन से जनपद में अवस्थित है, तो मैं बताऊंगा सर जी सिद्धार्थ नगर में। और इस सिद्धार्थ नगर का जो काला नमक चावल है जिसे जियोग्राफिकल इंडिकेशन जीआई टैग भी प्रदान किया गया, तो आप बताएंगे सर जी इसे जीआई टैग भी दिया गया है, ठीक है ना। और कहाँ का होगा, सिद्धार्थ नगर का होगा, ठीक है ना। धान है, और धान का कटोरा उत्तर प्रदेश के कौन से जनपद को कहा जाता है सर जी, आप बताएंगे चंदौली को कहा जाता है। चलो बहुत बढ़िया, धान की खेती, वो भी काला नमक चावल होगा ना। चलो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन।
उत्तर प्रदेश के आगरा जिले में रुई कपास, रुई अब काम आई हुई कि रजाई वगैरह भरवाने में, इस वैदेशिक किस्म की बुवाई का उपयुक्त समय निम्नलिखित में से कौन सा है? ये हम बताएंगे, स्पीड के साथ बताना होगा। क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट आपके सामने होगा, सभी को बताना है। उत्तर प्रदेश में आगरा जिले में क्या अप्रैल का पहला पखवाड़ा, अप्रैल का मध्य, मई का पहला पखवाड़ा या मई का मध्य? ये बात <laughs> आपको बतानी होगी जल्दी से। और बता भी रहे हैं सर जी, हम बताएंगे, बहुत बढ़िया। तो बता दिए सर जी, अप्रैल का पहला पखवाड़ा आप कर देना। चलो बहुत बढ़िया, तो फर्स्ट जो है अप्रैल का मतलब कि कर देंगे पहला पखवाड़ा, इस तरीके से लिख देना है। अभी क्वेश्चन आया सर जी, सिल्वर फाइबर क्रांति किससे संबंधित है? शायद मैंने थोड़ी देर पहले भी लिखवाई होगी सिल्वर फाइबर क्रांति, कौन सी क्रांति की बात है सर? सिल्वर फाइबर क्रांति यदि मैं आपसे बात करूं, ये किसी कपास से संबंधित है और इस क्रांति की जनक की बात होगी सर, आप जनक बताएंगे तो इंदिरा गांधी कर देंगे, श्रीमती इंदिरा गांधी। बड़ा बेहतरीन लाजवाब क्वेश्चन आपके सामने होगा, बताना होगा यदि ऐसा क्वेश्चन आएगा। सिल्वर फाइबर क्रांति की जनक इंदिरा गांधी। मेरे प्यारो, उत्तर प्रदेश के गंगा यमुना और रुहेलखंड और बुंदेलखंड में कपास की जो खेती की जाती है, ये आपको मैं बताऊंगा तो आप बताएंगे बढ़िया तरीके से। और इसके लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी की बात होगी तो आप बता देना सर जी काली मिट्टी, जिसे काली कपासी मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना निर्मित है, ये तो बताएंगे सर, हम बताएंगे। चलो बहुत बढ़िया, तो बताना होगा उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना निर्मित है, घाघरा नदी पर है क्या, बेतवा नदी पर है, घाघरा नदी, बेतवा नदी, सोन नदी या चंबल नदी, ये बताना है। उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना निर्मित है। स्पीड के साथ, बहुत स्लो पढ़ा रहे हैं, तेज बढ़ाइए। अच्छा <laughs> चलो ठीक है, बहुत बढ़िया। तो उत्तर प्रदेश में रानी, हमारे यहाँ एक गांव में कहावत है, मतलब गांव में ना क्षेत्र की बताऊं, बाबा के हाथ में जो फावला और है ना, फावला जो सुना होगा, वो फूल दिखाई दे है। बाबा क्या कर रहे हैं राम राम से, तो वो ऐसे लगे जैसा फूल ले रखा हो इन्होंने। और जब हम उस काम को करने लगे हैं तब हम ऐसे दे, और बाबा तो बहुत मेहनत को काम कर रहे हैं। देखते हैं जब भैया कंटिन्यू जो सात घंटा हो गए लगे हुए, पाँच बज के सात घंटे हो गए होंगे। तो खड़ा होना और बोलना और वहां बैठ के बात करना बहुत इजी है, दूसरे के ऊपर ठीक है ना ताने कसना बहुत आसान हो जाए है। उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना निर्मित है, ये हमें बताना है बढ़िया तरीके से। क्वेश्चन आपके सामने तो हम बताएंगे बहुत बढ़िया तरीके से। चलो जी, घाघरा नदी पर, बेतवा नदी पर, सोन नदी या चंबल नदी? तो सर जी आप बता देना बेतवा नदी। और ये बेतवा नदी मतलब कि मैं बात करूं रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना, तो ये सर जी ललितपुर में अवस्थित होगी। आप झांसी ना लगाना, क्या लगाएं सर? ललितपुर कर देना। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है ना, आता है तो निश्चित आपको बताना होगा इस तरीके का क्वेश्चन। एक रिहंद बांध भी आता है सर, कौन सा बांध? यदि मैं बात करूं, चलो इधर लिखूंगा रिहंद बांध, इस तरीके से लिखना है सर जी। रिहंद बांध मुझसे पूछा जाएगा तो मैं बताऊं रिहंद बांध तो रिहंद नदी पर ही अवस्थित है सर, रिहंद नदी पर इस तरीके से लिख देना है। और सर जनपद पूछा जाएगा तो आप बताएंगे सोनभद्र में अवस्थित होगा, ठीक है। कौन सा रिहंद बांध यदि मुझसे पूछा जाएगा। एक उत्तर प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध होगा रामगंगा बांध, आपने पढ़ा भी होगा सर, पढ़ा है रामगंगा बांध, रामगंगा नदी, इस तरीके से लिख देना है। कौन सी गंगा की बात होगी? रामगंगा नदी आप बताएंगे। और सर जनपद पूछा जाएगा तो आप बिजनौर बता देना। और ये उत्तर प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध होगा, नाम होगा रामगंगा बांध, आपने पढ़ा भी होगा। माता टीला बांध कई बार पूछा गया सर जी, यदि इंपोर्टेंट है माता टीला बांध तो कौन सी बांध की बात होगी तो हम बताएंगे माता टीला बांध। सर बेतवा नदी आप कर देना, कौन सी नदी की बात होगी तो मैं आपको बताऊं बेतवा नदी। और सर जब जनपद पूछा जाएगा तो मैं तो ललितपुर बता दूंगा, कौन सा? ललितपुर बता दूंगा। और यदि धनरौल बांध पूछा जाएगा, धनरौल इस तरीके से लिखा होगा, धन ऐसे लिख देना है ना, धनरौल बांध, ये आप बताएंगे धनरौल बांध। और ये कौन से जनपद की बात होगी? पहले तो मैं बताऊंगा काली नदी बता देना सर जी, और जनपद पूछा जाएगा तो हम बताएंगे अलीगढ़, वो अलीगढ़ जिसे अब हरिगढ़ बोलेंगे, ताला नगरी के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट, इसी के साथ अगला क्वेश्चन, धम्मेक स्तूप निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? धम्मेक स्तूप भी आपको बताना होगा, बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है ना। बनारस की राजा है चेत सिंह, नाम सुना होगा, और उनके एक मतलब कि दरबार में रहते थे या सेनापति में बोलूं जगत सिंह ने इस धम्मेक स्तूप की खुदाई की थी और इसमें जो जितनी भर भी ईंटें वगैरह लगी थी उन्हें काशी ले आए थे, ठीक है, एक जनपद बसाया था। तो धम्मेक स्तूप निम्नलिखित में किस स्थान पर अवस्थित है तो आप बता देना सर जी सारनाथ में स्थित होगा। और इस धम्मेक स्तूप का जो कंस्ट्रक्शन है राजा अशोक ने किया था। राजा आप बताएंगे सर कौन सा निर्माण की बात होगी तो मैं बताऊं तो आप बता देना सर जी अशोक ने, राजा अशोक, नाम सुना होगा आपने, राजा अशोक चक्रवर्ती राजा हुए हैं, नाम होगा सर अशोक। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है। चलो।
अच्छा ठीक है, चलो अगला जो क्वेश्चन होगा, देखा झील के नाम से एक नया राष्ट्रीय पक्षी बिहार का विकास किया जा रहा है, हमें बताएंगे, जल्दी से बताना है सर जी। सेखा सेखा झील के नाम से एक नया राष्ट्रीय पक्षी बिहार का विकास डेवलपमेंट किया जा रहा है, लखनऊ में, वृंदावन में, अलीगढ़ में या कानपुर में? सभी का जवाब आना चाहिए, बेहतरीन तरीके से जवाब आना चाहिए। और बता रहे हैं सर जी सेखा झील तो हम बताएंगे, सेखा झील तो आपकी अलीगढ़ में पड़ती है सर, वही सेखा झील, हाँ, जहां पर एक नया राष्ट्रीय पक्षी, हाँ तो वही तो होगा। और मेरे प्यारो यदि अलीगढ़ की बात होगी तो आप बताएंगे राजा महेंद्र प्रताप, नाम सुना होगा। कौन से प्रताप की बात होगी सर? राजा महेंद्र प्रताप राज्य विश्वविद्यालय। ये क्वेश्चन आएगा, राजा महेंद्र प्रताप राज्य विश्वविद्यालय, इस तरीके से आपको लिख देना है। तो ये कहाँ अवस्थित होगा? तो आप बताएंगे सर ये भी तो ताला नगरी में अवस्थित होगा, ठीक है ना। सबसे पहले अंग्रेजों ने 1920 ईस्वी में अलीगढ़ में ताला फैक्ट्री का एक जो है निर्माण किया था। यदि पूछा जाएगा तो ये भी आप बताएंगे, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, हिंदू मुस्लिम एकता के प्रतीक सलामत शाह की मजार। भाई ये सलामत शाह मुझे तो कहीं ना मिले, ठीक है ना। ये क्वेश्चन वैसे तो वारंवंकी देवा शरीफ मतलब दोनों ही ऑप्शन दे रखे हैं, इसे कट्टस कर देना, ठीक है। चलो सूफी संत ये था वो क्वेश्चन, सूफी संत हाजी बारिश अली शाह की मजार कहाँ स्थित है? उसे पेंटिंग में मतलब पेंटिंग ना कतई एकदम कट्टस कर देंगे, दिल में से निकाल देंगे उस दो सौ इकहत्तरवें क्वेश्चन को। अब दो सौ बहत्तर की तरफ चलेंगे। सूफी संत हाजी बारिश अली शाह की मजार कहाँ स्थित है? फतेहपुर में, कालिंजर में, देवा शरीफ या गढ़मुक्तेश्वर? क्वेश्चन आपके सामने और आपको बताना होगा। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है और आशा करूंगा कि आप सभी के सभी इसका भी जवाब मुझे देंगे। बहुत बढ़िया तरीके से क्वेश्चन आपके सामने पहुंचता हुआ और यहाँ बता रहे हैं सर जी आप जो है देवा शरीफ कर देना वाराणसी, ठीक है ना, यही तो होगा ना, वाराणसी में ही तो पड़ता है। और मेरे प्यारो ये अफीम उत्तर प्रदेश का सर्वी सर्वाधिक अफीम उत्पादक जनपद यदि मैं बोलूं तो वाराणसी बता देंगे, ठीक है। देवा शरीफ की बात होगी जहां पर सूफी संत हाजी बारिश अली शाह की मजार लगती है, तो मेरे प्यारो देवा शरीफ जो वाराणसी में पड़ता है, क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपको बताना होगा। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि नौचंदी का मेला, ये भी हिंदू मुस्लिम एकता का मेला होगा, नाम तो सर जी नौचंदी का मेला होगा, ये बताएंगे नौचंदी का मेला ये उत्तर प्रदेश के किस जनपद में लगता है? स्पीड के साथ आप सभी को बताना होगा सर। नौचंदी का मेला हम बताएंगे। चलो बहुत बढ़िया, मेरठ बता दिया सर जी, आप मेरठ कर देना, मैं यहीं लिख दूंगा मेरठ, ठीक है। चलो सरधना का मेला भी यहीं पर लगता है। इसी के साथ अगला क्वेश्चन, निम्न राज्यों में से कौन सा ट्वेल्व सिंचाई के क्षेत्र में सर्वोच्च है? मतलब ट्वेल्व के द्वारा, ट्वेल्व बोलेंगे ना हमारे यहाँ तो अंजन बोल देंगे, अंजन चल रहा आज ही, ठीक है, तो नहाने चल रहे हैं अंजन पे, तो उसे बोले ट्वेल्व, ठीक है ना। सिंचाई के क्षेत्र में सर्वोच्च है, सबसे ज्यादा ट्वेल्व के द्वारा सिंचाई कौन से राज्य में की जाती है? उत्तर प्रदेश, बिहार, पंजाब या हरियाणा? तो सर जी उत्तर प्रदेश ही करेंगे, क्योंकि उत्तर प्रदेश चल रही है, तो आप उत्तर प्रदेश ही बताना, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। चलो जी अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में पर्यटन को उद्योग का दर्जा कब प्रदान किया गया? ठीक है, तो ये बताना है सर जी। भाई दो सौ चौहत्तर क्वेश्चन हो गए हैं, तीन सौ करेंगे पूरे, ठीक है ना, तीन सौ करेंगे, बस थोड़ी देर की बात और है, ठीक है। तो जब इतनी देर से जो है डटे आ रहे हो तो थोड़ी देर और बने रहो बढ़िया तरीके से, हलचल नहीं, क्वेश्चनों पर ध्यान दो यदि सिलेक्शन लेना है तो। इधर आ जाओ, उत्तर प्रदेश में पर्यटन को उद्योग का दर्जा कब प्रदान किया गया? 1998 में, ये आपको पता भी होगा। नौगजा पीर उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है, ये हमें बताना है सर जी। नौगजा पीर, ये क्वेश्चन बड़ा सुंदर है और देखूंगा कौन पहले बताएगा नौगजा पीर की बात। चलो भाई बताएंगे, बता रहे हैं सर जी सहारनपुर कर देना, बहुत बढ़िया, आपने तो वही सा कमाल कर दिया। नौगजा पीर पूछा गया तो उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद होगा? सर जी आप महाराज तो सहारनपुर कर देना, क्या सहारनपुर कर देना। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन है और आपने बताया, तो इसी के साथ अगला क्वेश्चन होगा, बड़ा इमामबाड़ा स्मारक कहाँ स्थित है, ये बताना है। बड़ा इमामबाड़ा आसफुद्दौला ने बनवाया था, ठीक है ना, अवध के नवाब हैं, नवाब का नाम होगा सर जी आसफुद्दौला। इस तरीके से मैं आपको बताऊं, आसफुद्दौला ये बताना है, अवध के नवाब होंगे आसफुद्दौला जिनका नाम होगा, और बड़ा इमामबाड़ा, ठीक है ना, जो मोमडन धर्म के जो व्यक्ति हैं उन्हें ताजिया निकालने के लिए मेरे प्यारों इसका निर्माण करवाया, जो आप बता देंगे सर जी ये तो लखनऊ में स्थित होगा, नवाब आसफुद्दौला के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, इसी के साथ अगला क्वेश्चन।
कुशीनगर बौद्ध लोगों का एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल है। मतलब कुशीनगर बौद्ध लोगों का एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल है। हिरन का उद्यान, मूल मंत्र कुटी विहार, तिब्बती मंदिर मंदिर या रामभर स्तूप, ये जल्दी से बताएंगे। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन आपके सामने और जवाब भी आपको बहुत बढ़िया तरीके से देना है। और यशवीर सिंह कह रहे हैं सर जी रामभर स्तूप कर देना। चलो बहुत बढ़िया। कुशीनगर बौद्ध लोगों का एक प्रसिद्ध लोकप्रिय पर्यटन स्थल है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर रामभर स्तूप है। गौतम बुद्ध जी का महापरिनिर्वाण हुआ था। किसका सर जी? गौतम बुद्ध जी का महापरिनिर्वाण इस यहीं पर हुआ, तो रामभर स्तूप। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन। उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय झांसी की स्थापना संसद के अधिनियम के द्वारा निम्न वर्ष में हुई थी। भाई इसका जवाब तो आप ही को देना होगा। चलो देखेंगे कौन स्पीड के साथ जवाब देगा। क्यों? क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन है। उत्तर प्रदेश में सर जी, उत्तर प्रदेश की बात होगी, उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय झांसी की स्थापना, मतलब झांसी में ना, संसद के अधिनियम के द्वारा निम्न वर्ष में हुई थी। 2002, तो माफी चाहूंगा 10, 2014, 18 या 2020। तो आप बताएंगे सर 2014। और धरातल पर कब आ रहा है? 2018 में आया, लेकिन संसद अधिनियम की बात होगी तो आप 2014 करेंगे। और रानी लक्ष्मीबाई कृषि विश्वविद्यालय झांसी में अवस्थित है। चलो, आगरा के किले की मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था। आगरा के किले में एक मोती मस्जिद है। किसकी बात है सर जी? आगरा के किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था, ये भी आप सभी बताएंगे। आगरा के किले में सर जी मोती मस्जिद का निर्माण, जल्दी से सभी को बताना है। देखेंगे कौन स्पीड के साथ बोल बताएगा सर जी। आगरा के किले की मोती मस्जिद जल्दी से बताएंगे। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन, ठीक है ना, तो बहुत बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने है और देखेंगे कौन पहले बता रहा है सर जी। सी कर देना शाहजहां। बहुत बढ़िया मेरे प्यारो, तो ऐसे करेंगे शाहजहां आपको बताएंगे। चलो, एतमादौला, एतमादौला का मकबरा अवस्थित है मेरे प्यारो, पूर्ण रूप से संगमरमर में निर्मित भारत की पहली वो इमारत जिसका नाम होगा सर जी एतमादौला का मकबरा। किसने इसका निर्माण करवाया है? यदि मैं कंस्ट्रक्शन की बात करूंगा, अच्छा कंस्ट्रक्शन तो सर जी आप नूर जहां कर देना। कौन सी जहां की बात होगी सर जी? नूर जहां, ठीक है ना।
जिसे मेहरू निंसा के नाम से जाना जाता था, ठीक है, जहांगीर की प्रिय पत्नी बन जाती है 1611 ईस्वी में, ठीक है ना। कुली अली बेग था, एक अफगान था, उसकी विधवा पत्नी थी। 1611 ईस्वी में मेरे प्यारों इससे निकाह करता है जहांगीर, और 1612 ईस्वी में शाहजहां का मतलब शाहजहां पता है कौन है? शाहजहां होगा सर जी किसका? तो जहांगीर का बड़ा पुत्र है जिसका नाम था खुर्रम। तो 1612 ईस्वी में तो पुत्र की शादी हो रही है और 1611 ईस्वी में पिता, ठीक है, टक्कर दे रहे हैं दोनों बाप बेटा। चलो तो है तुम्हारा दौला, तो ये बताना है सर जी ये कहाँ अवस्थित होगा, तो आप आगरा बता देना, ठीक है। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन था, एक वर्ष का डिफरेंस दोनों, मतलब कि तीसरी पत्नी है जहांगीर की नूरजहां, मेहरुन्निसा 1611 में कर रहा है शादी, और शाहजहां की जो अर्जुमंद बानो बेगम मुमताज महल से 1612 में, तो डिफरेंस कहाँ है, ठीक है ना। चलो तो ये आपने बताया और नूरजहां आपने बता दिया। चलो अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से बाघों के संरक्षण से संबंधित कौन सा स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है? ये हम बताएंगे, बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन होगा। निम्नलिखित में से बाघों के संरक्षण से संबंधित उत्तर प्रदेश संबंधित कौन सा स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है? सरिस्का, अमनगढ़, जिम कार्बेट या पन्ना? तो जल्दी से बताएंगे, क्वेश्चन बड़ा सुंदर सा, और आप बता रहे हैं सर जी बी कर देंगे, बी कर देना अमनगढ़, और जो कहाँ अवस्थित होगा तो मैं आपको बताऊं ये तो बिजनौर में होगा। कहाँ अवस्थित होगा सर? बिजनौर आपको करना होगा, वो ही तो बिजनौर जिसका नगीना लकड़ी की नक्काशी के लिए जाना जाता है, वो बिजनौर जहां से गंगा नदी उत्तर प्रदेश में प्रवेश कर जाती है, ये आप बताएंगे। इसी के साथ अगला क्वेश्चन, आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? इसे तो मैं भी बता दूंगा, सिकंदर लोदी ने 1504 में की थी और 1506 में अपनी उपराजधानी बनाई। ये तो छोटा सा माड़ा सा क्वेश्चन है आप सीरो के लिए। चलो, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस जिले में तुलसी मानस मंदिर स्थित है? यूपीएसआई में भारी बेर को क्वेश्चन आया था ये, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से या निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस जिले में तुलसी मानस मंदिर अवस्थित है? इधर इंग्लिश वाले भी आ जाएंगे और मुझे बताएंगे सर जी हम बताएंगे तुलसी मानस मंदिर की बात है, हाँ तो वाराणसी क्यों ना कर देते आप, ठीक है। वो वाराणसी जहां पर काशी विश्वनाथ, मेरे प्यारों काशी विश्वनाथ मंदिर यदि मुझसे पूछा जाएगा, काशी विश्वनाथ मंदिर यहीं पर अवस्थित होगा, वो वाराणसी होगा सर जी, जहां पर भारत माता मंदिर अवस्थित होगा। कौन से मंदिर की बात होगी? भारत माता मंदिर, और मृत्युंजय मंदिर भी तो यहीं अवस्थित होगा, यदि आएगा इस्कॉन मंदिर तो मथुरा में होगा।
चलो भाई अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश वन निगम कब स्थापित किया गया? ये भी आप सभी को बताना है। उत्तर प्रदेश, ठीक है ना, मंदिर तो यूके में भी है। चलो बताना है सर जी, क्या उत्तर प्रदेश वन निगम कब स्थापित किया गया? 25 नवंबर 1974, 25 नवंबर 1975, 25 नवंबर 76, 25 नवंबर 1977। ये आपको बताना है। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने बताएंगे। उत्तर प्रदेश वन निगम कब स्थापित किया गया? ये इधर इंग्लिश वाले भी आ जाएंगे और बताते चलेंगे सर जी हम बताएंगे। हाँ तो बता दो, 25 नवंबर 1974 कर दूं, कर दो तो ठीक है ना। 25 नवंबर 1974। सबसे ज्यादा वन किसमें? सोनभद्र में, और सबसे कम वन भदोही में, जिसे कारपेट नगरी के नाम से भी जाना जाता है। उत्तर प्रदेश में उगाई गई निम्नलिखित फसलों में से किसकी अवधि न्यूनतम है? ये जवाब तो आपको देना है बहुत बढ़िया तरीके से, और आशा करूंगा कि आप इसका जवाब मुझे देंगे। क्वेश्चन होगा, उत्तर प्रदेश में उगाई गई निम्नलिखित फसलों में से किसकी अवधि न्यूनतम है? सर जी क्या चना, ठीक है, मसूर, अरहर या मूंग? जल्दी से बताएंगे। और यहाँ पर जवाब आपका स्पीड के साथ आता हुआ, सर जी मूंग क्यों ना कर देते आप, ठीक है चलो मैंने मूंग कर दिया। और ये मूंग जो होगा ना सर जी, खरीफ व जायद की फसल है। खरीफ व किसकी? जायद की फसल बताएंगे। और इसकी जो मतलब अवधि है ना, अधिकतम अवधि, मतलब कब तक ये फसल बनकर तैयार हो जाती है? 60 डेज में मेरे प्यारों, मतलब कि 60 दिन में। अच्छा चलो बहुत बढ़िया, तो 60 डेज आपको बताना होगा। मूंग की बात होगी तो सर हम बताएंगे निश्चित तौर पर। चना मसूर 200 मतलब 90 दिन, 3 महीना की बात होगी, तो मूंग आप कर देंगे, इसकी संभावित अवधि सबसे कम है। उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में सोयाबीन की फसल मुख्यतः उगाई जाती है? सोयाबीन जिसमें प्रोटीन की अधिकता सबसे ज्यादा पाई जाती है वो सोयाबीन होगा। सर उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में सोयाबीन की फसल मुख्यतः उगाई जाती है? पूर्वी क्षेत्र, केंद्रीय क्षेत्र, विंध्य क्षेत्र या बुंदेलखंड क्षेत्र? जल्दी से जवाब देंगे। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन आपके सामने पहुंचता हुआ, और सभी बता रहे हैं सर जी आप बुंदेलखंड क्षेत्र कर देना। बहुत बढ़िया मेरे प्यारों, कौन सा क्षेत्र होगा? बुंदेलखंड क्षेत्र होगा। यदि ऐसा क्वेश्चन आएगा तो सभी को जवाब देना होगा। आता है क्वेश्चन, आता है और बताएंगे भी, ठीक है। चलो जी अगला, भारत में हरित क्रांति के लिए ब्रेड बास्केट कहे जाने वाले राज्य हैं। भारत में हरित क्रांति मेरे प्यारों, यदि ये हरित शब्द की बात होगी, ये हरित शब्द गढ़ा किसने है? तो अमेरिका के एक वैज्ञानिक होंगे जिनका नाम था बिलियन गॉड।
और विश्व में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? नॉर्मन बोरलांग को, जो मैक्सिको के निवासी थे। और भारत में हरित क्रांति की बात होगी तो एम एस स्वामीनाथन आपको बताना होगा। और भाई साहब खाद्यान्न से संबंधित होगी, छियासठ सड़सठ में आती है। उत्तर प्रदेश, पंजाब और हरियाणा जो राज्य हैं इन्हें ब्रेड बास्केट कहे, कहा जाता है। ये आप बताएंगे स्पीड के साथ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। चलो बहुत बढ़िया। भारत के राज्यों में उत्तर प्रदेश किस उत्पाद का सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है? ये क्वेश्चन है, ऐसा हमारा सा क्वेश्चन हमारे सामने बताएंगे तो भारत के राज्यों में उत्तर प्रदेश किस उत्पाद का सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है? सर जी क्या फूलों का, गेहूं का, आलू का, गन्ने का? जल्दी से बताएंगे किसका सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है। जवाब तो देना है। हम्म चलो तो जल्दी से बताएंगे सर जी क्या फूल, तो फूल ही बता देंगे भाई, गेहूं का भी है, आलू का भी है और गन्ने का भी है। तो ना तो किसका है, फूलों का नहीं है, तो यहाँ पर फूल हम कट्टस कर देंगे, ठीक है ना। तो फूल आपको कट्टस कर देना है। चलो अगला क्वेश्चन, श्री बांके बिहारी मंदिर उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? ये भी आपको बताना है। श्री बांके बिहारी मंदिर की बात होगी और इधर आप बताते चलेंगे, ठीक है ना, इंग्लिश वाले इधर आ जाएंगे। श्री बांके बिहारी मंदिर उत्तर प्रदेश के, ठीक है ना, निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? ये तो ऐसा ही कोई होगा एकाध अपवाद में जो इसे ना बताएगा बांके बिहारी मंदिर को। तो मेरे प्यारों मैं तो मथुरा कर दूंगा, प्रेम मंदिर होगा, इस्कॉन मंदिर, श्री रंगनाथ मंदिर, मदन मोहन मंदिर, इस्कॉन मंदिर जन कितनी बार पूछा गया, प्रेम मंदिर आपको बताना होगा सर जी। तो ये मथुरा वृंदावन में पढ़ते हैं। चलो अगला क्वेश्चन, शेख सलीम चिश्ती का मकबरा कहाँ है? वो शेख सलीम चिश्ती मेरे प्यारों जो अकबर के गुरु थे, शेख सलीम चिश्ती के आशीर्वाद से ही सलीम का जन्म हुआ, तो आगे चल के जहांगीर बना, उन्हीं के नाम पर जो है सलीम नाम रखा था। तो ये बताएंगे शेख सलीम चिश्ती का मकबरा फतेहपुर सीकरी, अजमेर, गोंडा या बाराबंकी। तो बताएंगे स्पीड के साथ आप सभी को जवाब देना है। अजमेर बता रहे हो, अजमेर ना होगा, राइट जो होगा वो होगा आपका भाई साहब फतेहपुर सीकरी। कौन सी सीकरी की बात है?
चलो भाई जल्दी से बताएंगे तो बता रहे हैं सर, ए कर देंगे फतेहपुर सीकरी। अब कई यहाँ पर इमारतें हैं, बीरबल का जो मतलब कि महल है, ठीक है ना, बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी में, एशिया का सबसे ऊंचा द्वार यदि मैं बोलूं, ठीक है, दरवाजा जिसे बोलूंगा तो वो फतेहपुर सीकरी, ठीक है ना, बता देना बुलंद दरवाजा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में उत्तर प्रदेश जिस पैदावार का सबसे बड़ा उत्पादक है वो है, दो सौ इक्यानवेवा क्वेश्चन होगा, भारत में उत्तर प्रदेश जिस पैदावार का सबसे बड़ा उत्पादक है वह है, ये मुझे बताएंगे सर जी, खाद्यान्न का होगा, तिलहन का, दलहन का या मसाले का? तो आप बताएंगे सर खाद्यान्न का होगा। किसका होगा? खाद्यान्न का बताना होगा। और आपने बताया भी, अब तो स्पीड से जवाब देते चल रहे हैं, तो सर आप खाद्यान्न बता देना। इसी के साथ अगला क्वेश्चन, वर्तमान में उत्तर प्रदेश में वन क्षेत्र है मात्र, ये क्वेश्चन आप बताएंगे, वर्तमान में उत्तर प्रदेश में वन क्षेत्र है मात्र शब्द होगा, कितना होगा? 4.46 प्रतिशत, 5.64 प्रतिशत, 6.84 प्रतिशत, 8.36 प्रतिशत, ये बताएंगे। स्पीड के साथ आप सभी को जवाब देना है और आशा करूंगा कि जवाब आप बताते मुझे चल। चलो भाई बताएंगे, सी कर दो सर जी। चलो यहाँ पर राइट क्या होगा? 6.84 प्रतिशत। यदि टोटल की बात होगी तो 9.01 प्रतिशत आप बताएंगे, कितना? नाइन नाइन पॉइंट जीरो वन प्रतिशत बता देना, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन बोर्ड पर होगा। चलो जी ठीक है, हाँ ठीक है, नाइन पॉइंट, ठीक है। देवा शरीफ किस जनपद में अवस्थित है ये बताएंगे सर जी। देवा शरीफ की बात होगी और स्पीड के साथ जवाब आपका होगा। देवा शरीफ किस जनपद में अवस्थित है? बहराइच में, वाराणसी में, लखनऊ या उन्नाव? ये हमें बता, ये जल्दी से बताना होगा। और क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन आपके सामने है सर जी, मैं बताऊं? हाँ, वाराणसी कर देना। अफीम सबसे ज्यादा उत्पादक अफीम वो वाराणसी, तो आप देवा शरीफ ये बता देंगे। तो क्वेश्चन मैंने कई बार बता दिया। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश में किस फसल चक्र का क्षेत्रफल अधिक है, ये भी आप सभी को बताना है। निम्नलिखित में से किस निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश में किस फसल चक्र का क्षेत्रफल अधिक है? धान, गेहूं, ठीक है, मक्का, गेहूं, सही है, मक्का, सरसों, उर्द, गेहूं। तो किस फसल का क्षेत्रफल अधिक है? तो आपको पता होगा भैया धान और गेहूं, भाई इनका ही तो है क्षेत्रफल सबसे ज्यादा, ठीक है। धान और क्या होगा, गेहूं आप बताएंगे। और आपने बताया, इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन बोर्ड पर आया। जैनियों का काशी किसे कहा जाता है? मैंने अभी पहले स्टार्टिंग में बताया था जैनियों का काशी। ये बता देना सर जी किसके काशी की बात है, तो मैं बताऊं, हाँ जैनियों का काशी किसे कहा जाता है, तब आपको बताना होगा सर जी जैनियों के काशी की बात है, तो मेरे प्यारों आप बताएंगे हस्तिनापुर को। वो हस्तिनापुर जो मेरठ में पड़ता है, वो हस्तिनापुर मेरे प्यारों जो महाभारत कालीन में कभी कौरवों की राजधानी हुआ करता था, इस हस्तिनापुर को जैनियों की काशी भी कहा जाता है। ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा निश्चित तौर पर, तो आप हस्तिनापुर मुझे बताएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कार्नवालिस का मकबरा कहाँ स्थित है? भाई ये तो आपको बताना होगा भाई। जो है कार्नवालिस, जिसे भारत में सिविल सेवा और पुलिस सेवा का जनक कहा जाता है, वो कार्नवालिस मेरे प्यारों, जिसे स्थायी बंदोबस्त, ठीक है ना, एक जो है पद्धति लागू की है, वो कार्नवालिस होगा, जिसका मकबरा उत्तर प्रदेश के कौन से, क्या गाजीपुर में, बलिया में, वाराणसी या गोरखपुर में अवस्थित है? ये जल्दी से बताएं, जल्दी से आप सभी को बताना है। और बता रहे हैं सर जी आप गाजीपुर कर देना। और मेरे प्यारों इसी गाजीपुर में स्कंद गुप्त का, ठीक है ना, जो है अभिलेख भी अवस्थित है, भीतरी स्तंभ लेख जिसे मैं बोलूं, कौन सा, ऐसी लिख दूं मैं, भीतरी स्तंभ लेख कहाँ अवस्थित है? गाजीपुर की जो है सैदपुर तहसील में। सभी को पता होगा सर जी, गाजीपुर गुलाब जल के लिए फेमस वो गाजीपुर जिसे काशी की बहन भी कहा जाता है। यदि क्वेश्चन आएगा तो मैं तो बता दूंगा सर जी काशी की बहन किसे कहा जाता है, तो मैं बताऊं, हाँ गाजीपुर को कहा जाता है। किसको? गाजीपुर को कहा जाता है। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया सर, यूपी पुलिस के लिए ले सकते हैं, क्या लोगे है भैया <laughs> ले सकते हैं, ठीक है ना। चलो अगला क्वेश्चन होगा, बताना है उत्तर प्रदेश में मयूर संरक्षण केंद्र निम्नलिखित में से किस स्थान या जनपद में अवस्थित है? अभी मैंने थोड़ी देर पहले ये करवाया था, तो बताना है स्पीड के साथ आप सभी को। उत्तर प्रदेश में मयूर संरक्षण केंद्र निम्नलिखित में से किस स्थानीय जनपद पर में स्थित है महोबा, मथुरा, मैनपुर या महाराजगंज? तो आप बताएंगे सर जी मथुरा कर देना, करवा दिया क्वेश्चन। जटायु गिद्ध भगवान रामचंद्र जी के वो मित्र जब जो सीता जी का हरण कर लिया जाता है रावण के द्वारा, तो गिद्ध ने भाई साहब टक्कर ली थी, लेकिन दोनों पंख भी काट दिए थे रावण ने, <laughs> ठीक है ना। तो आपको बता देना है मयूर की बात होगी तो सर जी मथुरा, और जब गिद्ध की बात होगी तो महाराजगंज आप बताएंगे। बढ़िया तरीके से आता है क्वेश्चन तो निश्चित तौर पर बताना होगा। चलो, आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला है, छोटा सा क्वेश्चन है, आंवले की बात है सर जी, हाँ आंवला का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जनपद है, तो बताओ कौन सा? जौनपुर होगा, प्रतापगढ़, रायबरेली या सुल्तानपुर? तो हम बताएंगे सर जी आप प्रतापगढ़ कर देना, इसे आंवला नगरी कहा जाता है। और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ये क्वेश्चन आएगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, कितना सुंदर क्वेश्चन होगा जब पूछा जाएगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार कहाँ अवस्थित है सर, हम बताएं? हाँ तो प्रतापगढ़ कर देना मेरे प्यारो, वो प्रतापगढ़ जो सई नदी के किनारे अवस्थित है। कौन सी नदी के किनारे तो मैं बात करूं, सई नदी आपको बताना होगा, सई नदी बता देंगे, ठीक है ना। ऐसा क्वेश्चन आएगा माड़ा सा। चलो, भारत माता मंदिर निम्न में से किस जनपद में अवस्थित है? अब बात आ गई सर जी भारत माता मंदिर की। भारत माता मंदिर निम्न में से किस जनपद में अवस्थित है, इसका भी जवाब आपको देना होगा। भारत माता मंदिर की बात होगी सर जी, कौन सा मंदिर है तो मुझे एक बार बता देना भारत माता मंदिर, स्पीड के साथ आप बताएंगे। चलो भारत माता मंदिर बता रहे हैं सर जी, यू का लिख रहा तखनक <laughs> जाते जाते दिमाग खराब कर रहे हैं, <laughs> लखनऊ कर रहे हैं, अब ला के लाओ इसे, लखनऊ कर देना तो आप बता देना वाराणसी, ठीक है ना। चलो नया जनपद दे दिया छिहत्तरवा मेरे टाइपिस्ट ने, ठीक है, तखनक <laughs> तो वाराणसी कर देना, ये आप बताएंगे भारत माता मंदिर, ये तो कई बार मैंने बता भी दिए आपको। चलो, जौनपुर नगर की स्थापना किसकी स्मृति में की गई? सिराजी हिंद के नाम से जाना जाता है सर जी जौनपुर को। वो जौनपुर जो गोमती नदी के किनारे अवस्थित है, वो गोमती नदी जो पीलीभीत की फुलहर झील के समीप गोमत ताल से निकलती है, आपको पता भी होगा सर जी, और गाजीपुर में जाकर मिल जाती है गंगा में।
उस जौनपुर की यहाँ पर बातें हो रही हैं सर जी, ठीक है ना, जिसकी जो है फिरोज शाह तुगलक ने इसे किसकी स्मृति में इसकी स्थापना की है? तो बता रहे हैं सर जी मोहम्मद बिन तुगलक कर देना, ठीक है ना, मोहम्मद बिन तुगलक की स्मृति में, जिसका जो बचपन का नाम था जौना खां। ऐसा ही तो क्वेश्चन होगा, ठीक है ना, क्या बताएंगे? जौना खां बता देंगे। क्वेश्चन आता है कि जौनपुर ये कौन सी नदी के किनारे है? गोमती नदी के किनारे। रामायण का वो युद्ध है, रामायण काल की बात बताऊंगा मैं आपको। रामायण काल में युद्ध हुआ भगवान रामचंद्र और रावण जी के बीच में, ठीक है, युद्ध होता है, बड़ा घमासान वो युद्ध होता है। विजयी होकर लौट आते हैं भगवान रामचंद्र जी, और मेरे प्यारों सबसे पहले अपने जो पापों को, क्योंकि मार के आ रहे हैं, और जी के धनुष बाण को उस गोमती नदी में धोया था, जिसकी नदी के किनारे ये जौनपुर बसा हुआ है। तो आप बताएंगे सर जी जौना खां की स्मृति में मोहम्मद बिन तुगलक जो था और फिरोज शाह तुगलक ने बसाया। चलो, उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद दशहरी आम का सर्वोच्च उत्पादक है? ये भी हम बताएंगे, स्पीड के साथ बताना होगा। Thank you so much ना है, ठीक है, अभी तीन चार क्वेश्चन और रह रहे हैं, फिर ये रह जाएंगे यार, ठीक है। तो thank you so much मत करो, मैं ही कर दूंगा, आप भी, ठीक है, thank you so much तो मैं कर दूंगा। उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद दशहरी आम का सर्वोच्च उत्पादक है? सर जी क्या आगरा होगा, लखनऊ होगा, वाराणसी या प्रतापगढ़? तो सर जी दशहरी आम, हाँ तो ये लखनऊ में, और उत्तर प्रदेश का वो दशहरी आम, हमारे यहाँ तो ठेलीन पर नए नए आम मिले हैं ये, ठीक है ना, जो नवाब ब्रांड के नाम से, कौन सी ब्रांड की बात होगी सर? नवाब ब्रांड के नाम से उत्तर प्रदेश में जो है अन्य प्रदेशों में प्रचारित किया जाता है। नवाब ब्रांड किसकी होगी? तो आम की बात होगी मेरे प्यारों, और एक आम का नाम होगा रटौल आम। सुना होगा आपने सर जी? हाँ मैंने तो सुना है रटौल आम। ये कहाँ का है रटौल आम? ये होता होगा भैया जैसा भी इसका अलग स्वाद होगा। तो सर जी ये तो बागपत में होता है, वह मेरठ में। और मैं बात करूं वह करना है पहले, वह कौन सा होगा? तो मेरठ करना होगा। वो रटौल आम होगा जिसे जीआई टैग भी प्रदान किया गया, जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग लिख जब भैया, तो टैग प्रदान किया गया, ठीक है ना। तो आ जाए कि रटौल आम जिसे जियोग्राफिकल इंडिकेशन जो है टैग प्रदान किया गया है, उत्तर प्रदेश के कौन से जनपद से है? तो सर जी आप बागपत कर देना, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। तो सर अब पढ़ा जा रहा है सर, बस कुछ देर के लिए नहीं पढ़ना, मतलब।
ऐसी मजाक नहीं चलेंगी, चुप पढ़ो, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन होगा, क्या होगा सर जी? महर्षि वाल्मीकि का आश्रम निम्न में से किस स्थान पर स्थित है? तो बिठूर, ये तो सभी बता देंगे। ब्रह्मव्रत बिठूर, वो बिठूर जो कानपुर नदी के कानपुर में अवस्थित है और गंगा नदी के किनारे जो है, कानपुर में तो स्थित है ये और गंगा नदी के किनारे है बिठूर, आप बताएंगे। चलो, विजय सागर पक्षी विहार निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर अवस्थित है? विजय सागर की बात होगी, जवाब तो आपको देना होगा सर। विजय सागर की बात कर रहे हो? हाँ मेरे प्यारो, विजय सागर की बात चल रही है। विजय सागर पक्षी विहार निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर अवस्थित है? तो सभी को बताना होगा सर, विजय सागर की बात कर रहे हो? हाँ, तो मैं तो महोबा करूंगा, वो महोबा, ठीक है, जहां पर मदन सागर झील भी अवस्थित है। कौन सी? मदन सागर झील आप सभी को बताना है। महोबा आला उदल की नगरी, ये आपको पता होगा। और उत्तर प्रदेश का सबसे कम जनसंख्या वाला जनपद वो महोबा, जहां आठ लाख पिछहत्तर हजार नौ सौ अट्ठावन, कहीं कहीं पिचासी लिखी थी तो नौ सौ अट्ठावन कर लेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर द्रविड़ शैली में निर्मित है? तो आप बताएंगे सर जी रंगनाथ जी का मंदिर। और ये मेरे प्यारों एक रंगनाथ जी का मंदिर तमिलनाडु में भी पड़ता है और उत्तर प्रदेश के मथुरा में भी बताया जाता है। तो आप बताएंगे द्रविड़ शैली। और एक छोटा सा क्वेश्चन आपके लिए होगा, भगवान रामचंद्र जी का मंदिर अभी अयोध्या में बना है, तो भगवान भगवान रामचंद्र जी का मंदिर ये बताएंगे, भगवान श्री राम का मंदिर ये कौन सी शैली में है? भगवान श्री राम का, भगवान श्री राम का मंदिर कौन सी शैली में है ये आप बता देना, स्पीड के साथ बताएंगे। भगवान श्री राम का मंदिर कौन सी शैली, अभी तो मैंने बताया था, ठीक है ना, तो बताएंगे सर जी नागर शैली कर देना। कौन सी शैली होगी? तो भाई साहब नागर शैली हम इसे भी करेंगे। बहुत बढ़िया तरीके से आपने जवाब दिया। इसी के साथ अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसमें एक अन्ना प्रथा उस क्षेत्र के कृषि एवं वानिकी के विकास के लिए अभिशाप है? मेरे प्यारो एक अन्ना प्रथा है, जब क्या होता है, कृषि मतलब कि खेती मतलब कि फसल ले ली जाती है, तो इस अन्ना प्रथा के तहत मेरे प्यारो जो किसानों के पशु हैं उन्हें खुला छोड़ दिया जाता है। अब जब खुला छोड़ दिया जाता है तो वो पहाड़ी सा क्षेत्र है, वहां से मिट्टी कट जाती है और वो अन्ना प्रथा चली आ रही है, वो किसानों के लिए अभिशाप होगी। और उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र होगा? उत्तर प्रदेश का बुंदेलखंड क्षेत्र होगा सर जी। कौन सा? उत्तर प्रदेश का बुंदेलखंड क्षेत्र होगा।
चलो तो जल्दी से बताएंगे सर जी, भाई बी नहीं करेंगे, ठीक है ना, राइट यू बी, अच्छा उल्टा हो गया, बी सी कर देना, चलो सी कर देंगे, ठीक है कोई नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, प्रसिद्ध बांके बिहारी मंदिर उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है? ये तो सभी को पता है, वृंदावन जो मथुरा में पड़ता है बांके बिहारी मंदिर, ये तो आप कर ही देंगे। चलो अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है, ये सभी बताएंगे सर जी। उत्तर प्रदेश में किसकी बात है? उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है, कहाँ? देवी पाटन में, कौशाम्बी, कुशीनगर या सारनाथ? जल्दी से जवाब आपको देना होगा, बताएंगे भाई। बी बताते हुए सर जी आप मेरा तो बी कर देना, क्या कर देना? बी। या तो आप सभी ने बताया कौशाम्बी, वो कौशाम्बी जो यमुना नदी के किनारे अवस्थित है। कौन सी नदी? तो मैं आपको बताऊंगा सर जी, ये तो यमुना नदी के किनारे अवस्थित होगा। उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है सर जी कौशाम्बी, आप छाप देना मेरे प्यारों। और कौशाम्बी स्तंभ लेख आपको पता होगा सर जी, अशोक के द्वारा निर्मित है, अकबर ले आया है इलाहाबाद के किले में, और इस कौशाम्बी लेख पर जहांगीर का लेख भी उत्कीर्ण किया गया, पूछा जाता है तो आप बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में परंपरागत भूमि मापन की इकाई है, और जो हम जो भूमि मापते हैं, ठीक है ना, अब हो गया सर जी, शालिनी जी कह रहे हैं बस, ठीक है, अब जब मैं हिम्मत ना हारना तीन चार क्वेश्चनों को, मैं तो खड़ा हुआ बोल रहा हूँ कंटिन्यू, और आप भी कैसे ऐसे कैसे, ठीक है, अब देश कैसे आप पर भरोसा करेगा कि कंधों का भार मैं इस इन पे दे दूं, ठीक है। चलो जवान हैं आप। उत्तर प्रदेश में परंपरागत भूमि मापन इकाई है बीघा की, सभी को पता है बीघे में ही मापते हैं सर जी, हम इसमें मापते हैं बीघा, ये सभी को पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, उत्तर प्रदेश में कृषक समृद्धि आयोग का गठन किस वर्ष में हुआ था? ये आप बताएंगे जल्दी से। उत्तर प्रदेश में कौन से प्रदेश की बात होगी? उत्तर प्रदेश में कृषक समृद्धि आयोग का गठन किस वर्ष में हुआ था? 2016, 17, 18 या 19? उत्तर प्रदेश में सर जी बताना है, बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है और बताएंगे सभी। उत्तर प्रदेश में कृषक की बात होगी तो 2017 बता देना। उत्तर प्रदेश में कृषक की समृद्धि आयोग का गठन मेरे लाडलो 2017 आपको बताना है भाई। रोअर आठ मत मचाओ कोई सा भी, ठीक है ना, खुशी खुशी पढ़ो सभी, रोअर आठ से काम ना चलेगा, ठीक है। ऐसी कैसी आफत आई, चलो अभी लास्ट ही है, मतलब थोड़ी देर और बने रहो, ठीक है, मतलब थोड़ी देर ना ज्यादा ना, अभी मैं बता दूंगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन होगा, उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से किस शहर में भारतीय रेल की कोच निर्माण इकाई आधुनिक रेल कोच फैक्ट्री स्थित है? ये हम बताएंगे, जल्दी से बताना है। अब क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन आपके सामने पहुंचा और देखूंगा कौन स्पीड के साथ मुझे जवाब देगा। जवाब तो देना होगा भैया, और देखेंगे। चलो भाई जल्दी से बताओ, ठीक है। ए बता रहे हैं उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में, तो हम बताएंगे रायबरेली। कौन सा? रायबरेली। और मित्रों ये होगी खत्म क्वेश्चन, ठीक है ना, खेल खत्म पैसा हजम। तो सुबह से आप बने रहे बढ़िया तरीके, खत्म है, ये लास्ट क्वेश्चन था। तो चलो बहुत बढ़िया, तो आपने सभी ने बहुत मेहनत करी, सुबह से आप जुड़े रहे, ठीक है ना। तो चलो बहुत बढ़िया, ठीक है, तो लव you sir जी। चलो बहुत बढ़िया, तो आप सभी ने बहुत बढ़िया तरीके से किए, तो मैं आशा करूंगा कि आप जल्दी से अधिकारी बने और फिर मुलाकात करेंगे आप सभी से। चलो तो सभी बहुत बढ़िया तरीके से अपनी पढ़ाई को बनाए रखना, ठीक है। तो फिर मुलाकात होगी आपसे 9 तारीख को और 10 तारीख को, 2 दिन मुलाकात होगी, फिर 11 का आपका एग्जाम हो जाएगा। चलो तो इसी के साथ मित्रों मैं अपनी वाणी को दूंगा विराम। तो सभी बच्चे बोलेंगे सर जी जय हिंद जय भारत।